lok vyavhar, प्रभावशाली व्यक्ति की कला, रिटन बाय Dale Carnegie. ये बुक एक्चुअल बुक की हिंदी वर्जन है जिसका नाम है how to win friends and influence people, जो कि Dale Carnegie ने लिखी है। इस ऑडियो बुक को शुरू करने से पहले मैं आपको सिर्फ एक चीज़ है जो बताना चाहूँगी। जब इस बुक की रीडिंग मैंने शुरू की थी तो मैंने ये पाया कि इस बुक में कुछ कुछ वर्ड्स एकदम ज़्यादा शुद्ध हिंदी में हैं, क्योंकि ये उस original book how to win friends and influence people की हिंदी ट्रांसलेशन है। सो, ऐसे टफ हिंदी वर्ड्स समझने में थोड़ी डिफ़िकल्टी होने की वजह से मैंने पहले इस पूरे बुक की रीडिंग की है एंड उन सारे शुद्ध हिंदी वर्ड्स को इंग्लिश वर्ड्स से मैंने रिप्लेस किया है। हालांकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत और काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है, बट I think कि ये बुक आपको आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। एंड क्योंकि आप अपना इतना कीमती समय एक बहुत अच्छे मोटिव के साथ इस ऑडियो बुक में लगा रहे हैं, तो मैं उसके साथ कंप्लीट जस्टिस करना चाहती हूँ। And now without any delay let's dive into the content. प्राकथन, preface. How to win friends and influence people पहली बार सन 1937 में पब्लिश हुई, जिसकी सिर्फ 5000 कॉपीज छपी। Dale Carnegie and Simon and Schuster publisher ने इससे ज़्यादा बिक्री की आशा नहीं की थी, लेकिन यह रातों रात छा गई और इसकी मांग को पूरा करने के लिए इसके एडिशंस पर एडिशंस छापे गए। How to win friends and influence people ने पब्लिकेशन के इतिहास में सबसे बड़े इंटरनेशनल बेस्ट सेलर्स में अपना नाम दर्ज करा लिया। इसने नफ्स को पकड़ा और एक ऐसी ज़रूरत को पूरा किया जो डिप्रेशन के बाद आने वाली एक लहर से ज़्यादा थी। 50 साल बाद भी इसका बड़े स्तर पर सेल होना इस बात का सबूत है। Dale Carnegie का कहना था कि अंग्रेजी भाषा में एक मुहावरा डालना एक मिलियन डॉलर कमाने से ज़्यादा मुश्किल है। How to win friends and influence people एक ऐसा मुहावरा बन गया जिसे कहा गया, जिसकी पैरोडी बनी और जिसका राजनीतिक कार्टून से लेकर नॉवेल्स तक में जमकर इस्तेमाल हुआ। इस किताब का लगभग हर भाषा में इस्तेमाल हुआ। हर जनरेशन ने इसे नए रूप में पाया और इसकी ज़रूरत को समझा। इससे एक सवाल उठता है, एक ऐसी किताब का रिवाइज्ड वर्जन क्यों करें जिसने पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाई है और बनाती आ रही है? इसकी सफलता के साथ क्यों खेलें?
इसका जवाब पाने के लिए हमें यह जानना जरूरी है कि Dale Carnegie ने खुद इस बुक का कई बार अमेंडमेंट किया। How to win friends and influence people का इस्तेमाल उनके प्रभावशाली स्पीकिंग और मानवीय संबंधों दैट इज ह्यूमन रिलेशंस के कोर्स में टेक्स्ट बुक्स के रूप में हुआ और आज भी होता आ रहा है। ईयर 1955 में उनकी मृत्यु तक वे लोगों की बढ़ती जरूरतों के अनुसार अपने कोर्स में बदलाव और संशोधन लाते रहे। दैनिक जीवन की बदलती परिस्थितियों के प्रति कार्नेगी से ज्यादा कोई संवेदनशील नहीं था। वे लगातार अपने टीचिंग्स के तरीके को बेहतर बनाते रहे और अपनी प्रभावशाली बोलने की कला पर किताब को संशोधित करते रहे। अगर वे और दिन जिंदा रहते तो खुद how to win friends and influence people में संशोधित करते, ताकि वह 30 के दशक से अब तक समाज में आए बदलावों के हिसाब से अनुरूप बनी रहे। इस किताब में जिक्र में आने वाले कई प्रसिद्ध लोग जो पहले पब्लिकेशन के समय जाने माने थे, आज के पाठकों द्वारा नहीं पहचाने जाएंगे। कुछ उदाहरण और मुहावरे अब इस्तेमाल में नहीं आते। इससे किताब का संदेश और प्रभाव कम हो जाता है। इसलिए इस रिवीजन में हमारा मोटिव इस किताब को बिना इसकी सामग्री को नुकसान पहुंचाए, which means कि इसके कंटेंट को बिना नुकसान पहुंचाए, मॉडर्न रीडर्स के लिए ज़्यादा स्पष्ट बनाना है। हमने कुछ हिस्से हटाकर नए उदाहरण जोड़ने के अलावा how to win friends and influence people में कोई बदलाव नहीं किया है। कार्नेगी का लहजा बरकरार है। उनके द्वारा इस्तेमाल हुए तकिया कलाम भी इसमें हैं। Dale Carnegie जैसा बोलते थे वैसा ही लिखते थे, अपने समृद्ध बातचीत और बोलचाल के लहजे में। इसलिए उनकी आवाज में अभी भी वही ताकत है, चाहे वह किताब हो या उनका कोर्स। हर साल हजारों लोग कार्नेगी के कोर्सों से बेनिफिट्स उठा रहे हैं और कई हजार लोग how to win friends and influence people को पढ़ और समझ रहे हैं, ताकि उनके सिद्धांतों से अपनी जिंदगी को बेहतर बना सके। उन सभी लोगों को हम यह संशोधित किताब दैट इज रिवाइज्ड बुक एक नए और ज्यादा बेहतर ढले हुए रूप में प्रेजेंट करते हैं। Shrimati Dale Carnegie, Dorothy Carnegie.
यह किताब कैसे लिखी गई और क्यों लिखी गई? Dale Carnegie के कलम से। ट्वेंटी सेंचुरी के पहले 35 सालों में अमेरिका के पब्लिशिंग हाउसेस ने तरह तरह की लगभग दो लाख बुक्स छापी। उनमें से अधिकतर काफी डल थी और कईयों ने पैसे डुबा दिए। मैंने कहा, कईयों। सबसे बड़े पब्लिशिंग हाउस में से एक के प्रेसिडेंट ने मुझसे कहा कि 75 इयर्स के अनुभव में उनके प्रकाशन ने हर आठ छपी किताबों में से सात पर पैसों का नुकसान उठाया। तब मुझमें एक किताब लिखने की हिम्मत कैसे आई और मेरे लिखने के बाद आपको इसे क्यों पढ़नी चाहिए? बिल्कुल सही सवाल है और मैं दोनों में के जवाब देना चाहूंगा। मैं सन 1912 से बिजनेस और प्रोफेशनल लोगों के लिए न्यूयॉर्क में कई एजुकेशनल कोर्सेज चला रहा हूं। शुरुआत में मैंने सिर्फ पब्लिक स्पीकिंग पर कोर्स चलाया। इन कोर्सों का काम अडल्ट्स को रियल एक्सपीरियंसेस द्वारा तुरंत सोचना और अपने आइडियाज को अधिक क्लैरिटी, इफेक्टिवनेस और गंभीरता से व्यक्त करना सिखाना था, चाहे वह बिजनेस इंटरव्यू में हो या किसी ग्रुप में। पर धीरे धीरे जैसे वक्त गुजरा, मैंने महसूस किया कि जिस तरह इन लोगों को बोलने की कला में ट्रेनिंग की ज़रूरत है, वैसे ही इन्हें रोज बिजनेस और समाज के लोगों से व्यवहार करने की कला में ट्रेनिंग की भी ज़रूरत है। मैंने महसूस किया कि मुझे खुद ऐसे प्रशिक्षण की ज़रूरत है। तब मैं अपने बीते वर्षों को देखता हूँ तो मुझे इस बात से अफसोस होता है कि मुझमें भी तहजीब और समझ का अभाव था। कितना अच्छा होता अगर ऐसी कोई किताब मैंने 20 साल पहले पढ़ी होती। यह मेरे लिए एक कीमती वरदान साबित होता। लोगों के साथ व्यवहार शायद आपके लिए सबसे बड़ी समस्या होगी, खासकर अगर आप किसी बिजनेस में हैं। हाँ, ये बात तब भी सही है अगर आप एक गृहिणी, आर्किटेक्ट या इंजीनियर हैं। कार्नेगी फाउंडेशन द्वारा शिक्षण के विकास के लिए किए गए कुछ वर्षों पहले रिसर्च में एक ज़रूरी बात सामने आई। एक ऐसा तथ्य जिसे कार्नेगी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के स्टडी ने अनकवर किया। इन इन्वेस्टिगेशंस ने बताया कि इंजीनियरिंग जैसे टेक्निकल फील्ड्स में भी किसी इंसान की सफलता का सिर्फ 15 परसेंट हिस्सा उसके टेक्निकल ज्ञान पर निर्भर करता है और 85 परसेंट हिस्सा human engineering that is personality और लोगों को नेतृत्व देने की क्षमता पर निर्भर करता है।
कई सालों तक मैंने इंजीनियर्स क्लब ऑफ फिलाडेल्फिया और New York chapter of the American Institute of Electrical Engineers के लिए कोर्स किए। ऑलमोस्ट 1500 से ज़्यादा इंजीनियर मेरे कोर्सों को कर चुके हैं। वे मेरे पास कई सालों के अनुभव के बाद यह महसूस करके आए कि इंजीनियरिंग में सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाला इंसान वह नहीं होता जिसे इंजीनियरिंग की सबसे ज़्यादा जानकारी है। एग्जाम्पल के तौर पर इंजीनियरिंग, अकाउंटेंसी, आर्किटेक्चर या अन्य किसी क्षेत्र में टेक्निकल क्षमता वाले इंसान को थोड़े पैसे में हायर कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पैसे वे लोग कमाते हैं जिनमें टेक्निकल ज्ञान के साथ-साथ अपने आइडियाज़ को ठीक से बताने, लीडर बनने और लोगों में उत्साह जगाने की क्षमता हो। अपने काम के शीर्ष के दौरान जॉन डी रॉकफेलर ने कहा था कि लोगों के साथ व्यवहार करने की क्षमता चीनी या कॉफ़ी की तरह खरीदी जा सकती है और इस क्षमता के लिए मैं किसी और भी चीज़ से ज़्यादा पैसे देने के लिए तैयार हूँ। क्या आप नहीं चाहेंगे कि धरती का हर कॉलेज इस क्षम, इस कीमती क्षमता का विकास करने के लिए कोर्स चलाए? लेकिन अगर धरती पर एक भी ऐसा कॉलेज है जहां यह प्रैक्टिकल और कॉमन सेंस वाला कोर्स सिखाया जाता हो, तो वह मेरी नज़रों में अब तक नहीं आ पाया है। यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो और यूनाइटेड वाईएमसीए स्कूल ने यह पता लगाए, लगाने के लिए सर्वे किया कि एडल्ट्स क्या पढ़ना चाहते हैं। यह सर्वे दो साल चला और इस पर पच्चीस हजार डॉलर का खर्च आया। सर्वे का लास्ट पार्ट मेरिडन कनेक्टिकट में किया गया। इसे एक सामान्य अमेरिकन शहर के रूप में चुना गया। मेरिडन के हर अडल्ट से 156 सवाल पूछे गए। सवाल जैसे कि आपका बिजनेस या प्रोफेशन क्या है, आपकी शिक्षा, अपने खाली वक्त में क्या करते हो, आपकी प्रोफेशन या आपकी प्रोफेशनल इनकम कितनी है, आपकी हॉबीज, आपके एम्बिशंस, आपकी प्रॉब्लम्स, कौन से विषय पढ़ने में सबसे ज़्यादा रुचि रखते हैं, इत्यादि। सर्वे से पता चला कि हेल्थ उन यूथ्स की पहली रुचि है और उनकी दूसरी रुचि है लोग। कैसे लोगों के साथ बिहेव किया जाए, उन्हें कैसे पसंद आना जा, आया जाए और उन्हें कैसे अपनी सोच की तरफ लाया जाए।
इसलिए इस सर्वे को कराने वाली कमेटी ने मेरिडिन में वयस्कों के लिए ऐसे ही एक कोर्स चलाए। उन्होंने इस विषय पर एक प्रैक्टिकल टेक्स्ट बुक खोजी, पर उन्हें एक भी नहीं मिली। वे अडल्ट एजुकेशन के सबसे महत्वपूर्ण लोगों में से एक के पास गए और उनसे पूछा कि क्या कोई ऐसी टेक्स्ट बुक उपलब्ध है? नहीं, जवाब मिला। मुझे पता है कि लोग क्या चाहते हैं, पर ऐसी कोई किताब अब तक नहीं लिखी गई। मुझे अपने अनुभव से पता था कि यह बात सही है, क्योंकि मैं खुद वर्षों से ऐसी किताब खोज रहा था जो ह्यूमन रिलेशंस पर एक प्रैक्टिकल हैंडबुक साबित हो। चूँकि ऐसी कोई किताब नहीं थी, इसलिए अपने कोर्सों के लिए मैंने खुद लिखने की कोशिश की और वह यहाँ है। आशा है आपको पसंद आएगी। इस किताब की तैयारी के लिए मैंने हर वह चीज़ पढ़ डाली जो इस विषय पर मौजूद थी। अखबारों के कॉलम्स, मैगजीन्स के आर्टिकल्स, फैमिली कोर्ट के रिकॉर्ड्स, ओल्ड फिलोसफी और नए साइकोलॉजिस्ट्स की लिखी बातें। इनके साथ ही मैंने एक ट्रेंड रिसर्चर को डेढ़ साल तक लाइब्रेरी में वह हर चीज़ पढ़ने के लिए लगाया जो मुझसे छूट गई थी, जैसे कि साइकोलॉजी पर भारी पुस्तकें, सैकड़ों मैगजीन्स के आर्टिकल्स, अनगिनत बायोग्राफीज, ताकि पता लगाया जा सके कि सदियों तक महान नायकों ने लोगों के साथ कैसे व्यवहार किया। हमने उनकी बायोग्राफीज पढ़ी। हमने जूलियस सीजर से लेकर थॉमस एडिसन जैसे महान नायकों की जिंदगी की कहानियां पढ़ी। हमें याद है कि हमने सिर्फ थियोडोर रूजवेल्ट की सौ बायोग्राफीज पढ़ डाली थी। हमने संकल्प लिया था कि हम हर उस सिद्धांत को खोज निकालेंगे जो अब तक लोगों का दिल जीतने और उन्हें प्रभावित करने के लिए इस्तेमाल हुई है। मैंने खुद सफल लोगों के इंटरव्यूज लिए, उनमें से कुछ तो विश्व प्रसिद्ध थे। मार्कोनी और एडिसन जैसे इन्वेंटर्स, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट और जेम्स फार्ले जैसे पॉलिटिकल लीडर्स, ओवन डियंग जैसे बिजनेस लीडर्स, क्लर्क गेबॉल और मेरी पिकफोर्ड जैसी मूवी स्टार, मार्टिन जॉनसन जैसे एक्सप्लोरर्स, और हमने उन तरीकों को खोजने की कोशिश की जो ह्यूमन रिलेशंस को बनाने में इस्तेमाल होती है। इन सारे मटेरियल से मैंने एक छोटा सा भाषण तैयार किया। मैंने इसका नाम रखा how to win friends and influence people. मैंने कहा छोटा। यह शुरुआत में तो छोटा था, पर जल्दी ही यह डेढ़ घंटे लंबा लेक्चर में बदल गया। वर्षों तक मैं यह लेक्चर न्यूयॉर्क में कार्नेगी इंस्टीट्यूट के अडल्ट्स को हर सीजन में देता रहा।
यह लेक्चर देने के बाद मैंने अपने लिसनर से आग्रह किया कि वे बाहर जाएं और इसका टेस्ट अपने बिजनेस और सामाजिक कॉन्टैक्ट्स के बीच करें और वापस क्लास में आकर अपने एक्सपीरियंसेस और परिणामों के बारे में बताएं। क्या दिलचस्प काम था। सेल्फ इम्प्रूवमेंट में उत्सुक पुरुष और स्त्रियां इस नए तरह की प्रयोगशाला में काम करने के लिए आतुर थे। यह थी ह्यूमन रिलेशनशिप की पहली और सिर्फ एक प्रयोगशाला। यह किताब पारंपरिक ढंग से नहीं लिखी गई थी। यह एक बच्चे की तरह बड़ी हुई। यह उन प्रयोगशाला में बढ़ी और डेवलप हुई हजारों लोगों के अनुभवों से पोषित होकर। वर्षों पहले हम एक पोस्ट कार्ड पर छपे कुछ नियमों से शुरू हुए थे। अगले सीजन में हमने एक बड़ा पोस्ट कार्ड छापा, फिर एक पर्चा छापा, फिर कई पुस्तकें छापी जो आकार और स्कोप में बढ़ती गई। पंद्रह सालों के प्रयोग और रिसर्च के बाद यह किताब सामने आई। यहाँ लिखे गए नियम सिर्फ सिद्धांत और अनुमान नहीं है, वे जादू की तरह काम करते हैं। मैंने इन सिद्धांतों को लोगों की जिंदगियों में क्रांतिकारी परिवर्तन लाते देखा है। यह उदाहरण देखिए। 314 कर्मचारियों वाले एक शख्स ने हमारा कोर्स ज्वाइन किया। वर्षों तक उसने अपने कर्मचारियों की बिना रोक टोक के आलोचना और निंदा की थी। उदारता, प्रशंसा के शब्द और प्रोत्साहन उनके होठों से नदारद थे। इस किताब में बताए गए सिद्धांतों को पढ़ने के बाद उस शख्स ने अपने जीवन का दर्शन बदल लिया। उसने संगठन में अब नई वफादारी, नया उत्साह और संगठन में काम के लिए नया जोश है। वे 314 दुश्मन अब 314 दोस्त बन गए हैं। उसने एक क्लास में गर्व से कहा, मैं जब पहले अपने ऑफिस से गुजरता था तब कोई मेरा अभिवादन नहीं करता था। मेरे कर्मचारी मुझे आते देख नजरें फेर लेते थे, पर अब वे मेरे दोस्त। इस शख्स को ज्यादा लाभ मिला, ज्यादा इत्मीनान मिला और सबसे जरूरी बात, उसे अपने बिजनेस और घर में ज्यादा खुशी मिली। अनगिनत सेल्समैन ने इन सिद्धांतों का इस्तेमाल करके अपनी बिक्री बढ़ा ली है। कई लोगों ने नए अकाउंट्स खोले हैं, वैसे अकाउंट्स जो बेकार पड़े थे। एग्जीक्यूटिव को ज्यादा पावर मिली है, उनकी सैलरी बढ़ी है। एक एग्जीक्यूटिव ने बताया कि इन सिद्धांतों का इस्तेमाल करने पर उसकी सैलरी काफी बढ़ गई।
फिलाडेल्फिया गैस वर्क्स कंपनी का दूसरा एग्जीक्यूटिव, जिसे 65 की उम्र में अपने लड़ाकू स्वभाव और लोगों के साथ व्यवहार की कला न जानने के कारण डिमोशन मिलने वाला था, उसे इस ट्रेनिंग ने डिमोशन से बचाया और उसे बड़ी सैलरी के साथ प्रमोशन मिला। अनगिनत मौकों पर शादीशुदा लोगों ने कोर्स के समापन समारोह में बताया कि उनके पति और पत्नियां के यह कोर्स करने से कैसे उनके घर में खुशी बढ़ गई। नए परिणामों को देखकर लोग अक्सर चकित हो जाते हैं। ये मैजिक जैसा लगता है। कई बार उत्साह के कारण उन्होंने रविवार को मेरे घर फोन किया क्योंकि वे क्लास में बताने के लिए 48 आवर्स का इंतजार नहीं कर पा रहे थे। एक आदमी इन सिद्धांतों पर बातचीत से इतना उत्साहित हो गया कि वह रात में देर तक अन्य सदस्यों के साथ इस पर बात करने के लिए रुका रहा। तीन बजे सुबह बाकी लोग घर चले गए, पर वह अपनी गलतियों को रियलाइज करने के बाद वह एक नई और समृद्ध जिंदगी जीने के लिए इतना प्रेरित था कि वह रात भर सो ही नहीं पाया। वो अगले दो रातों तक भी नहीं सो पाया। कौन था वो? एक साधारण और अनट्रेन्ड इंसान जो किसी भी नए सिद्धांत पर उछल पड़ने के लिए तैयार था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो एक अनुभवी और सोफिस्टिकेटेड आर्ट डीलर था जो तीन भाषाएं धारा प्रवाह बोलता था और यूरोप के दो विश्वविद्यालयों से ग्रेजुएट था। इस अध्याय को लिखते समय मुझे एक सीनियर जर्मन एरिस्टोक्रेट का पत्र मिला, जिनके पूर्वज कई जनरेशन्स तक सेना के कमांडिंग ऑफिसर्स के रूप में काम करते आए हैं। एक ट्रांस एटलांटिक स्ट्रीमर से लिखा उनका पत्र बताता है कि कैसे उन्होंने इन सिद्धांतों का इस्तेमाल किया और उनका उत्साह जुनून से भर गया। एक दूसरे इंसान, न्यूयॉर्क के वासी, हार्वर्ड के ग्रेजुएट, अमीर और एक कारपेट फैक्ट्री के मालिक ने बताया कि उन्होंने चौदह सप्ताहों में इस सिस्टम से लोगों को प्रभावित करने की कला के बारे में जो सीखा वह उनकी कॉलेज की चार साल की शिक्षा से कहीं ज्यादा था। बकवास, हंसने लायक, ज्यादा हो गया ना? आप चाहें तो इस दावे को ठुकरा सकते हैं। मैं सिर्फ वे बातें बता रहा हूं जो एक कंजर्वेटिव और अत्यधिक सफल हार्वर्ड ग्रेजुएट ने 23 फरवरी 1933 गुरुवार को न्यूयॉर्क के येल क्लब के 600 लोगों की सभा में कही थी।
हार्वर्ड के प्रोफेसर विलियम जेम्स ने कहा था, जो हम होने की क्षमता रखते हैं उसके तुलना में हम सिर्फ आधे जगे हुए हैं। हम अपने शारीरिक और मानसिक संसाधनों का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा इस्तेमाल कर रहे हैं। विस्तार से देखें तो एक इंसान अपनी सीमाओं से काफी कम में रहता है। उसमें कई तरह की शक्तियां हैं जिनका वह इस्तेमाल नहीं कर पाता। वे शक्तियां जिनका आप इस्तेमाल नहीं कर पाते, इस किताब का लक्ष्य है कि आप उन्हें खोजें, उनका विकास करें और उन सोई क्षमताओं से लाभ उठाएं। प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के भूतपूर्व प्रेसिडेंट डॉक्टर जॉन बी हिब्बिन ने कहा, शिक्षा जिंदगी की परिस्थितियों से निपटने का नाम है। अगर इस किताब के पहले तीन अध्यायों को पढ़ने के बाद भी आपको यह न लगे कि आप जिंदगी की परिस्थितियों से निपटने के लिए ज़्यादा तैयार हैं, तो आपके मामले में मैं इस किताब को पूरी तरह असफल मानूंगा, क्योंकि हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था कि शिक्षा का महान उद्देश्य जानकारी नहीं, व्यावहारिक कदम है, जिसका मतलब है the great aim of education is not knowledge but action. And ये बुक एक एक्शन बुक है। Dale Carnegie 1936। इस बुक के चैप्टर्स को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि this audio book is presented to you by Aesthetic Narrator and ऐसे ही बहुत सारे audio books and best selling books की समरीज को सुनने के लिए आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Without any delay, now let's dive into the content. Part one, लोगों के साथ व्यवहार करने के मूल तरीके, fundamental techniques in handling people. Chapter one, अगर शहद पाना है तो छत्ते पर हमला मत करें। सेवेंथ मई 1931 को न्यूयॉर्क की सबसे सेंसेशनल वारदात अपने क्लाइमैक्स तक पहुंच चुकी थी। हफ्तों की खोज के बाद टू गन क्रॉली कातिल बंदूकधारी जो सिगरेट और शराब को हाथ नहीं लगाता था, वेस्ट एवेन्यू में अपनी माशुका के अपार्टमेंट में फंसा हुआ था। 150 पुलिस के जवान और जासूस टॉप फ्लोर पर उसके छुपने के स्थान पर नजर गड़ाए हुए थे। उन्होंने छत पर छेद कर दिए थे ताकि धुएं से क्रॉली द कॉप किलर को निकाल सके। फिर उन्होंने आसपास की बिल्डिंग्स पर मशीन गन्स तैनात कर दी थी और लगभग एक घंटे तक न्यूयॉर्क का ये रेसिडेंशियल एरिया पिस्टल के धमाके और मशीन गन्स की टैट टैट से गूंजता रहा था।
क्रॉली एक भारी कुर्सी के पीछे से पुलिस पर गोलियां चलाए जा रहा था। दस हजार लोग आंखें फाड़ फाड़ कर इस लड़ाई को देख रहे थे। न्यूयॉर्क की सड़कों पर ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया था। जब क्रॉली पकड़ा गया, पुलिस कमिश्नर ईपी मलरूनी ने बताया कि दो बंदूकों वाला यह जुनूनी न्यूयॉर्क के इतिहास में अब तक के सबसे खतरनाक अपराधियों में से एक था। कमिश्नर ने कहा, वह पलक झपकते ही किसी की हत्या कर सकता था। लेकिन दो बंदूकों वाला क्रॉली अपने बारे में क्या सोचता था? हमें इसका जवाब पता है, क्योंकि पुलिस की गोलियों का सामना करते वक्त उसने जिससे भी संबंधित हो, that is to whom it may concern नाम से एक पत्र लिखा था। और जब वह लिख रहा था, उसके घावों से गिरता खून कागज पर लाल रंग का निशान छोड़ रहा था। अपने पत्र में क्रॉली ने कहा, मेरे कोट में एक थका हुआ लेकिन उदार दिल है जो किसी का भी कोई नुकसान नहीं करेगा। इससे कुछ समय पहले क्रॉली लॉन्ग आइलैंड में कंट्री रोड पर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पार्टी कर रहा था। तभी एक पुलिस वाला उसकी कार के पास आकर बोला, अपना लाइसेंस दिखाना। बिना एक शब्द कहे क्रॉली ने अपनी गन निकाली और पुलिस वाले पर गोलियां चला डाली। ऑफिसर का घायल शरीर जैसे गिरा, क्रॉली कार से निकला। उसने ऑफिसर की गन निकाली और उसके अचल शरीर पर एक और गोली चला दी। ये वही कातिल था जिसने कहा था, मेरे कोर्ट में एक थका हुआ लेकिन उदार दिल है जो किसी का कभी कोई नुकसान नहीं करेगा। क्रॉली को इलेक्ट्रिकल चेयर की सजा मिली। जब वह सिंग सिंग में सजा की जगह पहुंचा तो उसने कहा, मुझे यह सजा लोगों का कत्ल करने के कारण मिली है? नहीं, उसने कहा, यह मुझे अपनी रक्षा करने के कारण मिली है। So the moral of the story is, क्या यह अपराधियों के बीच दुर्लभ नजरिया है? अगर आपको ऐसा लगता है तो ये सुनिए। मैंने जिंदगी के सबसे अच्छे दिन लोगों को सुख देते हुए गुजारे हैं, उनकी खुश होने में मदद की है और बदले में मुझे गोलियां मिली, एक शिकार होने वाले आदमी की जिंदगी मिली। ये अल कपोन का कहना है। हाँ, अमेरिका का सबसे कुख्यात जनता का दुश्मन, सबसे क्रूर अपराधियों का मुखिया जो शिकागो में आया। कपोन ने खुद की निंदा नहीं की। दरअसल वह अपने आप को जनता का हितैषी मानता था, एक ऐसा हितैषी जिसे समझने में भूल हुई और जिसे कभी भी तारीफ नहीं मिली। ठीक यही काम डच शल्ट्स ने किया जब वह नेवार्क में अपराधियों की गोलियों से मारा गया।
डच न्यूयॉर्क के सबसे कुख्यात अपराधियों में से एक ने एक अखबार को इंटरव्यू में कहा कि वह लोगों का हितैषी है और उसे अपनी बात पर विश्वास था। मेरा न्यूयॉर्क के सिंग सिंग जेल के वार्डन लुइस लावेस ने इस विषय पर कई सालों तक पत्राचार हुआ था और उन्होंने कहा था कि सिंग सिंग के बहुत कम अपराधी अपने आप को गलत मानते हैं। वे हमारी और आपकी तरह ही मनुष्य हैं। वे तर्क देते हैं, वजह देते हैं। वे आपको बता सकते हैं कि उन्होंने तिजोरियाँ क्यों तोड़ी या बंदूकों के ट्रिगर्स पर उंगलियाँ क्यों डाली। उनमें से अधिकतर लोग तर्कों से, भले ही वे सही हो या गलत, अपने असामाजिक कर्मों कर्मों को जायज़ ठहराते हैं और बार बार कहते हैं कि उन्हें जेल नहीं होनी चाहिए थी। अगर अल कपोन, दो बंदूकों वाला क्रॉली, डच शेल्स और जेल के अंदर बंद जुनूनी लोग अपने आप को जिम्मेदार नहीं मानते, नहीं ठहराते, तो उन लोगों का क्या जिनसे हम रोज संपर्क में आते हैं? जॉन वॉनामेकर, अपने नाम वाले स्टोर्स का संस्थापक, ने माना था, मैंने तीस साल पहले सीख लिया था कि डांटने का फ़ायदा नहीं होता। मैंने अपनी कमियों को दूर करते समय ये देखा था कि भगवान ने बुद्धि बांटते समय सबको बराबर अधिकार नहीं दिया था। वानामेकर ने यह बात जल्दी सीख ली, पर मुझे सेंचुरी का वन थर्ड हिस्सा यह समझने में लग गया कि 100 से 99 मामलों में लोग अपनी आलोचना नहीं करते, भले ही वे कितने ही गलत क्यों ना हो। क्रिटिसिज्म या आलोचना बेकार है, क्योंकि यह इंसान को रक्षात्मक बना देता है और वह अपने आप को सही ठहराने की कोशिश करने लगता है। आलोचना खतरनाक है, क्योंकि ये इंसान के अभिमान, उनके गर्व को चोट पहुंचाता है और उनमें प्रतिरोध पैदा करता है। बी एफ स्किनर, विश्व प्रसिद्ध साइकोलॉजिस्ट ने अपने एक्सपेरिमेंट से सिद्ध किया कि जिस जानवर को आपने अच्छे बर्ताव के लिए पुरस्कृत किया हो, वह उन जानवर से जल्दी सीखता है जिसे अपने बुरे बर्ताव के कारण सजा दी गई हो। आगे के अध्ययनों से पता चला कि यही बात इंसानों पर भी लागू होती है। आलोचना करके हम स्थायी बदलाव नहीं लाते, बल्कि प्रतिरोध पैदा करते हैं। हंस सैलिए, दूसरे महान साइकोलॉजिस्ट ने कहा, हमें प्रशंसा की जितनी चाह है, निंदा का उतना ही डर है। आलोचना से पैदा होने वाले प्रतिरोध से कर्मचारियों, परिवार के लोगों और दोस्तों का उत्साह कम होता है और वे स्थिति को बिल्कुल भी सुधार नहीं पाते।
एनिड ओकलहामा के जॉर्ज बी जॉन्स्टन एक इंजीनियरिंग कंपनी के सुरक्षा अधिकारी हैं। उनकी एक ज़िम्मेदारी यह भी है कि कर्मचारी फील्ड्स में काम करते समय सिर पर टोप पहन ले, दैट इज़ हार्ड हैट्स या फिर हेलमेट्स। उन्होंने बताया कि जब भी वे हेलमेट न पहनने वाले कर्मचारियों को देखते थे, तब वे उन्हें बड़े रौब से नियम के बारे में बताते थे और उन्हें मानने पर मजबूर करते थे। इसके कारण उन्हें रूखा व्यवहार मिलता था और उनके जाते ही कर्मचारी हेलमेट्स उतार लेते थे। तब उन्होंने दूसरा तरीका निकाला। अगली बार जब वे कर्मचारियों को बिना हेलमेट के देखते थे तो उनसे पूछते थे कि क्या हेलमेट्स को पहनने में कोई प्रॉब्लम है। तब वे बड़े सहज अंदाज में उन्हें कहते थे कि ये हेलमेट्स उनकी सुरक्षा के लिए ही हैं और हेलमेट्स पहनने से उनका ही भला है। इस कारण से लोग उनकी बात बिना बुरा माने मानने लगे। आप इतिहास के हज़ारों पन्नों में आलोचना की निरर्थकता के उदाहरण देखेंगे। टीपॉट डोम ऑयल स्कैंडल को ही ले लीजिए। ईयर 1920 के दशक में इससे अखबार रंगे रहते थे। इसने देश को हिला दिया था। इंसान की इस मेमोरी में अमेरिका के सामाजिक जीवन में ऐसा पहले कभी नहीं घटा था। यहाँ स्कैंडल के कुछ फैक्ट्स हैं। एल्बर्ट बी फॉल हार्डिंग के कैबिनेट के इंटीरियर सेक्रेटरी थे। उनको यह काम दिया गया कि वे सरकार के ऑयल रिजर्व्स को एल्क हिल और टीपॉट डोम को लीज पर दे। वे ऑयल रिजर्व जो नेवी के इस्तेमाल के लिए रखे गए थे। क्या सेक्रेटरी ने ठेके के लिए प्रतियोगिता कराई? नहीं, उन्होंने उस मालदार कॉन्ट्रैक्ट को अपने फ्रेंड एडवर्ड एल दोहेनी को दे डाला। और उसके बाद देहोनी ने क्या किया? उन्होंने सेक्रेटरी फॉल को एक लाख डॉलर का कर्ज दे दिया। फिर सेक्रेटरी फॉल ने रौबीले अंदाज में यूनाइटेड स्टेट्स मरीन को आदेश दिया कि वे एल्क हिल रिजर्व के आसपास के कुओं से तेल निकालने वाले प्रतियोगियों को खदेड़ दे। यह प्रतियोगी बंदूक की नोक पर भगाए जाने के बाद कोर्ट पहुँचे और उन्होंने टीपॉट डोम स्कैंडल का पर्दाफाश कर दिया। इससे जो दुर्गंध दुर्गंध निकली, उसने हार्डिंग एडमिनिस्ट्रेशन को बर्बाद कर दिया, पूरे देश को घिन से भर दिया। रिपब्लिकन पार्टी को काफी नुकसान पहुँचा और एल्बर्ट फॉल को जेल में पहुँचा दिया गया।
फॉल की तीखी आलोचना हुई। पब्लिक में शायद ही ऐसा किसी के साथ हुआ हो। क्या उसे अफसोस हुआ? नहीं। सालों बाद हर्बर्ट हूवर ने एक भाषण में बताया कि प्रेसिडेंट हार्डिंग की मृत्यु एक दोस्त के धोखे से हुई, मानसिक चिंता और परेशानियों के कारण हुई। जब श्रीमती फॉल ने यह सुना तो वह कुर्सी से उछल पड़ी। वह घूसे तानकर चिल्लाई, क्या हार्डिंग को फॉल ने धोखा दिया? नहीं, मेरे पति ने कभी भी किसी को ऐसे धोखा नहीं दिया। सोने से भरे घर को देखकर भी मेरे पति को लालच नहीं हो सकती थी। अगर किसी के साथ धोखा हुआ है तो वो सिर्फ मेरे पति के साथ हुआ है। तो देख लीजिए इस इंसानी स्वभाव को। गलती करने के बाद अपने अलावा हर किसी को दोष देते हैं। हम सभी ऐसे ही हैं। इसलिए अगर आपका और मेरा कल किसी की निंदा करने का दिल करे तो अल कपोन, क्रॉली और एल्बर्ट फॉल को याद कर ले। याद रहे कि आलोचना हमेशा करने वाले के पास लौटकर आती है। याद रहे कि जिस इंसान को हम सुधारना चाहते हैं वह अपना बचाव करेगा और बदले में हमारी आलोचना करेगा। 15 अप्रैल 1865 की सुबह इब्राहिम लिंकन फोर्ड थिएटर वाली सड़क के उस पार, जहां जॉन विल्किस बूथ ने उन्हें गोली मारी थी, एक सस्ते लॉजिंग हाउस के हॉल बेडरूम में मृत पड़े थे। लिंकन का लंबा शरीर एक ढीले बिस्तर पर छितरा पड़ा था जो उनके लिए काफी छोटा था। जब लिंकन मर रहे थे, वॉर स्टैंटन के सचिव ने कहा, यहाँ दुनिया के इतिहास का सबसे अच्छा शासक पड़ा है। लोगों के साथ सही बर्ताव करने का लिंकन का राज क्या था? मैंने लिंकन की जिंदगी के बारे में 10 साल तक पढ़ा है और उनकी जिंदगी पर लिंकन द अननोन किताब लिखने में 3 साल लगाए हैं। मुझे लगता है मैंने उनके व्यक्तित्व और घरेलू जिंदगी पर जितना विस्तृत हो सके उतना विस्तृत अध्ययन किया है। मैंने लिंकन के लोगों के साथ बर्ताव करने के तरीके पर विशेष अध्ययन किया। क्या वे आलोचना करते थे? ओह हाँ, इंडियाना के पिजन क्रीक वैली के युवा के रूप में वे न सिर्फ आलोचना करते थे बल्कि लोगों का उपहास करते हुए पत्र लिखते थे और कंट्री रोड पर डाल आते थे ताकि उन लोगों को यह पत्र जरूर मिले। उनमें से एक पत्र ने गुस्से की वो आग पैदा की जो जीवन भर जलती रही।
स्प्रिंगफील्ड, इलिनॉइस में प्रैक्टिसिंग लॉयर होने के बाद भी लिंकन अपने ओपोनेंट्स पर खुलेआम अखबारों में पत्रों के द्वारा हमले करते थे, लेकिन एक बार तो उन्होंने अति ही कर दी। ईयर 1842 के पतझड़ में उन्होंने एक अभिमानी और लड़ाकू राजनेता जेम्स शील्ड पर हमला कर दिया। लिंकन ने स्प्रिंगफील्ड जर्नल में प्रकाशित एक अज्ञात पत्र के द्वारा उनकी फजीहत कर दी। पूरा शहर ठहाकों से गूंज पड़ा। संवेदनशील और अभिमानी शील्ड गुस्से में उबल पड़ा। उसने पत्र लिखने वाले के बारे में पता लगाया, वह घोड़े पर चढ़ा, लिंकन के पास पहुँचा और द्वंद्व युद्ध के लिए उन्हें चुनौती दे डाली। लिंकन लड़ना नहीं चाहते थे, वे युद्ध के खिलाफ थे, पर वे अपनी इज्जत बचाने के लिए इससे बच नहीं सके। उन्हें अपना हथियार चुनने का विकल्प दिया गया। चूँकि उनकी बाहें काफी लंबी थी, उन्होंने तलवारें चुनी और एक वेस्ट पॉइंट ग्रेजुएट से तलवारबाजी में शिक्षा ली और चुने हुए दिन वे और शील्ड मिसिसिपी नदी के पास मिले। दोनों मृत्यु तक युद्ध के लिए तैयार थे, पर अंतिम पल में उनके अपनों ने आकर युद्ध रोक दिया। लिंकन की जिंदगी का यह सबसे भयंकर निजी हमला था। इसने लोगों के साथ व्यवहार करने के बारे में उन्हें सबसे मूल्यवान पाठ पढ़ाया। इसके बाद उन्होंने कभी भी अपमानजनक पत्र नहीं लिखा। फिर कभी उन्होंने किसी का मजाक नहीं उड़ाया। उसके बाद उन्होंने कभी भी किसी की आलोचना नहीं की। बार बार गृह युद्ध के समय लिंकन ने नए जनरल को पोटोमैक की सेना के मुखिया के रूप में नियुक्त किया और सारे के सारे बारी बारी से मैक क्लेनन, पोप, बर्नसाइड, हुकर, मीडे असफल साबित हुए और उन्होंने लिंकन को चिंता करने पर मजबूर कर दिया। देश के आधे लोगों ने इस अक्षम जनरल्स की बुरी तरह निंदा की, लेकिन लिंकन ने न किसी के लिए दुर्भावना, सबके लिए करुणा के साथ शांति बनाए रखी। उनकी सबसे पसंदीदा कहावतों में से एक था, आलोचना न करो ताकि आलोचना के शिकार न बनो। जब श्रीमती लिंकन और अन्य लोगों ने दक्षिणी लोगों के बारे में कटुता से बात की तो लिंकन ने जवाब दिया, उनकी निंदा न करो, हम उनके जैसी परिस्थितियों में होते तो उनके जैसे ही होते। लेकिन अगर किसी इंसान को आलोचना करने का अवसर था तो वे थे लिंकन। यह उदाहरण लीजिए।
गेटिसबर्ग का युद्ध जुलाई सन 1863 के पहले तीन दिनों में लड़ा गया। फोर्थ जुलाई की रात ली दक्षिण की ओर बढ़े। तब देश भयंकर बारिश की चपेट में था। जब ली अपनी हारी हुई सेना के साथ पोटोमैक पहुँचे, उनके सामने एक उफनती हुई नदी थी, जिसे पार करना असंभव था। उनके पीछे विजय यूनियन आर्मी थी। ली फंस चुके थे, वे बच नहीं सकते थे। लिंकन ने यह देखा, यहाँ स्वर्ग से आया एक सुनहरा मौका था, ली को पकड़ने और युद्ध को खत्म करने का। भरपूर आशा के साथ लिंकन ने मीडे को आदेश दिया कि वे युद्ध की बैठक न बुलाएँ और ली पर तुरंत हमला कर दें। लिंकन ने अपने आदेश तार से भेजे और एक विशेष संवेदन वाहक के द्वारा भी मीडे को तुरंत हमला करने का संदेश भेजा। जनरल मीडे ने क्या किया? उसने दिए गए आदेश का ठीक उल्टा किया। लिंकन के आदेश की अवहेलना करके युद्ध की बैठक बुलाई। वह हिचका, उसने विलंब किया। उसने ढेर सारे बहाने तार से भेजे। उसने ली पर हमला करने से सीधे इनकार कर दिया। जब नदी का पानी कम हुआ तो ली पोटोमैक में अपनी सेना के साथ बच निकले। लिंकन आग बबूला हो उठे। इसका क्या मतलब है? लिंकन अपने बेटे रॉबर्ट के सामने चिल्ला पड़े। हे भगवान, वे हमारी पकड़ में थे। हमें सिर्फ़ हाथ बढ़ाना था और वे हमारी चुंगल में होते। फिर भी मैं ऐसा कुछ भी नहीं कह पाया या कर पाया जिससे आर्मी आगे बढ़ सके। इन स्थितियों में कोई भी जनरल ली को हरा देता। अगर मैं यहाँ होता तो मैं भी उसे मज़ा चखाता। व्यथा से भरे लिंकन बैठे और उन्होंने मीडे को यह पत्र लिखा। और याद रखिए, इस समय लिंकन अपनी भाषा को काफ़ी नपा तुला और काबू में रखते थे। इसलिए सन 1863 में लिंकन का यह पत्र सबसे ज़्यादा कटु पत्रकार के बराबर था। मेरे प्रिय जनरल, मुझे नहीं लगता तुम ली से बचे जाने में छुपे नुकसान को समझ सकते हो। वह हमारी पकड़ में था और उस पर हमला करने से हम युद्ध को खत्म कर सकते थे। अब तो पता नहीं युद्ध कितना लंबा चलेगा। अगर बीते सोमवार को तुम ली पर हमला नहीं कर सके तो तुम नदी के दक्षिण में कैसे हमला कर सकोगे जब तुम सिर्फ़ दो तिहाई सेना के साथ होगे? तुमसे आशा करना बेईमानी होगा और अब मैं तुमसे ज़्यादा आशा नहीं रखता। तुम्हारा सुनहरा मौका जा चुका है और मैं इस वजह से काफ़ी दुखी हूँ।
आपको क्या लगता है, मिडे ने यह पत्र पढ़ने के बाद क्या किया? मिडे ने कभी भी यह पत्र पढ़ा ही नहीं। लिंकन ने कभी भी इसे नहीं भेजा। यह पत्र उनकी मृत्यु के बाद उनके कागजों में पाया गया। मेरा अनुमान है, और यह सिर्फ अनुमान है, कि पत्र लिखने के बाद लिंकन ने खिड़की के बाहर देखा और खुद से कहा, सिर्फ एक मिनट के लिए, शायद मुझे इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। मेरे लिए व्हाइट हाउस की शांति में बैठकर मिडे को हमला करने का आदेश देना आसान है, पर अगर मैं गेटिसबर्ग में होता, मैंने उतना खून खराबा देखा होता जितना मिडे ने पिछले हफ्ते देखा है, मेरे कान के पर्दे घायल और मरते लोगों की चीख पुकार से फट गए होते, तब शायद मैं हमले के लिए इतना उत्सुक नहीं होता। अगर मेरे पास मिडे जैसा दब्बू स्वभाव होता तो मैं भी शायद वही करता जो उसने किया। खैर, अब पानी पुल से नीचे उतर चुका है। अगर मैं अब यह पत्र भेजता हूँ तो शायद मुझे अच्छा महसूस हो, पर मिडे सिर्फ अपना बचाव करेगा, वह मेरी निंदा करेगा, उसमें कटु भावनाएं जागेंगी, वह सेनापति के रूप में अपनी सारी काबिलियत बर्बाद कर लेगा और सेना छोड़ देगा। इसलिए जैसा मैंने कहा, लिंकन ने पत्र अलग रख दिया, क्योंकि उन्होंने अपने कड़े अनुभव से सीखा था कि तीखी आलोचना और निंदा से कोई लाभ नहीं होता। थियोडोर रूजवेल्ट ने कहा था कि प्रेसिडेंट होने के दौरान जब वे किसी समस्या से उलझते थे तो वे आराम से बैठ जाते थे। व्हाइट हाउस में अपनी डेस्क के पास लिंकन की टंगी बड़ी सी तस्वीर को देखते थे और खुद से पूछते थे, अगर लिंकन मेरी जगह होते तो क्या करते? वे इस समस्या का हल कैसे निकालते? मार्क ट्वेन अक्सर अपना आपा खो बैठते थे और वैसी चिट्ठियां लिखते थे जो अंगारों की तरह होती थी। उदाहरण के तौर पर एक बार उन्होंने एक ऐसे आदमी को लिखा जिसने उन्हें गुस्से दिलाए थे, तुम्हें तो कब्र में चला जाना चाहिए, तुम बस बोलो और मैं इसका इंतजाम करता हूँ। दूसरे मौके पर उन्होंने एक संपादक को एक प्रूफ रीडर द्वारा उनके स्पेलिंग मिस्टेक्स एंड प्रोनाउंसिएशन को बेहतर बनाने की कोशिश पर लिखा। उन्होंने आदेश दिया, मेरे द्वारा लिखी चीजों को वैसा ही रहने दो और ध्यान रहे कि प्रूफ रीडर की सलाहें उसके सड़े दिमाग में ही रहे।
इस चुभते पत्रों की भाषा ने मार्क ट्वेन को काफी सुकून पहुंचाया। इससे उनके अंदर का गुस्सा निकल गया और इन चिट्ठियों ने कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, क्योंकि मार्क की पत्नी उन्हें चुपके से जाके पत्रों के ढेले से निकाल देती थी। वे कभी नहीं भेजे गए। क्या आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जिसे खुद में बदलाव और सुधार लाना चाहिए? यदि हाँ, तो बढ़िया, अच्छी बात है। मैं भी इसके पक्ष में हूँ। लेकिन इसकी शुरुआत खुद से क्यों न की जाए? एक स्वार्थी नजरिए से किसी और में सुधार लाने से यह ज्यादा फायदेमंद होगा और हाँ, कम खतरनाक भी होगा। अपने पड़ोसी की छत पर पड़ी बर्फ के बारे में शिकायत न करें जब आपका दरवाजा गंदा है, कन्फ्यूशियस ने कहा था। जब मैं छोटा था और लोगों को प्रभावित करने की भरपूर कोशिश करता था, तब मैंने रिचर्ड हार्डिंग डेविस, जो अमेरिका के प्रसिद्ध लेखक थे, को एक मूर्खतापूर्वक पत्र लिखा था। मैं लेखकों पर एक पत्रिका का लेख तैयार कर रहा था और मैंने डेविस को अपने काम करने के तरीके के बारे में लिखने को कहा था। कुछ सप्ताह बाद मुझे किसी का एक पत्र मिला जिसके नीचे लिखा था, बोलकर लिखवाया गया पर नहीं पढ़ा गया। मैं बहुत प्रभावित हुआ। मुझे लगा कि लेखक बहुत महत्वपूर्ण और व्यस्त आदमी होंगे। हालांकि मैं बिल्कुल भी व्यस्त नहीं था, पर मैं रिचर्ड पर प्रभाव जमाना चाहता था, इसलिए मैंने भी अपना छोटा सा नोट यह लिखकर खत्म किया, बोलकर लिखवाया गया पर नहीं पढ़ा गया। उन्होंने कभी जवाब देने की जरूरत नहीं समझी। उन्होंने इसे लौटा दिया और इसके नीचे लिखा था, तुम्हारी बुरी आदतें सिर्फ तुम्हारी बुरी आदतों से बढ़ती। सच में मैंने गलती की थी और शायद मैं इस उलाहने का अधिकारी था, पर इंसान होने के कारण मुझे बुरा लगा। मुझे इतना बुरा लगा कि जब मैंने रिचर्ड के निधन के बारे में पढ़ा तो मेरे मन में सिर्फ एक विचार आया। मुझे यह बताते शर्म आती है, और वह विचार उस चोट के बारे में था जो मुझे लगी थी। अगर मैं और आप कल ऐसी कटुता पैदा करना चाहें जो दशकों तक हमारी मृत्यु के बाद भी जिंदा रहे, तो बस थोड़ी चुभने वाली आलोचना कर दे। इससे फर्क नहीं पड़ता कि वह कितनी सही है। लोगों के साथ बर्ताव करते समय याद रहे कि हम तर्क से भरे लोगों से व्यवहार नहीं कर रहे, हम भावनाओं से भरे लोगों से व्यवहार कर रहे हैं। वैसे लोग जो पूर्वाग्रह से भरे हैं, गर्व और अभिमान से प्रेरित हैं। आलोचना के कारण संवेदनशील थॉमस अंग्रेजी साहित्य को समृद्ध करने वाले सबसे महान उपन्यासकारों में से एक ने गल्प कथा लिखना हमेशा के लिए बंद कर दिया। आलोचना के कारण अंग्रेजी के कवि थॉमस चैटरटन ने आत्महत्या कर ली।
बेंजामिन युवावस्था में समझदार नहीं थे, लेकिन आगे चलकर लोगों से बर्ताव में इतने चतुर हो गए कि उन्हें फ्रांस में अमेरिका का राजदूत बनाया गया। क्या है उनकी सफलता का राज? मैं किसी के बारे में बुरा नहीं बोलूँगा, उन्होंने कहा, और हर इंसान के बारे में जो भी अच्छा जानता हूँ बोलूँगा। कोई भी मूर्ख आलोचना, निंदा और शिकायत कर सकता है और सभी मूर्ख ऐसा करते हैं। पर समझने और माफ करने के लिए चरित्र और आत्मनियंत्रण की जरूरत होती है। कार्लाइल ने कहा, एक महान इंसान अपनी महानता खुद से छोटे लोगों से बर्ताव में दिखाता है। एक प्रसिद्ध पायलट और एयर शो में अक्सर प्रदर्शन दिखाने वाले बॉब हूवर सैन डिएगो में एक एयर शो से वापस लॉस एंजलिस अपने घर लौट रहे थे। फ्लाइट ऑपरेशंस नाम की पत्रिका ने दी जानकारी के अनुसार अचानक 300 फीट ऊंचाई पर हवा में उनके दोनों इंजन्स ने काम करना बंद कर दिया। किसी तरह अपनी कुशलता दिखाते हुए उन्होंने अपना प्लेन जमीन पर उतारा, जो कि बुरी तरह बर्बाद हो गया था, पर किसी की भी मृत्यु नहीं हुई थी। आपातकालीन उतार के बाद हूवर ने सबसे पहले अपने एयरप्लेन का इंजन चेक किया। जैसा कि उनका अनुमान था, उनके द्वारा उड़ाए जाने वाला वर्ल्ड वॉर टू के प्रोपेलर प्लेन में गैसोलीन के बदले जेट फ्यूल भरा गया था। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद उन्होंने अपने एयरप्लेन की सर्विसिंग कराने वाले मैकेनिक के बारे में पूछताछ की। वह अपनी गलती के दुख में परेशान था। हूवर के पहुंचते ही उसकी आंखों से आंसू टपक पड़े। उसकी गलती के कारण एक काफी महंगा प्लेन बर्बाद हो गया था और तीन लोगों की जान भी जा सकती थी। आप हूवर के गुस्से का अंदाजा लगा सकते हैं। इस असावधानी के कारण उस अभिमानी और निपुण पायलट ने कितनी आग उगली होगी, आप सोच सकते हैं। लेकिन हूवर ने मैकेनिक को नहीं डांटा। उन्होंने उसकी आलोचना नहीं की। उन्होंने अपनी बड़ी बाहों को उसके कंधे पर रखा और कहा, मैं यह देखना चाहता हूं कि तुम यह गलती दोबारा नहीं करोगे। मैं चाहता हूं कि तुम मेरे एफ फिफ्टी वन की कल सर्विसिंग करोगे। अक्सर माता-पिता अपने बच्चों की आलोचना करना चाहते हैं। आप मुझसे आशा करेंगे कि मैं आपको यह करने से मना करूं, पर मैं ऐसा नहीं करूंगा, बल्कि बस इतना कहूंगा, उनकी आलोचना करने से पहले अमेरिकन जर्नलिज्म की एक क्लासिक पढ़ें, पिता भूल जाते हैं। यह पीपल्स होम जनरल के एडिटोरियल में छपा था। हम इसे यहाँ लेखक की अनुमति से दोबारा छाप रहे हैं, जैसा इसे रीडर्स डाइजेस्ट में संक्षिप्त किया गया था।
पिता भूल जाते हैं, उन छोटे लेखों में से एक है जो एक सच्चे पल में निकलते हैं। कई पाठकों के दिलों को छू जाते हैं, जिससे ये हर साल छपते हैं। पहली बार छपने के बाद पिता भूल जाते हैं, कई बार लेखक डब्ल्यू लिविंगस्टन लर्नेड कहते हैं, सैकड़ों पत्रिकाओं में, घरेलू प्रकाशन में और देश भर के अखबारों में छप चुका है। यह इसी तरह कई विदेशी भाषाओं में भी कई बार छप चुका है। मैंने ऐसे हजारों लोगों को अनुमति दी है जो इसे स्कूल, चर्च और लेक्चर प्लेटफॉर्म में पढ़ना चाहते थे। यह अनगिनत मौकों और कार्यक्रमों में ऑन एयर हो चुका है। कई कॉलेज पर पीरियोडिकल्स ने इस्तेमाल किया है। कई हाई स्कूल पत्रिकाओं ने इस्तेमाल किया है। कभी-कभी एक छोटी सी चीज भी रहस्यमय ढंग से लोगों को क्लिक कर जाती है। इसने ऐसा ही किया। पिता भूल जाते हैं। बाय डब्ल्यू लिविंगस्टन लार्नेड। बेटे सुनो, मैं जब तुमसे यह कह रहा हूं तुम सोए हो। तुम्हारा एक हाथ तुम्हारे गाल के नीचे दबा है और तुम्हारे घुंघराले बाल तुम्हारे नम ललाट पर चिपके हैं। मैं तुम्हारे कमरे में चुपचाप आया हूँ। कुछ मिनट पहले मैं लाइब्रेरी में बैठा पेपर पढ़ रहा था, तब ग्लानि की तरंग मेरे मन में जागी। गलती महसूस करते हुए मैं तुम्हारे बिस्तर के पास आया हूँ। बेटे, मैं कई चीजें सोच रहा था। मेरा तुम्हारे साथ व्यवहार गलत रहा है। जब तुम स्कूल जाने के लिए कपड़े पहन रहे थे तब मैंने तुम्हें डांटा। तुमने अपने चेहरे को तौलिए से सिर्फ हल्का पोंछा था। मैंने तुम्हें जूते नहीं साफ करने के लिए डांटा। मैं गुस्से में चिल्लाया जब तुमने कुछ चीजें फर्श पर फेंकी थी। नाश्ते के समय भी मैंने गलती निकाली। तुमने चीजें बिखेर दी थी। तुमने भोजन को निगल लिया। तुमने टेबल पर कोहनियां रख दी थी। तुमने ब्रेड पर ज्यादा बटर लगा लिया था और जब तुम खेलने के लिए निकले और तुमने कहा गुड बाय डैडी, तब मैंने मुंह बनाया और जवाब में कहा अपने कंधों को पीछे रखो। ये सब फिर दोपहर में शुरू हो गया। सड़क पर आने के बाद मैंने तुम्हारी जासूसी की जब तुम घुटनों के बल कंचे खेल रहे थे। तुम्हारे मोजों में छेद थे। मैंने तुम्हें तुम्हारे दोस्तों के सामने शर्मिंदा किया जब तुम घर जाते समय मुझसे आगे चल रहे थे। मोजे महंगे होते हैं और अगर तुम्हें इन्हें खरीदना पड़े तो ज्यादा सावधान रहोगे। एक पिता की नजर से सोचो बेटे।
बाद में, क्या तुम्हें याद है जब मैं लाइब्रेरी में पढ़ रहा था तब तुम दबे पांव से आए और तुम्हारी आंखों में पीड़ा थी। जब मैंने पेपर से नजरें ऊपर उठाई, मैं खिजा हुआ था। तुम दरवाजे पर ठिठक गए थे। मैंने गुस्से से कहा, क्या चाहते हो? तुमने कुछ नहीं कहा। तुम दौड़ते हुए आए और मेरे गले के चारों ओर अपनी बाहें लपेट दी और तुम्हारी नन्ही बाहों ने उस स्नेह के साथ मुझे जकड़ लिया जिसे भगवान ने तुम्हारे दिल में खिलाया था और जिसे मेरी अनदेखी भी खत्म नहीं कर सकती थी। फिर तुम चले गए सीढ़ियों पर चढ़ते हुए। बेटे, ठीक उसके बाद पेपर मेरे हाथों से फिसल गया और एक अजीब सा डर मेरे मन में घर कर गया। ये आदत मेरे साथ क्या कर रही है? गलतियां खोजने की आदत, डांटने की आदत। मेरा बेटा होने का यही मेरा तुम्हारे लिए पुरस्कार था। ऐसा नहीं है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता, बस यही है कि मैं युवावस्था से ज्यादा अपेक्षाएं कर रहा था। मैं तुम्हें अपनी उम्र के पैमाने पे माप रहा था और तुम में कितना कुछ अच्छा है, प्यारा है, सच्चा है। तुम्हारा छोटा सा दिल उतना ही बड़ा है जितना उन पहाड़ों पर छाई लालिमा। जब तुम दौड़ते हुए अंदर आए और तुमने मुझे प्यार से चूम लिया, तब वे दिल दिखा। मैं तुम्हारे बिस्तर के पास आया हूं और शर्म से घुटनों के बल बैठा हूं। ये एक कमजोर प्रायश्चित है। मुझे पता है तुम ये चीजें नहीं समझोगे अगर मैंने तुम्हें जागी अवस्था में बताया, लेकिन कल मैं एक सच्चा पिता बनूंगा। मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा, तुम्हारे दुख बांटूंगा, तुम्हारी हंसी में अपनी हंसी मिलाऊंगा, अपनी जबान काट लूंगा जब तीखे शब्द निकलने वाले होंगे। खुद से कहता रहूंगा, वो एक बच्चा है, सिर्फ बच्चा। मुझे डर है कि मैंने तुम्हें एक वयस्क के रूप में, एक अडल्ट के रूप में देखा और बेटे, जब मैं तुम्हें तुम्हारे कोट में सिकुड़े हुए देखता हूँ तो दिखता है कि तुम सिर्फ एक छोटे बच्चे हो। कल तुम अपनी माँ की बाहों में थे, तुम्हारा सिर उनके कंधों पर था। मैंने तुमसे ज्यादा मांग लिया, कुछ ज्यादा ही मांग लिया। लोगों की आलोचना करने के बजाय उनको समझने की कोशिश करें, पता करें कि वे क्या, क्यों ऐसा कर रहे हैं, जैसा वो बिहेव कर रहे हैं उसके पीछे क्या कारण है। ये उनकी आलोचना से ज्यादा फायदेमंद है और इससे सहानुभूति, सहनशीलता और उदारता फैलती है। सब कुछ जानने का मतलब है सब कुछ माफ करना। जैसा डॉक्टर जॉनसन ने कहा, महोदय, भगवान भी इंसान पर फैसला तभी सुनाता है जब उसके दिन पूरे हो जाते हैं। फिर मैं और आप ऐसा क्यों करें?
सिद्धांत फर्स्ट, प्रिंसिपल फर्स्ट, आलोचना, निंदा और शिकायत न करें। चैप्टर टू, लोगों के साथ व्यवहार का बड़ा रहस्य। इस धरती पर किसी से कोई काम कराने का एक ही तरीका है। क्या आप कभी यह सोचने के लिए रुके हैं? हाँ, सिर्फ एक तरीका, और वह है उस इंसान में उस काम को करने की इच्छा जगाना। याद रखिए, और कोई तरीका नहीं है। हाँ, वैसे आप किसी पर रिवॉल्वर तानकर भी उसे उसकी घड़ी देने पर मजबूर कर सकते हैं। आप अपने कर्मचारियों को सहायता करने पर मजबूर कर सकते हैं जब तक आप पीछे न मुड़ जाएं, उनको नौकरी से निकालने की धमकी देकर। आप किसी बच्चे से डांट कर या थप्पड़ मारकर जो भी कराना चाहें करा सकते हैं, पर इन तरीकों से ऐसे परिणाम आ सकते हैं जो आपको पसंद न आए। मैं आपसे कोई काम तभी करा सकता हूं जब मैं आपको वह दूं जो आप चाहते हैं। आप चाहते क्या हैं? सिगमंड फ्रायड ने कहा कि जो भी हम चाहते हैं उसके पीछे सिर्फ दो प्रयोजन होते हैं, सेक्स की इच्छा और महान बनने की इच्छा। जॉन ड्यूवी अमेरिका से सबसे महान फिलोसोफर्स में से एक ने इसे कुछ अलग शब्दों में बताया है। डॉक्टर ड्यूवी ने कहा है कि इंसानी स्वभाव की सबसे गहरी इच्छा है महत्वपूर्ण होने की इच्छा। इस मुहावरे को याद रखें, महत्वपूर्ण होने की इच्छा। ये जरूरी है। इसे आप इस बुक में कई बार सुनेंगे। आप क्या चाहते हैं? कई चीजें नहीं, बल्कि कुछ चीजें जो आप चाहते हैं और आपकी गहरी इच्छा है कि वे आपको जरूर मिले। अधिकतर लोगों द्वारा चाही जाने वाली कुछ चीजें। पहला, सेहत और जीवन की सुरक्षा। दूसरा, भोजन। तीसरा, नींद। चौथा, पैसा और पैसे से खरीदी जाने वाली चीजें। पांचवा, आगे का जीवन। छठवां, सेक्स की इच्छा पूर्ति। सातवां, अपने बच्चों का भला। और आठवां, महत्वपूर्ण होने का एहसास। इनमें लगभग सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं, एक के अलावा। सिर्फ एक अभिलाषा है जो भोजन या नींद की इच्छा जितनी गहरी और अनिवार्य है, जो शायद ही पूरी होती है। इसे फ्रॉयड महान होने की इच्छा कहते हैं। इसे डेवी महत्वपूर्ण होने की इच्छा कहते हैं।
लिंकन ने एक पत्र को शुरू करते हुए कहा था, तारीफ सभी को पसंद है। विलियम जेम्स ने कहा था, इंसानी स्वभाव में सबसे गहरा सिद्धांत प्रश, प्रशंसा की तड़प है। उन्होंने, ध्यान रहे, प्रशंसा की इच्छा या अभिलाषा या कामना के बारे में नहीं कहा, उन्होंने प्रशंसा की तड़प कहा। ये एक कभी न कम होने वाली इंसानी भूख है और जो भी इंसान दिल की इस भूख को ईमानदारी से संतुष्ट करेगा, वह लोगों को मुट्ठी में रखेगा और उसकी मृत्यु पर तो यमराज को भी दुख होगा। महत्वपूर्ण होने की इच्छा इंसानों और जानवरों के बीच का एक मुख्य अंतर है। विस्तार से बताऊं तो जब मैं मसूरी में खेत में काम करने वाला लड़का था, मेरे पिता ड्यूरॉक जर्सी सुअर और सफ़ेद चेहरे वाले मवेशी पालते थे। हम मध्य पश्चिम में अपने सुअर और सफ़ेद चेहरे वाले मवेशी गांव के मेले में ले जाया करते थे। हम अक्सर प्रथम पुरस्कार ले आते थे। मेरे पिता नीले रिबन्स को एक सफ़ेद कपड़े पर लगाते थे और जब कोई दोस्त या अन्य अन्य लोग हमारे घर आते थे, वे उन सफ़ेद कपड़ों को निकालकर वो ब्लू रिबन्स उन्हें दिखाते थे। वे दोनों छोरों को पकड़कर उन सारे नीले रिबन्स को अच्छी तरह से दिखाते थे। उन रिबन से सुअर सुअरों को कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन मेरे पिता को पड़ता था। ये पुरस्कार उन्हें महत्वपूर्ण होने का एहसास देते थे। अगर हमारे पूर्वजों में महत्वपूर्ण दिखने की ललक न होती तो सभ्यताएं कभी नहीं बन पाती। उनके बिना हम जानवर की तरह ही होते। यह महत्वपूर्ण दिखने का एहसास ही था जिसने एक अशिक्षित गरीब किराने के क्लर्क को कानून की उन किताबों को पढ़ने पर बाध्य किया जो उसे एक बैरल के नीचे मिली थी और जिन्हें उनमें पचास सेंट में खरीदा था। आपने शायद उन किराने के क्लर्क का नाम सुना होगा। उनका नाम लिंकन था। महत्वपूर्ण दिखने के एहसास ने ही डिकेंस को अमर उपन्यास लिखने के लिए प्रेरित किया। इसी इच्छा ने सर क्रिस्टोफर रेन को पत्थर में अपनी सिम्फनियों को डिजाइन करने की प्रेरणा दी। इसी इच्छा ने रॉकफेलर को करोड़ों की संपत्ति अर्जित करने की वजह दी, भले ही वे उसे कभी खर्च नहीं कर पाए। और यही वह इच्छा है जो आपके शहर के सबसे अमीर इंसान को अपनी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा बड़ा घर बनाने के लिए बाध्य करती है।
यही इच्छा आपको लेटेस्ट स्टाइल पहनने, लेटेस्ट कार्स चलाने, अपने प्रतिभाशाली बच्चों के बारे में बात करने के लिए बाध्य करती हैं। यही इच्छा कई लड़कों और लड़कियों को अपराधियों के संगठन में जाने और अपराध करने पर मजबूर करती हैं। न्यूयॉर्क के भूतपूर्व पुलिस कमिश्नर ईपी मलरूनी के अनुसार एक औसत युवा अपराधी अहम से भरा होता है और गिरफ्तार होने के बाद उसका पहला निवेदन होता है कि अखबार उसे नायक के रूप में प्रस्तुत करे। जेल में बिताए जाने वाले समय की परेशानी उसे नहीं दिखती, क्योंकि वह प्रसिद्ध खिलाड़ियों, फिल्मी सितारों, टीवी सितारों और नेताओं के साथ अखबार में अपनी फोटो छपने की खुशी में डूबा हुआ रहता है। अगर आप मुझे यह बताएं कि किस चीज से आपको महत्वपूर्ण होने का एहसास मिलता है, तो मैं बता दूंगा कि आप कैसे इंसान हैं। यदि आपका चरित्र निर्धारित करता है, यही आपका चरित्र निर्धारित करता है। यह आपके बारे में सबसे जरूरी चीज है। उदाहरण के तौर पर जॉन डी रॉकफेलर को ये एहसास चीन के पीकिंग में उन लाखों गरीबों लोगों के लिए हॉस्पिटल बनाने के लिए पैसे देने में मिलता था, जिनसे वे कभी मिले भी नहीं थे। डिलिंजर दूसरी तरफ को यह एहसास एक डाकू, बैंक डकैत और हथियार बनाने में मिलता था। जब एफबीआई के एजेंट उसका पीछा कर रहे थे, वह मिनेसोटा के एक फार्म हाउस में घुस गया और चिल्लाया, मैं डीलिंजर हूं। उसे इस बात पर गर्व था कि उसे पब्लिक का नंबर वन दुश्मन माना जाता है। मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, पर मैं डिलिंजन हूं, उसने कहा। हाँ, रॉकफेलर और डिलिंजन के एक बड़ा अंतर इस बात का है कि वे कैसे महत्वपूर्ण होने का एहसास चाहते थे। इतिहास ऐसे शानदार उदाहरणों से भरा पड़ा है जो प्रसिद्ध लोग महत्वपूर्ण होने के एहसास के लिए संघर्ष कर रहे थे। जॉर्ज वॉशिंगटन माननीय यूनाइटेड स्टेट्स के राष्ट्रपति कहलाना पसंद करते थे। कोलंबस की इच्छा थी कि उसे महासागर का एडमिरल और इंडिया का वॉइसरॉय कहा जाए। कैथरीन द ग्रेट उन चिट्ठियों को नहीं पढ़ती थी जिनमें उन्हें माननीय महारानी कहकर नहीं संबोधित किया गया हो, और श्रीमती लिंकन व्हाइट हाउस में श्रीमती ग्रांट पर भड़क पड़ी और चिल्ला उठी, जब तक मैं बैठने को न कहूं तुम्हें बैठने की हिम्मत कैसे हुई?
हमारे करोड़पतियों ने एडमिरल बायर्ड के एंटार्क्टिक मिशन में ये सोचकर पैसा लगाया कि बर्फीले पहाड़ियों का नाम उनके नामों पर रखा जाएगा और विक्टर हुगो की दिली इच्छा थी कि पेरिस का नया नाम उनके सम्मान में रखा जाएगा। शेक्सपियर ने भी, जिनकी शक्ति बेपनाह थी, अपने परिवार के लिए एक शाही कोट मंगाकर अपने नाम में चमक लाने की कोशिश की थी। कई बार लोग सहानुभूति और ध्यान पाने के लिए, महत्वपूर्ण होने के एहसास के लिए बेतुकी चीजें कर बैठते हैं। श्रीमती मैक किनले का उदाहरण लें। महत्वपूर्ण होने के एहसास के लिए उन्होंने अपने पति अमेरिका के राष्ट्रपति को शासन के जरूरी काम छोड़ने को कहा ताकि वे उनके बिस्तर के पास बैठे रहें और अपनी बाहों में उन्हें सुलाने की कोशिश करते रहें। उन्होंने अपने दांत का इलाज कराते समय पति को पास बैठाकर ध्यान देने की इच्छा पूरी की और एक बार वे गुस्से में उबल पड़ी जब उनके पति को राज्य के सचिव जॉन हे से मिलने के लिए उन्हें डेंटिस्ट के पास अकेले छोड़कर जाना पड़ा। लेखिका मैरी रॉबर्ट्स राइनहार्ट ने मुझे एक बार एक ऐसी तेज तर्रार जीवंत युवनी के बारे में बताया था जो महत्वपूर्ण होने के एहसास के लिए अशक्त हो गई। एक दिन श्रीमती राइनहार्ट ने कहा, इस युवती को किसी चीज से नजर मिलानी पड़े, वह थी उनकी उम्र। जिंदगी के अकेलेपन से भरे दिन उनके इंतजार में थे और उनके पास कुछ भी अपेक्षा करने लायक नहीं था। उसने बिस्तर पकड़ लिया और अगले दस सालों तक उसकी बूढ़ी माँ तीसरी मंजिल पर जा जाकर उसकी देखभाल करती रही। फिर एक दिन सेवा से थक कर बूढ़ी माँ स्वर्ग सिधार गई। कुछ हफ्तों तक वह आशक्त युवती दिन काटती रही। फिर वह उठी, उसने कपड़े पहने और वापस जीने लगी। कुछ विशेषज्ञों का कहना है कि जब वास्तविकता की कठोर दुनिया में महत्वपूर्ण होने का एहसास नहीं मिलता तो कई लोग इसकी तलाश में पागलपन के ख्याली महलों में चले जाते हैं और बौरा जाते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स में मानसिक बीमारी से परेशान हो, होने वाले लोगों की संख्या बाकी सारी बीमारियों से परेशान लोगों की संख्या से ज्यादा है। इस पागलपन का क्या कारण है? कोई भी इंसान ऐसे सवाल का जवाब नहीं दे सकता, लेकिन हम जानते हैं कि सिफिलिस जैसा कुछ बीमारियां ब्रेन सेल्स को बर्बाद कर डालती है और इंसान पागल हो उठता है। दरअसल आधी मेंटल प्रॉब्लम्स की वजह दिमागी आघात, शराब, नशा और चोट जैसे भौतिक कारण है, लेकिन बाकी आधी बीमारियों से यह सुनकर थोड़ा अजीब लगता है, बट ब्रेन सेल्स की कोशिकाएं को कोई चोट नहीं पहुंची होती है। उनके पोस्टमार्टम टेस्ट में ये पता लगा कि अति शक्तिशाली माइक्रोस्कोप से देखने पर यह पाया गया कि उनकी टिश्यूज उतनी ही स्वस्थ थी जितनी आपकी और हमारी है। तो ये लोग क्यों पागल हो जाते हैं? यह प्रश्न मैंने एक सबसे महत्वपूर्ण मानसिक चिकित्सालय के प्रमुख डॉक्टर से पूछा। अपने विषय पर काफी अधिक सम्मान और पुरस्कार पाने वाले इस डॉक्टर ने ईमानदारी से कहा कि उन्हें भी इसका कारण नहीं पता, कोई भी निश्चित तौर पर नहीं जानता, पर उनका कहना था कि कई लोग पागल हो जाते हैं क्योंकि वास्तविक दुनिया में उन्हें महत्वपूर्ण होने का एहसास नहीं मिल पाता जो वे खोज रहे हैं। फिर उन्होंने मुझे एक कहानी बताई। मेरे पास एक मरीज है जिनकी शादी का शादी एक ट्रेजेडी बन गई। वे प्यार, सेक्स का भूख, बच्चे, सामाजिक प्रतिष्ठा चाहती थी, पर जिंदगी ने इसकी सारी आशाओं पर पानी फेर दिया। उनका पति उनसे प्यार नहीं करता था। उनके उसने उसके साथ खाना खाने से भी इनकार कर दिया और उससे अपना भोजन ऊपर अपने कमरे में मंगवाता था। उसके पास बच्चे नहीं थे, सामाजिक सम्मान नहीं था। वो पागल हो गई और अपनी कल्पना में उसने अपने पति को तलाक दे दिया और अपना पुराना नाम वापस रख लिया। वो विश्वास करती है कि अब उसकी शादी इंग्लिश एरिस्टोक्रेसी वर्ग में हुई है और वो लेडी लेडी स्मिथ कहलाना पसंद करती है। रही बात बच्चों की, तो वो कल्पना करती हैं कि उसे हर रोज एक नया बच्चा पैदा होता है। जब भी मैं उसे फोन करता हूँ वो बोलती है कि डॉक्टर, कल मुझे एक नया बच्चा हुआ। जिंदगी ने उसके सपनों के सारे जहाज वास्तविकता की चट्टानों पर तोड़ दिए, लेकिन पागलपन के सुनहरे द्वीपों पर वह सूरज की गर्म नर्म गर्मी और बालू पर लेटने का सुखद एहसास ले रही है। ट्रैजिक ना? ओह, पता नहीं। उसके डॉक्टर ने मुझसे कहा कि अगर उसके हाथ में उस औरत का पागलपन छीनना मुमकिन होता तो भी वह वैसा नहीं करता। वो स्त्री अभी की हालत में ही ज्यादा खुश है। कुछ लोग महत्वपूर्ण होने के एहसास के लिए इतने भूखे होते हैं कि वे इसके लिए पागल हो उठते हैं। अब सोचिए कि हम और आप लोगों को सच्ची तारीफ देकर कितना कुछ पा सकते हैं। अमेरिकी बिजनेस में हर साल एक मिलियन डॉलर की सैलरी पाने वाले में से एक थे चार्ल्स श्वाब। उस समय कोई इनकम टैक्स नहीं था और हफ्ते में पचास डॉलर कमाने वाले इंसान अमीर समझाए जाते थे। जब उनकी उम्र सिर्फ अड़तीस साल 38 इयर्स थी, उन्हें नई नई बनी यूनाइटेड स्टेट्स स्टील कंपनी का पहला प्रेसिडेंट बनने के लिए एंड्रयू कार्नेगी ने चुना था। श्वाब ने बाद में यूएस स्टील छोड़ दिया और उन्होंने दिक्कत में पड़ी बेथलेहम स्टील कंपनी की बागडोर संभाली और उसे अमेरिका की सबसे सफल कंपनियों में से एक बना दिया।
एंड्रयू कार्नेगी ने हर साल एक मिलियन डॉलर या हर दिन तीस हजार, तीन हजार से ज्यादा डॉलर्स चार्ल्स श्वाब को क्यों दिया? क्यों? क्योंकि श्वाब एक जीनियस थे? नहीं। क्योंकि वे स्टील के निर्माण के बारे में काफी लोगों से ज्यादा जानते थे? बिल्कुल भी नहीं। चार्ल्स श्वाब ने खुद कहा था कि उनके नीचे काम करने वाले लोग स्टील के बारे में उनसे कई ज्यादा जानते थे। श्वाब का कहना है कि उन्हें ये सैलरी उनकी लोगों के साथ सही व्यवहार करने की क्षमता के कारण मिलती है। मैंने उनसे पूछा कि वे कैसे व्यवहार करते हैं। उन्होंने जो रहस्य बताया वह उनके ही शब्द में यहाँ है। वे शब्द जिन्हें तांबे की तख्ती पर खुदवाकर हर घर, स्कूल, दुकान और ऑफिस में टांगा जाना चाहिए। वे शब्द जिन्हें बच्चों को लैटिन शब्दों की संधि या ब्राजील की वार्षिक वर्षा के बारे में जानने के बजाय याद रखना ज्यादा जरूरी है। वे शब्द जिन्हें अपनाने पर आप और हम अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। मेरी क्षमता है कि मैं अपने लोगों में उत्साह पैदा कर सकता हूँ, श्वाब ने कहा। मेरी सबसे बड़ी प्रतिभा है कि मैं तारीफ और प्रोत्साहन से लोगों को उनका बेस्ट बनने में मदद करता हूँ। सीनियर लोगों की आलोचना, क्रिटिसिज्म किसी भी इंसान की महत्वाकांक्षाएं, एम्बिशंस को मार डालती है। मैं किसी की आलोचना नहीं करता, मैं लोगों में काम करने का उत्साह पैदा करता हूँ। इसलिए मैं प्रशंसा करने के लिए उत्सुक और दोष निकालने से दूर रहता हूँ। अगर मुझे कुछ पसंद आया तो मैंने दिल से उसकी तारीफ करता हूँ। ये श्वाब कहते थे। औसत लोग क्या करते हैं? ठीक उल्टा। उन्हें कुछ पसंद आए तो वे अपने जूनियर पर बरस पड़ते हैं, उन्हें कुछ पसंद आए तो वो चुप रह जाते हैं। इससे एक पुरानी कहावत याद आती है, मैंने एक बार गलती की और बार-बार सुनना पड़ा। मैंने दो बार सही काम किया पर उस बारे में कभी भी नहीं सुना। अपनी इतनी लंबी जिंदगी में दुनिया के हिस्से हिस्सों में तरह-तरह के लोगों से मिलने के बाद श्वाब ने कहा, मुझे एक भी ऐसा इंसान नहीं मिला, भले ही वह कितना बड़ा हो, जिसने आलोचना की तुलना में तारीफ पाने पर ज्यादा अच्छा काम किया हो। फिर उन्होंने बताया कि यही एंड्रयू कार्नेगी की बेमिसाल सफलता की एक वजह है। कार्नेगी अपने लोगों की तारीफ सबके सामने और अकेले में करते थे। कार्नेगी अपने लोगों की तारीफ उनकी कब्र पर भी करते थे। उन्होंने अपनी मृत्यु के बाद का संदेश लिखा था जो इस प्रकार था। यहाँ एक ऐसा इंसान लेटा है जो अपने से ज्यादा बुद्धिमान लोगों से बर्ताव करने का तरीका जानता था।
जॉन डी रॉकफेलर की सफलता का एक रहस्य उनका लोगों से बर्ताव करने का तरीका था। उदाहरण के तौर पर जब उसने एक पार्टनर एडवर्ड टी बैकफोर्ट ने दक्षिण अमेरिका में एक बुरे आदमी के कारण एक मिलियन डॉलर का नुकसान कर डाला तो जॉन डी उनकी निंदा कर सकते थे, पर उन्हें पता था कि बैकफोर्ट ने अपनी भरपूर कोशिश की थी और अब ये मामला खत्म हो चुका था। इसलिए रॉकफोर्ड ने प्रशंसा के लिए कुछ खोज निकाला। उन्होंने बेकफोर्ड की तारीफ की क्योंकि उन्होंने निवेश किया, निवेश किए पैसों का सात प्रतिशत बचा लिया था। ये कमाल है, रॉकफेलर ने कहा। हम हर बार ऊपर वाले जितना अच्छा काम नहीं कर सकते। मेरे संग्रह में एक ऐसी कहानी है जो मेरे जानते कभी नहीं घटी, पर यह एक सच बयान करती है, इसलिए उसे यहाँ दर्शाता हूँ। एक मजाकिया कहानी के अनुसार एक बार एक ग्रामीण औरत ने दिन भर से भरी काम के बाद अपने घर के मर्दों के सामने पुआल का गट्ठर पड़ोस दिया और जब उन्होंने गुस्से में पूछा कि ये वह पागल हो गई है क्या, तो उसने जवाब दिया, क्यों, मुझे क्या पता था कि तुम इस पर ध्यान दोगे। मैं तुम लोगों के लिए बीस वर्षों से खाना बना रही हूँ और आज तक कभी तुम लोगों ने कभी पूछा कि मैं तुम लोगों को पुआल क्यों नहीं खिला रही। कुछ वर्ष पहले जब घर से भाग जाने वाली पत्नियों पर एक अध्ययन किया गया तो आपके हिसाब से उनके भाग जाने का सबसे जरूरी कारण क्या पता लगता होगा? वह था तारीफ का अभाव। और मेरा विश्वास है कि घर से भागने वाली पत्नियों पर अगर कोई अध्ययन हो तो भी यही निष्कर्ष निकलेगा। हम अपने जीवन साथियों को इतना सामान्य मान लेते हैं कि उन्हें कभी नहीं बताते कि हम उनकी कितनी तारीफ करते हैं। हमारी क्लास के एक सदस्य ने अपनी पत्नी द्वारा किए गए एक निवेद, एक निवेदन के बारे में बताया। वह और उसके चर्च की कुछ औरतें आत्मसुधार के लिए एक कार्यक्रम का हिस्सा थी। उसने अपने पति से उन छह चीजों के बारे में पूछा जिनमें सुधार करके वह बेहतर पत्नी बन सकती है। पति ने क्लास में कहा, मैं इस तरह के निवेदन से चकित रह गया। सच में मेरे लिए उन छह चीजों का बतान, बताना बड़ा आसान था जो मैं उसके, उसमें बदलना चाहता हूँ। हे भगवान, वह हजार चीजें बता सकती थी जो मुझ में बदलने चाहिए होंगे, पर मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने उससे कहा, मुझे सोचने दो, मैं सुबह जवाब दूंगा।
अगले दिन मैंने एक फूल बेचने वाले को बुलाया और उसे मेरी पत्नी को छह गुलाब भेजने को कहा, जिसके साथ एक नोट पर लिखा था, मैं तुमसे बदलाव लाने वाली छह चीजें नहीं सोच सका, तुम जैसी हो मुझे अच्छी लगती हो। जब मैं शाम में घर पहुंचा तो आपको क्या लगता है, दरवाजे पर मेरा किसने स्वागत किया? सही समझे, मेरी पत्नी ने। उसकी आंखें नम थी। कहने की जरूरत नहीं थी कि मुझे अच्छा लगा कि मैंने वे छह चीजें नहीं गिनाई थी। अगले रविवार को चर्च में जब उसने अपने साथ कार्यक्रम में शामिल औरतों को यह बात बताई तो वे मेरे पास आई और उन्होंने कहा कि उन्होंने आज तक ऐसी समझदार समझदारी भरी बात नहीं सुनी थी। तब मुझे तारीफ की ताकत के बारे में पता चला। फ्लोरेंस जिगफील्ड ब्रॉडवे को चमत्कृत करने वाले सबसे बड़े प्रोड्यूसर ने अपनी प्रतिष्ठा अमेरिकन लड़की को ग्लोरीफाई करने की सूक्ष्म क्षमता से बनाई। बार बार उन्होंने साधारण शक्ल सूरत वाली लड़कियों को मिस्टीरियस और सिडक्शन की रहस्यमयी मूर्तियों में बदल लिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया। तारीफ और आत्मविश्वास की ताकत को जानते हुए उन्होंने महिलाओं के प्रति शिष्टता और विचारशीलता से स्त्रियों को खूबसूरत बना दिया। वे प्रैक्टिकल थे। उन्होंने अपनी कोरस लड़कियों की सैलरी थर्टी डॉलर प्रति सप्ताह से बढ़ाकर 175 डॉलर तक कर दी और वे शिष्ट भी थे। फैलीज की ओपनिंग नाइट में वे अपने शो के सितारों को टेलीग्राम भेजते थे और कोरस की हर लड़की को अमेरिकन ब्यूटी रोजेस से नवाजते थे। एक बार मुझे उपवास का शौक चढ़ा और मैं छह दिन और छह रात बिना खाए पिए रहा। ये मुश्किल नहीं था। मैं दूसरे दिन ज्यादा भूखा था, उससे कम भूखा छठे रात को था। तब भी हम और आप जानते हैं कि कई लोग अगर अपने परिवार और कर्मचारियों को बिना भोजन के छह दिन छह रात रहने दें तो उन्हें लगेगा कि उन्होंने अपराध किया है। पर वही लोग बड़े आराम से अपने अपने आप को छह दिन छह सप्ताह छह सालों तक बिना तारीफ के रहने देंगे, जिसकी उन्हें भोजन जितनी ही जरूरत है। जब अल्फ्रेड लुएंट अपने समय के बेहतरीन अदाकार ने रीयूनियन इन वियना में मुख्य भूमिका निभाई तो उन्होंने कहा, मेरे लिए सबसे ज्यादा कुछ जरूरी है तो वह है आत्मसम्मान के लिए खुराक, which is there is nothing I need so much as nourishment for my self-esteem.
हम अपने बच्चों, दोस्तों और कर्मचारियों के शरीर को पोषण देते हैं, पर उनमें आत्मसम्मान को कभी पोषण नहीं देते। हम उन्हें एनर्जी देने के लिए बीफ और पोटेटोज खिलाते हैं, पर उन्हें तारीफ के वे शब्द नहीं सुनाते जो उनके मन में सालों तक सुंदर गीतों की तरह गूंजते रहेंगे। पॉल हार्वे ने अपने एक रेडियो ब्रॉडकास्ट कहानी का बाकी हिस्सा में बताया था कि सच्ची तारीफ कैसे लोगों का जीवन बदल सकती है। उन्होंने बताया कि कई साल पहले डेट्रॉइट के एक शिक्षक ने स्टीव मॉरिस को क्लास में खोए हुए एक चूहे को खोजने में मदद की थी। आइए देखिए, उसने इस बात की तारीफ की कि प्रकृति ने स्टीव को कुछ ऐसा दिया था जो क्लास में किसी और के पास नहीं था। प्रकृति ने स्टीव को अंधी आँखों के बदले कमाल के कान दिए थे, लेकिन यह पहली बार हुआ था कि स्टीव ने उन कानों के बारे में तारीफ की थी। अब सालों बाद उनका कहना है कि इस तारीफ ने उनकी जिंदगी की नई शुरुआत कर दी। उसके बाद उन्होंने अपनी सुनने की क्षमता का विकास किया और वे स्टीव वंडर के नाम से सेवेंटीज के दशक में महान पॉप सिंगर और गीतकारों में से एक बने। ये बात पढ़ते समय कुछ लोग मन ही मन कह रहे होंगे, रहने दो, मक्खन लगाना, मैं इसे आजमा चुका हूँ, ये काम नहीं करता। समझदार लोगों के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। मक्खन लगाने से समझदार लोगों पर कोई असर नहीं होता। ये सतही है, स्वार्थी और झूठा है। ये काम नहीं करता और इसे करना भी नहीं चाहिए। सच में कुछ लोग तारीफ के लिए इतने भूखे और प्यासे हैं कि कुछ भी पचा लेंगे। ठीक उसी तरह जैसे भूख से मर रहा आदमी घास और मछली के कीड़े भी खा सकता है। रानी विक्टोरिया भी मक्खनबाजी की शिकार हो जाती थी। प्रधानमंत्री बेंजामिन डिजरॉयली ने स्वीकार किया था कि वे रानी से बात करते समय जमकर मक्खन लगाते थे। उनके शब्दों में वे इसकी मोटी परत लगाते थे। लेकिन डेरॉयली ब्रिटिश साम्राज्य पर राज करने वाले सबसे सुलझे, निपुण और सक्षम लोगों में से एक थे। वे अपने क्षेत्र में जीनियस थे। जो चीज उनको काम आई, कोई जरूरी नहीं कि हमारे और आपके काम आए। लंबे समय में मक्खन लगाने से लाभ से ज्यादा नुकसान होगा। मक्खनबाजी नकली होती है, नकली सिक्के की तरह। यह देर सवेर आपको परेशानी में डाल देगी। तारीफ और मक्खनबाजी के बीच क्या फर्क होता है? बहुत ही सामान्य सा फर्क है। पहली सच्ची होती है और दूसरी सच्ची नहीं होती। एक दिल से आती है, दूसरी दांतों से। एक निस्वार्थ है तो दूसरी स्वार्थी। एक की सारी जगहों पर इज्जत है, दूसरी की निंदा होती है।
मैंने हाल में मेक्सिको सिटी के चैपलटेपेक पैलेस के Mexican hero general Alvaro Obregon की एक मूर्ति देखी। मूर्ति के नीचे जनरल ओब्रेगॉन की फिलॉसफी के ये समझदारी भरे शब्द लिखे थे। उन दुश्मनों से मत डरो जो हमला करते हैं, उन दोस्तों से डरो जो चाटुकारी करते हैं। Don't be afraid of enemies who attack you. Be afraid of the friends who flatter you. नहीं नहीं नहीं, मैं चाटुकारिता की हिमायत नहीं कर रहा, बल्कि उससे बिल्कुल अलग मैं जीने के नए तरीके की बात कर रहा हूँ। मुझे दोहराने दे, मैं जीने के नए तरीके की बात कर रहा हूँ। किंग जॉर्ज फिफ्थ ने बकिंघम पैलेस के दीवारों पर छह सिद्धांत लगवाए हुए थे। उनमें से एक सिद्धांत कहता था, मुझे सिखाओ कि न मैं सस्ती तारीफ लूं और न दूं। यही चाटुकारिता है, सस्ती तारीफ। मैंने एक बार चाटुकारिता की एक परिभाषा पढ़ी जो दोहराने लायक है। चाटुकारिता का मतलब किसी इंसान को वह बतलाना है जो वो सोचता है। जो भी भाषा इस्तेमाल करें, रॉल्फ वॉल्डो इमर्सन ने कहा था, आप वही कहेंगे जो आप वास्तव में खुद हैं। अगर सिर्फ चाटुकारिता के बात बनती तो हम सभी मानवीय संबंधों में विशेषज्ञ होते। जब हम किसी समस्या के बारे में नहीं सोच रहे होते तो हम 95% समय अपने बारे में सोचने में लगा रहे होते हैं। अब अगर हम कुछ समय के लिए अपने बारे में सोचना बंद करके दूसरे इंसान की अच्छी बातों के बारे में सोचने लगे तो हमें उस चाटुकारिता या फ्लैटरिंग की सहायता नहीं लेनी होगी जो मुंह से निकलती ही पकड़ी जाती है। हमारे जीवन का सबसे ज्यादा अनदेखा पहलू तारीफ है। हम अपने बच्चों की तारीफ नहीं कर पाते जब वे अच्छा रिपोर्ट कार्ड घर लाते हैं, और हम उन्हें प्रोत्साहित नहीं करते जब वे पहली बार केक या चिड़िया का घोंसला बनाते हैं। बच्चों को माता-पिता के प्रोत्साहन से ज़्यादा कोई और चीज़ खुश नहीं करती। अगली बार जब किसी क्लब में आप कोई डिश देखें तो शेफ को ये संदेश भिजवाएं कि उसने कमाल की कुकिंग की है, और जब एक थका हुआ सेल्समैन आपसे शिष्टाचार निभाए तो तारीफ के दो शब्द कह दें। हर मंत्री, लेक्चरर और पब्लिक स्पीकर जानता है कि लोगों के सामने दिल खोलकर बोलने के बाद तारीफ न मिलने का दर्द क्या होता है।
जो चीज़ प्रोफेशनल लोगों पर लागू होती है, वही चीज़ ऑफिस, दुकानों और फैक्ट्रीज में काम करने वाले लोगों, फ्रेंड्स और परिवार वालों पर दोगुनी लागू होती हैं। हमें अपने संबंधों में ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारे सहकर्मी इंसान हैं और उनमें भी तारीफ की भूख है। ये वो कानूनी टेंडर है जिसका सभी आनंद उठाते हैं। अपनी रोज की यात्राओं में कृतज्ञता की छोटी-छोटी चीजें रखना न भूलें। आप विश्वास नहीं करेंगे कैसे उनसे दोस्ती की नन्ही सी लौ निकलने लगेगी जो आपकी दूसरी यात्रा में मशाल का रूप ले ले। न्यू फेयरफील्ड, कनेक्टिकट की पैम डेलहन की ये जिम्मेदारी थी कि वे एक जैनिटर पर ध्यान दें जो काफी खराब काम कर रहा था। बाकी सारे स्टाफ उसका मजाक उड़ा रहे थे और हॉल के रास्ते को ये देखने के लिए गंदा कर रहे थे कि वे कितना घटिया काम कर रहे थे। ये इतना बुरा था कि शॉप का टाइम वेस्ट हो जा रहा था। बिना सफलता के पैम ने इस इंसान में उत्साह जगाने की बहुत कोशिश की। एक बार उसने देखा कि उस आदमी ने एक काम काफी अच्छी तरह से किया है। पैम ने सबके सामने उसकी अच्छी तरीके से तारीफ कर दी। हर दिन वे अपना काम और भी बेहतर तरीके से करने लगा और बहुत जल्द ही वो सारे काम अच्छी तरह से करने लगा। अब वह सारे काम अच्छे से करता है जिसके लिए उसे काफी तारीफ और प्रशंसा मिलती है। ईमानदारी भरी प्रशंसा ने वह कर दिखाया जो आलोचना और निंदा नहीं कर पाए। लोगों को चोट पहुंचाने में कभी भी उनका बदलाव नहीं किया जा सकता। एक पुरानी कहावत है जिसे मैंने अपने आईने पर चिपका रखी है और जिसे मैं हर रोज देखने से नहीं चूकता। मैं इस रास्ते से सिर्फ एक बार गुजरूंगा, इसलिए अगर किसी इंसान को कोई भी उदारता मैं दिखा सकूं तो उसे आज ही दिखाऊंगा। इस काम से मैं कभी नहीं चूकूंगा क्योंकि इस रास्ते से फिर कभी गुजरना नहीं होगा। इमर्सन ने कहा, जिस भी इंसान से मैं मिलता हूँ वह मुझसे किसी न किसी मामले में बेहतर होता है। जब ये इमर्सन के बारे में सही है तो क्या मेरे और आपके बारे में हजार गुना सही नहीं होगी? अपनी सफलताओं और इच्छाओं के बारे में सोचना बंद करें। चलिए ये पता लगाएं कि दूसरे इंसान में क्या अच्छा है। चाटुकारिता भूल जाएंगे। सच्ची और ईमानदार तारीफ कीजिए। दिल खोलकर तारीफ और उदारता से प्रशंसा कीजिए और लोग आपके शब्दों को दिल में बसा लेंगे और उन्हें जिंदगी भर दोहराते रहेंगे, भले ही आप खुद उन्हें भूल जाएं। यहाँ पर चैप्टर टू एंड होता है। इस चैप्टर से हम सेकंड प्रिंसिपल डिराइव कर सकते हैं। ईमानदारी और सच्चाई से तारीफ कीजिए।
चैप्टर थ्री, जो ये कर सकता है पूरी दुनिया उसके साथ होती है, जो नहीं कर सकता वो अकेला रह जाता है। मैं अक्सर मायने में गर्मियों के दौरान मछलियां पकड़ने जाता था। वैसे मुझे निजी तौर पर स्ट्रॉबेरीज और क्रीम खाने का शौक है, लेकिन मैंने देखा कि कुछ अजीब कारणों से मछलियों को कीड़ा ज़्यादा पसंद है। इसलिए मछलियां पकड़ते जाते समय मैंने ये नहीं सोचा कि मुझे क्या पसंद है, मैंने सोचा कि उन्हें क्या पसंद है। मैंने मछली पकड़ने के हुक में स्ट्रॉबेरीज और क्रीम नहीं लगाया, उनके बजाय मैंने मछली के सामने हुक में कीड़ा या टिड्डा लगाया और कहा, तुम्हें ये नहीं चाहिए। लोगों से दोस्ती करने जाते समय यही कॉमन सेंस क्यों न लगाया जाए। यही काम ग्रेट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान किया। जब उनसे पूछा गया कि युद्ध के बाद बाकी नेता विल्सन, ऑरलैंडो और क्लेमेंशियो भुला दिए गए, वे कैसे सत्ता में बने रहे, तो उन्होंने जवाब दिया कि शीर्ष पर बने रहने के लिए एक ही तरीका था, वो था उनकी जानकारी की मछली के हिसाब से चारा डाला जाए। अपनी पसंद के बारे में क्यों बात की जाए, ये बचपना है, बेवकूफ़ी है। सही है कि आपकी रुचि इसमें है कि आप क्या चाहते हैं, लेकिन इसमें और किसी की रुचि नहीं है। हम सभी आपके जैसे ही हैं। हमारी रुचि इसमें है कि हम क्या चाहते हैं। इसलिए धरती पर लोगों को प्रभावित करने का एक ही तरीका है, वो है उनकी चाहत के बारे में बात की जाए और उसे पाने का तरीका दिखाया जाए। इस बात को याद रखें कि कल जब आप किसी से कुछ चाह रहे हो, जैसे कि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे सिगरेट न पिए, तो उन्हें उपदेश न दें और उन्हें ये न बताएं कि वे क्या चाहते हैं, बल्कि ये बताएं कि सिगरेट उन्हें क्रिकेट टीम में जगह बनाने से या 100 मीटर की दौड़ जीतने से रोक सकती है। ये बात याद रखने वाली है कि भले ही आप बच्चों, बछड़ों या बंदरों से व्यवहार कर रहे हों। उदाहरण के लिए, एक दिन रॉल्फ वाल्डो इमर्सन और उनका बेटा एक बछड़े को चारगाह में लाने की कोशिश कर रहे थे, पर सिर्फ अपनी इच्छा के बारे में सोचने की गलती कर रहे थे। इमर्सन ने धक्का दिया, उनके बेटे ने खींचा, लेकिन बछड़ा भी वही कर रहा था जो वो करना चाहता था। वो सिर्फ वह सोच रहा था जो वो चाहता था, इसलिए उसने अपने पैर जमा लिए और निकलने से इनकार कर दिया। तभी एक आयरिश नौकरानी ने ये हालत देखी। वो निबंध और किताबों तो नहीं, किताबों, किताबें तो नहीं लिख सकती थी, पर कम से कम इस मामले में उसे घोड़े और बछड़े की ज्यादा समझ थी।
उसने सोचा कि बछड़ा क्या चाहता है, इसलिए उसने अपनी उंगली बछड़े के मुंह में डाली और उसे चूसने दिया। फिर धीरे से वो बछड़े को चारगाह में ले गई। जन्म से लेकर आज तक आपने हर काम किया है क्योंकि आप कुछ चाहते थे। उस समय को याद कीजिए जब आपने रेड क्रॉस को दान दिया था। हाँ, वो भी इस नियम का अपवाद नहीं है, एक्सेप्शन नहीं है। आपने रेड क्रॉस को दान दिया क्योंकि आप मदद भरा हाथ बढ़ाना चाहते थे। आप एक सुंदर और निस्वार्थ काम करना चाहते थे। मेरे फ्रेंड्स, आपको जो भी काम किया है, आपने जो भी काम किया है मेरे लिए किया है। अगर आप सुखद एहसास को पैसे से ज्यादा नहीं चाहते तो आप कभी दान नहीं कर पाते। हाँ, हो सकता है आपने दान इसलिए दिया हो क्योंकि आपको इनकार करने में शर्म आती थी या किसी कस्टमर ने ये करने के लिए कहा हो। पर एक बात तय है, आपने दान दिया क्योंकि आप बदले में कुछ चाहते थे। हैरी ए ओवरस्ट्रीट ने मानवीय व्यवहार को प्रभावित करने वाली बेजोड़ किताब में कहा था, हम गहराई में जो चाहते हैं उसी से हम कार्य करते हैं, और चाहे बिजनेस हो या घर, स्कूल हो या पॉलिटिक्स, किसी भी प्रभाव डालने वाले इंसान को सबसे अच्छी यही सलाह दी जा सकती है। पहले उस इंसान में एक गहरी इच्छा जगाओ जो ये कर सकता है उसके साथ पूरी दुनिया है, और जो ये नहीं कर सकता वो अकेले रह जाता है। एंड्रयू कार्नेगी एक गरीब स्कॉच लड़के ने, जिसने दो सेंट प्रति घंटे से काम शुरू किया था और बाद में 365 मिलियन डॉलर्स दान दे दिया था, ने जीवन की शुरुआत में ही सीख लिया था कि लोगों को प्रभावित करने का एक ही तरीका है, वो है लोगों की इच्छाओं को ध्यान में रखकर बातें करना। वे सिर्फ चार साल के लिए स्कूल गए, लेकिन उन्होंने लोगों से बर्ताव करने का तरीका सीख लिया। विस्तार से समझें। उनकी साली अपने दो बच्चों को लेकर चिंता से परेशान थी। वो येल में थे और वे अपने काम में इतना व्यस्त थे कि माँ की परेशानी भरी चिट्ठियों का जवाब नहीं दे रहे थे। तब कार्नेगी ने सौ डॉलर की शर्त लगाई कि वे बिना कहे उनसे जवाबी चिट्ठी में उत्तर पाएंगे। किसी ने यह चुनौती स्वीकार कर ली, इसलिए उन्होंने अपने भतीजों को एक गप भरी चिट्ठी लिखी और अंत में लिखा कि वे दोनों को पाँच पाँच डॉलर भेज रहे हैं, लेकिन वे डॉलर डालना भूल गए। तुरंत वापसी जवाब आया जिसमें प्यारे अंकल एंड्रियो को धन्यवाद दिया गया था और आगे आप वाकई खुद ही समझ सकते हैं कि उस चिट्ठी में क्या लिखा होगा।
मनाने का दूसरा उदाहरण क्लीवलैंड, ओहियो के स्टैन नोवार्क से मिलता है, जो हमारा कोर्स कर रहे थे। एक दिन काम से घर आने पर नोवाक ने पाया कि उनका छोटा बेटा टिम बैठक वाले कमरे में चीख चिल्ला रहा था। अगले दिन उसे किंडरगार्टन जाना शुरू करना था, पर वो जिद कर रहा था कि नहीं जाएगा। स्टैन की सामान्य प्रतिक्रिया होती कि वो बच्चे को उसके कमरे में भेज देते और बोलते कि उसके लिए ये बात मानना बेहतर होगा। तब बच्चे के पास कोई उपाय नहीं होता। पर उस रात ये जानते हुए कि इस तरह से टिम का किंडरगार्टन जाना अच्छा नहीं होगा, वो बैठा और सोचने लगा, अगर मैं टिम होता तो किंडरगार्टन जाने के लिए क्यों आतुर होता, क्यों एक्साइटेड होता? उसने और उसकी पत्नी ने बैठकर उन मज़ेदार चीज़ों की लिस्ट बनाई जो टिम वहाँ कर पाएगा, जैसे कि फिंगर पेंटिंग, गाना गाना, नए दोस्त बनाना। तब उन्होंने इस पर काम करना शुरू किया। हम सबने, मेरी पत्नी लील, मेरे बेटे बॉब और मैंने किचन टेबल पर फिंगर प्रिंटिंग मेज पर करना शुरू कर दिया। जल्द ही टिम ने हमारी ओर देखा, झांका और अब वो भी इसमें भाग लेना चाहता था। अरे नहीं, पहले तुम्हें किंडरगार्टन जाकर फिंगरप्रिंटिंग सीखनी होगी। पूरे उत्साह के साथ मैंने पूरी लिस्ट के बारे में उसे समझाया, ये बताया कि उसे किंडरगार्टन में कितना मजा आने वाला है। अगली सुबह मुझे लगा कि मैं सबसे पहले जागा था। मैं नीचे गया तो मैंने देखा कि टिम बैठक की कुर्सी पर ही सोया हुआ है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने पूछा। मैं किंडरगार्टन जाने का इंतजार कर रहा हूँ। मैं लेट नहीं होना चाहता। हमारे परिवार के उत्साह ने टिम में एक गहरी इच्छा जगा दी थी जो बातचीत या धमकी भरी बातों से कभी नहीं जगा पाती। कल जब आप किसी से कोई काम कराना चाहें तो बोलने से पहले रुकें और खुद से पूछें, मैं कैसे इस इंसान में इच्छा जगा सकता हूँ? ये सवाल हमें किसी भी स्थिति में बिना सोचे जाने से रोकेगा और अपनी इच्छा के बारे में फालतू बातें करने से भी रोकेगा। एक बार मैंने लेक्चर देने के लिए हर मौसम में न्यूयॉर्क के होटल में 20 रात के लिए एक ग्रैंड बॉलरूम किराए पर लिया था। एक मौसम की शुरुआत में मुझे अचानक सूचित किया गया कि मुझे तीन गुना ज्यादा किराया देना होगा।
जब तक ये सूचना पहुंची तब तक सारी घोषणाएं हो चुकी थी और सारे टिकट्स बिक चुके थे। जाहिर है मैं बड़े दाम नहीं देना चाहता था, लेकिन होटल से वो बात करने से क्या फ़ायदा जो मैं चाहता था। उन्हें सिर्फ इस बात से मतलब था कि वो क्या चाहते थे। इसलिए कुछ दिनों बाद मैं मैं मैनेजर से मिलने गया। मैंने कहा, मैं आपका पत्र पाकर चौंक गया, पर मैं आपको दोष नहीं देता। अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं भी ऐसा ही पत्र लिखता। इस होटल के मैनेजर के रूप में आपको अधिक से अधिक प्रॉफिट कमाना है। अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा और निकालना भी चाहिए। अब एक कागज़ पर लिख डालिए कि दाम बढ़ाने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे और क्या-क्या नुकसान होंगे। फिर मैंने एक कागज़ लिया एंड बीच में एक लाइन खींची। फिर एक हिस्से के ऊपर फ़ायदे और दूसरे हिस्से के ऊपर नुकसान लिखे। मैंने फ़ायदे के नीचे ये शब्द लिखे, फ्री बॉलरूम। फिर मैंने कहा, आपके पास डांस और सभाओं को किराए पर देने के लिए बॉलरूम फ्री होगा। ये एक बड़ा फ़ायदा है क्योंकि इन चीज़ों से आपको लेक्चर से ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अगर मैंने आपके कोर्स के दौरान बॉलरूम को अपने अधिकार में रखा तो आपके फ़ायदे का बिजनेस छूट जाएगा। अब नुकसानों के बारे में सोचिए। पहला तो ये कि मुझसे अपनी कमाई बढ़ाने के चक्कर में आपकी कमाई घट जाएगी। दरअसल आपकी कमाई पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी क्योंकि बढ़े हुए किराए में किराए को मैं नहीं दे पाऊंगा। मुझे ये लेक्चर कहीं और आयोजित करना होगा। आपको कुछ और नुकसान भी होंगे। इस तरह के लेक्चर्स एजुकेटेड और कल्चर्ड लोगों को आपके होटल लेकर आएंगे। ये आपके लिए विज्ञापन का काम करेगा, है ना? अगर आप अखबारों में विज्ञापन छपवाने में पाँच हज़ार डॉलर खर्च करेंगे तो भी उतने लोगों को होटल नहीं ला पाएंगे जितने लोग मेरे लेक्चर्स को सुनने के लिए आएंगे। इससे होटल पर काफ़ी फर्क पड़ेगा, है या नहीं? बात करते वक्त मैंने ये दोनों नुकसान शीर्षक के नीचे लिख डाले और वो कागज़ मैनेजर को दे दिया। साथ में कहा, आप फायदों और नुकसान के बारे में अच्छी तरह सोचकर अपना जवाब मुझे सुना दीजिएगा। मुझे अगले दिन एक पत्र मिला जिसमें ये कहा गया था कि किराया 300% के बदले सिर्फ 50% बढ़ाया जाएगा। ध्यान दीजिए, मैंने ये काम अपने फायदे के बारे में बिना कुछ बोले करवाया। मैं ये बातें कर, करता रहा कि दूसरे इंसान को क्या चाहिए और उसे ये कैसे मिल सकता है।
मान लीजिए अगर मैंने स्वाभाविक चीजें की होती, मान लीजिए मैं ऑफिस में चिल्लाते हुए घुस जाता और कहता, घोषणा होने और टिकट्स बिकने के बाद किराया तीन सौ प्रतिशत बढ़ाने का क्या मतलब है? तीन सौ प्रतिशत? बिल्कुल बकवास, नहीं दूंगा। तब क्या होता? जमकर झगड़ा और बहस होता, और आपको पता है बहस का कोई अंत होता क्या? अगर मैंने उसे ये समझा भी दिया होता कि वो गलत कर रहा है, तब भी उसका अभिमान उसको झुकने से रोक देता। ह्यूमन रिलेशनशिप्स पर सबसे अच्छी दी गई सलाह ये है, अगर सफलता का कोई रहस्य है, हेनरी फोर्ड ने कहा था, तो वो है अपनी नज़रों के साथ-साथ दूसरे इंसान की नज़रों से चीज़ों को देखना। ये इतनी सही बात है कि मैं इसे दोहराना चाहूँगा। अगर सफलता का कोई रहस्य है तो वो है अपनी नज़रों के साथ-साथ दूसरे इंसान की नज़रों से चीज़ों को देखना। ये इतना सीधा और सरल है कि कोई भी इंसान इसकी सच्चाई को देख सकता है, लेकिन धरती पे 90% लोग इसे 90% टाइम्स अनदेखा कर देते हैं। उदाहरण, कल सुबह अपने डेस्क पर आने वाले पत्रों को देखिए। आप पाएंगे कि अधिकतर पत्र इस सिद्धांत को अनदेखा करते हैं। अब इसे ही लीजिए। ये पूरे कॉन्टिनेंट में फैले ऑफिस से जुड़ी एक एड एजेंसी के रेडियो डिपार्टमेंट के हेड द्वारा लिखा गया है। ये पत्र पूरे देश के लोकल रेडियो स्टेशंस के मैनेजर्स को लिखा गया था। मैंने ब्रैकेट में हर पैराग्राफ पर अपने रिएक्शंस को नीचे मेंशन किया है। सो ये लेटर कुछ इस प्रकार है। Mister John Blank, Blankville, Indiana. प्रिय श्री ब्लैंक, पैराग्राफ फर्स्ट, ये कंपनी रेडियो फील्ड में एडवर्टाइजिंग एजेंसी लीडरशिप का स्थान बनाए रखना चाहती है। कार्नेगी का रिएक्शन, तुम्हारी कंपनी की इच्छाओं से हमें क्या मतलब है? मुझे अपनी दिक्कतों की चिंता है। बैंक मेरे घर के लोन पर ब्याज बढ़ा रहा है, दीमक मेरे दरवाजों को खा रहा है, स्टॉक मार्केट दिक्कत दे रहा है, सुबह की ट्रेन छूट गई, कल दोस्त की पार्टी में मुझे नहीं बुलाया गया और डॉक्टर कह रहा है कि मेरी ब्लड प्रेशर में प्रॉब्लम बढ़ बढ़ती ही चली जा रही है। क्या हो सकता है? आज सुबह चिंताओं से भरा मैं ऑफिस आता हूँ तो देखता हूँ कि किसी बेवकूफ़ ने एक चिट्ठी भेजी है जिसमें वो बता रहा है कि उसकी कंपनी क्या चाहती है। वाह, अगर उसे पता चल जाए कि उसकी चिट्ठियों का क्या असर पड़ रहा है तो वे एडवर्टाइजिंग एजेंसी का काम छोड़कर सड़क पर पत्थर बेचने का काम शुरू कर दे।
पैराग्राफ टू, एजेंसी के नेशनल एडवर्टाइजिंग अकाउंट्स इस नेटवर्क की जान थे। हमारे स्टेशन टाइम के प्रदर्शन ने हमें साल दर साल टॉप एजेंसी बना रखा है। इस पर कार्नेगी का रिएक्शन, तुम विशाल, अमीर और टॉप पर हो, है ना? तो क्या अगर तुम टाटा बिरला और अंबानी जितने भी बड़े हो तो मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता। अगर तुम में से एक गौरैया जितना भी समझ होता तो तुम ये जानते कि मुझे तुम्हारे बड़े होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे मतलब है कि मैं कितना बड़ा हूँ। तुम्हारी सफलता की ये लंबी लंबी कहानियां मुझे छोटा और गैर जरूरी महसूस कराती है। लेटर का पैराग्राफ थ्री, हम चाहते हैं कि रेडियो स्टेशन इंफॉर्मेशन के बारे में अंतिम शब्दों से आपके अकाउंट्स को सेवा दें। कार्नेगीज रिएक्शन, तुम चाहते हो, तुम चाहते हो गधे कहीं के, मुझे नहीं जानना कि तुम क्या चाहते हो या अमेरिका के प्रेसिडेंट क्या चाहते हैं। एक बार कह, कह देता हूं कि मुझे सिर्फ इससे मतलब है कि मैं क्या चाहता हूं, और इस बारे में तुमने अपने पत्र में एक शब्द भी कहीं नहीं लिखा है। पैराग्राफ फोर, इसलिए क्या आप हमारी कंपनी को अपने वीकली स्टेशन इंफॉर्मेशन की प्रेफर्ड लिस्ट, that is महत्वपूर्ण सूची में डाल देंगे? हर वो जानकारी जो एजेंसी को टाइम बुक करने में सहायक हो। कार्नेगी का रिएक्शन, महत्वपूर्ण लिस्ट, कमाल की हिम्मत है भाई। पहले अपनी कंपनी की बड़ी-बड़ी बातें करके मुझे छोटा महसूस कराया, फिर तुम मुझसे चाहते हो कि मैं तुम्हें महत्वपूर्ण लिस्ट दे डालूं, और तुम निवेदन रिक्वेस्ट करते समय एक प्लीज तक की भी कहीं पे भी लेटर में नहीं लिखा है, एक प्लीज भी नहीं लिखा है। वेरी गुड। पैराग्राफ फिफ्थ, आपने क्या किया हमें इसके बारे में तुरंत जवाब देंगे तो हम दोनों के लिए काफी मददगार। कार्नेगी का रिएक्शन, बेवकूफ, पहले तो मुझे एक सस्ती चिट्ठी लिखते हो, एक चिट्ठी जो पतझड़ के पत्तों की तरह बिखरी पड़ी है, फिर मुझसे पूछने की हिम्मत करते हो, जबकि मैं होम लोन और ब्लड प्रेशर की समस्या से परेशान हूं कि मैं तुम्हें चिट्ठी का जवाब लिखूं और वो भी तुरंत लिखूं। तुरंत तुरंत कहने से तुम्हारा मतलब क्या है? तुम्हें नहीं पता कि मैं भी तुम्हारी तरह व्यस्त हूं, या कम से कम मुझे ऐसा लगता है कि मैं तुमसे भी ज्यादा व्यस्त हूं। और वैसे ये बताओ कि मुझे आदेश देने का अधिकार तुम्हें किसने दिया? तुम कहते हो ये हम दोनों के लिए मददगार होगा। अंत में ही सही, तुमने मेरी नजर से देखा तो सही, पर तुमने यह नहीं बताया कि ये मेरे लिए कैसे मददगार होगी।
आपका अपना जॉन डी, मैनेजर रेडियो विभाग। Paragraph six, post script. Blank village journal का रीप्रिंट आपके काम आएगा, आप इसे अपने स्टेशन से प्रसारित करना चाहेंगे। कार्नेगी का रिएक्शन। अंत में तुम पोस्ट स्क्रिप्ट में कुछ लिखते हो जिससे मेरी कोई समस्या हल हो सकती है। तुमने इसी से अपने पत्र की शुरुआत क्यों नहीं की थी? पर अब क्या फायदा? एडवर्टाइजिंग का कोई भी आदमी जो ऐसी बकवास सी पत्र को भेज सकता है, उसके दिमाग में सख्त प्रॉब्लम है। तुम्हें अपने कामों की लिस्ट वाले पत्र भेजने की जरूरत नहीं है। तुम्हें अपने थायराइड ग्लैंड के लिए आयोडीन की जरूरत है। अब अगर एडवर्टाइजिंग में काम करने वाले और खुद को प्रभाव डालने की कला में एक्सपर्ट कहने वाले लोग ऐसी चिट्ठियां लिखेंगे तो कसाई, बेकार और ऑटो मैकेनिक्स से आप क्या आशा रखेंगे? यहाँ एक दूसरी चिट्ठी है जो एक बड़ी माल भाड़े के टर्मिनल सुपरिटेंडेंट द्वारा कोर्स के लिए एक स्टूडेंट एडवर्ड वर्मिसिलिन को लिखी गई है। इस चिट्ठी का पढ़ने वाले पर क्या असर पड़ा होगा, पढ़कर देखते हैं और तब मैं आपको बताऊंगा। लेटर इस तरह से शुरू होता है। A Jerega sons Inc, 28 front station, Brooklyn, New York 11201। ध्यान दें, मिस्टर एडवर्ड वर्मिलिन। जेंटलमैन, हमारे आउटबाउंड रेल रिसीविंग स्टेशन की ऑपरेशन बाधित है क्योंकि पूरे बिजनेस का एक मटेरियल प्रतिशत हमें दोपहर के काफ़ी बाद मिलता है। इस कारण से हमें भीड़ भाड़, हमारे कर्मचारियों पर ओवरटाइम, ट्रकों की देरी और कुछ मामलों में माल आने में देरी का सामना करना पड़ता है। 10 नवंबर को हमारी कंपनी को आपकी कंपनी से 510 सामान मिले जो यहाँ 4:20 शाम में पहुंचे। माल के देर से मिलने से होने वाली परेशानियों से बचने के लिए हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। क्या आपके लिए संभव है कि आप उस तिथि पर भेजे गए सामान को ट्रक द्वारा पहले भेज सकें या फिर कुछ सामान को सुबह में डिलीवर करा सकें? इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आपकी ट्रक जल्दी छूट सकेंगी और आपका बिजनेस सामान मिलने के दिन ही आगे बढ़ सकेगा। आपका अपना जेबी सुपरिटेंडेंट।
ये पत्र पढ़ने के बाद मिस्टर वर्मिलिन ए गेरेगा सन्स इंक के सेल्स मैनेजर ने एक टिप्पणी के साथ मुझे भेजा। इस पत्र में हम पर ठीक उल्टा प्रभाव पड़ा। ये पत्र टर्मिनल की परेशानियों से शुरू होता है, जिसमें हमारी कोई रुचि नहीं थी। फिर हमारी सहायता का निवेदन किया गया है, बिना ये सोचे कि इससे हमें असुविधा होगी या नहीं। अंतिम पैराग्राफ में ये बताया गया है कि हमारे ट्रक आसानी से छूट सकेंगी और हमारा सामान उसी दिन आगे जा सकेगा। दूसरे शब्दों में सबसे ज़रूरी बात सबसे बाद में कही गई है और इस कारण से हमें सहायता के बजाय गुस्से की भावना जगी है। अब देखते हैं कि हम अगर इस पत्र को दोबारा लिख सकते हैं तो क्या इसमें कोई फर्क पड़ेगा? अपनी समस्या के बारे में बातें करने, करके समय बर्बाद नहीं करते हैं। जैसा हेनरी फोर्ड कहते हैं, अपनी नज़र के साथ साथ दूसरों की नज़र से चीज़ों को देखते हैं। यहाँ पत्र को दोबारा लिखने का एक तरीका है। हो सकता है ये सबसे अच्छा तरीका न हो, पर इससे सुधार तो हो ही रहा है ना। अब रिवाइज किया हुआ पत्र कुछ इस प्रकार है। श्री एडवर्ड वर्मिलिन द्वारा A Jerega Sons Inc 28 Front Station, Brooklyn, New York 11201। प्रिय मिस्टर वर्मिलिन, आपकी कंपनी हमारी 14 साल से काफ़ी अच्छी ग्राहक रही है। हम आपके संरक्षण के आभारी हैं और आपको ज़्यादा रफ्तार और गुणवत्ता वाली सेवा देना चाहते हैं, लेकिन हमें खेद के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जिस तरह से आपके ट्रक्स ने 10 दिसंबर को देर से सामान पहुंचाया, उस कारण से हम ऐसी सेवा नहीं दे पा रहे हैं। चूँकि कई और ग्राहक दोपहर के काफ़ी बाद डिलीवरी करते हैं, इसलिए भीड़भाड़ काफ़ी बढ़ जाती है। इस कारण हमें आपके ट्रकों को देर तक रोकना पड़ता है और आपके सामान के आगे बढ़ने में देरी हो जाती है। ये बुरा है, पर इसे दूर किया जा सकता है अगर आप अपनी डिलीवरी सुबह करा सकें तो आपके ट्रक आगे बढ़ते रहेंगे और आपके सामान पर तुरंत ध्यान दिया जा सकेगा और हमारे कर्मचारी घर जल्दी जाकर अपने द्वारा बनाई गई, आपके द्वारा बनाई गई मैक्रोनी एंड नूडल्स का आनंद ले सकेंगे। आपकी शिपमेंट जब भी पहुंचेगी, हम अपनी पूरी सामर्थ्य के साथ आपकी सेवा करेंगे। आप व्यस्त हैं, इसका जवाब देने का वक्त न मिले तो कोई बात नहीं। आपका अपना जेबी सुपरिटेंडेंट।
बारबरा एडरसन, जो न्यूयॉर्क के एक बैंक में काम करती थी, अपने बेटे की सेहत के कारण फीनिक्स, एरिजोना में तबदला चाहती थी, तबादला चाहती थी, ट्रांसफ़र चाहती थी। हमारे कोर्स में सीखे गए सिद्धांतों के बल पर उन्होंने फीनिक्स के 12 बैंकों को ये पत्र लिखा। वो पत्र कुछ इस प्रकार है। प्रिय महोदय, आपके जैसे तेजी से फैलते बैंक के लिए मेरा 10 सालों का बैंक का अनुभव काम का साबित हो सकता है। न्यूयॉर्क के बैंक्स ट्रस्ट कंपनी में बैंक ऑपरेशंस में कई तरह के काम करने के बाद मैं ब्रांच मैनेजर बनी और मैंने बैंकिंग के सारे क्षेत्रों में जैसे डिपॉजिट, रिलेशन, क्रेडिट, लोन और एडमिनिस्ट्रेशन में दक्षता हासिल की है। मैं मई में फीनिक्स में ट्रांसफ़र हो रही हूँ और मुझे विश्वास है कि आपकी वृद्धि और फायदे में सहायक हो सकती हूँ। मैं थर्ड अप्रैल के सप्ताह में फीनिक्स में रहूँगी और अक्सर मिलने पर और अवसर मिलने पर आपको दिखाना चाहूँगी कि आपके बैंक को लक्ष्य प्राप्त करने में मैं कैसे आपकी मदद कर सकती हूँ। सविनय, बारबरा एन एडरसन। क्या आपको लगता है कि मिसेस एडरसन को इस चिट्ठी का कोई जवाब मिला होगा? बारह में से ग्यारह बैंकों ने उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया और उन्हें चुनना पड़ा कि किस बैंक का ऑफर स्वीकार करे। ऐसा क्यों हुआ? मिसेस एडरसन ने ये नहीं बताया कि वो क्या चाहती थी। उन्होंने पत्र में लिखा कि वे कैसे मदद कर सकती हैं और उन्होंने उनकी ज़रूरतों पर फोकस किया, अपनी ज़रूरतों पर नहीं। हजारों सेल्समैन रोज फुटपाथ पर थके, हतोत्साहित और कम कमाई के शिकार होकर घूम रहे हैं। क्यों? क्योंकि वे हरदम सोच रहे हैं कि उन्हें क्या चाहिए। उन्हें ये नहीं पता कि मैं और आप कुछ भी खरीदना नहीं चाहते। अगर हमें कुछ खरीदना होगा तो हम खुद ही जाकर खरीद लेंगे। हम सभी अपनी समस्याएं हल करने में व्यस्त हैं और अगर सेल्समैन हमें ये दिखा सके कि उनकी सेवाएं और प्रोडक्ट्स हमारी समस्या हल कैसे कर सकती हैं, हमारी समस्याओं को सॉल्व करने में कैसे मददगार साबित हो सकती हैं, तो उन्हें कुछ बेचना ही नहीं पड़ेगा, हम खुद ही खरीद लेंगे। कस्टमर ये महसूस करना चाहते हैं कि वो कोई भी प्रोडक्ट खुद खरीद रहे हैं, उन्हें कुछ बेचा नहीं जा रहा। लेकिन अधिकतर सेल्समैन अपनी ज़िंदगी ग्राहकों के नज़रिए से चीज़ों को बिना देखे गुजार देते हैं। उदाहरण के लिए, मैं सालों तक फॉरेस्ट हिल्स में रहा हूँ, जो ग्रेटर न्यूयॉर्क में प्राइवेट घरों की एक छोटी सी कम्युनिटी है। एक दिन मैं स्टेशन जा रहा था जब एक रियल स्टेट ऑपरेटर से मिलने का मौका मिला, जिसने उस जगह में कई साल तक प्रॉपर्टी खरीदने और बेचनी थी बेची थी।
वो फॉरेस्ट हिल्स को अच्छी तरह जानता था, इसलिए मैंने उससे पूछा कि मेरा स्टको हाउस मेटल लाथ या खोखले टाइल से बना है या नहीं। उसने बताया कि उसे नहीं पता और उसने जो बताया वह मुझे पहले से ही पता था। वह यह कि मैं फॉरेस्ट हिल्स गार्डन एसोसिएशन से पूछकर पता लगा सकता हूँ। अगले दिन सुबह मुझे उसका एक पत्र मिला। क्या उसने वो सूचना दी जिसकी मुझे जरूरत थी? वो एक टेलीफोन कॉल करके वह जानकारी एक मिनट में दे सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। उसने फिर से बताया कि मैं वो जानकारी फोन करके पा सकता था। फिर उसने कहा कि वो मेरे इंश्योरेंस का ख्याल रखना चाहता है। वह मेरी मदद करने में उत्सुक नहीं था, वो सिर्फ अपनी मदद करने में उत्सुक था। लुकास हावर्ड लुक, लुकास बताते हैं कि एक ही कंपनी में दो सेल्समैन ने एक ही स्थिति को कैसे संभाला। उनकी रिपोर्ट थी। कई साल पहले मैं एक छोटी सी कंपनी के मैनेजमेंट टीम में था। हमारे नज़दीक एक बड़ी इंश्योरेंस कंपनी के जिला ऑफिस का मुख्यालय था। उनको एजेंट्स के क्षेत्र बांटने, बांटे गए थे और हमारी कंपनी को उनके दो एजेंट्स मिले थे, जिन्हें मैं कार्ल और जॉन कहूँगा। एक सुबह कार्ल हमारे ऑफिस आया और उसने बताया कि उसकी कंपनी एग्जीक्यूटिव लोगों के लिए एक नई इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर आई है और उसने सोचा कि हमारी आगे चलकर उसमें रुचि हो सकती है और ज़्यादा सूचना पाने पर वो हमारे पास आएगा। उसी दिन जॉन ने हमें कॉफ़ी ब्रेक से वापस आते देखा और वो चिल्लाया, हे न्यूक, रुकना जरा, मेरे पास तुम लोगों के लिए जरूरी सूचना है। वो हमारे पास बड़े उत्साह से आया और उसने बड़े जोश में हमें एग्जीक्यूटिव लाइफ पॉलिसीज के बारे में बताया जो उसकी कंपनी ने उसी दिन शुरू की थी। ये वही पॉलिसी थी जिसके बारे में कार्ल ने बताया था। वो हमें तुरंत पॉलिसी देना चाहता था। उसने हमें कवरेज के बारे में कुछ ज़रूरी बातें बताई और कहा, ये पॉलिसी इतनी नहीं है कि मैं कल ऑफिस से कल किसी को भेजूंगा जो आप लोगों को विस्तार से इसके बारे में बता देगा। फिलहाल आप ये एप्लीकेशन साइंस कर, एप्लीकेशन साइन कर दीजिए ताकि रास्ते में मेरे पास काम करने के लिए और भी जानकारी हो। उसके जोश ने हम में पॉलिसी के लिए गहरी इच्छा पैदा कर दी थी। हालांकि हमारे पास ज़्यादा जानकारी नहीं थी। जब वो पॉलिसी हमारे पास आई तो हमने देखा कि जॉन की शुरुआती जानकारी सही थी और उसने न सिर्फ हमें पॉलिसी बेची बल्कि हमारा कवरेज भी दोगुना कर दिया। कार्ल को वो सेल्स मिल सकती थी, पर उसने हमें कोई इच्छा नहीं पैदा कर पाई।
ये दुनिया वैसे लोगों से भरी हुई है जो अपने फायदे के बारे में सोचे जा रहे हैं। इसलिए अगर कोई इंसान बिना स्वार्थ के दूसरों की मदद करता है तो उसके पास एक ताकत होती है, एक अजीब सी ताकत। उसे कम प्रतियोगिता का सामना करना पड़ता है। ओवेन डी यंग अमेरिका के सबसे बड़े वकील और बिजनेस लीडर ने कहा था, जो लोग दूसरों के स्थान में खुद को रखकर उनकी सोच को समझ सकते हैं, उन्हें भविष्य के बारे में डरने की कोई जरूरत नहीं है। अगर इस किताब से आपको सिर्फ एक चीज मिल सके, हमेशा दूसरों के नजरिए से चीजों को देखने की प्रबल इच्छा, अगर इस बुक से आप सिर्फ एक चीज पा सके तो ये आपके कैरियर का एक बड़ा स्तंभ, एक बड़ा पिलर साबित हो सकती है। दूसरे के नजरिए से चीजों को देखना और उनमें किसी चीज को करने के लिए तीव्र इच्छा जगाना ऐसी चालाकी न हो जाए जिससे सिर्फ आपका फायदा हो। दोनों पक्षों को लाभ मिलना चाहिए। मिस्टर वर्मिलिन को भेजी गई चिट्ठियों में भेजने वाले और पाने वाले दोनों को सलाह दी गई चीजें करने से फायदा मिला। बैंक और मिसेस एडरसन दोनों उस चिट्ठी से फायदे में रहे क्योंकि बैंक को एक अच्छा कर्मचारी मिला और मिसेस एडरसन को एक अच्छी नौकरी मिली और मिस्टर ल्यूकस को जॉन से इंश्योरेंस बेचने वाले उदाहरण में दोनों को इस सौदे का फायदा मिला। एक और उदाहरण जिसमें तीव्र इच्छा जगाने वाले सिद्धांत से सभी को लाभ मिलता है, वो है शेल ऑयल कंपनी के क्षेत्रीय सेल्समैन माइकल ई विडेन का, जो वॉरविक रोड आइलैंड से आते हैं। माइकल अपने जिले में नंबर वन सेल्समैन बनना चाहता था, लेकिन एक सर्विस स्टेशन उसे आगे बढ़ने से रोक रहा था। उस स्टेशन को एक बूढ़ा आदमी चलाता था जिसमें स्टेशन को साफ करने की इच्छा नहीं होती थी। ये इतनी पुरानी हालत में था कि सेल्स घटती ही जा रही थी। ये मैनेजर स्टेशन को अपग्रेड करने की माइकल की बात नहीं मान रहा था। काफी मिन्नत और बातों जिनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा, ये सारी बातों के बाद माइकल ने उस मैनेजर को अपने क्षेत्र के सबसे नए शेल स्टेशन में घूमने के लिए आमंत्रित किया। वो मैनेजर नए स्टेशन की सुविधाओं से इतना प्रभावित हुआ कि जब माइकल उससे दोबारा मिलने गया तो उसने अपने स्टेशन को ऑलरेडी साफ कर लिया था और सेल्स में रिकॉर्ड्स की वृद्धि भी होने लगी थी। इस कारण से माइकल अपने जिले में नंबर वन की पोजीशन पर पहुंच गया। सारी बातों और बहसों से कोई असर नहीं हुआ, लेकिन मैनेजर में तीव्र इच्छा जागने से उसे नया मॉडर्न स्टेशन दिखाने से उसने अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया, जिससे मैनेजर और माइकल दोनों को फायदा हुआ।
अधिकतर लोग कॉलेज जाते हैं और वहाँ काफ़ी सारे थ्योरम्स एंड कैलकुलस के रहस्य को भी सीखते हैं, पर ये नहीं सीखते कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है। उदाहरण के तौर पर एक बार मैंने उन कॉलेज ग्रेजुएट युवाओं को प्रभावशाली बोलने की कला पर एक कोर्स कराया, जो एक विशाल air conditioner carrier complex corporation के लिए काम कर रहे थे। एक युवा को बाकी लोगों को फ्री टाइम में बास्केटबॉल खेलने के लिए मनाया था और उसने ऐसा कुछ कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम लोग बाहर आओ और बास्केटबॉल खेलो। मुझे बास्केटबॉल खेलना अच्छा लगता है, पर जब भी मैं जिम्नेजियम जाता हूँ मुझे वहाँ बहुत कम लोग मिलते हैं। हम में से दो तीन लोग रात भर बॉल फेंकते रहे और मेरी आंख काली पड़ गई। मैं चाहता हूँ कल तुम सारे लोग रात में आओ, मैं बास्केटबॉल खेलना चाहता हूँ। क्या उसने इस बारे में बात की कि बाकी सब क्या चाहते हैं? क्या आप एक ऐसे जिम्नेजियम में जाना चाहते हैं जहां कोई और नहीं जाना चाहता? आपको इस बात से मतलब नहीं कि वो क्या चाहता है। आप आंखें काली नहीं करवाना चाहते। क्या आप वो आपको जिम्नेजियम के द्वारा वे चीजें दिखा सकता था जो आप चाहते थे? बिल्कुल। ज्यादा आनंद, ज्यादा अच्छी भूख, साफ दिमाग, मजा, खेल, बास्केटबॉल। मेरे एक ट्रेनिंग कोर्स में एक सदस्य अपने बच्चे को लेकर चिंता में था। बच्चे का वजन कम था और अच्छी तरह से खाना नहीं चाहता था। उसने मा, उसके माता पिता ने पुराना तरीका अपनाया। उन्होंने उसको डांटा और उसके पीछे पड़ गए। माँ चाहती है कि तुम यह खाओ, वो खाओ। पिता चाहते हैं कि तुम खाकर बड़े हो जाओ, एक्सेट्रा। क्या बच्चे ने इस बात पर ध्यान दिया? उसने उतना ही ध्यान दिया जितना आप समुद्र किनारे रेत के कण को देते हैं। जिसमें थोड़ी सी भी बुद्धि होगी वो तीन साल के बच्चे से तीस साल के पिता के नजरिए से काम करने की आशा नहीं रखेगा। लेकिन ठीक यही काम पिता ने किया था। ये अजीब था। उसे ये देखा गया, इसलिए उसने खुद से कहा, बच्चा क्या चाहता है? मैं ऐसा क्या करूं जिससे उसकी इच्छा और मेरी इच्छा जुड़ जाए? जब पिता ने इस बारे में सोचना शुरू किया तो उसके लिए मामला आसान हो गया। बच्चे के पास एक तीन पहिए वाली साइकिल थी जिससे वो ब्रुकलिन में अपने घर के पास साइड वॉक पर ऊपर नीचे करता था। कुछ दूरी पर एक बदमाश और बड़ा लड़का रहता था जो उससे साइकिल छीनकर उस पर खुद चढ़ जाता था। तब वो छोटा बच्चा रोता हुआ अपनी माँ के पास आता और माँ उस लड़के से साइकिल छीनकर वापस अपने बच्चे को दे देती थी। ये लगभग रोज ही होता था। वो बच्चा छोटा क्या कर सकता था? एंड वो छोटा बच्चा आखिर क्या चाहता था? इसका जवाब देने के लिए शेरलॉक होम्स की जरूरत नहीं है। उसका अभिमान, गुस्सा, महत्वपूर्ण बनने की इच्छा।
ये सारी भावनाएं उससे बदला लेने के लिए और उस लड़के की नाक तोड़ने के लिए उकसाते थे। और जब उसके पिता ने उसे बताया कि वो उस लड़के को मज़ा तभी चखा पाएगा जब वो माँ की दी हुई सारी चीज़ें अच्छे से खा खा लेगा। जब उसके पिता ने ये वादा किया, फिर कभी खाने के मामले में दिक्कत नहीं हुई। बच्चा पालक, सोयाबीन, करेला जो भी खाना पड़े खाने के लिए तैयार था, जो उसे उस लड़के से लड़ने के लिए मदद करे। उस समस्या को सुलझाने के बाद उसके माता पिता ने दूसरी समस्या पर ध्यान दिया। बच्चे को बिस्तर गीला करने की आदत थी। वो अपनी दादी के साथ सोता था। सुबह में उसकी दादी बिस्तर को छूकर बोलती थी, देखो जॉन, कल रात फिर तुमने क्या कर डाला? वो कहता था, नहीं, मैंने नहीं किया, आपने किया है। डांटना, पीटना, शर्मिंदा करना, ये बताना कि उसके माता पिता क्या चाहते थे। किसी भी चीज से उसकी आदत नहीं छूटी, इसलिए उसके माता पिता ने पूछा, हम कैसे बच्चे में बिस्तर गीला न करने की इच्छा पैदा कर सकते हैं? उसकी इच्छा क्या थी? पहली, वो दादी की तरह नाइट गाउन के बजाय अपने डैड की तरह पैजामा पहनना चाहता था। दादी उसकी रात की हरकतों से तंग आ गई थी, इसलिए उसने खुशी खुशी उसे पैजामा पहनने दिया, अगर वो सुधरने को तैयार हो तो। दूसरी, वो अपना बिस्तर चाहता था, वो अलग से अपना बिस्तर चाहता था। उसकी दादी ने नहीं रोका। उसकी माँ उसे ब्रुकलिन के एक डिपार्टमेंटल स्टोर में ले गई, एक सेल्स गर्ल को इशारा किया और कहा, ये नन्हे सज्जन कुछ खरीदना चाहते हैं। सेल्स गर्ल ने उसे ये कहकर इम्पोर्टेंट फील कराया, जेंटलमैन, मैं आपको क्या दिखाऊं, आप क्या खरीदना चाहते हैं? वो दो इंच ऊंचा तन कर बोला, मैं अपने लिए एक बेड खरीदना चाहता हूं। जब उसे माँ की पसंद का बेड दिखाया गया, तब माँ ने धीरे से सेल्स गर्ल को इशारा किया और बच्चे को उसी बेड को खरीदने के लिए मना लिया गया। बेड अगले दिन घर आ गया और उस रात जब पिता घर आए, वो बच्चा दौड़कर दरवाजे पर पहुंचा और चिल्लाया, डैडी डैडी, ऊपर आइए और मेरा बेड देखिए। बेड को देखते हुए पिता ने चार्ल्स श्वाब का कहना माना। उन्होंने दिल खोल कर तारीफ की। तुम अपने इस बिस्तर को तो गीला नहीं करोगे ना बच्चा? पिता ने पूछा। ओ नहीं नहीं, मैं इस बिस्तर को कभी गीला नहीं करूंगा। जब बच्चे का स्वाभिमान आड़े आया तो उसने अपना वादा पूरा किया। ये उसका बेड था, इसे उसने और सिर्फ उसने खरीदा था और अब वो एक नन्हे मर्द की तरह पैजामा पहन रहा था। वो मर्द की तरफ वो मर्द की तरह बिहेव करना चाहता था और उसने किया।
एक और पिता केटी डचमैन, एक टेलीफोन इंजीनियरिंग कोर्स में एक छात्र अपनी तीन साल की बच्ची से नाश्ता नहीं करा पा रहे थे। डांटना, समझाना, मनाना कुछ भी काम नहीं आ रहा था। तब माता पिता ने खुद से पूछा, हम इसमें इस इच्छा कैसे पैदा कर सकते हैं? उस बच्चे को माँ की नकल उतारने में बहुत मजा आता था। उससे उसे बड़े होने का एहसास मिलता था, इसलिए एक सुबह उन्होंने उसे चेयर पर बैठाया और नाश्ता बनाने दिया। इस साइकोलॉजिकल पल में जब वो ब्रेड सेक रही थी, उसके पिता किचन में आए और तब उनसे कहा, ओ डैडी, देखिए मैं नाश्ता बना रही हूँ। उसने बिना मनाए नाश्ता अच्छी तरह से किया, क्योंकि अब उसकी इसी में रुचि थी। उसे महत्वपूर्ण होने का एहसास मिल गया था। उसे नाश्ता बनाने से अपने आप को व्यक्त करने का अवसर मिल गया था। विलियम विंटर ने एक बार कहा था, आत्म अभिव्यक्ति मानव स्वभाव की बड़ी जरूरत है। हम इस साइकोलॉजी को अपने कामों में इस्तेमाल क्यों नहीं करते? जब हमें एक ब्रिलियंट आइडिया आए तो दूसरों को ये फील कराने के बजाय कि ये हमारा आइडिया है, उन्हें ये महसूस करने दें कि ये आइडिया उनका है। तब वे इसे अपना मानेंगे, उसे पसंद करेंगे और उसे आजमाने में जुट जाएंगे। याद रखिए, पहले तो दूसरे इंसान में तीव्र इच्छा जगाएं। जो ये कर सकता है उसके साथ पूरी दुनिया चलती है, और जो ये नहीं कर सकता वो अकेले रह जाता है। यहाँ पर चैप्टर थ्री खत्म होता है। सो, इस चैप्टर में जो थर्ड प्रिंसिपल हमें समझाया गया है वो है दूसरे इंसान में तीव्र इच्छा जगाइए। इसके साथ पार्ट वन खत्म होता है। सो, थोड़े शब्दों में लोगों के साथ व्यवहार के मूल तरीके में हमने तीन प्रिंसिपल्स को सीखा है। मैं उसे यहाँ पर दोहराती हूँ ताकि आपका रिवीजन हो जाए। सिद्धांत एक, आलोचना, निंदा और शिकायत न करें। सिद्धांत दो, ईमानदारी और सच्चाई से तारीफ कीजिए। सिद्धांत तीन, दूसरे इंसान में तीव्र इच्छा जगाइए। पार्ट टू, छह तरीके जिनसे आप लोगों को पसंद आएंगे। Six ways to make people like you. Chapter one, ये करें और आपका हर जगह स्वागत होगा।
दोस्तों का दिल जीतने का तरीका सीखने के लिए इस किताब को पढ़ने की जरूरत क्या है? दूसरों का दिल जीतने की कला जानने वाले सबसे बड़े महारथी से क्यों न सीखें? कौन है वो? आप उसे कल रास्ते पर मिल सकते हैं। आपके नजदीक आते ही वो अपनी पूंछ हिलाने लगता है। अगर आप रुककर उसे सहलाएंगे तो ये दिखाने के लिए उछल पड़ेगा कि वो आपको कितना पसंद करता है और आप जानते हैं कि उसके प्यार के पीछे कोई दूसरी नीयत नहीं है। वो आपको रियल एस्टेट नहीं बेचना चाहता और वो आपसे शादी भी नहीं करना चाहता। क्या आपने कभी सोचा है कि कुत्ता दुनिया का एकमात्र ऐसा जानवर है जिसे अपनी जीविका, अपनी लिविंग के लिए कोई काम नहीं करना पड़ता? मुर्गी को अंडे देने पड़ते हैं, गाय को दूध देनी पड़ती है और तोते को बोलना पड़ता है। लेकिन एक कुत्ता अपनी आजीविका, अपनी लिविंग कमाने के लिए आपको सिर्फ प्यार देता है। जब मैं पाँच साल का था, मेरे पिता मेरे लिए पचास सेंट में पीले बालों वाला एक पिल्ला लेकर आए थे। वो मेरे बचपन की खुशी था। हर शाम साढ़े चार बजे वह हमारे घर के सामने अपनी प्यारी आंखों से रास्ते को एक टक देखता रहता था और जैसे ही वो मेरी आवाज़ सुनता या मुझे देखता, वो अपनी पूंछ हिलाते हुए सरपट से आगे बढ़ता और दौड़ते हुए पूरी खुशी के साथ आगे आता और मेरे पैरों से लिपट जाता। टिप्पी मेरा पाँच साल एक दोस्त रहा। फिर एक दुखद रात को, वो रात मैं कभी नहीं भूलूंगा, वो आकाश की बिजली से मुझसे दस कदम की दूरी पर मारा गया। टिप्पी की मृत्यु मेरे बचपन की ट्रेजेडी थी। टिप्पी, तुमने कभी साइकोलॉजिकली कोई भी बुक नहीं पढ़ी थी, तुम्हें जरूरत ही नहीं पड़ी। तुम किसी डिवाइन इंस्टिंक्ट से जानते थे कि तुम दो साल में लोगों की दिलचस्पी अपनी तरफ जगाने की कोशिश करके उतने दोस्त नहीं बना सकते जितना लोगों में दिल से दिलचस्पी दिखाकर दो महीनों में बना सकते हो। मुझे फिर से दोहराने दो, तुम दो साल में लोगों की दिलचस्पी अपनी तरफ जगाने की कोशिश करके उतने दोस्त नहीं बना सकते जितना लोगों में दिलचस्पी दिखाकर दो महीनों में बना सकते हो। इसके बावजूद मैं और आप ऐसे लोगों को जानते हैं जो पूरी जिंदगी दूसरों की अपनी तरफ दिलचस्पी लगाने की कोशिश में लगा देते हैं, पर यह काम नहीं करता। लोगों की आप में रुचि नहीं है, उनकी मुझ में रुचि नहीं है, उनकी खुद में रुचि है, सुबह शाम दोपहर रात।
न्यूयॉर्क टेलीफोन कंपनी के टेलीफोन पर हुई बातों पर लंबी रिसर्च की ये जानकारी प्राप्त हुई कि किस शब्द का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आपने सही अनुमान लगाया। मैं मैं मैं। 500 फ़ोन वार्तालापों में ये 3900 बार इस्तेमाल हुआ। मैं मैं मैं। किसी ऐसे ग्रुप फोटोग्राफ में जिसमें आप भी हैं, सबसे पहले आप किसकी फ़ोटो देखते हैं? अगर हम सिर्फ़ लोगों पर प्रभाव जमाने में रहें और उनकी दिलचस्पी पाने में लगे रहें, तब हमें अच्छे और सच्चे दोस्त कभी नहीं मिलेंगे। सच्चे दोस्त ऐसे नहीं मिलते। नेपोलियन ने कोशिश की और जोसेफिन से अंतिम मुलाकात में उसने कहा, जोसेफिन, मैं धरती के किसी भी इंसान से ज़्यादा भाग्यशाली रहा हूँ और इसके बावजूद तुम दुनिया में अकेली हो जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ। हिस्टोरियंस को शक है कि वो जोसेफिन पर भी विश्वास करता था। अल्फ्रेड एडलर, वियना के मशहूर साइकोलॉजिस्ट ने ज़िंदगी का अपने लिए क्या मतलब होना चाहिए नाम की किताब लिखी। उन्होंने किताब में लिखा, जो इंसान दूसरों में दिलचस्पी नहीं रखता, उसे सबसे ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और वो दूसरों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। आप मनोविज्ञान पर भारी भरकम किताबों के पढ़ने के बाद भी इससे ज़्यादा ज़रूरी बात नहीं खोज सकते। एडलर की बात इतनी अर्थ भरी है कि मैं इसे यहाँ फिर से दोहराना चाहूँगा। जो इंसान दूसरों में दिलचस्पी नहीं रखता, उसे सबसे ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और वो दूसरों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। ऐसे ही इंसानों से मनुष्य की असफलताएँ निकलती हैं। एक बार मैंने न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से शॉर्ट स्टोरी राइटिंग का कोर्स किया और उस कोर्स के दौरान एक मशहूर पत्रिका के संपादक ने हमारी क्लास से बात की। उन्होंने कहा कि वो उनसे डेस्क से गुजरने वाली दर्जनों कहानियों में से कोई भी कहानी उठाकर कुछ पैराग्राफ्स पढ़कर बता सकते थे कि लेखक लोगों को पसंद करता है या नहीं। अगर लेखक लोगों को पसंद नहीं करता, उन्होंने कहा, तो लोग भी उनकी कहानियाँ पसंद नहीं करेंगे। वह सधा हुआ एडिटर पढ़ने के दौरान दो बार रुका और उसने उपदेश देने के लिए माफ़ी मांगी। मैं आप लोगों को वही बातें बता रहा हूँ जो एक उपदेशक आपको बताएगा। पर याद रहे, अगर आप सफल कहानी लेखक बनना चाहते हैं तो आपको लोगों को पसंद करना होगा। अगर वह साहित्य लिखने के बारे में सच है तो निश्चय ही वह लोगों के साथ व्यवहार करने के मामलों में भी सही है। मैंने हावर्ड थर्स्टन के ड्रेसिंग रूम में एक शाम बिताई, जब वे ब्रॉडवे पर अंतिम बार प्रदर्शन कर रहे थे।
थर्स्टन उस समय जादूगरों के बादशाह थे। चालीस साल तक वे पूरी दुनिया घूमते रहे, जादू दिखाते रहे, दर्शकों को मंत्रमुग्ध करते रहे और लोगों को चकित करते रहे। सात मिलियन से ज़्यादा लोगों ने उनके शोज़ को देखा और उन्होंने दो मिलियन डॉलर से ज़्यादा लाभ कमाया था। मैंने मिस्टर थर्स्टन से अपनी सफलता का राज बताने को कहा। उनकी स्कूली शिक्षा का इससे कोई लेना देना नहीं था, इसलिए वे घर से छोटी उम्र में भाग गए थे। उन्होंने बॉक्स कारों में सवारी की, पुआल में सोए, दरवाजों पर भीख मांगी और रेलवे के साइन बोर्ड को देखकर पढ़ना सीखा। क्या उनको मैजिक की ज़्यादा जानकारी थी? नहीं। उन्होंने कहा कि इस विषय पर सैकड़ों किताबें लिखी गई हैं और कई लोगों को उतना ही पता है जितना उन्हें पता है। पर उनके पास दो चीज़ें थी जो दूसरों के पास नहीं थी। पहली, वे लाइट में अपनी पर्सनालिटी को अच्छे से बाहर ले आते थे और वे एक मास्टर शोमैन थे। वे मानव का स्वभाव जानते थे। वे जो भी करते थे, हर एक हाव भाव आवाज़ की ऊंचाई और गहराई, आईब्रोज को उठाना, हर चीज़ का वे पहले से ही रिहर्सल्स कर लेते थे और उनकी हर हरकत सेकंड्स के हिस्सों में बंधी हुई होती थी। इसके अलावा थर्स्टन को लोगों में सच्ची रुचि थी। उन्होंने बताया कि कई जादूगर लोगों को देखते थे और बोलते थे, इन गधों की जमात को देखो, मैं आज इन्हें बेवकूफ़ बनाकर रहूँगा। लेकिन थर्स्टन का दूसरा दू, दूसरा तरीका था। उन्होंने बताया कि स्टेज पर जाते वक्त वे खुद से कहते थे, मैं धन्यवाद देता हूँ कि ये लोग मेरे स्टेज पर आए। इन्हीं लोगों के कारण मेरे लिए आजीविका, मेरी लिविंग कमाना संभव हो पाया है। मैं उन्हें अपना बेस्ट देकर ही रहूँगा। उन्होंने कहा कि वे बिना अपने आप से ये कहे लाइट के सामने नहीं आते थे कि मुझे अपने श्रोताओं से प्यार है, मुझे अपने श्रोताओं से प्यार है। बकवास, फालतू, आप जो सोचना चाहे सोचें। मैं आपको एक प्रसिद्ध जादूगर द्वारा बताई रेसिपी बिना किसी टिप्पणी के बता रहा हूँ। नॉर्थ वॉरेन पेंसिल्वेनिया के जॉर्ज डायर को अपने सर्विस स्टेशन बिज़नेस के 30 साल बाद रिटायर होना पड़ा, जब उनके स्टेशन की जगह पर एक नया हाईवे बना। जब रिटायरमेंट से खाली दिन उनको बोर करने लगे तो वे अपनी सारंगी पर संगीत बजाने लगे। जल्दी ही वे उस क्षेत्र में संगीत सुनने और दूसरे सारंगी वादकों से मिलने निकल पड़े। अपने विनम्र अंदाज में वे हर संगीतकार की बैकग्राउंड्स एंड इंटरेस्ट के बारे में जानने को उत्सुक हो गए। हालाँकि वे खुद बहुत अच्छी सारंगी नहीं बजाते थे, पर उन्होंने इस दौरान कई दोस्त बनाए। उन्होंने कई प्रतियोगिताओं में हिस्सा लिया और यूनाइटेड स्टेट्स के ईस्टर्न हिस्से में कंट्री म्यूज़िक के प्रशंसकों के बीच में केंजुआ काउंट्री में सारंगी वाले अंकल जॉर्ज के रूप में लोकप्रिय हो गए। जब हमने अंकल जॉर्ज के बारे में जाना, तब वे 72 बहत्तर साल के हो गए थे और ज़िंदगी के हर पल का आनंद ले रहे थे। लोगों में दिलचस्पी रखने के कारण उन्होंने वैसे समय में एक नई ज़िंदगी की शुरुआत की जब लोग थक हार कर बैठ जाते हैं। एक थियोडोर रूजवेल्ट, ये थियोडोर रूजवेल्ट की लोकप्रियता का भी रहस्य था। उनके वैलेट जेम्स ई एमोस ने एक किताब लिखी जिसका नाम उन्होंने थियोडोर रूजवेल्ट अपने वैलेट के नायक that is hero to his valet रखा। इस किताब में आमोस एक घटना के बारे में बताता है। मेरी पत्नी ने एक बार प्रेसिडेंट से बॉब वाइट, जो कि एक टाइप की बर्ड है, के बारे में पूछा। उसने उसे कभी नहीं देखा था, पर प्रेसिडेंट ने उसके बारे में पूरे विस्तार से बताया। कुछ समय बाद हमारे घर का फोन बजा। मेरी पत्नी ने फोन उठाया और फोन पर मिस्टर रूजवेल्ट खुद थे। उन्होंने कहा कि उन्होंने मेरी पत्नी को यह बताने के लिए कॉल किया था कि खिड़की के सामने एक बॉब वाइट है और उसे वे चाहे तो देख सकती हैं। ये नन्ही बातें उनकी खासियत थी। जब भी वे हमारे घर के पास से गुजरते थे, अगर हम नज़रों से दूर भी होते तो वह हमें ये बुलाते हुए सुनते थे, ओ एनी या ओ जेम्स। ये उनका महत्वपूर्ण मित्रतापूर्वक व्यवहार था। कर्मचारी ऐसे इंसान को पसंद किए बिना कैसे रह सकते थे? कोई इंसान उन्हें कैसे पसंद नहीं कर सकता था? रूजवेल्ट ने इस रात व्हाइट हाउस में फोन किया जब प्रेसिडेंट और मिसेस टॉफ्ट वहाँ नहीं थे। सभी लोगों के लिए उनकी विनम्रता एक बात से दिखाई देती थी कि वे व्हाइट हाउस के सभी काम करने वालों को उनके नाम से पुकारते थे, भले ही वह नौकरानी ही क्यों न हो। जब उन्होंने किचन में काम करने वाली एलिस को देखा, उन्होंने उससे पूछा कि क्या वह अभी भी कॉर्न ब्रेड बनाती हैं? एलिस ने कहा कि वो कभी-कभी नौकरों के लिए बनाती हैं, पर उसे ऊपर कोई नहीं खाता। उनकी पसंद बुरी है, रूजवेल्ट ने कहा। मैं प्रेसिडेंट से मिलने पर बताऊंगा। एलिस उनके लिए प्लेट पर एक पीस लेकर आई और वे ऑफिस जाते समय मालियों और मजदूरों से बात करते हुए उसे खाते चले गए। उन्होंने हर इंसान का वैसे ही अभिवादन किया जैसे वे पहले करते थे। आइक हूवर, जो व्हाइट हाउस में 40 साल से काम कर रहा था, ने नम आंखों से कहा, जब पिछले सालों में मेरे जीवन का एकमात्र खुशनुमा दिन था और हम इसे कभी सौ डॉलर में भी नहीं बदलेंगे।
मैंने अपने एक्सपीरियंस में पाया है कि कोई इंसान बहुत व्यस्त लोगों का ध्यान और समय खींच सकता है अगर वो उनमें सच्ची दिलचस्पी दिखाए। मुझे डिटेल में बताने दें। कई साल पहले मैंने Brooklyn Institute of Art and Science में फिक्शन राइटिंग का एक कोर्स कराया था और हम Kathleen Norris, Fannie Hurst, Ida Tarbell, Albert Payson Terhune and Rupert Hewins जैसे बड़े और व्यस्त लेखकों से चाहते थे कि वे ब्रुकलिन आकर अपने एक्सपीरियंस से हमें कुछ सिखाएं। इसलिए हमने उन्हें लिखा और उन्हें बताया कि हमने उनके काम की तारीफ की और हमारी इच्छा है कि वे यहाँ आए और अपनी सफलता के रहस्य हमें सिखाएं। हर पत्र पर 150 छात्रों द्वारा साइन किया गया था। हमने कहा कि हम जानते हैं कि ये लेखक काफी व्यस्त हैं, इतने व्यस्त कि अपना लेक्चर तैयार नहीं कर सकते। इसलिए हमने उनके लिए प्रश्नों की एक लिस्ट भेजी जो उनकी जिंदगी और काम करने के तरीकों से संबंधित थी। उन्हें वो पसंद आया। किसे पसंद नहीं आएगा? इसलिए वे अपने घरों से निकलकर ब्रुकलिन तक आए और उन्होंने हमारी हेल्प की। इसी तरीके का इस्तेमाल करके मैंने Leslie M Shaw, Theodore Roosevelt के कैबिनेट में ट्रेजरी की सचिव जॉर्ज डब्ल्यू विकर्सन, टॉफ्ट की कैबिनेट के attorney general William Jennings Bryan, Franklin D Roosevelt और अन्य कई हस्तियों को अपने पब्लिक स्पीकिंग के कोर्स में छात्रों से बोलने के लिए मनाया। हम सारे लोग, चाहे हम फैक्ट्री में काम करने वाले हो या ऑफिस में क्लर्क हो या राजगद्दी पर बैठे राजा राजा हो, हम सभी उन्हें पसंद करते हैं जो हमारी प्रशंसा करते हैं। उदाहरण के तौर पर जर्मन कैशर को लें। प्रथम विश्व युद्ध के अंत में वो दुनिया में सबसे ज्यादा नफरत और आलोचना का शिकार इंसान था। जब वो जान बचाने के लिए हॉलैंड भागा तो खुद उसका देश उसके खिलाफ हो गया था। उसके खिलाफ नफरत इतनी गहरी थी कि लाखों लोग उसकी बोटी-बोटी काटने और जलाने के लिए तैयार थे। गुस्से की इस आग के बीच एक छोटे बच्चे ने उसे प्यार और प्रशंसा से भरा एक सच्चा पत्र लिखा। उस बच्चे ने लिखा कि भले ही दुनिया जो सोचे, पर वो विलियम को हमेशा अपने राजा के रूप में देखना चाहेगा। कैसर इस पत्र में इतना द्रवित हुआ कि उसने उस छोटे बच्चे को मिलने के लिए बुलाया। बच्चा आया, साथ में उसकी माँ भी आई और कैशर ने उससे शादी कर ली। इस छोटे बच्चे को दोस्त बनाने की कला पर किताब पढ़ने की जरूरत नहीं थी। वो इस कला को प्राकृतिक रूप में जानता था।
अगर हम दोस्त बनाना चाहते हैं तो हमें दूसरे के लिए कोई चीज़ करनी चाहिए। वे चीज़ें जो समय, एनर्जी, निस्वार्थ भाव और विचारशीलता खोजती है। जब Duke of Windsor Prince of Wales थे, उन्हें साउथ अमेरिका टूर पर जाना था और उस टूर पर जाने से पहले उन्होंने महीनों स्पेनिश सीखने में लगाया ताकि वे वहाँ पर उनकी भाषा में जनता के बीच बातें कर सके, बोल सके। साउथ अमेरिका के लोगों ने उन्हें इस कारण से काफ़ी पसंद किया। कई साल तक मैंने अपने दोस्तों के जन्मदिन की जानकारी रखने की पूरी कोशिश की। कैसे? हालाँकि मुझे ज्योतिष विज्ञान में बिल्कुल भी भरोसा नहीं था, पर मैंने लोगों से पूछना शुरू किया कि क्या वे इस बात पर विश्वास करते हैं कि इंसान के जन्म का उनके चरित्र और बिहेवियर, उनके स्वभाव और नेचर से कोई लेना देना होता है। फिर मैंने उनसे अपना जन्मदिन बताने को कहा। अगर सामने वाले इंसान ने 24 नवंबर कहा तो उदाहरण के तौर पर मैं अपने मन में 24 नवंबर 24 नवंबर दोहराता रहा। उनके पीठ घुमाने घुमाते ही मैं जन्मदिन नोट पर लिख लेता था और बाद में उसे अपनी बर्थडे डायरी में लिख लेता था। हर साल की शुरुआत में मैं जन्मदिनों को अपने कैलेंडर पैड में नियोजित कर लेता था ताकि वे हमारे ध्यान में आसानी से आ सके। उस दिन के आते ही मैं पत्र या टेलीग्राम से उन्हें शुभकामनाएँ भेज दिया करता था। क्या हिट आइडिया था ना? कई बार धरती पर मैं एकमात्र इंसान होता था जो उनका जन्मदिन याद रखता था। अगर हम दोस्त बनाना चाहते हैं तो लोगों का उत्साह और प्रेम में अभिवादन करें। किसी से फोन पर बात करते समय यही मनोविज्ञान इस्तेमाल करें। इनसे प्यार से हेलो बोलें ताकि फोन पर बात करने वाले इंसान को लगे कि आप उनसे बात करना चाहते हैं एंड उनसे बात करके कितना खुश हैं। कॉल करने वाले को महसूस होगा कि आप उनकी कितनी कद्र करते हैं। अगली बार फोन पर जवाब देते समय इस बात को जरूर ध्यान में रखें। दूसरों में सच्ची दिलचस्पी दिखाने से न सिर्फ दोस्त बनते हैं बल्कि आपकी कंपनी के प्रति ग्राहकों में वफादारी, लॉयल्टी भी आती है। National Bank of North North America of New York के प्रकाशन में एक इशू में एक जमाकर्ता मेडलिन रॉसलेल का यह पत्र प्रकाशित हुआ था। मैं ये बताना चाहती हूँ कि मैं आपके स्टाफ को कितना पसंद करती हूँ। सभी काफी विनम्र, शिष्ट और मददगार हैं।
कतार में लंबे समय तक इंतजार करने के बाद कितना अच्छा लगता है जब आपका टेलर बड़े प्रेम से बात करता है। पिछले साल मेरी माँ पाँच महीनों के लिए अस्पताल में पड़ी थी। मैं अक्सर एक टेलर मैरी पटरूसेलो के पास जाती थी। वह मेरी माँ के बारे में चिंतित थी और हालचाल के बारे में पूछा करती थी। इस बारे में कोई शंका है कि मिसेस रूजवेल्ट इस बैंक की सेवा लेंगी या नहीं? चार्ल्स आर वाल्डर्स, जो न्यूयॉर्क के एक बड़े बैंक में काम करते थे, को एक कॉरपोरेशन के बारे में गुप्त रिपोर्ट तैयार करने का काम दिया गया था। वे सिर्फ एक इंसान को जानते थे जिसे जरूरी तथ्य मालूम थे। जब मिस्टर वॉल्टर को प्रेसिडेंट के ऑफिस में ले जाया गया तो एक युवा महिला ने दरवाजे में से झांक कर प्रेसिडेंट को बताया कि उनके पास उस दिन के लिए स्टैम्प्स नहीं थे। मैं अपने 12 साल के बच्चों के लिए स्टैम्प्स जमा कर रहा हूँ, प्रेसिडेंट ने मिस्टर वॉल्टर को बताया। मिस्टर वॉल्टर ने अपने आने का प्रयोजन बताया और वे सवाल पूछने लगे। प्रेसिडेंट इधर-उधर की बातें करते रहे। वे बात नहीं करना चाहते थे और कोई भी चीज उनका मुंह खुलवाने में सफल नहीं हो रही थी। इंटरव्यू छोटा और बिना काम का रहा। सच में मुझे नहीं पता था कि क्या करूं, मिस्टर वॉल्टर ने ये कहानी बताते समय कहा। तब मुझे याद आया कि उनके सेक्रेटरी ने उनसे क्या कहा था। स्टैम्प, बारह साल का बच्चा। और तभी मुझे याद आया कि हमारे बैंक का विदेशी विभाग स्टैम्प्स जमा करता था, हर देश के आने वाले पत्रों का स्टैम्प। अगले दिन दोपहर में मैंने इस आदमी को फोन कर कहा कि मेरे पास उस बच्चे के लिए स्टैम्प्स हैं। क्या मुझे उत्साह से अंदर ले जाया गया? जी हाँ। उसने मुझसे इतनी गर्मजोशी से हाथ मिलाया जैसे वो कांग्रेस के लिए चुनाव लड़ रहा, लड़ रहा हो। उसके चेहरे पर मुस्कान और गुडविल थी। मेरे जॉर्ज को ये पसंद आएगा, वो स्टैम्प्स को देखते हुए कहने लगे। इसे देखिए, ये तो खजाना है। हमने आधा घंटा स्टैम्प्स के बारे में बात करते रहे और उस बच्चे की तस्वीर देखते हुए बिताया और उसके बाद उसने एक घंटे मेरे काम की सारी जानकारी दी, वो भी बिना मांगे। उसने अपनी सारी जानकारी दी, फिर अपने जूनियर कर्मचारियों को बुलाकर उनसे भी पूछा। उसने अपने एक सहयोगी को फोन किया। उसने मेरी झोली facts and figures, reports and पत्राचारों से भर दी, करस्पॉन्डेंस से भर दी। अखबार के रिपोर्टर्स के हिसाब से मैंने झंडा गाड़ दिया।
जीसस क्राइस्ट के जन्म के सौ साल पहले जन्मे एक प्रसिद्ध रोमन कवि प्यूब्लियस साइरस ने कहा था, हम दूसरों में रुचि दिखाते हैं जब वो हम में रुचि दिखाते हैं। ह्यूमन रिलेशंस के और प्रिंसिपल्स की तरह दिखाई गई दिलचस्पी सच्ची होनी चाहिए। इसका फायदा सिर्फ दिखाने वाले इंसान को नहीं, बल्कि दिलचस्पी पाने वाले इंसान को भी होना चाहिए। ये दो दिशाओं वाली सड़क है जिससे दोनों पार्टीज को लाभ होता है। मार्टिन जिन्सबर्ग, जिन्होंने हमारा कोर्स लॉन्ग आइलैंड न्यूयॉर्क में किया था, ने बताया कि एक नर्स में सच्ची दिलचस्पी दिखाने से उनकी जिंदगी पर क्या प्रभाव पड़ा। ये थैंक्स गिविंग का दिन था और मैं दस साल का था। मैं एक सिटी हॉस्पिटल के वेलफेयर वार्ड में था। अगले दिन मुझे एक बड़े ऑपरेशन से होकर गुजरना था। मुझे पता था कि मैं महीनों तक बेड पर कमजोरी और दर्द से पड़ा रहूँगा। मेरे पिता मर चुके थे। मेरी माँ और मैं एक छोटे फ्लैट में रहते थे और हम वेलफेयर पर थे। उस दिन मेरी माँ मुझसे मिलने नहीं आ सकी। जैसे दिन गुजरता गया, मैं अकेलापन, दुख और डर से भर गया। मुझे पता था कि मेरी माँ अकेले घर पर मेरे बारे में चिंता कर रही होंगी। उनके साथ कोई नहीं होगा, उनके साथ कोई खाना खाने वाला भी नहीं होगा और उनके पास थैंक्स गिविंग डिनर के लिए पैसे भी नहीं होंगे। मेरी आंखों में आंसू भर गए और मैंने तकिए में अपना सर छुपा लिया। मैं चुपचाप रोता रहा और इतनी बुरा तर, बुरी तरीके से रोया कि मेरा शरीर दर्द से भर गया। एक युवा नर्स ने मेरा रोना सुन लिया और वो मेरे पास आई। उसने तकिया हटाया और वो मेरे आंसू पोंछने लगी। उसने बताया कि वो कितना अकेला महसूस कर रही थी और इस दिन काम के कारण अपने परिवार के साथ वक्त नहीं बिता पा रही थी। उसने मुझसे पूछा कि क्या मैं उसके साथ डिनर करना चाहूंगा। वो भोजन से भरी ट्रे मेरे पास लेकर आई जिसमें चिकन की डिश, चटपटे उबले आलू, टोमेटो सॉस और आइसक्रीम थे। उसने मुझसे बात की और मेरे डर को शांत करने की कोशिश की। हालांकि उसे चार बजे शाम को निकलना था, पर वो मेरे साथ रात ग्यारह बजे तक रुकी रही। उसने मेरे साथ गेम्स खेले, मुझसे बातें की और वो मेरे साथ तब तक रही जब तक मैं सो नहीं गया। उस समय से अब तक कितने ही थैंक्स गिविंग आए और गए, पर हर बार मुझे वही पुराने दिन याद आते हैं जब मैं हताशा, डर और अकेलेपन से भरा था और कैसे अजनबी ने अपने प्यार और स्नेह से मुझ में पेशेंस भर दिया। अगर आप चाहते हैं कि दूसरे आपको पसंद करें और आप असली दोस्ती बनाना चाहते हैं, अगर आप दूसरों की मदद के साथ-साथ अपनी मदद भी करना चाहते हैं, तो ये प्रिंसिपल हमेशा याद रखें।
प्रिंसिपल वन, लोगों में सच्ची दिलचस्पी रखिए। चैप्टर टू, अच्छा इंप्रेशन बनाने का एक सरल तरीका। न्यूयॉर्क की एक डिनर पार्टी में एक मेहमान, एक स्त्री जिसे विरासत में ढेर सारी संपत्ति मिली थी, सभी लोगों पर एक अच्छा इंप्रेशन बनाने के लिए उत्सुक थी। उसने हीरे, मोतियों और आभूषणों पर ढेर सारे पैसे खर्च किए थे, पर उसने अपने चेहरे के लिए कुछ भी नहीं किया था। उससे कड़वापन और स्वार्थ झलकता था। उसे ये बात पता नहीं थी जो बाकी सभी जानते थे। चेहरे पर आने वाला भाव शरीर के कपड़ों से ज्यादा महत्व रखता है। चार्ल्स श्वाब ने बताया था कि उनकी मुस्कान की कीमत एक मिलियन डॉलर है और वे शायद सच समझते थे, क्योंकि श्वाब की पर्सनालिटी, उनका आकर्षक लहजा और लोगों को पसंद आने की उनकी क्षमता ही उनकी असाधारण सफलता का रहस्य थे और उनके व्यक्तित्व का सबसे अनोखा पहलू था उनकी मुस्कान। किए गए काम शब्दों से ज्यादा ऊंचा बोलते हैं और एक मुस्कान कहती है, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, तुम मुझे खुशी देते हो, तुम्हें देखकर अच्छा लगा। इसलिए डॉग्स सभी को प्यारे होते हैं। वे हमें देखकर इतने खुश होते हैं कि उछलने लगते हैं, इसलिए हमें उन्हें देखकर खुशी होती है। एक बच्चे की मुस्कान का यही प्रभाव होता है। आप कभी किसी डॉक्टर के वेटिंग रूम में बैठे हैं और क्या आपने वहां परेशानी से भरे चेहरों को देखा है जो अपनी बारे के इंतजार में होते हैं? रे टाउन के मसूरी के एक पशु चिकित्सालय वेटनरी डॉक्टर स्टीफन के स्प्रेल ने मुझे बसंत के एक दिन के बारे में बताया जब उनका वेटिंग रूम वैसे लोगों से भरा था जो अपने पालतू पशुओं को वैक्सीन लगवाने आए हुए थे। कोई किसी से बात नहीं कर रहा था और सभी उन कामों के बारे में सोच रहे थे जो वे करते अगर उन्हें यहाँ नहीं आना पड़ता। उन्होंने हमारी क्लास में बताया, तकरीबन छह या सात लोग इंतजार कर रहे थे जब एक युवा स्त्री नौ महीने के बच्चे और एक बिल्ली के बच्चे को लेकर आई। किस्मत की बात थी कि वो एक ऐसे सज्जन के पास बैठी जो इंतजार करते करते काफी थके हुए लग रहे थे। तभी उस बच्चे ने उनके चेहरे पर एक गहरी मुस्कान से देखा, जैसी मुस्कान बच्चों के चेहरे पर अक्सर आया करती है। उस सज्जन ने क्या किया? वही जो हम या आप करेंगे, वापस मुस्कुराए। तुरंत उन्होंने उस स्त्री को उसके बच्चे और अपने पोते पोतियों के बारे में बात शुरू कर दी और तुरंत पूरा रिसेप्शन रूम इस बातचीत में शामिल हो गया। कमरे का सारा तनाव, सारा टेंशन और बोर्डम एक मजेदार एक्सपीरियंस में बदल गया।
एक झूठी मुस्कान नहीं, इससे कोई मूर्ख नहीं बनता। हमें पता है कि ये बनावटी है और हम इसे पसंद नहीं करते। मैं रियल स्माइल के बारे में बात कर रहा हूँ, दिल से निकली हुई स्माइल जो अंदर से आती है और वो मुस्कान जिसकी बाजार में अच्छी कीमत है। यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के psychologist professor James V M C Connell ने मुस्कान के बारे में अपने विचार रखे। जो लोग मुस्कुराते हैं, उन्होंने कहा, वे चीज़ों को बेहतर ढंग से मैनेज करते हैं, पढ़ाते हैं, बेचते हैं और ज़्यादा खुश बच्चों का पालन पोषण करते हैं। मुस्कान में रूखेपन से ज़्यादा सूचना होती है, इसलिए सज़ा से ज़्यादा प्रोत्साहन से सिखाया जा सकता है। न्यूयॉर्क के एक बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर के मैनेजर ने मुझे बताया कि वो रूखे चेहरे वाले साइकोलॉजी के डॉक्टर के बजाय मुस्कुराते चेहरे वाले ग्रेड स्कूल न पास किए हुए सेल्स वर्कर्स को नौकरी देना पसंद करेंगे। मुस्कान का प्रभाव का, काफ़ी ज़्यादा होता है, तब भी जब ये देखी न रही हो। यूनाइटेड स्टेट्स की टेलीफोन कंपनी फ़ोन पावर नाम का एक प्रोग्राम चलाती थी जो वैसे कर्मचारियों के लिए है जिनका काम टेलीफोन के द्वारा सेवाएं और सामान बेचना है। इस प्रोग्राम में सलाह दी जाती है कि आप फोन पर बात करते समय मुस्कुराएं। आपकी मुस्कान आपकी आवाज़ में झलकती है। सिंसिनाटी ओहियो की एक कंपनी के कंप्यूटर विभाग के मैनेजर रॉबर्ट क्रॉयर ने बताया कि उन्होंने कैसे एक मुश्किल पद के लिए योग्य आदमी पाया। मैं बड़ी बेसब्री से अपने विभाग में कंप्यूटर साइंस का एक पीएचडी खोज रहा था। उसी समय मुझे सही योग्यता वाला एक युवक मिला जो पुर्डू यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होकर निकला था। फोन पर बातें करते करके पता चला कि उसके पास मुझसे ज़्यादा बड़ी और अच्छी कंपनीज के ऑफर्स थे। मुझे अच्छा लगा जब उसने हमारा ऑफर स्वीकार कर लिया। जब हमने काम शुरू करना जब हमने काम शुरू किया तो मैंने उससे पूछा कि उसने दूसरों के बजाय हमें क्यों चूज किया। वो एक पल के लिए रुका, फिर उसने कहा, मुझे लगता है कि दूसरे कंपनीज के मैनेजर्स काफ़ी ठंडे और रूखे अंदाज में बात कर रहे थे, जो एक बिजनेस सौदे जैसा लग रहा था। आपकी आवाज़ से लगा कि आप मुझसे बात करने से खुश हैं और आप वाकई चाहते हैं कि मैं इस कंपनी का एक पार्ट बनूं।
यूनाइटेड स्टेट्स की एक सबसे बड़ी रबर कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन ने मुझसे, मुझे बताया कि उनके अनुभव के अनुसार लोग किसी चीज़ में तभी सफल होते हैं जब उस काम को करके वो खुश होते हैं। इंडस्ट्री के इस दिग्गज का इस पुरानी कहावत में बिल्कुल विश्वास नहीं है कि कड़ी मेहनत वो जादुई चाबी है जिससे सफलता के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ, उन्होंने कहा, जो सफल हुए क्योंकि वे बिजनेस करते समय काफी आनंदित थे। मैंने लोगों को बदलते देखा जब वो आनंद काम में बदल गया, फिर बिजनेस बेकार हो गया, उन्हें उसमें मजा आना बंद हो गया और वे अनसक्सेसफुल हो गए। अगर चाहते हैं कि लोग आपसे मिलते समय खुश हों तो आपको लोगों से मिलते समय खुश होना चाहिए। मैंने हजारों बिजनेस के लोगों को कहा है कि वे एक हफ्ते तक एक घंटे किसी को देखकर मुस्कुराएं और क्लास में आकर अपने परिणामों को बताएं। इससे क्या नतीजा निकला, यहाँ देखते हैं। ये एक New York star broker William Steinhardt की चिट्ठी है। उनका मामला अकेला नहीं है, असल में ये सैकड़ों अन्य मामलों जैसा है। मुझे शादी किए 18 साल बीत चुके हैं, मिस्टर स्टेनहार्ड ने कहा, और इस दौरान मैं शायद ही कभी सुबह उठने और ऑफिस जाने तक के दौरान अपनी वाइफ को देखकर मुस्कुराया और उससे दो दर्जन शब्द कहे होंगे। मैं ब्रॉडवे से गुजरने वाले सबसे खड़ूस लोगों में से एक था। जब आपने मुझे मुस्कुराहट के साथ हुए अनुभवों के बारे में बताया तो मैंने सोचा एक हफ्ते के लिए कोशिश करूं। इसलिए अगली सुबह बाल झाड़ते समय मैंने मिरर में देखकर खुद से कहा, बिल, तुम अपने चेहरे से ये भद्दा रूखापन हटाओ। तुम मुस्कुराने जा रहे हो और ऐसा तुम अभी करोगे। नाश्ता करते समय मैंने अपनी वाइफ को गुड मॉर्निंग डियर कहा और कहते समय स्माइल किया। आपने मुझे चेताया था कि वो आश्चर्य करेगी। आपने उसकी प्रतिक्रिया का सही अनुमान नहीं लगाया था। वो शॉक्ड रह गई, वो चकरा गई। मैंने उससे कहा कि वो आगे भी मेरे बर्ताव में ऐसे चेंजेस देखेगी और मैंने अपना वादा हर सुबह निभाया। मेरे बर्ताव में आया ये चेंज पिछले पूरे साल से ज्यादा बीते दो महीनों में आया। ऑफिस जाते समय मैं अपने अपार्टमेंट हाउस में एलिवेटर ऑपरेटर को मुस्कान के साथ गुड मॉर्निंग बोलता हूँ। द्वारपाल को देखकर मुस्कुराता हूँ। मैं सबवे बूथ पर कैशियर चेंज मांगते हुए भी मुस्कुराता हूँ। जब मैं स्टाफ एक्सचेंज में खड़ा होता हूँ तो उन लोगों को देखकर मुस्कुराता हूँ जिन्होंने आज तक मेरी मुस्कान कभी नहीं देखी।
मैंने ध्यान दिया कि सारे लोग मुझे देखकर मुस्कुराने लगे हैं। जो भी लोग शिकायत और दिक्कतों ले, दिक्कत लेकर आते हैं, मैं उनसे मुस्कुराते हुए बात करता हूँ। मैं उनकी बातें सुनते समय मुस्कुराता हूँ और पाता हूँ कि प्रॉब्लम्स इजीली और जल्दी सुलझ जाती है। मैंने देखा है कि मेरी मुस्कान से डॉलर आ रहे हैं। हर दिन ढेर सारे डॉलर्स आ रहे हैं। मैं एक दूसरे ब्रोकर से ऑफिस शेयर करता हूँ। उसका एक क्लर्क एक खुशनुमा आदमी है और मैं अपने रिजल्ट्स से इतना खुश था कि मैंने उसे ह्यूमन रिलेशंस की नई फिलॉसफीज के बारे में बताया। उसने स्वीकार किया कि जब वो पहली बार ऑफिस आया तो उसे मैं काफ़ी खड़ूस लगा था, पर अब मैं उसने अपने विचार पर अब उसने अपने विचार बदल लिए हैं। उसने कहा कि मुस्कुराते समय मैं काफ़ी मानवीय लगता हूँ। मैंने अपने सिस्टम से क्रिटिसिज्म्स को कंप्लीटली हटा दिया है। अब निंदा के बजाय मैं तारीफ करता हूँ। मैंने इस बारे में बात करना बंद कर दिया है कि मैं क्या चाहता हूँ। मैं अब दूसरे इंसान का नजरिया देखना चाहता हूँ और इन चीज़ों से मेरी ज़िंदगी में रिवोल्यूशनरी चेंजेस आ चुके हैं। मैं एक बदला हुआ इंसान हूँ जो ज़्यादा खुश है, अमीर है, दोस्ती और खुशी से ज़्यादा समृद्ध है। वे चीज़ें जो वास्तव में मायने रखती हैं। आपका मुस्कुराने का दिल नहीं करता तो क्या करें? दो चीज़ें। पहली, ज़बरदस्ती मुस्कुराएं। अकेले में सीटी बजाने की, गुनगुनाने की या गाना गाने की कोशिश करें। ऐसा अभिनय करें जैसे कि आप वास्तव में खुश हैं और आप खुश होने लगेंगे। सुनिए मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक विलियम जेम्स का क्या कहना है। भावना से अपने आप एक्शंस आते हैं, लेकिन वास्तव में एक्शंस और भावना साथ-साथ रहते हैं और एक्शंस को बदलकर जो आपके ज़्यादा नियंत्रण में है। आप अपनी भावनाओं को बदल सकते हैं जो आपके नियंत्रण में नहीं है। इसलिए अगर खुशी चली जाए तो खुश होने का शक्तिशाली रास्ता है खुशी से बैठना और ऐसे बोलना मानो खुशी आपके पास पहले से ही हो। इस दुनिया में हर आदमी खुशी खोज रहा है और इसे पाने का एक ही तरीका है, अपने विचारों को नियंत्रित करना। खुशी बाहरी परिस्थितियों पर निर्भर नहीं करती, ये आंतरिक परिस्थितियों पर निर्भर करती है। आपके पास क्या है या आप कौन हैं या आप क्या हैं या क्या कर रहे हैं, ये चीजें आपको खुश या दुख नहीं बना सकती। फर्क इससे पड़ता है कि आप क्या सोच रहे हैं।
एग्जाम्पल के तौर पर दो लोग एक ही जगह में हो सकते हैं, एक ही काम कर रहे हैं, दोनों के पास बराबर पैसे और प्रतिष्ठा है, फिर भी हो सकता है कि उनमें से एक दुखी हो या एक खुश हो। क्यों? अलग-अलग सोच के कारण। मैंने गर्मी से सुलगते खेतों में पुराने जमाने के औजारों से काम करते हुए गरीब किसानों को उतनी खुशी, उतना ही खुश होते हुए देखा है जितना न्यूयॉर्क, शिकागो या लॉस एंजलिस के एयर कंडीशन्ड ऑफिस में लोगों को। दुनिया में कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं है। शेक्सपियर ने कहा, हमारे विचार उन्हें ऐसा बनाते हैं। इब्राहिम लिंकन ने एक बार कहा था, अधिकतर लोग उतने ही खुश होते हैं जितना खुश होना चाहते हैं। वे सही थे। न्यूयॉर्क के लॉस एंजलिस रेल रोड स्टेशन की सीढ़ियों पर चढ़ते समय मुझे एक सच का जीता जागता एग्जाम्पल मिला। मेरे सामने तीस या चालीस दिव्यांग बच्चे डंडे और बैसाखी के सहारे ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे। एक लड़के को उठाकर ऊपर ले जाना था। मैं उसकी खुशी देखकर चकित रह गया। मैंने लड़कों लड़कों के एक अभिभावक को इस बारे में बात की। उसने बताया, ओ हाँ, जब एक बच्चे को पता चलता है कि वो जिंदगी भर अपंग रहेगा तो पहले उसे झटका लगता है। फिर जब वो इस झटके से उभरता है तो किस्मत के आगे समर्पित हो जाता है और फिर सामान्य बच्चों की तरह खुश हो जाता है। मेरा दिल किया कि उन बच्चों को झुककर सलाम करूं। उन्होंने मुझे वो पाठ पढ़ाया जो शायद मैं कभी नहीं भूलूंगा। दिन रात एक छोटे रूम में काम करते करते न सिर्फ अकेलापन महसूस होता है, बल्कि कंपनी के अन्य लोगों से दोस्ती करने का अवसर भी नहीं मिलता। मैक्सिकन की सेगोरा मारिया का ऐसा ही काम था। वो कंपनी के बाकी लोगों से हंसी वो कंपनी के बाकी लोगों की हंसी सुनकर मन महसूस कर रह जाती थी। जब नौकरी के शुरुआती दिनों में वो हाल में गुजरती तो झिझक से अपनी आंखें झुका लेती थी। कुछ हफ्तों बाद उसने खुद से कहा, मारिया, तुम इन औरतों से उम्मीद नहीं कर सकती कि वो तुम्हारे पास आए, तुम्हें जाकर उनसे मिलना होगा। अगली बार जब वो वाटर कूलर के पास गई तो उसने चेहरे पर चमकती मुस्कान डाली और मिलने वाले हर इंसान से कहा, हाय, कैसे हैं आप? इसका तुरंत प्रभाव पड़ा। बदले में मुस्कान और हलो मिलने शुरू हो गए। वातावरण ज्यादा खुशनुमा हो गया। जॉब ज्यादा दोस्ताना लगने लगा। जान पहचान बढ़ी और उनमें से कुछ दोस्तियों में बदल गई। उनका काम और जिंदगी ज्यादा खुशियों से भर गया।
निबंध लेखक और प्रकाशक एल्बर्ट हब्बार्ड की ये सलाह माने, पर याद रहे कि ये तभी काम करेगी जब आप इसे वास्तव में आजमाएंगे। दरवाजे से बाहर निकलते समय सिर उठाएं, चेहरा ऊंचा करें और सीने में हवा भर लें। सूरज की रोशनी का पान करें, दोस्तों का मुस्कुराकर अभिवादन करें और हाथ मिलाते समय पूरा उत्साह डाल लें। गलत समझने वाले से न डरें और अपने दुश्मनों के बारे में कभी बात न करें। अपने दिमाग में बैठा लें कि ये करना बहुत ज़रूरी है और बिना दिशा खोए अपने लक्ष्य की ओर निकल पड़ें। अपनी सोच उन बड़ी चीज़ों पर रखें जो आप करना चाहते हैं और फिर जैसे जैसे दिन गुजरेंगे आप अपने आप वैसे अवसर पाने लगेंगे जो आपकी इच्छाओं को पूरा करेंगे। ठीक उसी तरह जैसे मूंगे का कीड़ा समुद्र की लहरों से अपने काम की चीजें खोज लेता है। अपने दिमाग में सबसे ज्यादा सक्षम, सच्चे और उपयोगी इंसान की तस्वीर बनाएं और आपके मन का ये विचार आपको उस इंसान में बदल देगा। विचार सबसे बड़ी चीज है। हमेशा सही सोच रखें। साहस, आत्मविश्वास और खुशी से भरी सोच। सही सोच से सही रचना निकलती है। सारी चीजें इच्छा से आती है और हर सही प्रार्थना पूरी होती है। दिल में रखी चीजों के अनुसार हम बन जाते हैं। सिर उठाएं और गर्दन ऊंची रखें। हम देवता बनने की प्रक्रिया में हैं। प्राचीन चाइना के लोग बुद्धिमान थे, दुनियादारी में बुद्धिमान थे। उनकी एक कहावत थी जो हमें लिखकर अपनी टोपी पर चिपका लेनी चाहिए। ये कुछ इस तरह से है, जिसके चेहरे पर मुस्कान न हो उसे दुकान नहीं खोलनी चाहिए। आपकी मुस्कान आपके भले दिन का, आपके भले दिल का संदेश लाती है। आपकी मुस्कान इसे देखने वालों की जिंदगी में चमक लाती है। जिस इंसान ने दर्जन रूखे चेहरे देखे हों उनके लिए आपकी मुस्कान बादलों के बीच सूर्य जैसी है। खासकर जब वो बॉस, ग्राहकों, शिक्षकों, माता-पिता या बच्चों के दबाव में हो। एक मुस्कान उनके मन में आशा भर देती है और उसे बता सकती है कि धरती पर सुख है। कुछ साल पहले न्यूयॉर्क सिटी के एक डिपार्टमेंटल स्टोर में जब क्रिसमस के कारण सेल्स वर्क्स काफ़ी प्रेशर से गुजर रहे थे, तब इस स्टोर ने अपने विज्ञापनों के पढ़ने वालों के लिए ये प्यारी सी फिलॉसफी छपवाई थी, जो कुछ इस प्रकार है। क्रिसमस पर मुस्कुराना कीमती है। सचमुच यह देती बहुत कुछ और न लेती है कुछ।
ये लेने वालों को अमीर करती है और देने वालों को गरीब नहीं करती। ये एक पल में घटती है और इसकी याद कभी-कभी जिंदगी भर रहती है। कोई इतना अमीर नहीं कि उसके बिना उसका काम चल जाए और कोई इतना गरीब नहीं कि इसके फायदों से थोड़ा अमीर न हो जाए। ये घरों में खुशियां लाती है, बिजनेस में अच्छी नीयत लाती है और दोस्तों की निशानी है। ये थके हुए के लिए आराम है, हतोत्साहित के लिए रोशनी है, उदास के लिए सूरज की किरण है और संकट में प्रकृति की सबसे बड़ी दवा है। इसे फिर भी खरीदा नहीं जा सकता और न ही मांगा जा सकता है, ना उधार में दिया जा सकता है और न चुराया जा सकता है। और ये जब तक काम नहीं आती तब तक किसी को दी न जाए। अगर क्रिसमस की भीड़ में कोई सेल्स पर्सन आपको अपनी मुस्कान न दे पाए तो क्या आप अपनी मुस्कान वहां छोड़ सकते हैं? आखिर में मुस्कान की सबसे ज्यादा जरूरत उसे होती है जिसके पास ये देने के लिए नहीं होती। तो यहाँ हमें मिलता है प्रिंसिपल टू, मुस्कुराएं। चैप्टर थ्री, अगर आप ये नहीं करेंगे तो मुसीबत का सामना करेंगे। ईयर 1898 में न्यूयॉर्क के रॉकलैंड काउंटी में एक दुखद घटना घटी। एक बच्चे की मृत्यु हो गई और उस दिन उसके पड़ोसी अंतिम संस्कार में जाने की तैयारी कर रहे थे। जिम फार्ले बाड़े में गया और घोड़े को तैयार करने लगा। पूरी धरती बर्फ से ढकी थी, हवा ठंडी और कांपने वाली थी। घोड़े ने कई दिनों से कसरत नहीं की थी और उसे पानी की धारा से गुजरना था। वह पानी से खेलने लगा। उसने हवा में दोनों पैर उछाले और जिम फार्ले को मार डाला। स्टोनी पॉइंट के उस छोटे गांव में उस दिन दो अंतिम संस्कार हुए। जिम फार्ले अपने पीछे एक विधवा और तीन बच्चों और इंश्योरेंस के कुछ सौ डॉलर्स छोड़ गया। उसका सबसे बड़ा लड़का जिम दस साल का था और इस ईंट की भट्टी में काम करने गया। वह बालू को गीला करके सांचे में ढालने लगा और उसे धूप में सुखाने के लिए छोड़ने लगा। इस बच्चे जिम के पास कोई शिक्षा नहीं थी, पर अपनी सहज जिंदा दिली के कारण वह लोगों का दिल जीत लेता था। इसलिए वह पॉलिटिक्स में चला गया और जैसे वक्त गुजरता गया उसने लोगों के नाम याद रखने की विल, विलक्षण क्षमता हासिल कर ली। उसने कभी हाई स्कूल को अंदर से नहीं देखा, लेकिन 46 इयर्स का होने से पहले उसे चार कॉलेज ने डिग्री से सम्मानित किया और वह Democratic National Committee and Postmaster General of the United States का चेयरमैन बन गया।
मैंने एक बार जिम फार्ले का इंटरव्यू लिया और उनसे उनकी सफलता का राज पूछा। उन्होंने कहा, कड़ी मेहनत। और मैंने कहा, आप मजाक मत कीजिए। तब उन्होंने मुझसे पूछा कि मेरे हिसाब से उनकी सफलता का राज क्या है। मैंने कहा, मुझे लगता है आप दस हजार लोगों को उनके नाम से पुकार सकते हैं। नहीं, आप गलत हैं। उन्होंने कहा, मैं पचास हजार लोगों को उनके नाम से बुला सकता हूं। इस बारे में कोई गलत गलती मत कीजिए। अपनी इसी काबिलियत के कारण मिस्टर फार्ले ने फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को व्हाइट हाउस पहुंचने में मदद की, जब वे ईयर 1932 में रूजवेल्ट की कैंपेन कर रहे थे। जब जिम फार्ले जिप्सम कंसर्न के लिए सेल्समैन का काम कर रहे थे और जब वे स्टोनी पॉइंट में टाउन क्लर्क का काम कर रहे थे, तब उन्होंने नाम याद करने का एक सिस्टम विकसित किया। शुरुआत में ये बहुत सरल था। जब भी वे किसी नए इंसान से मिलते, उसका पूरा नाम और उसके परिवार, बिजनेस एंड पॉलिटिकल विचारधारा के बारे में कुछ सूचनाएं एकत्र करते थे। वे उन सारे तथ्यों को दिमाग में तस्वीर की तरह बैठा लेते और जब भी दोबारा उस इंसान से मिलते, भले ही कई साल बीत चुके हो, वे उससे हाथ मिलाते, उसके परिवार के बारे में पूछते और उसके घर के गार्डन के बारे में भी सवाल पूछते। कोई आश्चर्य नहीं कि उनके चाहने वालों की संख्या बढ़ती गई। रूजवेल्ट के प्रेसिडेंट कैंपेन शुरू होने के महीने पहले जिम फार्ले ने रोज western and north western states में लोगों को हजारों चिट्ठियां लिखी। फिर वे ट्रेन में चढ़े और 19 दिन में उन्होंने 20 राज्य और 12,000 मीलों का सफर बग्गी, ट्रेन, ऑटोमोबाइल और नाव में तय किया। वे शहर में जाते, लोगों से लंच एंड ब्रेकफास्ट पर मिलते और उनसे आत्मीयता भरी बातें, हार्ट टू हार्ट टॉक्स करते, फिर वे अपनी यात्रा आगे बढ़ाते। जैसे ही वे पूर्व के पास आए, उन्होंने शहर के एक आदमी को पत्र लिखा और उन सारे मेहमानों की लिस्ट मांगी जिनसे वे मिले थे। फाइनल लिस्ट में हजारों लोगों के नाम थे, फिर भी हर इंसान को जेम्स फार्ले के से निजी पत्र मिलने का सौभाग्य मिला। यह पत्र डियर बिल या डियर जेन से शुरू होते और हमेशा उनके नीचे जिम के हस्ताक्षर होते। जिम फार्ले ने जिंदगी की शुरुआत में ही जान लिया था कि एक सामान्य इंसान पूरी दिन दुनिया के सभी लोगों के नामों से ज्यादा अपने नाम में रुचि रखता है। आप उस नाम को याद रखकर और उससे उसे बुलाकर उस इंसान को बड़ी बारीकी से इज्जत दे सकते हैं, और अगर आप इसे भूल गए या आपने उसे गलत बोला तो आपने अपने आप को परेशानी में डाल लिया। उदाहरण के तौर पर मैंने एक बार पेरिस में एक पब्लिक स्पीकिंग कोर्स आयोजित किया और उस शहर में रहने वाले सभी अमेरिकन्स को पत्र लिखे।
फ्रेंच टाइपिस्टों ने अंग्रेजी की अधूरी जानकारी के कारण नामों को गलत लिख लिया। पेरिस के एक बड़े अमेरिकन बैंक के मैनेजर ने मुझे निंदा करते हुए पत्र लिखा क्योंकि उनका नाम गलत लिखा हुआ था। कभी-कभी किसी नाम को याद करना मुश्किल होता है, खासकर जब उसका उच्चारण करना मुश्किल हो। कई लोग इसे सीखने की जहमत उठाने के बजाय इसे अनदेखा करते हैं या फिर कोई आसान सा नाम दे देते हैं। सिड लेवी ने एक ग्राहक को कॉल किया जिनका नाम निकोडेमस पापाडूलस था। अधिकतर लोग उसे सिर्फ निक कहकर बुलाते थे। लेवी ने हमें बताया, मैंने उसे कॉल करने से पहले उनका नाम कई बार बोलने का अभ्यास किया। जब मैंने उसे उनके पूरे नाम से बुलाया, good afternoon mister Nicodemus Papadoulis, तो वह चौंक गया। कई मिनटों तक उससे कोई जवाब नहीं आया। आखिरकार उसने आंसू भरे आंखों से कहा, मिस्टर लेवी, पिछले पंद्रह साल में मैं इस देश में हूं, पर कभी किसी ने मुझे मेरे पूरे नाम से बुलाने की जहमत नहीं उठाई। एंड्रयू कार्नेगी की सफलता का क्या राज था? उन्हें स्टील किंग कहा जाता था, लेकिन वे खुद स्टील के निर्माण के बारे में ज्यादा नहीं जानते थे। उनके नीचे सैकड़ों लोग काम करते थे जो स्टील के बारे में ज्यादा जानते थे। उन्हें लोगों के साथ बर्ताव करने का तरीका मालूम था और इसी बात ने उन्हें अमीर बनाया था। जीवन की शुरुआत में उन्होंने संगठन बनाने की प्रतिभा और नेतृत्व क्षमता में हुनर दिखाया। जब तक वे दस साल के हुए तो जान गए थे कि लोग अपने नाम को कितना महत्व देते थे। उन्होंने इस जानकारी का इस्तेमाल लोगों का सहयोग जीतने में किया। इसे समझने के लिए देखें, जब वे स्कॉटलैंड में एक छोटे बच्चे थे, उन्हें एक मादा खरगोश मिली। जल्द ही उनके पास नन्हे खरगोशों की भीड़ हो गई, लेकिन उनके पास खिलाने के लिए कुछ नहीं था। पर उनके पास एक ब्रिलियंट आइडिया था। उन्होंने पड़ोस के बच्चों को कहा कि अगर वे खरगोशों को खिलाने के लिए घास और पत्ते लेकर आएंगे तो उन खरगोशों का नाम उन बच्चों के सम्मान में रखा जाएगा। ये योजना ने जादू की तरह काम किया और कार्नेगी इसे कभी नहीं भूले। सालों बाद उन्होंने इसी मनोविज्ञान का इस्तेमाल करके लाखों डॉलर्स कमाए। उदाहरण के तौर पर वे पेंसिल्वेनिया रेल रोड को स्टील रेल बेचना चाहते थे। उस समय पेंसिल्वेनिया रेल रोड के प्रेसिडेंट जे एडगर थॉम्सन थे। इसलिए एंड्रयू कार्नेगी ने पिट्सबर्ग में एक बड़ी स्टील मिल बनवाई और इसका नाम रखा एडगर थॉम्सन स्टील वर्क्स। यहाँ एक पहेली है, देखिए आप इसे सुलझा पाते हैं या नहीं।
जब पेंसिल्वेनिया रेल रोड को स्टील रेल की जरूरत होती थी तो उसे जे एडगर थॉमसन कहाँ से खरीदते थे? सियर्स से या रोबक से? नहीं नहीं, आप गलत हैं, फिर से अनुमान लगाइए। जब कार्नेगी और George Pullman rail road sleeping car business में सुप्रीमेसी के लिए एक दूसरे से झगड़ रहे थे, स्टील किंग ने खरगोशों से सीखा अपना पाठ फिर दोहराया। द सेंट्रल ट्रांसपोर्टेशन कंपनी, जिसे एंड्रयू कार्नेगी नियंत्रित करते थे, उस कंपनी से लड़ रही थी जिसके मालिक पुलमैन थे। दोनों ही एक दूसरे से यूनियन पैसिफिक रोड की स्लीपिंग कार बिजनेस लेने के लिए झगड़ रहे थे, कीमतें घटा रहे थे और लाभ के लिए एक दूसरे को नुकसान पहुंचा रहे थे। कार्नेगी और पुलमैन यूनियन पैसिफिक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से मिलने न्यूयॉर्क गए। सेंट निकोलस होटल में एक शाम मिलने पर कार्नेगी ने कहा, गुड इवनिंग मिस्टर पुलमैन, आपको नहीं लगता हम खुद को बेवकूफ बना रहे हैं? क्या मतलब? पुलमैन ने पूछा। तब कार्नेगी ने वह बताया जो उनके दिमाग में था, दोनों के फायदों का मिलना। उन्होंने एक दूसरे से लड़ने के बजाय एक दूसरे के साथ काम करने के फायदे बताए। पुलमैन ने ध्यान से सुना, पर वे पूरी तरह से सहमत नहीं थे। तब उन्होंने पूछा, आप नई कंपनी का नाम क्या रखेंगे? तब कार्नेगी ने तुरंत जवाब दिया, Pullman Palace car company. Pullman का चेहरा चमक उठा। मेरे कमरे में आइए, उन्होंने कहा, इस बारे में बात करते हैं। इस बातचीत ने हिस्ट्री बना दिया। दोस्तों और बिजनेस सहयोगियों के नाम को याद रखना और उनका सम्मान करना एंड्रयू कार्नेगी की सफलता के रहस्यों में से एक था। उन्हें इस बात का इस बात की खुशी थी कि वे अपनी फैक्ट्री के कई कर्मचारियों को उनके पहले नाम से बुला सकते थे और वे इस बात को गर्व से बताते थे कि उनकी फैक्ट्री में कभी भी कोई हड़ताल नहीं हुई। लोगों को अपने नाम पर इतना अभिमान होता है कि वे इसे फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। पीटी बर्मन जैसा कड़क आदमी जो अपने समय का सबसे बड़ा शोमैन था, उन्हें भी इस बात का दुख था कि उनके नाम को आगे ले जाने के लिए उनका कोई बेटा नहीं था। इसलिए उन्होंने अपने पोते सी एच सिले को पच्चीस हजार डॉलर ऑफर किए ताकि वो अपना नाम बर्मन सिले रख ले।
कई सेंचुरीज तक सामंत और राजे महाराजे, कलाकार, संगीतज्ञों और लेखकों की आर्थिक सहायता करते थे ताकि वे अपनी रचनाओं का नाम उन सामंतों और राजाओं के नाम पर रखें। लाइब्रेरी एंड म्यूजियम्स के सबसे समृद्ध संकलन उन लोगों के पैसों से आते हैं जिन्हें ये बात सहन नहीं होती कि उनके नाम आगे चलकर खो जाएंगे। न्यूयॉर्क पब्लिक लाइब्रेरी के पास एस्टर और लेनॉक्स कलेक्शन है। मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम बेंजामिन एलमैन और जेपी मॉर्गन के नामों को आगे बढ़ाता है और लगभग सभी चर्च में सजे हुए रंगीन कांचों की खिड़कियां उन नामों को प्रदर्शित करती है जिनके दान से वे बनी हैं। ज्यादातर यूनिवर्सिटीज की इमारतें उन दान देने वालों के नाम पर बनी हैं जिन्होंने उनके सम्मान में अपनी पोटली खोल दी। अधिकतर लोग नाम याद नहीं रखते क्योंकि वे नामों को अपने दिमाग में बैठाने के लिए जरूरी मेहनत नहीं करते। वे बहाने बनाते हैं कि वे बहुत व्यस्त हैं, पर वे शायद फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट से ज्यादा व्यस्त नहीं हैं। उन्होंने उन मैकेनिक्स के नाम याद रखने के भी मेहनत की थी जिनके संपर्क में वे आए थे। इसे समझने के लिए देखें। क्रिस्लर ऑर्गेनाइजेशन ने मिस्टर रूजवेल्ट के लिए एक विशेष कार बनाई क्योंकि वे अपने अपंग पैरों के कारण सामान्य कार इस्तेमाल नहीं कर पाते थे। डब्ल्यू एच चैम्बरलेन और एक मैकेनिक ये कार लेकर व्हाइट हाउस गए। मेरे पास मिस्टर चैम्बरलेन का एक पत्र है जिसमें वे अपना अनुभव बताते हैं। मैंने रूजवेल्ट को यह सिखाया कि कार के आगे कि कार के अलग प्रकार के सिस्टम कैसे इस्तेमाल किया जाए और उन्होंने मुझे सिखाया कि लोगों के साथ कैसे बेहतरीन व्यवहार किया जाए। जब मैंने व्हाइट हाउस फोन किया, मिस्टर चैम्बरलेन लिखते हैं, प्रेसिडेंट काफी खुशमिजाजी से मिले। उन्होंने मुझे मेरे नाम से पुकारा और मुझे काफी सहज महसूस कराया और मुझे जोर देकर बताया कि वे मेरे द्वारा दिखाई जाने वाली चीजों से बहुत उत्सुक हैं। कार इस तरह से बनाई गई थी कि इसे सिर्फ हाथों से चलाया जा सकता था। उस कार को देखने भीड़ सी लग गई और उन्होंने कहा, मुझे लगता है ये कमाल की चीज है। आपके सिर्फ बटन छूने से ये चलने लगती है और आप इसे बिना किसी कोशिश के चला सकते हैं। मेरे हिसाब से ये बेहतरीन है। पता नहीं यह कैसे काम करती है। मेरा मन कर रहा है कि इसे पार्ट पुर्जे को खोल कर देखूं कि यह कैसे काम करती है।
जब रूजवेल्ट के दोस्त और सहकर्मी मशीन की तारीफ कर रहे थे, उन्होंने मेरे प्रेजेंस में कहा, मिस्टर चैम्बरलेन, आपने जो समय और ऊर्जा इस कार को बनाने में लगाई, उसके लिए मैं आपकी तारीफ करता हूँ। ये एक बड़ा मुश्किल काम था। उन्होंने radiator, special rear vision mirror और क्लॉक, स्पेशल स्पॉटलाइट, ड्राइवर की सीट की बनावट और मोनोग्राम वाले स्पेशल सूटकेस की तारीफ की। दूसरे शब्दों में उन्होंने हर उस छोटी-छोटी बात पर ध्यान दिया जिसे बनाने में मैंने मेहनत की थी। उन्होंने हर पार्ट पुर्जे पर Mrs Roosevelt, Miss Perkins, labour के सेक्रेटरी और उनके सेक्रेटरी का ध्यान आकर्षित किया। फिर वे व्हाइट हाउस के पोर्टर को लेकर आए और उससे कहा, जॉर्ज, तुम्हें इस सूटकेसों का ध्यान ज्यादा ध्यान रखना होगा। ड्राइविंग लेसन्स के खत्म होने के बाद प्रेसिडेंट मेरी ओर मुड़े और बोले, अच्छा मिस्टर चैम्बरलेन, मैं फेडरल रिजर्व बोर्ड को 30 मिनटों से इंतजार करा रहा हूँ। मुझे अब वापस काम पर जाना चाहिए। मैं अपने साथ एक मैकेनिक व्हाइट हाउस ले गया। उसे रूजवेल्ट से मिलाया गया जब वे पहुंचे। उसने प्रेसिडेंट से बात नहीं की और उन्होंने उसका नाम सिर्फ एक बार सुना। वह शर्मीला था और पीछे खड़ा था। हमारे जाते समय प्रेसिडेंट ने मैकेनिक को खोजा, उससे हाथ मिलाया और उसे उसके नाम से पुकारा और उसे हमारे साथ वॉशिंगटन आने के लिए धन्यवाद दिया। उसके धन्यवाद में कोई बनावट नहीं थी, उनकी बातों में सच्चाई थी। मैंने ये फील किया। न्यूयॉर्क लौटने के बाद मुझे प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का ऑटोग्राफ मिला, जिसमें मेरे काम के लिए धन्यवाद वाला एक नोट भी था। उन्हें इन चीज़ों के लिए वक्त कैसे मिला मेरी समझ में नहीं आता। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जानते थे कि लोगों की अच्छी भावनाएं पाने के लिए एक सबसे सरल, अच्छा और ज़रूरी तरीका है उनके नामों को याद रखना और उन्होंने महत्वपूर्ण महसूस कराना। फिर भी हम में से कितने इसका इस्तेमाल करते हैं। आधे समय हम किसी अजनबी से परिचय होने के बाद उससे कुछ मिनटों के लिए बातें करते हैं और विदा लेते समय तक उसका नाम भूल भी जाते हैं। कोई भी राजनेता सबसे पहली चीज जो सीखता है वे यह है, किसी वोटर का नाम याद रखना शासन कला है। उसे भूल जाना बहुत बड़ी गलती है। नेपोलियन थर्ड, फ्रांस का बादशाह और ग्रेट नेपोलियन का भतीजा, अक्सर ये कहा करता था कि अपने शाही कामों के बावजूद वो हर इंसान का नाम याद रखता था जिससे वह मिलता था।
उसका तरीका सरल है। अगर वह नाम ठीक से नहीं सुन पाता था तो बोलता था, माफ करना, मैंने नाम ठीक से नहीं सुना। तब अगर वह अनोखा नाम होता तो वह कहता, इसकी स्पेलिंग क्या है? बातचीत के दौरान वे नाम को कई बार मन ही मन दोहराता और उस नाम को उस इंसान के चेहरे, भाव और दिखने के तरीके से जोड़ता। अगर वह इंसान बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता तो नेपोलियन और भी मेहनत करता। जैसे ही वह अकेला होता, उस नाम को कागज पर लिख लेता, उसे देखता, उस पर मन ही मन फोकस करता और फिर उस कागज को फाड़ डालता। इस तरह से वह हर उन नाम को कान से साथ साथ आंखों में भी बैठा लेते थे। इन सभी चीजों में वक्त लगता है, पर शिष्टाचार छोटे मोटे त्यागों से ही बनता है, ऐसा इमर्सन ने कहा था। नामों को याद रखना और इस्तेमाल करना सिर्फ राजाओं और कॉरपोरेट एग्जीक्यूटिव्स के लिए ही जरूरी नहीं है, ये हम सबके लिए फायदेमंद है। केन नॉडिंगम, इंडियाना के जनरल मोटर्स के कर्मचारी अक्सर कंपनी कैफेटेरिया में लंच किया करते थे। उन्होंने देखा कि काउंटर के पीछे खड़ी रहने वाली महिला के चेहरे पर त्योरियां चढ़ी रहती थी। वह दो घंटे से सैंडविच बना रही थी और मैं भी उसके लिए सैंडविच ही था। मैंने उसे बताया कि मैं क्या चाहता हूँ। उसने छोटे तराजू पर मीट तौला, फिर मुझे लेटूस का एक पत्ता दिया, उस पर आलू के थोड़े चिप्स डाले एंड मुझे दे दिया। अगले दिन मैं उसी लाइन में गया, वही औरत, वही त्योरियां। फर्क सिर्फ इतना था कि मैंने इस बार उसका नाम नोटिस किया। मैंने मुस्कुराकर कहा, हेलो यूनिस, फिर उसे बताया कि मुझे क्या चाहिए। इस बार वह तराजू को भूल गई, ढेर सारा मीट डाला, लेटूस के तीन पत्ते डाले और तब तक आलू के चिप्स डालती रही जब तक वे गिरने न लगे। हमें नाम में रखे जादू को जानना चाहिए और ये समझना चाहिए कि इस चीज का पूरी तरह से मालिक वह इंसान है, वह इंसान है जिससे हम बात, बातें कर रहे हैं। वह नाम उस इंसान को भीड़ से अलग करता है, वह उसे अनोखा बनाता है। हमारे द्वारा किया गया निवेदन या दी गई जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाती है जब हम उस इंसान से उसके नाम के साथ बात करते हैं, चाहे वेट्रेस हो या सीनियर एग्जीक्यूटिव, उनके साथ बर्ताव करते समय नाम जादुई प्रभाव डालती है। तो इसके साथ ही हम चलते हैं प्रिंसिपल थर्ड की तरफ, जो कि है याद रखिए कि किसी इंसान का नाम उसके लिए किसी भी भाषा से सबसे मधुर और ज़रूरी आवाज़ है।
चैप्टर फोर, बातचीत में माहिर बनने का आसान तरीका। कुछ समय पहले मैं एक ताश के खेल की पार्टी में गया था। मैं ताश नहीं खेलता और वहाँ एक महिला थी जो ताश नहीं खेलती थी। उन्हें पता लगा कि मैं एक बार लॉयल थॉमस का मैनेजर था, जब उन्होंने रेडियो का काम नहीं शुरू किया था और मैंने थॉमस के यात्रा के दौरान बातचीत की सामग्री तैयार करने के में मदद करते समय यूरोप की काफ़ी यात्राएँ की थी। इसलिए उस महिला ने कहा, ओ मिस्टर कार्नेगी, मैं चाहती हूँ कि आप उन खूबसूरत जगहों के बारे में बताएँ जहाँ आप गए हैं। हम जैसे ही सोफे पर बैठे, उन्होंने बताया कि वे और उनके पति अभी तुरंत अफ्रीका के ट्रिप से लौटे हैं। अफ्रीका? मैंने खुशी से कहा, दिलचस्प। मैं हमेशा अफ्रीका जाना चाहता था, पर मैंने सिर्फ एक बार 24 घंटे की ट्रिप की है। आप बताइए, क्या आप बिग गेम कंट्री गई हैं? हाँ, कितनी खुशकिस्मत हैं आप। मुझे आपसे जलन हो रही है। मुझे अफ्रीका के बारे में बताइए। वे लगातार 45 मिनटों तक बोलती रही। उन्होंने एक बार भी नहीं पूछा कि मैं कहाँ गया था या मैंने क्या देखा था। वे मेरी यात्राओं के बारे में सुनना भी नहीं चाहती थी। उन्हें बस एक दिलचस्पी रखने वाला श्रोता चाहिए था ताकि वे अपने अहम की तृप्ति कर सके और बता सके कि वे कहाँ गई थी। क्या ये अजूबा था? नहीं, कई लोग ऐसे होते हैं। उदाहरण के तौर पर मैं न्यूयॉर्क के एक प्रकाशक द्वारा दी गई डिनर पार्टी में एक सफल वनस्पति वैज्ञानिक से मिला। इससे पहले मैं कभी भी वनस्पति वैज्ञानिक से नहीं मिला था और मुझे ये काफी मजेदार लगा। मैं कुर्सी के छोर पर बैठा रहा और उनकी बातें सुनता रहा जब तक वे आकर्षक पौधे, इंडोन गा-, इंडियन गार्डन और पौधों के नए प्रकारों के विकसित होने के प्रयोगों के बारे में बताते रहे। उन्होंने आलू के बारे में भी कई दिलचस्प चीजें बताई। मेरे घर पर भी एक छोटा सा इंडोर गार्डन था और उन्होंने मेरी कई समस्याओं का हल निकालने के तरीके बताए। जैसा मैंने कहा, हम एक डिनर पार्टी में थे। वहां तकरीबन दर्जन भर मेहमान रहे होंगे, पर मैंने सबको अनदेखा कर दिया और उस वनस्पति वैज्ञानिक से घंटों बातें करता रहा। आधी रात हुई, मैंने सभी को गुड नाइट कहा और चला गया।
तब वह वनस्पति वैज्ञानिक हमारे मेजबान की ओर मुड़े और उन्होंने मेरी तारीफ में कई शब्द कहे। मैं सबसे दिलचस्प था, मैं यह था और मैं वह था, और उन्होंने कहा कि मैं बातचीत की कला में सबसे ज्यादा निपुण था। बातचीत की कला में माहिर? क्यों? मैंने तो कुछ कहा भी नहीं था। मैं बिना विषय बदले कुछ कह भी नहीं सकता था, क्योंकि मैं वनस्पति वैज्ञानिक के बारे में उतना ही जानता था जितनी जानकारी मुझे पेंगुइन के शरीर के बारे में थी। पर मैंने ये काम किया था, मैंने ध्यान से सुना था। मैंने सुना था क्योंकि मेरी सच्ची रुचि थी और उन्होंने ये महसूस किया, इससे वे खुश हुए। किसी को इस तरह से सुनना उसकी सबसे बड़ी तारीफ होती है। बहुत कम इंसान, जैक वुडफोर्ड ने स्ट्रेंजर्स इन लव में लिखा था, बहुत कम इंसान जबरदस्त ध्यान दिए जाने वाले प्रभाव से बच पाते हैं। मैं उनकी बातों पर जबरदस्त ध्यान देता रहा। मैंने दिल खोलकर तारीफ की और अच्छी तरह से प्रशंसा की। मैंने उन्हें बताया कि मुझे काफी अच्छा मनोरंजन और निर्देशन मिला और ऐसा था भी। मैंने बताया कि शायद मेरे पास ऐसी जानकारी होती और ऐसा था भी। मैंने बताया कि काश मैं भी उनके साथ खेत खलिहानों की यात्रा कर पाता और ऐसा था भी। मैंने उन्हें बताया कि मैं उनसे दोबारा मिलूंगा और ऐसा था भी। इसलिए उन्हें लगा कि मैं बातचीत की कला में माहिर हूँ, जबकि वास्तव में मैंने उनकी बातों को ध्यान से सुना और उन्हें बोलने के लिए प्रोत्साहित किया। किसी भी सफल बिजनेस इंटरव्यू का रहस्य क्या है? हार्वर्ड के भूतपूर्व प्रेसिडेंट चार्ल्स डब्ल्यू इलियस के अनुसार किसी भी सफल बिजनेस इंटरव्यू का कोई रहस्य नहीं होता। बोलने वाले इंसान पर भरपूर ध्यान देना बहुत जरूरी है। इससे ज्यादा कोई भी चीज खुश नहीं करती। इलियट खुद भी सुनने की कला में माहिर थे। अमेरिका के प्रथम उपन्यासकारों में से एक हेनरी जेम्स याद करते हैं, डॉक्टर हेनरी का सुनना सिर्फ मौन नहीं, एक तरह की गतिविधि था। वे अपने मेरुदंड के निचले छोर पर सीधा तनकर बैठते थे और उनके हाथ उनकी गोद में जुड़े रहते थे। अंगूठों के एक दूसरे पर गोल गोल तेज या धीमे घूमने के अलावा कोई हरकत नहीं होती थी और वे बोलने वाले से रूबरू होते थे और अपने कानों के अलावा अपनी आंखों से भी सुन रहे होते थे। वे अपने दिमाग से सुनते थे और बड़े ध्यान से सोचते थे कि आप क्या कह रहे हैं। बातचीत के अंत में बोलने वाले को लगता था कि उसने अपना काम निकाल लिया है।
आत्मसिद्ध, है ना? आपको यह सीखने के लिए हार्वर्ड के चार साल पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर भी हम और आप डिपार्टमेंट स्टोर में ऐसे मालिकों को जानते हैं जो महंगी जगह किराए पर लेंगे, अपना सामान सस्ते दामों पर खरीदेंगे, अपनी दुकान को अच्छे से सजाएंगे, विज्ञापन पर हजारों डॉलर्स खर्च करेंगे और फिर ऐसे क्लर्क को नौकरी पर रखेंगे जो ग्राहकों को बोलने नहीं देते, उनसे जुबान लड़ाते हैं, उन्हें गुस्सा दिलाते हैं और उन्हें अपने स्टोर से बाहर निकाल देते हैं। शिकागो के एक डिपार्टमेंटल स्टोर ने न सुनने वाले वर्कर्स के कारण एक ऐसा ग्राहक खो दिया जो वहां हर साल हजारों डॉलर्स खर्च करता था। मिसेस हेनरिटा डगलस, जिन्होंने शिकागो में हमारा एक कोर्स किया, ने स्पेशल सेल में एक कोट खरीदा था। एक कोट खरीदा था। जब वे उसे घर लेकर आई तो उन्होंने देखा कि कोट में एक खरोच लगी है। वे अगले दिन वापस आई और उन्होंने सेल्स क्लर्क से इसे बदलने को कहा। क्लर्क ने उनकी बात सुनने से भी इनकार कर दिया। आपने इसे एक स्पेशल सेल में खरीदा था, उस क्लर्क ने कहा। फिर उसने एक साइन बोर्ड की तरफ इशारा किया, उसे पढ़िए। उनसे कहा, सारे सेल फाइनल हैं। आपने एक बार खरीद लिया तो आपको इसे रखना ही होगा। इस खरोच को खुद ही सी लीजिए। लेकिन यह खराब सामान था, मिसेस डगलस ने कहा। कोई फर्क नहीं पड़ता, वर्क क्लर्क ने कहा। फाइनल तो फाइनल है। मिसेस शिकागो गुस्से से निकलने ही वाली थी, यह सोचते हुए कि अब वे दोबारा नहीं लौटेंगी, जब उनसे डिपार्टमेंटल मैनेजर मिले जो उन्हें कई सालों से खरीदारी से जानते थे। मिसेस डगलस ने उन्हें बताया कि क्या हुआ। मैनेजर ने पूरी बात को ध्यान से सुना, कोट को देखा और कहा, स्पेशल सेल फाइनल होते हैं ताकि हम सीजन के अंत में बचे सामान को हटा सके, पर नो रिटर्न की पॉलिसी खराब सामानों पर नहीं काम आती। हम या तो खरोच की मरम्मत कर देंगे या फिर अगर आप चाहें तो आपके पैसे वापस कर देंगे। व्यवहार में कितना बदलाव था। अगर उस मैनेजर ने आकर ग्राहक की बात नहीं सुनी होती तो स्टोर को एक पुराना ग्राहक खोना पड़ जाता। सुनना घर के जीवन में भी उतना ही जरूरी है जितना बिजनेस की दुनिया में। न्यूयॉर्क के क्रोटन ऑन हडसन की मिली स्पॉटिस ने यह प्रण कर रखा था कि जब उनका कोई बच्चा बोलेगा तो वे ध्यान से सुनेंगी। एक शाम वे अपने बेटे रॉबर्ट के साथ किचन में बैठी थी, जब एक छोटी बातचीत के बाद रॉबर्ट ने कहा, मॉम, मुझे पता है कि आप मेरी बात ध्यान से सुनती हैं।
इस बात ने मिसेस रॉबर्ट का दिल छू लिया और वे बोली, हाँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। क्या तुम्हें कभी शंका थी? रॉबर्ट ने कहा, नहीं, मुझे सच में पता है कि आप मुझसे प्यार करती हैं, क्योंकि जब भी मैं बात करना चाहता हूँ, आप अपना काम रोक कर मुझे सुनती हैं। सबसे ज्यादा हिंसक आलोचना भी शांत हो जाता है। अक्सर एक धैर्य और सहानुभूति वाले श्रोता के पास हो, एक ऐसा श्रोता जो शांत हो, भले ही दोष निकालने वाला इंसान किंग कोबरा की तरह फुफकार मार रहा हो और जहर उगल रहा हो। समझने के लिए देखें, न्यूयॉर्क टेलीफोन कंपनी ने पाया कि कुछ साल पहले उसे एक ऐसे बदतमीज ग्राहक से निपटना था, वैसा बदतमीज इंसान कस्टमर केयर प्रतिनिधि ने पहले कभी भी नहीं देखा था। वह चीखता था, गालियां देता था और फोन के तार को उखाड़ने की धमकी देता था। उसने कुछ ऐसे शुल्कों को देने के से मना कर दिया जो उसकी नज़र में गलत थे। उसने अखबारों को पत्र लिखे, उसने पब्लिक सर्विस कमीशन में शिकायत की और उस टेलीफोन कंपनी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। अंत में कंपनी ने कंपनी के सबसे निपुण ट्रबल शूटर को इस आदमी से बात करने के लिए भेजा गया। इस ट्रबल शूटर ने उनकी बातें सुनी और उसे गुस्सा निकालने का आनंद लेने दिया। उस टेलीफोन प्रतिनिधि ने ध्यान से सुना और हाँ कहा और उसकी शिकायत से सहानुभूति दिखाई। वह चिल्लाता रहा और मैं उसकी बात तीन घंटे तक सुनता रहा। ट्रबल शूटर ने बताया, जब वह लेखक की क्लास में था तब मैं वापस गया और मैंने उसकी बातों को और ध्यान से सुना। मैंने उसका चार बार इंटरव्यू लिया और चौथे इंटरव्यू के खत्म होने से पहले मैं उसके द्वारा शुरू किए गए संगठन का चार्टर्ड मेंबर बन चुका था। उसने इसे टेलीफोन सब्सक्राइबर्स प्रोटेक्टिव एसोसिएशन नाम दिया था। मैं अभी भी इस संगठन का सदस्य हूँ और जहाँ तक मैं जानता हूँ, मैं मिस्टर के अलावा इसका एकमात्र सदस्य हूँ। मैंने इन इंटरव्यू के दौरान उसकी हर बात को सुना और उसकी हर बात से सहानुभूति दिखाई। इससे पहले किसी भी टेलीफोन प्रतिनिधि ने उससे बात नहीं की थी और वो काफी दोस्ताना हो गया। जिस बात के लिए मैं उससे मिलने गया था, उसका जिक्र पहली मुलाकात में तो हुआ भी नहीं, फिर उसका जिक्र दूसरे या तीसरे इंटरव्यू में भी नहीं हुआ और चौथे इंटरव्यू के होने तक वह केस खत्म हो चुका था। उसने अपना बिल चुका दिया था और टेलीफोन कंपनी के इतिहास में पहली बार किसी ने अपने मन से पब्लिक सर्विस कमीशन से शिकायतें वापस ले ली थी।
निसंदेह मिस्टर ने अपने आप को धर्म योद्धा समझा था, जो शोषण के खिलाफ लोगों के अधिकार के लिए लड़ रहा था, पर वास्तव में वह महत्वपूर्ण होने का एहसास चाहता था। उसे पहले ये एहसास चीखने और शिकायत करने से मिला, पर जैसे ही कंपनी के प्रतिनिधि ने उसे महत्वपूर्ण होने का एहसास दिला दिया, उसकी शिकायतें हवा में गायब हो गई। सालों पहले एक सुबह एक गुस्सैल ग्राहक जूलियन एफ डेटमर के ऑफिस में घुसा, जो डेटमर मूविन कंपनी के संस्थापक थे और वह कंपनी बाद में वुलन और टेल, टेलरिंग के नाम से दुनिया में सबसे बड़ी डिस्ट्रीब्यूटर बन गई। इस आदमी के पास हमारा थोड़ा पैसा बकाया था, मिस्टर डेटमर ने बताया। ग्राहक ने इनकार किया, हालांकि वह जानता था कि गलती उसी की है। इसलिए हमारे क्रेडिट विभाग ने जोर डाला कि वह पैसे चुकाए। हमारे क्रेडिट विभाग से कई चिट्ठियां पाने के बाद उसने सामान बांधा और शिकागो आकर मेरे ऑफिस में घुसा और बताने लगा कि वह पैसे नहीं चुकाने वाला और साथ ही आगे से वो हमारी कंपनी से एक भी सामान नहीं खरीदने वाला। मैंने उसकी बातों को ध्यान से सुना। मैंने टोकना चाहा, पर मुझे लगा कि ये गलत वे होगा, इसलिए मैंने उसे अपनी पूरी बात कहने दी। जब वह थोड़ा शांत हुआ और सुनने के मूड में आया तो मैंने शांत मन से कहा, आप शिकागो आए और आपने अपनी बात कही, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। आपने हम पर एक एहसान किया है, पर अगर आपके और हमारे क्रेडिट विभाग ने आपको तंग किया है या दूसरे ग्राहकों को भी तंग कर सकते हैं और ये अच्छी बात नहीं होगी। विश्वास मानिए, आप जितना बताने में उत्सुक हैं उत्सुक हैं उससे ज्यादा मैं सुनने में उत्सुक हूँ। उसने मुझसे कभी भी यह सुनने की उम्मीद नहीं की थी। वो थोड़ा निराश लगा क्योंकि वो शिकागो मुझे बातें सुनाने आया था और मैं बहस करने के बजाय उसे thank you बोल रहा था। मैंने उसे विश्वास दिलाया कि हम सारे शुल्क हटा देंगे और भूल जाएंगे, क्योंकि उसे सिर्फ एक अकाउंट की सावधानी से देखभाल करनी थी, जबकि हमारे क्लर्क को हजारों अकाउंट्स देखने थे, इसलिए हमारे गलत होने के चांसेस कई ज्यादा थी। मैंने उसे बताया कि मैं समझता हूँ वो कैसा फील कर रहा है और अगर मैं उसकी जगह होता तो वही करता जो उसने किया। चूंकि वह आगे से हमा हमसे सामान नहीं खरीदेगा, मैंने उसे दूसरे वुलन हाउस के नाम बताए।
पहले ही जब वह शिकागो आया था तो हमने साथ लंच किया था, इसलिए मैंने उसे साथ लंच करने के लिए इनवाइट किया। वो थोड़ा झिझकते हुए मान गया, पर वापस ऑफिस आकर उसने पहले से बड़ा ऑर्डर दे दिया। वो थोड़ा शांत होकर घर लौटा और हमारे जितना ही न्यायपूर्ण होने की कोशिश में सारे बिलों को उसने देखा और उसमें उसकी गलती हुई थी, उसे माफी के साथ चुकता कर दिया। बाद में जब उसकी पत्नी को पुत्र हुआ, उसने बच्चे का मध्य नाम डेटमर रखा और वह 22 साल बाद मृत्यु तक हमारा मित्र और कस्टमर बना रहा। सालों पहले एक गरीब डच लड़का अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए स्कूल के बाद एक बेकरी शॉप की खिड़कियां साफ करता था। उसके घर वाले इतने गरीब थे कि वह सड़कों पर एक बास्केट के साथ निकलता था और कोयले की गाड़ियों से गिरकर गटर में गिरे हुए कोयलों को चुनता था। उस लड़के एडवर्ड बॉक ने कभी छह साल से ज़्यादा स्कूल में पढ़ाई नहीं की, फिर भी वो जर्नलिज्म में सबसे ज़्यादा सफल मैगजीन एडिटर में से एक बना। उसने ऐसा कैसे किया? वो एक लंबी कहानी है, पर उनकी शुरुआत को थोड़ा शब्दों में बताया जा सकता है। उन्होंने इस अध्याय में बताए गए सिद्धांतों का इस्तेमाल करके शुरुआत की। उन्होंने तेरह साल की उम्र में स्कूल छोड़ा और वेस्टर्न यूनिवर्सिटी में ऑफिस बॉय बन गए, पर उन्होंने शिक्षा पाने का ख्याल एक मोमेंट के लिए भी नहीं छोड़ा, इसलिए उन्होंने खुद को शिक्षित करना शुरू किया। वे किराए का पैसा बचाते थे और कई बार लंच नहीं करते थे ताकि अमेरिकन बायोग्राफीज की एनसाइक्लोपीडिया खरीद सके और उसके बाद उन्होंने एक अनोखी चीज़ की। उन्होंने फेमस लोगों की जीवनी पढ़ी और उनके बचपन के बारे में ज़्यादा जानकारी मांगी। वे एक अच्छे श्रोता थे। उन्होंने जनरल जेम्स ए गॉरफील्ड को लिखा, जो प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ रहे थे, और पूछा कि क्या ये बात सही है कि वे एक नहर में काम करते थे, और गॉरफील्ड ने जवाब दिया। उन्होंने जनरल ग्रांट से एक युद्ध के बारे में पूछा और ग्रांट ने उसके लिए एक नक्शा बनाया और उस चौदह साल के बच्चे को डिनर पर बुलाया और पूरी शाम उससे बातें की। जल्द ही हमारा वेस्टर्न यूनियन मैसेंजर बॉय देश के सबसे प्रसिद्ध लोगों से वार्तालाप कर रहा था।
Ralph Waldo Emerson, Oliver Wendell Holmes, Longfellow, Mrs Abraham Lincoln, Louisa May Alcott, General Sherman और जेफरसन डेविस। उन्होंने सिर्फ प्रसिद्ध लोगों से बात ही नहीं की, जैसे ही उन्हें छुट्टी मिलती थी वे उनके घरों में मेहमान के रूप में बुलाए भी जाते थे। इस एक्सपीरियंस ने उनमें एक सेल्फ कॉन्फिडेंस भर दिया जो बेशकीमती था। इन लोगों ने उन्हें एक विजन, एक दृष्टि और महत्वाकांक्षा दी जिसने उनकी जिंदगी को नया स्वरूप दिया। और ये सब मुझे दोहराने दें ताकि संभव हुआ जब उन्होंने यहाँ बताए गए सिद्धांत को आजमाया। आइजैक एफ मॉर्कॉसन, एक पत्रकार जिन्होंने सैकड़ों सेलिब्रिटीज का इंटरव्यू लिया, बताते हैं कि कई लोग अच्छा प्रभाव नहीं जमा पाते क्योंकि वे अच्छी तरह सुनते नहीं हैं। उन्हें आगे क्या बोलना है इस बात की इतनी चिंता रहती है कि वे अपने कान खुले ही नहीं रख पाते। कई इम्पोर्टेंट लोगों ने मुझे बताया है कि वे अच्छे वक्ताओं की तुलना में अच्छे श्रोता ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन अच्छी तरह सुनने की कला बहुत ही ज़्यादा दुर्लभ है। सिर्फ महत्वपूर्ण लोग ही नहीं बल्कि साधारण लोग भी अच्छे लिसनर खोजते हैं। जैसा कि रीडर्स डाइजेस्ट ने एक बार कहा, कई लोग डॉक्टर को बुलाते हैं जब उन्हें कोई सुनने वाले की ज़रूरत होती है। सिविल वॉर के सबसे अंधेरे पलों में लिंकन ने स्प्रिंगफील्ड के एक पुराने दोस्त को वॉशिंगटन आने के लिए पत्र लिखा। लिंकन ने कहा कि उनकी कुछ दिक्कतें हैं जिस पर वे बातें करना चाहते हैं। उनका पुराना पड़ोसी व्हाइट हाउस आया और लिंकन ने उससे गुलामों को मुक्ति देने के एक नियम पर घंटों बातें की। लिंकन इस रूल के पक्ष और विपक्ष के सारे एंगल्स पर डिस्कस किए, फिर उन पत्रों और अखबारों के लेखों को पढ़ा जिनमें कुछ उनके गुलामों को मुक्त न करने के लिए निंदा कर रहे थे और कुछ गुलामों की मुक्ति के भय के कारण उनकी निंदा कर रहे थे। घंटों बातें करने के बाद लिंकन ने अपने दोस्त से हाथ मिलाया, उसे गुड नाइट कहा और बिना उसकी नजरिया जाने उसे वापस एलियोनिस भेज दिया। लिंकन ने सारी बातें खुद की, इससे उनके दिमाग में चीजें क्लियर हो गई। लिंकन को सलाह की जरूरत नहीं थी, उन्हें सिर्फ एक दोस्त, एक सहानुभूति भरे लिसनर की जरूरत थी जिसके सामने वे अपने दिमाग को हल्का कर सके। हम सभी यही करते हैं जब प्रॉब्लम्स में होते हैं। हम सभी खिजे हुए कस्टमर्स चाहते हैं, असंतुष्ट कर्मचारी चाहते हैं और चोट खाए दोस्त चाहते हैं।
आधुनिक युग के सबसे अच्छे श्रोताओं में एक थे सिगमंड फ्रॉयड। फ्रॉयड से मिलने वाले एक व्यक्ति ने उनके सुनने के तरीके पर कहा, इसने मुझ पर इतना प्रभाव डाला कि मैं कभी भी नहीं भूल पाऊंगा। उनमें जो गुण थे मैंने कभी किसी में नहीं देखे थे। कभी मैंने किसी को इतने फोकस से ध्यान देते हुए नहीं देखा था। यह आत्मा को चीरने वाली नजर नहीं थी। उनकी आंखें मध्यम और दोस्ताना थी। उनकी आवाज धीमी और उदार थी। उनके हाव भाव कम थे, पर उन्होंने जैसे ध्यान दिया, मेरी कही बातों की जैसे तारीफ की, भले ही मेरे कहने का तरीका सही नहीं था, पर असाधारण था। आपको बिल्कुल नहीं पता कि कई ऐसे आपकी बातों को सुने तो कितना फर्क पड़ता है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कैसे लोग आपको ठुकराएं, आपकी पीठ पीछे हंसें और आपकी निंदा करें, तो इसका आसान सा तरीका है। किसी को भी देर तक ना सुने, सिर्फ अपनी बातें करें। अगर किसी से बात करते समय आपको कोई आइडिया आए तो उसे अपनी बात पूरी भी मत करने दें, उसे बातों के बीच में ही रोक दें। क्या आप ऐसे लोगों को जानते हैं? दुर्भाग्य से मैं जानता हूं और आश्चर्य की बात है कि उनमें से कई लोग फेमस हैं। ये कभी उबाऊ, ये सभी उबाऊ हैं, अपने अहंकार और महत्वपूर्ण होने के नशे में डूबे हुए उबाऊ लोग हैं। जो लोग सिर्फ अपनी बात करते हैं वे सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, और जो लोग सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, doctor Nicholas Murray Butler Columbia University के प्रेसिडेंट ने कहा था, वे बहुत ही अशिक्षित हैं। उन्हें बिल्कुल शिक्षा नहीं मिली, भले ही उन्हें कितनी भी निर्देश दिए जाएं। अगर आप बातचीत की कला में माहिर होना चाहते हैं तो एक अच्छा श्रोता बने। दिल, दिलचस्प बनने के लिए खुद में दूसरों के लिए दिलचस्पी जगाएं। वैसे सवाल पूछें जिनका जवाब देना दूसरों को पसंद आए। लोगों को अपने बारे में और अपनी उपलब्धियों के बारे में बात करने के लिए प्रोत्साहित करें। याद रखें कि जिनसे आप बात कर रहे हैं वे आपसे और आपकी समस्याओं से ज़्यादा अपने आप में और अपनी प्रॉब्लम्स में दिलचस्पी रखते हैं। इंसान को चाइना में अकाल के 10 लाख लोगों के मरने से ज़्यादा चिंता अपने दांतों के दर्द की होगी। अपने गर्दन पर लगी चोट अफ्रीका के 40 अर्थक्वेक से ज़्यादा ध्यान खींचती हैं। तो अगली बार बात करते समय इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखें। एंड इसके साथ हम प्रिंसिपल फोर कंक्लूड करते हैं। प्रिंसिपल फोर, एक अच्छे श्रोता बने, लोगों को अपने बारे में बात करने के लिए प्रोत्साहित करें।
चैप्टर फाइव, लोगों में रुचि कैसे जगाएँ। हर इंसान जो थियोडोर रूजवेल्ट का मेहमान बनता था, वह उनके डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर इंफॉर्मेशन से प्रभावित हुए बिना नहीं रहता था। भले ही वो इंसान काउबॉय हो या rough rider, New York politician हो या डिप्लोमैट, रूजवेल्ट को पता रहता था कि क्या बोलना है। वे ये कैसे करते थे? इसका साधारण सा जवाब है। जब भी रूजवेल्ट से मिलने कोई आने वाला होता, वे रात देर जग कर उस विषय पर पढ़ते थे जिसमें आने वाले इंसान का इंटरेस्ट होता था। अन्य नेताओं की तरह रूजवेल्ट जानते थे कि किसी भी इंसान के दिल का रास्ता उन चीज़ों पर बातें करने से खुलता है जो चीज़ें उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिंदा दिल विलियम लियोन फेल्प्स, निबंधकार और येल यूनिवर्सिटी में लिटरेचर के प्रोफेसर ने ये पाठ जीवन में शुरू में ही सीख लिया था। जब मैं आठ साल का था और अपनी आंटी लिबी लिंसले के साथ उनके स्ट्रैटफोर्ड के घर में हफ्ते की छुट्टियाँ मना रहा था, उन्होंने मनुष्य की प्रकृति दैट इज ह्यूमन नेचर पर निबंध में लिखा। एक मिडिल एज्ड आदमी का आगमन हुआ और आंटी से थोड़ी औपचारिक बातों के बाद उसने मुझ पर ध्यान देना शुरू किया। उस समय मैं नावों में, बोट्स में काफी इंटरेस्टेड रहता था और उस इंसान ने उस विषय पर जैसे बातें की वो मुझे काफी दिलचस्प लगी। उसके जाने के बाद मैं उसके बारे में काफी उत्साहित था। क्या आदमी था वो। मेरी आंटी ने बताया कि वो न्यूयॉर्क का वकील था और उसे बोट्स में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था और वह उस विषय में बिल्कुल भी मतलब नहीं रखता था। तब उसने मुझसे बोट्स के बारे में क्यों बातें की? क्योंकि वो एक सज्जन आदमी है। उसने तुम्हारी दिलचस्पी नावों में देखी और उसने उन चीज़ों के बारे में बात की जो तुम्हें दिलचस्प और अच्छी लगेंगी। उसने अपने आप को पसंदीदा बनाया। विलियम लियोन फेल्प्स ने कहा, मैं अपनी आंटी की बात कभी नहीं भूला। जैसे मैं ये अध्याय लिख रहा हूँ, मेरे सामने एडवर्ड एल कफील का एक पत्र है जो बॉय स्काउट वर्क में शामिल रहते थे। एक दिन मुझे लगा मुझे एक सहायता चाहिए। मिस्टर कफील ने लिखा, एक बड़ा स्काउट उत्सव यूरोप में होने वाला था और मैं अमेरिका के एक सबसे बड़े कॉरपोरेशन के प्रेसिडेंट से उम्मीद रखता था कि वे मेरे एक स्काउट लड़के की ट्रिप को आर्थिक सहायता दें।
सौभाग्य से इस इंसान से मिलने जाने के ठीक पहले मैंने सुना था कि इसने एक मिलियन का चेक बनवाया था और इसके कैंसिल हो जाने के बाद उसने इसे फ्रेम करा लिया था। इसलिए ऑफिस में घुसने से पहले मैंने उससे चेक देखने का निवेदन किया। मिलियन डॉलर का चेक! मैंने उसे बताया कि मैं किसी भी ऐसे इंसान को नहीं जानता था जिसने इतना बड़ा चेक लिखा हो, और मैं अपने स्काउट लड़कों को बताना चाहता था कि मैंने दरअसल एक मिलियन डॉलर का चेक देखा था। उसने मुझे खुशी-खुशी दिखाया। मैंने उसकी तारीफ की और उससे पूछा कि चेक बनवाते समय क्या-क्या हुआ था। अपने, आपने नोटिस किया न कि मिस्टर क्लेफ के बॉय स्काउट्स ने के बारे में या उत्सव के बारे में या अपनी इच्छाओं के बारे में बातें करके शुरुआत नहीं की। उन्होंने उस चीज़ों में बात शुरू की जिसमें दूसरे इंसान की रुचि थी। फिर ये परिणाम आया। इंटरव्यू देते समय उस आदमी ने कहा, ओ, वैसे आप मुझसे किस काम से मिलने आए थे? तो मैंने उसे बता दिया। मुझे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि मिस्टर क्लीफ ने कहा, उसने न सिर्फ मेरी मांगी आर्थिक सहायता दी बल्कि और भी ज्यादा सहायता की। मैंने उससे सिर्फ एक लड़के को यूरोप भेजने की बात की थी, पर उसने पांच लड़कों और मुझे भेजने के साथ-साथ एक हजार डॉलर का क्रेडिट दिया और हमें यूरोप में सात दिनों तक रहने के लिए भी कहा। उसने मुझे अपने ब्रांच प्रेसिडेंट से मिलने के लिए इंट्रोडक्शन लेटर भी लिखा ताकि वे मेरी सहायता कर सके, और वह हमसे पेरिस में मिला और उसने हमें पूरा शहर दिखाया। तब से उसने हमारे कई ज़रूरतमंद लड़कों को नौकरियां भी दी और वह अब भी हमारे ग्रुप में ही हैं। फिर भी मैं जानता हूं कि अगर मुझे ये बात पता नहीं होती कि उसकी रुचि किस चीज़ में है और अगर मैंने उसे पहले थोड़ा दोस्ताना व्यवहार नहीं किया होता तो उसके दिल में दस प्रतिशत भी जगह नहीं बना पाता। क्या बिजनेस में इस्तेमाल करने के लिए एक अच्छा तरीका नहीं है? है क्या? देखते हैं। न्यूयॉर्क के एक होलसेल बेकिंग फार्म के डुवेनॉय एंड सन्स के हेनरी जी डुवेनॉय को ही लीजिए। मिस्टर डुवेनॉय न्यूयॉर्क के एक होटल को ब्रेड बेचने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने मैनेजर को चार साल तक हर हफ्ते कॉल किया था। वे उन सामाजिक सम्मेलनों में गए जहां वो मैनेजर जाता था। उन्होंने कई बार उस होटल में कमरा लिया ताकि कुछ बिजनेस मिल सके, पर वे अनसक्सेसफुल हुए।
तब मिस्टर डुवेनॉय ने कहा, मानवीय संबंधों दैट इज़ ह्यूमन रिलेशंस का अध्ययन करने के बाद मैंने अपने तरीकों में बदलाव लाने का फैसला किया। मैंने ये जानने का फैसला किया कि उसकी किस चीज़ में रुचि है, उसे किस चीज़ में उत्साह आता है। मैंने पाया कि वो होटल ग्रीटर्स ऑफ अमेरिका नाम के होटल एग्जीक्यूटिव की एक सोसाइटी का सदस्य है। वो सिर्फ सदस्य ही नहीं है, बल्कि उसके उत्साह के कारण उस संगठन का प्रेसिडेंट भी है और साथ ही इंटरनेशनल ग्रीटर्स का भी प्रेसिडेंट है। कहीं भी उनके सम्मेलन हो वो ज़रूर जाता था। इसलिए जब मैं अगले दिन उससे मिलने गया, मैं ग्रीटर्स के बारे में बातें करने लगा। मुझे उससे अच्छी प्रतिक्रिया मिली। उसने मुझसे ग्रीटर्स के बारे में आधे घंटे तक बात की। उसकी आवाज़ में उत्साह झलक रहा था। मुझे साफ दिखा कि ये सोसाइटी सिर्फ उनका शौक नहीं बल्कि जुनून भी था। मेरे ऑफिस छोड़ने से पहले उसने मुझे उस संगठन की सदस्यता बेच दी थी। उस दौरान मैंने ब्रेड के बारे में कुछ भी नहीं कहा था, लेकिन कुछ दिनों बाद होटल के स्टेवर्ड ने मुझे नमूने और कीमत के साथ आने के लिए कहा। मुझे पता नहीं आपने उस सज्जन के साथ क्या किया, स्टेवर्ड ने कहा, पर वे आपसे बुरी तरह प्रभावित हैं। इस बारे में सोचिए, मैं उस इंसान को चार साल से मना रहा था उसका बिजनेस पाने के लिए, और मैं ऐसा करता जा, करता जा रहा था। अगर मैंने यह खोजने की जहमत नहीं उठाई होती कि उसे क्या पसंद है और किस बारे में बातें करना अच्छा लगता है, तो मुझे यह ऑफर कभी भी नहीं मिलता। मैरीलैंड के हैगर्सटाउन के एडवर्ड ई हैरीमैन ने मिलिट्री सर्विसेज पूरी करने के बाद मैरीलैंड के सुंदर कम्बरलैंड वैली में रहने का फैसला किया। दुर्भाग्य से उस समय उस क्षेत्र में सिर्फ कुछ नौकरियां उपलब्ध थी। थोड़ी खोज से पता चला कि उस क्षेत्र में अधिकतर कंपनीज का मालिक एक अनोखा बिजनेसमैन आर जे फंकहाउजर था, जिनकी गरीबी से अमीरी तक की यात्रा मिस्टर हैरीमैन को प्रभावित करती थी, लेकिन वो नौकरी खोजने वालों की पहुंच से बाहर थे। मिस्टर हैरीमैन ने लिखा, मैंने कई लोगों का इंटरव्यू लिया जिससे पता चला कि उनकी मुख्य दिलचस्पी पैसे और सत्ता पाने में है। चूंकि वह मेरे जैसे लोगों से अपनी हिफाजत करने के लिए एक समर्पित और कड़क सेक्रेटरी से करता था, इसलिए मैंने उस सेक्रेटरी की दिलचस्पियों और लक्ष्यों के बारे में पढ़ा और एक बार बिन बुलाए उनके ऑफिस पहुंच गया।
वह मिस्टर फैंकहाउजर की पंद्रह सालों से चारों ओर चक्कर लगाने वाली उपग्रह थी। जब मैंने उसे बताया कि मेरे पास मिस्टर फंकहाउजर की आर्थिक और राजनीतिक सफलता बढ़ाने के लिए एक प्लान है, तो वह उत्साह में आ गई। मैंने उससे अपने बॉस की सफलता में उसके योगदान के बारे में भी बातें की। इस बातचीत के बाद उसने मिस्टर फंकहाउजर से मेरी मुलाकात तय कर दी। मैं उनके बड़े और प्रभावशाली ऑफिस में ये सोचकर घुसा कि उसने नौकरी, उनसे नौकरी नहीं मांगूंगा। वे एक बड़े डेस्क के पीछे बैठे थे और वे दहाड़ उठे, किस बारे में बात करनी है जवान लड़के? मैंने कहा, मिस्टर फंकहाउजर, मुझे लगता है कि मैं आपके लिए पैसा कमा सकता हूँ, पैसा बना भी सकता हूँ। वे तुरंत उठे और उन्होंने मुझे एक बड़ी चेयर पर बैठने के लिए इशारा किया। मैंने अपने आइडियाज और काबिलियत के बारे में बताया और ये भी बताया कि वह उनकी निजी और बिजनेस की सफलता में कैसे मदद करेंगे। आरजे, इस नाम से मैं उन्हें जानने लगा था, ने मुझे तुरंत नियुक्त कर लिया और पिछले 20 साल में मैं उनके काम में बढ़ता गया हूँ, जिनसे हम दोनों को ही लाभ मिला है। दूसरे इंसान की दिलचस्पी के बारे में बात करने से दोनों पक्षों को फायदा होता है। एम्प्लॉय कम्युनिकेशन के क्षेत्र के नायक होनांड्स जेड हर्जिग ने हमेशा इस सिद्धांत का पालन किया है। जब उनसे पूछा गया कि उनको क्या पुरस्कार मिला, मिस्टर हर्जिग ने कहा कि उन्हें हर इंसान से अलग पुरस्कार मिला है, पर सामान्यतः सबसे बड़ा पुरस्कार यह है कि हर इंसान से बात करने के बाद उनकी जिंदगी और भी ज्यादा बढ़ी हुई है। तो इसके साथ हम चैप्टर फाइव कंक्लूड करते हैं, जहां पर हमने प्रिंसिपल फाइव को समझा है। प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान की दिलचस्पी के हिसाब से बात करें। चैप्टर सिक्स, ऐसा क्या करें कि लोग आपको पसंद करें। मैं न्यूयॉर्क के थर्टी थ्री स्ट्रीट और एट्थ एवेन्यू के पोस्ट ऑफिस में एक पत्र रजिस्टर करने की लाइन में खड़ा था। मैंने देखा कि क्लर्क अपने काम से बोर हो चुका था। लिफाफों का वजन करना, स्टैंप देना, बदलवाना, रसीद देना, वही काम जो साल दर साल वो करता आ रहा था। इसलिए मैंने अपने आप से कहा, मैं कुछ ऐसा करूंगा जिससे वो क्लर्क मुझे पसंद करेगा। जाहिर बात है, उसे पसंद आने के लिए मुझे अपने बारे में नहीं, उसके बारे में कुछ अच्छा कहना चाहिए। इसलिए मैंने अपने आप से पूछा, इस इंसान में ऐसा क्या है जिसकी मैं सच्चाई से तारीफ कर सकता हूँ? कई बार इस सवाल का जवाब खोजना मुश्किल होता है, खासकर अजनबियों के मामले में, पर इस मामले में ये आसान था। मैंने ऐसा कुछ देखा जिसकी मैं दिल खोलकर तारीफ कर सकता था। इसलिए जब वो मेरे लिफाफे का वजन ले रहा था, मैंने उत्साह से कहा, मेरी इच्छा होती है कि मेरे आपके जैसे बाल होते। उसने ऊपर देखा, उसकी आंखों में आश्चर्य और होठों पर मुस्कान थी। अब तो ये पहले जैसे नहीं रहे, उसने पोलाइटली कहा। मैंने उसे विश्वास दिलाया कि भले ही इनमें पहली वाली बात न हो, पर ये अब भी बेहतरीन है। उसे काफी खुशी हुई। हमने थोड़ी देर तक बातचीत की, फिर उसने अंतिम बार कही, अंतिम बात कही, कई लोगों ने मेरे बालों की तारीफ की है। मैं शर्त लगा सकता हूँ उस दिन वो आदमी लंच पर जाते समय हवा में उड़ रहा होगा। मैं शर्त लगा सकता हूँ कि उस रात घर जाकर वो आदमी ने अपनी पत्नी को इस बारे में बात बताई होगी। उसने आईने में खुद को देखा होगा और कहा होगा, क्या खूबसूरत बाल हैं। मैंने ये कहानी एक बार पब्लिक में बताई और एक सज्जन ने पूछा, इससे आपको क्या मिला? मैं उससे क्या पाने की कोशिश कर रहा था? अगर हम इतने स्वार्थी हैं कि हम थोड़ी खुशी भी नहीं बांट सकते और कुछ पाने की चाहत के बिना लोगों की थोड़ी सी भी सच्ची प्रशंसा नहीं कर सकते, अगर हमारी आत्माएं खट्टे संतरों से बड़ी नहीं हैं, तो हमें कभी वो सक्सेस नहीं मिलेगी जिसकी जिसके हम हकदार हैं। ओ हाँ, मुझे इस इंसान से कुछ पाने की चाहत थी। मैं कुछ बेशकीमती चाहता था और मुझे वह मिल भी गया। मुझे ये एहसास मिला कि मैं उसके लिए कुछ कर पाया, भले ही बदले में वो मेरे लिए कुछ भी कर पाने में सक्षम नहीं था। ये फीलिंग आपकी मेमोरीज में सुखद तरंग पैदा कर सकता है, भले ही वह घटना काफी पहले बीत चुकी हो। ह्यूमन बिहेवियर का एक सबसे इम्पॉर्टेंट रूल है। अगर हम उस रूल का पालन करें तो शायद हम कभी मुसीबत में नहीं पड़ेंगे। दरअसल ये रूल हमें अनगिनत दोस्त और खुशियों से मिलाएगा, लेकिन जैसे हम ये नियम तोड़ते हैं, हम अनंत मुसीबतों में पड़ते हैं। वो नियम इस तरह है, हमेशा दूसरे इंसान को महत्वपूर्ण महसूस कराएं। Always make the other person feel important. John Dewey, जैसा कि हमने पहले नोट किया है, का कहना था कि महत्वपूर्ण होने की इच्छा इंसान की प्रकृति में सबसे गहरी और सबसे गहरी और सबसे इम्पोर्टेंट है। विलियम जेम्स ने कहा था, इंसानी स्वभाव का सबसे गहरा सिद्धांत प्रशंसा पाने की इच्छा है। The deepest principle in human nature is the craving to be appreciated.
फिलोसोफर्स ने ह्यूमन रिलेशंस के नियमों पर हजारों वर्षों से चिंतन किया है और उस सबसे एक ही बात उभर कर सामने आई है। ये कोई नई बात नहीं है, ये हिस्ट्री जितनी पुरानी है। ज़ोरास्टर ने इसे पोर्शिया में 500 साल पहले अपने फॉलोअर्स को सिखाया। कन्फ्यूशियस ने इसे चाइना में 2400 साल पहले सिखाया। ताओ ने सं, ताओ के संस्थापक लाओत्से ने हैन की घाटी में इसे अपने डिसाइपल्स को सिखाया। बुद्धा ने इसे क्राइस्ट से 500 साल पहले पवित्र गंगा के किनारे सिखाया। हिंदू धर्म की पवित्र किताबें इसे उन उससे भी हजारों साल पहले से सिखाती आ रही है। जीसस ने इसे 1900 साल पहले जूडियाओ की पहाड़ियों पर सिखाया। जीसस ने इसे एक विचार में बताया जो शायद दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण नियम है। दूसरों के साथ वही करो जो तुम दूसरों से खुद के लिए अपेक्षा करते हो। Do unto others as you would have others do unto you. आप जिसके संपर्क में आते हैं उनकी प्रशंसा चाहते हैं। आप अपनी काबिलियत की सही पहचान चाहते हैं। आप ये एहसास चाहते हैं कि इस छोटी सी दुनिया में आपका इम्पोर्टेंस है। आप सस्ती और झूठी चाटुकारिता नहीं चाहते, आप सच्ची तारीफ चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपके दोस्त चार्ल्स श्वाब की भाषा में दिल खोल कर तारीफ और जी भर कर प्रशंसा करें। हम सभी यही चाहते हैं। इसलिए इस सुनहरे नियम का पालन करें। दूसरों के साथ वही करें जो आप दूसरों से खुद के लिए एक्सपेक्ट करते हैं। कैसे, कब, कहाँ? जवाब है हमेशा और हर जगह। विस्कॉन्सिन में एरो कलेक्टर के डेविड जी स्मिथ ने हमें एक क्लास में बताया कि जब उन्हें एक चैरिटी कंसर्ट में रिफ्रेशमेंट बूथ का चार्ज दिया गया तो उन्होंने कैसे एक नाजुक स्थिति को संभाला। कॉन्सर्ट की रात मैं पार्क में पहुंचा और रिफ्रेशमेंट स्टैंड के पास मैंने दो बुजुर्ग औरतों को गुस्से में पाया। हर एक को लग रहा था वह इस प्रोजेक्ट को चला रही है। मैं यह सोच रहा था कि क्या करूं। तभी स्पॉन्सरिंग कमेटी के एक सदस्य ने आकर मुझे कैश बॉक्स थमा दिया और प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी लेने के लिए उससे मुझे धन्यवाद दिया। उसने रोज और जैन का मेरे मददगार में के रूप में परिचय दिया और चला गया।
गहरा मौन छा गया। यह जानते हुए कि कैश बॉक्स अधिकार का प्रतीक में प्रतीक है, मैंने उसे रोज को दे दिया और बताया कि मैं इसकी ज़िम्मेदारी नहीं संभाल पाऊँगा और वह इसे ज़्यादा अच्छे से रख पाएगी। फिर मैंने जेन को कहा कि वह रिफ्रेशमेंट के ज़िम्मेदारी को किशोरों को यह बताए कि सोडा मशीन कैसे चलाई जाए और उसे प्रोजेक्ट के इस हिस्से की ज़िम्मेदारी दे दी। रोज पैसे गिनती रही, जेन किशोरों का नेतृत्व करती रही और मैं कंसर्ट का आनंद लेता रहा। इस तरह वह शाम बहुत खुशनुमा गुजरी। एप्रिसिएशन के इस रूल का पालन करने के लिए आपको फ्रांस का एम्बेसडर या अपने लॉज के क्लैम्बर कमेटी के चेयरमैन बनने का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। आप इसका जादुई लाभ हर रोज उठा सकते हैं। उदाहरण के तौर पर, अगर आपने फ्रेंच फ्राइज ऑर्डर किया हो और वेट्रेस आलू के पकौड़े ले आती है तो हमें कहना चाहिए, आपको दिक्कत दे रहा हूँ, पर मुझे फ्रेंच फ्राइज ज़्यादा पसंद है। तब वो शायद जवाब देगी, कोई दिक्कत नहीं है, और वो खुशी खुशी पकौड़े बदल देगी, क्योंकि हमने उसे इज़्ज़त दी है। आपको दिक्कत दे रहा हूँ, क्या आप कर सकेंगे? अगर आपको परेशानी ना हो तो। शुक्रिया। इस तरह की छोटी छोटी बातें कहने से रोज़मर्रा की परेशानियाँ भरी ज़िंदगी थोड़ी आसान हो जाती है और ये संयोग से यह भी दिखाती है कि हमारी परवरिश बहुत अच्छी हुई है। हर इंसान अपने आप को महत्वपूर्ण समझता है, बहुत महत्वपूर्ण। कई लोगों की ज़िंदगी ज़िंदगी बदल जाती है अगर उन्हें किसी ने महत्वपूर्ण महसूस कराया हो। रोनाल्ड जे रॉलैंड, जो हमारे कैलिफ़ोर्निया के कोर्स के निर्देशक हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट के भी टीचर हैं। उन्होंने अपने शुरुआती क्राफ्ट क्लासेस के एक स्टूडेंट क्रिस के बारे में लिखा। क्रिस बहुत शांत था, बहुत शर्मीला था और उसमें आत्मविश्वास नहीं था। वो वैसा स्टूडेंट था जिसे कभी वह ध्यान नहीं मिलता जो मिलना चाहिए। मैं भी एक एडवांस क्लास सीखता हूँ, सिखाता हूँ, जो एक स्टेटस सिंबल बन गया है और उसमें अपनी टैलेंट से दाखिला पाने वाले स्टूडेंट्स के लिए बड़ी बात हो जाती है। वेडनेसडे को क्रिस अपनी डेस्क पर काम कर रहा था। मुझे ऐसा फील हुआ कि उसमें एक गहरी आग है। मैंने उससे पूछा कि क्या वो एडवांस क्लास में आना चाहेगा। उसके चेहरे के भाव को बताना मुश्किल है। उस 14 इयर्स के संकोची लड़के की आँखों में आँसू गिरने ही वाले थे। कौन, मैं? मिस्टर रोलैंड? क्या क्या मैं इस काबिल हूँ?
हाँ क्रिस, तुम इस लायक हो। मुझे वहां से जाना पड़ा क्योंकि मेरी आंखों में भी आंसू आने ही वाले थे। उस दिन जब क्रिस क्लास से निकला तो वह अपने कद से थोड़ा लंबा दिख रहा था। उसने मुझे अपनी नीली चमकीली आंखों से देखा और अच्छी प्यारी सी आवाज में कहा, शुक्रिया मिस्टर रोलैंड। क्रिस ने मुझे एक लेसन सिखाया जो मैं कभी नहीं भूलूंगा। हमारे इम्पोर्टेंस महसूस करने की इच्छा। मैं इस नियम को भूल न जाऊं, इसलिए मैंने एक साइन बोर्ड बनवाया है जिस पर लिखा है, आप महत्वपूर्ण हैं। ये साइन क्लास में मेरे सामने टंगी होती है ताकि मैं यह न भूल जाऊं कि मेरे सामने हर स्टूडेंट इम्पोर्टेंट है। सच्ची बात तो यह है कि जितने लोगों से आप मिलते हैं वे अपने आप को आपसे किसी न किसी मामले में बेहतर समझते हैं और उनका दिल जीतने का तरीका है किसी न किसी सूक्ष्म तरीके से आप उन्हें उनका महत्व महसूस कराएं और इससे सच्चाई से स्वीकार करें। याद रहे इमर्सन ने क्या कहा था, मुझसे मिलने वाला हर इंसान मुझसे किसी न किसी मामले में बेहतर है, मैं उससे उस मामले में सीखता रहूंगा। सबसे घटिया बात यह है कि जिसके पास जितनी कम उपलब्धियां होती है वे बहुत ही बेकार ढंग से अपना घमंड और अहंकार दिखाते हैं। जैसा कि शेक्सपियर ने लिखा, इंसान अभिमानी इंसान थोड़ी सी ताकत पाकर दिखाता है शान, ऊंचे स्वर के सामने करता ऐसी हरकतें, देवदूत भी देखकर है रोते। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मेरे कोर्स करने के बाद बिजनेस करने वाले छात्रों ने कैसे इस रूल को अपनाया और अच्छे परिणाम लेकर आए। एक कनेक्टिकट अटॉर्नी का केस लेते हैं। उनके रिश्तेदार चाहते हैं कि उनका नाम न लिया जाए। कोर्स लेने के तुरंत बाद मिस्टर आर अपने रिश्तेदारों से मिलने अपनी पत्नी के साथ लॉन्ग आइलैंड गए। उनकी पत्नी ने उन्हें एक बूढ़ी आंटी से बात करने के लिए थोड़ा छोड़ा और अपने कुछ युवा रिश्तेदारों से मिलने हॉस्पिटल चली गई। चूंकि उन्हें इस बात पर भाषण देना था कि उन्होंने कैसे इन सिद्धांतों को आजमाया, उन्होंने सोचा कि आंटी से बात करके कुछ अच्छे एक्सपीरियंस मिल जाएंगे। इसलिए उन्होंने घर में चारों ओर देखा कि किस चीज़ की तारीफ की जा सकती है। ये घर ईयर 1890 के आसपास बना, बना था ना? उन्होंने पूछा। हाँ, आंटी ने जवाब दिया, यह ठीक उसी साल बना था।
इससे मुझे उस घर की याद आती है जहाँ मेरा जन्म हुआ था, उन्होंने कहा। ये सुंदर है, काफी सुंदर है, काफी जगह है। अब इस तरह के घर नहीं बनाए जाते। सही कहते हो, आंटी ने बात स्वीकार की। आजकल के युवा ऐसे सुंदर घर नहीं बनाते। वे छोटे अपार्टमेंट्स चाहते हैं और फिर वे अपनी कारों में सैर करके निकल करने निकल जाते हैं। ये तो सपनों का घर है, वे पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए भराती हुई आवाज में बोली। ये घर प्यार से बनाया गया था। मेरे पति और मैंने सालों इसे बनने के सपने देखे थे। हमारे पास कोई आर्किटेक्ट नहीं था, हमने इसे खुद प्लान किया। उन्होंने मिस्टर आर को घर दिखाया और उन्होंने उन सुंदर चीज़ों को दिखाया जो उन्होंने यात्रा के दौरान अर्जित की थी और सहेज कर रखी थी। पेशली शॉल, पुरानी Italian tea set, Wedgwood china, French bed और चेयर, इटालियन पेंटिंग और रेशम के पर्दे जो कभी एक फ्रेंच शाइटू के में टंगे रहते थे। मिस्टर आर को घर दिखाने के बाद वे मिस्टर आर को गैराज ले गई। वहां ब्लॉक्स पर एक पैकार्ड कार थी। मेरे पति ने दुनिया छोड़ने से कुछ ही दिनों पहले ये कार खरीदी थी, आंटी ने कहा। उसके जाने के बाद मैं कभी भी उसमें नहीं चढ़ी। तुम्हें अच्छी चीजों की परख है, इसलिए ये कार मैं तुम्हें दूंगी। क्यों आंटी? उन्होंने कहा। आपने मुझे गदगद कर दिया। मैं आपकी उदारता की कद्र करता हूँ, पर मैं इसे नहीं ले सकता। मैं आपका रिश्तेदार भी नहीं हूँ। मेरे पास एक नई कार है और आपके कई रिश्तेदार ये पैकार्ड कार लेना चाहेंगे। रिश्तेदार? उन्होंने कहा। हाँ, मेरे कई रिश्तेदार हैं जो मेरे मरने का इंतजार कर रहे हैं ताकि वे इस कार को ले सके, पर उन्हें यह कार नहीं मिलेगी। अगर आप उन्हें यह नहीं देना चाहती तो किसी सेकेंड हैंड डीलर को बेच सकती हैं, उन्होंने आंटी से कहा। बेच दूं? आंटी रो पड़ी। तुम्हें लगता है मैं ये कार बेचूंगी? तुम्हें लगता है कि जो कार मेरे पति ने मुझे दी उसे मैं अजनबियों को चलाते देख पाऊंगी? मैं इसे सपने में भी नहीं बेच सकती। मैं इसे तुम्हें दूंगी। तुम्हें सुंदर चीजों की कद्र है। उन्होंने कार को लेने से बचने की कोशिश की, पर वे आंटी की भावनाओं को आहत किए बिना ऐसा नहीं कर सकते थे। पेसली शॉल, फ्रेंच एंटीक और अपनी यादों से भरे इस बड़े बंगले में ये अकेली आंटी थोड़ी पहचान के लिए तरस रही थी। किसी समय वे सुंदर युवा और आकर्षक रही थी। उन्होंने बड़े प्रेम से एक घर बनाया था और उसे यूरोप से खरीदी चीजों से सजाया था।
अब बुढ़ापे के अकेले दिनों में उन्हें स्नेह की गर्माहट की ज़रूरत थी, थोड़ी तारीफ़ की ज़रूरत थी, जो उन्हें किसी से भी नहीं मिल रही थी और जब उन्हें यह मिली, उन्हें मानो रेगिस्तान में पानी का झरना मिल गया हो। उनके अंदर की कृतज्ञता ने उन्हें अपनी पैकार्ड कार तोहफे में देने के लिए मजबूर कर दिया। दूसरा मामला लेते हैं। डोनाल्ड एम मैकमोहन, जो लेविस एंड वाइलेंटिस के नर्सिंग मैन और लैंडस्केप आर्टिस्ट के सुपरिटेंडेंट थे। जब मैंने how to win friends and influence people पर क्लास में भाग लिया, तब मैं एक प्रसिद्ध अटॉर्नी की स्टेट का लैंडस्केपर कर रहा था। अटॉर्नी ने आकर मुझे निर्देश दिया कि मैं कैसे बुरुंश और एलेजिया के पौधे बड़ी संख्या से लगाऊँ। मैंने कहा, जज साहब, आपका शौक बहुत बेहतरीन है। मैं आपके सुंदर कुत्तों को देख रहा हूँ। मुझे लगता है कि आप हर साल मेडिसिन स्क्वायर गार्डन के शो में ढेर सारे ब्लू रिबन जीतते हैं। इस छोटी सी प्रशंसा का प्रभाव आश्चर्यजनक था। हाँ, जज ने जवाब दिया, मुझे अपने कुत्तों के साथ काफ़ी मज़ा आता है। आप मेरे कुत्तों का घर देखना चाहेंगे? उन्होंने लगभग एक घंटे तक मुझे कुत्ते और जीते हुए पुरस्कार दिखाए। वे उनके खाने का सामान भी लेकर आए और उन कुत्तों की सुंदरता और बुद्धि के पीछे ब्लड शाइन का महत्व भी समझाया। अंत में मेरी ओर मुड़कर उन्होंने कहा, क्या आपके छोटे बच्चे हैं? हाँ है, मैं जवाब, मैंने जवाब दिया, मेरा एक बेटा है। क्या उनको एक पिल्ला पसंद आएगा? जज ने पूछा। ओ हाँ बिल्कुल, उसे बहुत पसंद आएगा। ठीक है, मैं उसके लिए एक पिल्ला दे रहा हूँ, जज ने घोषणा की। फिर मुझे बताने लगे कि पिल्ले को कैसे खिलाया जाए, फिर वे रुके। अगर मैं बताऊँ तो आप भूल जाएँगे, इसलिए मैं लिख देता हूँ। जज अपने घर में गए, उन्होंने पेडिग्री और उसे खिलाने के निर्देशक को टाइप किया और मुझे सैकड़ों डॉलर की कीमत वाला एक पिल्ला तोहफे में दिया, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि मैंने उनके शौक और उपलब्धियों पर सच्ची प्रशंसा की थी। कोडैक की प्रसिद्धि वाले जॉर्ज ईस्टमैन ने वह पारदर्शी फ़िल्म बनाई जिससे मोशन पिक्चर्स का बनना संभव हुआ। सौ मिलियन डॉलर का साम्राज्य बनाया और दुनिया के एक सबसे सफल बिजनेसमैन बने। इन विशाल सफलताओं के बावजूद वे हमारी और आपकी तरह प्रशंसा के भूखे थे। अच्छी तरह समझने के लिए जब ईस्टमैन रोचेस्टर में ईस्टमैन स्कूल ऑफ़ म्यूज़िक और किलबोर्न हॉल बनवा रहे थे, तब Superior Seating Company of New York के प्रेसिडेंट जेम्स एडमसन इस भवनों के लिए थिएटर की कुर्सियों का ऑर्डर चाहते थे। आर्किटेक्ट को फ़ोन करके मिस्टर एडमसन ने मिस्टर ईस्टमैन से रोचेस्टर में मिलने का अपॉइंटमेंट लिया।
जब एडमसन पहुंचे तो आर्किटेक्ट ने कहा, मुझे पता है कि आपको ये ऑर्डर चाहिए, लेकिन अगर आपको जॉर्ज ईस्टमैन का पाँच मिनट से भी ज़्यादा वक्त लिया तो आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेंगे। वे बहुत ज़्यादा अनुशासन प्रिय हैं और बहुत व्यस्त हैं, इसलिए अपनी बात जल्दी कह लेना और निकल जाना। एडमसन यही करने के लिए तैयार थे। जब वे कमरे में गए, तब उन्होंने मिस्टर ईस्टमैन को डेस्क पर कागजों में पुलिंदे पर नजरें गड़ाए बैठे देखा। तब मिस्टर इमरस्टन ईस्टमैन ने ऊपर देखा, अपना चश्मा हटाया, आर्किटेक्ट और मिस्टर एडमसन के पास आते हुए बोले, गुड मॉर्निंग सज्जनों, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? आर्किटेक्ट ने उनका परिचय कराया और तब मिस्टर एमरसन ने कहा, मिस्टर ईस्टमैन, जब मैं आपकी प्रतीक्षा कर रहा था तब मुझसे आपके ऑफिस की तारीफ किए बिना नहीं रह पाया। मुझे किसी ऐसे कमरे में काम करने का मौका मिला तो मुझसे रहा ही नहीं जाएगा। मैं इंटीरियर वुड वर्क्स के बिजनेस में हूँ और मैंने आज तक इतना सुंदर ऑफिस पहले नहीं देखा। जॉर्ज ईस्टमैन ने जवाब दिया, आपने मुझे ऐसी चीज़ की याद दिला दी जो मैं लगभग भूल गया था। ये सुंदर है ना? जब ये पहली बार बना था तब मैंने इसका काफ़ी आनंद लिया था, पर अब मैं जब यहाँ आता हूँ तो मेरे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है और कई बार मैं हफ्तों तक इस कमरे को देख नहीं पाता। एडमसन आगे गए और उन्होंने एक पैनल पर अपना हाथ रगड़ा। ये ENGLISH ओक है ना? इटालियन ओक से इसका टेक्सचर थोड़ा अलग है। हाँ, ईस्टमैन ने जवाब दिया, इम्पोर्टेड ENGLISH ओक। ये मेरा एक ऐसा दोस्त ने चुना था जिसे लकड़ियों की काफ़ी जानकारी है। फिर ईस्टमैन ने उन्हें अपना कमरा दिखाया, उसके अनुपात, रंगों, हैंड कार्विंग और हैंड कार्विंग्स और अन्य चीज़ों के बारे में जानकारी दी और यह बताया कि उन्होंने कैसे इसको चुनने और बनने में मदद की। कमरे में घूमते समय वुड वर्क्स की तारीफ करते समय वे एक खिड़की के पास रुके और जॉर्ज ईस्टमैन ने अपने विनम्र और मुद्र स्वर में उन संगठनों के संगठनों के बारे में बताया जिसके द्वारा वे मानवता की सेवा कर रहे थे। The University of Rochester, the General Hospital, the Homeopathic Hospital, the Fradley Hospital, the Children's Hospital. Mister Adamson ने उन्हें बधाई दी क्योंकि वे अपनी संपत्ति का इस्तेमाल लोगों की परेशानी दूर करने के लिए एक आदर्श तरीके से कर रहे थे। फिर जॉर्ज ईस्टमैन ने शीशे का एक संदूक खोला और उन्होंने वह कैमरा निकाला जो उन्होंने सबसे पहले लिया था, एक ऐसा आविष्कार जो उन्होंने एक ENGLISH मैन से खरीदा था।
एडमिसन ने उनके शुरुआती संघर्षों के बारे में पूछा जब वे अपना बिजनेस शुरू कर रहे थे, और तब मिस्टर ईस्टमैन ने अपने बचपन की गरीबी के बारे में बताया और यह भी बताया कि कैसे उनकी विधवा माँ एक बोर्डिंग हाउस में रही थी जब वे एक इंश्योरेंस इंश्योरेंस ऑफिस में क्लर्क थे। गरीबी के आतंक ने उन्हें दिन रात परेशान कर रखा था और उन्हें प्रण लिया था कि वे अपने इतने पैसे कमाएंगे ताकि उनकी माँ को काम न करना पड़े। मिस्टर एंडरसन ने और भी सवाल पूछे और उनकी बातों को ध्यान से सुना जब वे ड्राई फोटोग्राफ प्लेट्स के साथ अपने प्रयोगों के बारे में बता रहे थे। उन्होंने बताया कि कैसे वे ऑफिस में सारा दिन काम करते और कभी-कभी पूरी रात प्रयोग करते, बीच-बीच में हल्की नींद लेते जब केमिकल्स अपना काम कर रहे होते और कभी-कभार बहत्तर घंटों तक एक ही कपड़ों में काम करते और सोते थे। जेम्स एडमसन को सवा दस बजे ईस्टमैन के ऑफिस में ले जाया गया था और उन्हें चेतावनी दी गई थी कि वे उनका पाँच मिनट से ज़्यादा समय न लें, लेकिन एक घंटा गुजर गया, दो घंटे गुजर गए और तब भी वे बातें किए जा रहे थे। अंत में जॉर्ज ईस्टमैन एडमसन की ओर मुड़े और उन्होंने कहा, जब मैं पिछली बार जापान गया था तब मैंने कुछ कुर्सियां खरीदी थी, उन्हें घर लेकर आया और उन्हें सन पोर्च में डाल दिया, लेकिन सूरज की रोशनी के कारण उनका पेंट निकल गया, इसलिए मैं अगले दिन बाजार गया। मैंने कुछ पेंट्स खरीदे और उन्हें खुद पेंट किया। आप देखना चाहेंगे कि मैं कुर्सियों को पेंट करके आ, करने का काम कैसा करता हूँ? ठीक है, आप मेरे घर आइए, मेरे साथ लंच कीजिए और मैं आपको दिखाऊंगा। लंच के बाद मिस्टर ईस्टमैन ने एडमिसन को वे कुर्सियां दिखाई जो वे जापान से लेकर आए थे। वे कुछ डॉलर से ज़्यादा कीमती नहीं थी, लेकिन जॉर्ज ईस्टमैन जैसे अरबपति को उन पर गर्व था क्योंकि उन्होंने खुद उन्हें पेंट किया था। सीटों का ऑर्डर नब्बे हजार डॉलर का था। आपको क्या लगता है किसे वो ऑर्डर मिला, जेम्स एडमसन को या उनके प्रतियोगी को? इस कहानी के समय से लेकर मिस्टर एमरसन की मृत्यु तक दोनों दोस्त बने रहे। रुएन, फ्रांस के एक रेस्टोरेंट के मालिक क्लाउड मॉरिस ने यही सिद्धांत अपनाया और अपने रेस्टोरेंट के एक मुख्य कर्मचारी को खोने से खुद को बचाया। ये महिला पाँच सालों से काम कर रही थी और मॉरिस और उनके अन्य कर्मचारियों के बीच संपर्क सूत्र थी। उनको उस महिला से इस्तीफा का पत्र पाकर बड़ा आश्चर्य हुआ। एम मॉरिस ने रिपोर्ट किया, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ और उससे भी ज्यादा दुख हुआ क्योंकि मैं इस सोच में था कि मैंने उसकी सुविधा और ज़रूरतों का ख्याल रखा है। वह कर्मचारी के साथ साथ एक दोस्त भी थी और शायद मैंने उसे इतना महत्व कभी नहीं दिया और बाकी कर्मचारियों से ज़्यादा उससे काम लिया।
मैं बिना वजह जाने इसका इस्तीफा नहीं ले सकता था। मैं उसे अलग से गया और मैंने उससे कहा, पॉलेट, तुम्हें समझना चाहिए कि मैं तुम्हारा इस्तीफा नहीं ले सकता। तुम मेरे लिए और मेरी इस कंपनी के लिए बहुत मायने रखती हो और तुम इस रेस्टोरेंट की सक्सेस के लिए मेरे जितने ही रिस्पॉन्सिबल हो। ये बात मैंने पूरे स्टाफ के सामने कही और फिर मैंने उसे अपने घर बुलाया और अपने पूरे परिवार के सामने उसमें अपना विश्वास जताया। पॉलेट ने अपना इस्तीफा वापस ले लिया और आज मैं उस पर पहले से भी ज़्यादा भरोसा करता हूँ। मैं बार बार उसके काम की तारीफ करता हूँ और यह बताता हूँ कि वह मेरे और मेरे रेस्टोरेंट के लिए कितनी ज़रूरी है। लोगों से उनके बारे में बातें करें। ब्रिटिश साम्राज्य पर राज करने वाले सबसे चतुर लोगों में से एक डिज़रायली ने कहा था, लोगों से उनके बारे में बातें करो और वे घंटों तक सुनते रहेंगे। तो इसके साथ हम प्रिंसिपल सिक्स कंक्लूड करते हैं। प्रिंसिपल सिक्स, सामने वाले इंसान को महत्वपूर्ण महसूस कराएँ और इसे सच्चाई से करें। इसके साथ हम पार्ट टू कंप्लीट करते हैं। थोड़े शब्दों में इन सिक्स तरीके या इन सिक्स प्रिंसिपल्स जो आपने इस पार्ट टू से सीखा है, हम उसे यहाँ पर रिवाइज करते हैं। प्रिंसिपल वन, लोगों में सच्ची दिलचस्पी रखिए। प्रिंसिपल टू, मुस्कुराएँ। प्रिंसिपल थ्री, याद रखिए कि किसी इंसान का नाम उसके लिए किसी भी भाषा से सबसे मधुर और ज़रूरी आवाज़ है। प्रिंसिपल फोर, एक अच्छे श्रोता बने, लोगों को अपने बारे में बात करने के लिए प्रोत्साहित करें। प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान की दिलचस्पी के हिसाब से बात करें। एंड लास्टली प्रिंसिपल सिक्स, सामने वाले इंसान को महत्वपूर्ण महसूस कराएँ और इसे सच्चाई से करें। एंड इसी के साथ पार्ट टू यहाँ पर एंड होता है। तो चलिए चलते हैं तीसरे हिस्से की तरफ। पार्ट थ्री, अपनी सोच की तरफ लोगों को कैसे लाएँ। How to win people to your way of thinking. Chapter one, आप बहस कभी नहीं जीत सकते। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद लंदन में एक रात मैंने एक बहुत ज़रूरी बात सीखी। मैं उस समय सर रॉस स्मिथ के लिए मैनेजर था। वॉर के समय सर रॉस स्मिथ पैलेस्टीन में ऑस्ट्रेलिया के कमांडर थे और वॉर के खत्म होते ही उन्होंने तीस दिनों में आधी दुनिया में उड़कर सबको चकित कर दिया था। इससे पहले ऐसी कोई चीज नहीं की गई थी।
इसने कमाल की सनसनी फैला दी थी। ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने उन्हें पचास हजार डॉलर का इनाम दिया। इंग्लैंड के किंग ने उन्हें नाइट बना दिया और कुछ समय तक वे यूनियन जैक के नीचे सबसे ज्यादा खबरों में रहने वाले इंसान थे। मैंने एक बार सर रॉस के सम्मान में दिए जाने वाले प्रीति भोज में हिस्सा लिया और भोजन के समय मेरे पास बैठे एक इंसान ने एक हंसने वाली कहानी सुनाई, जो इस कहावत पर आधारित थी। एक दैवीय शक्ति है जो हमारी जिंदगी को स्वरूप देती है, भले ही हम इसे कितना भी बदलने की कोशिश करें। कहानी सुनाने वाले ने बताया कि ये लाइंस बाइबल से है। वह गलत था, मैं जानता था, अच्छी तरह से जानता था। इस बारे में मुझे थोड़ा भी डाउट नहीं था, इसलिए मैंने थोड़ा इम्पोर्टेंस पाने के लिए और अपनी जानकारी दिखाने के लिए खुद को उसे सुधारने वाला एक अनचाहा सदस्य बना लिया, पर वह अपनी बात पर अड़ा रहा। क्या शेक्सपियर से? असंभव, बकवास। वो पंक्तियां बाइबल से थी और वो जानता था। कहानी सुनाने वाला मेरा कहानी सुनाने वाला मेरे दाहिने तरफ बैठा था और फ्रैंक गैमंड, एक पुराना दोस्त, मेरे बाईं ओर बैठा था। मिस्टर गैमंड ने सालों तक शेक्सपियर को पढ़ा था, इसलिए मैंने और कहानी सुनाने वाले ने इस सवाल को मिस्टर गैमंड को दे दिया। मिस्टर गैमंड ने सुना, मुझे टेबल के नीचे ठोकर मारी और कहा, डेल, तुम गलत हो, वे सज्जन सही हैं, ये बाइबल से है। उस रात घर जाते समय मैंने मिस्टर गैमन से कहा, फ्रैंक, तुम्हें पता था कि वो लाइंस शेक्सपियर से है? हाँ बिल्कुल, उसने कहा। हैमलेट एक्ट पांच दृश्य दो। पर डेल, हम वहां मेहमान थे। किसी इंसान को गलत क्यों सिद्ध किया जाए? क्या इससे वो इंसान तुम्हें पसंद करेगा? उसे अपनी प्रतिष्ठा बचाने का मौका क्यों नहीं दिया जाए? उसने तुम्हारा नजरिया नहीं मांगा, उसे उसकी जरूरत ही नहीं थी। उससे बहस क्यों की जाए? हमेशा तीखी बातों से दूर रहो। उस आदमी ने जो बात मुझे सिखाई वो मैं कभी नहीं भूलूंगा। मैंने न सिर्फ कहानी सुनने वाले को परेशानी में डाला था, बल्कि अपने दोस्त के लिए भी मुसीबत पैदा की थी। कितना अच्छा होता अगर मैंने बहस ही ना की होती। मेरे लिए ये काफी जरूरी लेसन था, क्योंकि मैं बहुत बड़ा बहसखोर था। जवानी के दिनों में मैंने अपने भाई से ब्रह्मांड की हर बात पर बहस की थी। जब मैं कॉलेज गया तो मैंने तर्क और विवाद की पढ़ाई की और वाद विवाद प्रतियोगिताओं में गया। मैं मिसूरी से था और मुझे ये दिखाना था। बाद में मैंने न्यूयॉर्क में बहस और विवाद करना भी सिखाया और एक बार मुझे बताते हुए शर्म आ रही है, मैं इस विषय पर एक किताब लिखने की भी सोच रहा था।
तब से मैंने हजारों बहसों को सुना है, उनमें हिस्सा लिया है और उनका प्रभाव देखा है। इसके परिणाम में मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचता हूँ कि इस धरती पर बहस का सबसे अच्छा फायदा उठाने का एक ही तरीका है, इससे दूर रहें। इससे वैसे ही दूर रहें जैसे आप सांप और भूकंप से दूर रहते हैं। दस में से नौ मामलों में हर बहस के अंत में हर प्रतिभागी का ये विश्वास और गहरा हो जाता है कि वो ही सही था। आप एक बहस नहीं जीत सकते, क्योंकि अगर आप हार गए तो आप हार गए और अगर आप जीत गए तो भी आप हार गए। क्यों? मान लिया कि आपने दूसरे इंसान पर जीत दर्ज कर ली और उसकी बातों में गलतियां निकाल दी और उसे बेवकूफ सिद्ध कर दिया, तब क्या आपको तो अच्छा लगेगा, लेकिन उस लेकिन उस इंसान का क्या? आपने उसे छोटा महसूस करा दिया, आपने उसके अभिमान को चोट पहुंचाई और अपनी इच्छा के विरुद्ध भले ही कोई जाए मान, अपने नजरिए पर ही टिका रहेगा वह इंसान। कई साल पहले पैट्रिक जे ओ हायर ने मेरी क्लास ज्वाइन की। उनके पास काफी कम शिक्षा थी और उसे झगड़े से बड़ा प्रेम था। वो कभी ड्राइवर रह चुका था। वो मेरे पास आया क्योंकि वह काफी समय से बिना सफलता के ट्रक बेचने की कोशिश कर रहा था। थोड़ी ही पूछताछ से पता चला कि वह उन्हीं लोगों से झगड़ा कर रहा था जिनके साथ बिजनेस करने की कोशिश कर रहा था। अगर किसी भावी विक्रेता ने ट्रक के बारे में कुछ आलोचना की तो वह गुस्से में उस आदमी की गर्दन पकड़ लेता था। पैट उन दिनों काफी बहसें जीत जाता था। उसने मुझसे बाद में कहा, मैं अक्सर ऑफिस से यह कहते हुए निकलता था कि मैंने उसे अच्छा पाठ पढ़ाया। निश्चय ही मैंने उसे कुछ सिखाया था, पर मैं उसे कुछ बेच नहीं पाया था। मेरी पहली समस्या यह नहीं थी कि पैट्रिक को बोलना सिखाऊं। मेरा पहला काम था कि उसे बोलने और झगड़े करने से रोकूं। मिस्टर ओ हायर न्यूयॉर्क में वाइट मोटर कंपनी का स्टार सेल्समैन बन गया। उसने ऐसा कैसे कर दिखाया? यहाँ उसकी कहानी उसी की जुबानी है। अगर अब मैं किसी खरीदने वाले के ऑफिस जाता हूँ और वो कहता है, क्या सफेद ट्रक वे किसी काम के नहीं होते, अगर तुम मुझे दोगे तो भी मैं नहीं लूंगा, मैं वूजिट ट्रक खरीदूंगा, तो मैं कहता हूँ वूजिट एक अच्छा ट्रक है, अगर आप इसे खरीदेंगे तो कभी गलती नहीं करेंगे। वूजिट ट्रक एक अच्छी कंपनी से बनाए गए हैं और अच्छे लोग लोगों द्वारा बेचे जाते हैं। तब वो निशब्द हो जाता है। अब किसी बहस की कोई गुंजाइश ही नहीं रही। अगर वह कहता है कि वूजिट ट्रक सबसे अच्छा है तो मैं मान जाता हूँ। फिर उसे रुक जाना पड़ता है। वो सारी दोपहर ये नहीं कह सकता कि यह सबसे अच्छा है। जब मैं उसकी बात स्वीकार कर रहा हूँ तब हम वूजिट के टॉपिक से हट जाते हैं और वाइट ट्रक की खासियत के बारे में बातें करने लगते हैं।
एक समय ऐसा था जब उसके द्वारा कही गई पहली बात मुझे लाल पीला कर देती थी। मैं वुजिट के खिलाफ बातें करने लगता था और मैं जितनी बहस करता था वो उतनी ही वुजिट ट्रक के पक्ष में चला जाता और मैं जितनी बहस करता अपने कॉम्पिटिटर के ट्रक उतने ही ज्यादा बेच डालता। अब जब मैं अतीत की ओर देखता हूँ तो समझ में नहीं आता कि मुझसे कोई सामान बिक भी कैसे सकता था। मैंने जिंदगी के बेहतरीन पल लड़ने और बहस करने में बिताए। अब मैं चुप रहता हूँ, इससे मुझे ही फायदा होता है। जैसा कि समझदार ब्रेन फ्रैंकलिन कहा करते थे, अगर आप बहस करते हैं या अपोज करते हैं तो आप कभी-कभी जीत सकते हैं, पर ये जीत खोखली होगी क्योंकि आपने कभी सामने वाले का समर्थन नहीं जीता। तो खुद ही पता लगाइए, आप क्या चाहेंगे, एक बौद्धिक और नाटकीय जीत या फिर सामने वाले का समर्थन। आप दोनों एक साथ नहीं पा सकते। ब्रॉस्टर ट्रांसकिटन ने एक बार ये कविता छापी। यहाँ लेटा है विलियम जे का शरीर, खुद को हमेशा सही करता रहा यह शूरवीर। वह हमेशा सही था जब तक रहा वह जिंदा, अब वह गलत है जैसे पड़ा है ये मुर्दा। हो सकता है जैसे आप तर्क देते हैं आप बिल्कुल सही हो, लेकिन जहां दूसरे इंसान की सोच बदलने की बात हो आप वैसे ही बेकार साबित होने वाले हैं। Frederick S Parsons, income tax consultant, एक बार एक सरकारी टैक्स इंस्पेक्टर से एक घंटे से झगड़े जा रहे थे। नौ हजार डॉलर का एक सामान बहस का कारण था। मिस्टर पार्सन्स का कहना था कि वे नौ हजार डॉलर बुरा कर्ज थे और चूंकि यह कभी वापस नहीं आ सकते इसलिए इन पर टैक्स नहीं लगना चाहिए। बुरा कर्ज? मेरी जुत्ती, इंस्पेक्टर ने जवाब दिया, इस पर टैक्स लगना चाहिए। ये इंस्पेक्टर बदतमीज, अड़ियल और जिद्दी था। मिस्टर पार्सन्स ने ये कहानी हमारी क्लास में बताई। ना तर्क की गुंजाइश थी और न तथ्यों की। जितनी ज्यादा हम बहस करते वो उतना ही जिद्दी होता गया। इसलिए मैंने बहस करनी ही छोड़ी, विषय को बदल दिया और उसकी तारीफ शुरू कर दी। मैंने कहा, जितने बड़े-बड़े निर्णय आप लेते हैं उनकी तुलना में ये तो काफी छोटा मामला है। मैंने भी टैक्स की पढ़ाई की है, लेकिन मेरी जानकारी तो सिर्फ किताबों से आई है, लेकिन आपकी जानकारी तो एक्सपीरियंस से आई होगी। काश मेरे पास आपके जैसी नौकरी होती, तब मैं बहुत कुछ सीख पाता। मैंने एक-एक शब्द सच्चाई से कहा।
अच्छा, इंस्पेक्टर अपनी चेयर पर सीधा हुआ, पीछे झुका और अपने काम के बारे में घंटों बात करता रहा और उसने धोखाधड़ी के मामलों के बारे में बताया जो उसने पकड़े हैं। इसका लहजा दोस्ताना होता गया। फिर वह अपने बच्चों के बारे में बताने लगा। जाते समय उसने कहा कि वह मेरी समस्या पर विचार करेगा और कुछ कुछ दिनों में अपना निर्णय सुनाएगा। उसने तीन दिन बाद मेरे ऑफिस फोन किया और कहा कि मेरा टैक्स रिटर्न्स वैसे ही लेगा जैसे मैंने भेजा है। वो टैक्स इंस्पेक्टर इंसानी स्वभाव की सबसे ज्यादा पाई जाने वाली कमी दिखा रहा था। वो इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण होने का एहसास चाहता था और जब तक मिस्टर पार्सन्स ने उससे बहस की, उसे ये एहसास अपनी ताकत दिखाकर मिली। पर जैसे ही उसने महत्व को स्वीकार कर लिया गया और उसके अहंकार की तृप्ति हो गई, तब एक अच्छा और उदार इंसान बन गया। बुद्धा ने कहा था, नफरत कभी नफरत से नहीं, प्यार से खत्म होती है और आपसी गलतफहमी कभी बहस से नहीं, बल्कि समझदारी, थोड़ा झुकने और दूसरे का नजरिया समझने की सहानुभूति भरी इच्छा से खत्म होती है। लिंकन ने एक बार एक युवा आर्मी ऑफिसर को एक एसोसिएट के साथ झगड़ा करने के लिए बुलाया। जो भी इंसान अपनी काबिलियत का पूरा लाभ उठाना चाहता है, लिंकन ने कहा, उसे आपसी झगड़े के लिए वक्त नहीं होता। साथ ही वो अपना नियंत्रण खोने और गुस्सा करने के परिणाम नहीं झेल सकता। सही दिखने के चक्कर में एक कुत्ते द्वारा काटे जाने से अच्छा है कि उसके लिए रास्ता छोड़ दिया जाए। कुत्ते को मारने से भी उसके काटे जाने का इलाज नहीं हो सकता। बिट्स एंड पीसेस ने एक लेख में बताया था कि किसी छोटे विवाद को बहस बनने से कैसे रोका जाए। विवाद का स्वागत करें, ये नारा याद रखें। जब दो पार्टनर हमेशा एक जैसा सोचते हैं तो उनमें एक ही जरूरत नहीं होती। अगर कोई बात आपके ध्यान में न आ पाई हो तो शुक्रिया अदा करें और उसे अपने सामने लाया गया। शायद यह छोटा विवाद आपको बड़ी गलती करने से बचा सकता है। तुरंत उठने वाली प्रतिक्रिया से सावधान रहें। किसी भी विवाद में हमारी पहली प्रतिक्रिया होती है कि हम अपना बचाव करते हैं। सावधान रहें, शांत रहकर अपनी पहली प्रतिक्रिया देखें। ये आपका सर्वश्रेष्ठ नहीं, आपकी सबसे खराब प्रतिक्रिया हो सकती है। अपने आप पर नियंत्रण रखें। याद रखें, किसी इंसान की गहराई इस बात से नापी जा सकती है कि उसे किस बात पर गुस्सा आता है। पहले सुने, अपने सामने वाले को बात करने का मौका दें, उन्हें अपनी बात खत्म करने दें, बचाव ना करें, बहस ना करें और प्रतिक्रिया न करें।
इससे सिर्फ दीवारें खड़ी होती हैं। समझदारी से पल बनाने की कोशिश करें। ना समझी की बाधाएं न पैदा करें। उन चीजों को खोजिए जिन पर आप सहमत हैं। अपने सामने वाले की बातें सुनकर पहले उन बिंदु, बिंदुओं पर चर्चा कीजिए जिस पर आप दोनों की सहमति है। ईमानदार रहिए। जिन चीजों पर अपनी गलती स्वीकार कर सकते हैं स्वीकार कर लीजिए। अपनी गलतियों के लिए खेद व्यक्त कीजिए। इससे आपसी झगड़े खत्म होते हैं, कम होते हैं। अपने विपक्षी के आइडियाज पर सोचिए और उनका बारीकी से अध्ययन कीजिए। ऐसा सच्चाई से कीजिए, हो सकता है वो सही हो। इस चरण पर उनके बारे में सोच विचार कर उन्हें सहमति बनाना अच्छा है, नहीं तो जल्दी से आगे बढ़ जाइए और ऐसी स्थिति में पहुंच जाइए जहां आपका विपक्षी कह सके, हमने बताने की कोशिश की थी पर तुम सुनते कहाँ हो। अपने विपक्षियों का दिलचस्पी दिखाने के लिए धन्यवाद कीजिए। जो भी आपसे असहमति बनाने के लिए वक्त निकालता है वह उन्हीं चीजों को चाहता है जिन्हें आप चाहते हैं। उन्हें वैसे लोगों की तरफ सोचिए की तरह सोचिए जो आपकी मदद करना चाहते हैं, और फिर आपके विपक्षी आपके दोस्त बन जाएंगे। दोनों पक्ष अच्छी तरह से समस्या पर सोच सकें, इसलिए कुछ समय के लिए कोई कदम न उठाएं। सलाह दीजिए कि अगली मीटिंग उस दिन बाद में या कि अगली मीटिंग कुछ दिन बाद में या अगले दिन रखी जाए ताकि सारे फैक्ट्स को सामने लाया जा सके। इस मीटिंग की तैयारी में खुद से कुछ कठिन सवाल पूछें। क्या मेरी विपक्षी सही हो सकती है? थोड़ा बहुत। क्या उनकी बातों में और तर्क में कोई मतलब हो सकता है? क्या मेरी प्रतिक्रिया समस्या का हल निकालेगी या फिर मेरी हताशा निकालेगी? क्या मेरी प्रतिक्रिया मेरे विपक्षियों को मुझसे दूर ले जाएगी या मेरे करीब ले आएंगी? क्या मेरी प्रतिक्रिया मुझे लोगों की नजरों से ऊपर ले जाएंगी? क्या मैं जीतूंगा या हारूंगा? जीतने का मुझे क्या कीमत चुकानी होगी? अगर मैं चुप रह जाऊंगा तो क्या ये कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो जाएगा? क्या ये कठिन परिस्थिति मेरे लिए एक चांस है, एक अपॉर्चुनिटी है? ओपेरा टेनर जॉन पियर्स शादी के करीब 50 साल बाद एक दिन मुझसे बोले, मैं और मेरी वाइफ ने एक समझौता किया है कि हमने और हमने इसका पालन किया है, भले ही हम एक दूसरे पर कितना भी गुस्सा हो जाएं। जब एक चिल्लाता है तो दूसरा सुनता है, क्योंकि जब दो लोग चिल्लाते हैं तो कोई संवाद नहीं होता, सिर्फ शोरगुल होता है।
और इसी के साथ हम पहला चैप्टर यहाँ कंक्लूड करते हैं। इसके साथ हम प्रिंसिपल वन की तरफ बढ़े। प्रिंसिपल वन, किसी बहस का सबसे अच्छा परिणाम तभी निकलता है जब इसे न किया जाए। चैप्टर टू, दुश्मन बनाने का अचूक तरीका और इससे कैसे बचें। जब थियोडोर रूजवेल्ट व्हाइट हाउस में थे तो उन्होंने स्वीकारा था कि अगर वे सिर्फ पचहत्तर प्रतिशत मामलों में सही रहे तो अपनी आशाओं पर सबसे ज़्यादा खरे उतरेंगे। अगर ट्वेंटियथ सेंचुरी के एक सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल इंसान की ये सबसे ऊंची रेटिंग की अपेक्षा थी तो आपका और मेरा क्या हाल होगा? अगर आप सिर्फ 55% मामलों में सही हो तो आप वॉल स्ट्रीट जाकर हर रोज़ एक मिलियन डॉलर कमा सकते हैं। और अगर आप खुद 55% समय ही सही नहीं होते तो आपको दूसरों को गलत कहने का क्या अधिकार है? आप लोगों को अपनी नज़र से, बोलने के अंदाज से उतनी ही ज़ोर से गलत बता सकते हैं जितना अपने शब्दों से। और अगर आपने उन्हें गलत बताया तो क्या आप उनसे उम्मीद कर सकते हैं कि वे आपसे सहमति रखें? कभी नहीं, क्योंकि आपने उनकी बुद्धि, उनके निर्णय, अभिमान और आत्मसम्मान पर गहरा प्रहार किया है। इस कारण से वे भी आपको कड़ा जवाब देंगे। इस प्रकार कभी भी वे अपनी सोच बदलने पर मजबूर नहीं होंगे। आप उन पर प्लेटो और इमैनुअल कांट के तर्कों की बौछार कर सकते हैं, पर आप कभी भी उनका नजरिया नहीं बदल पाएंगे क्योंकि आपने उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाई है। कभी भी ये अनाउंस करके शुरुआत न करें, मैं तुम्हें सो एंड सो प्रूव करूंगा। ये सही नहीं है। ये कुछ इस तरह कहने जैसा होगा, मैं तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ, मैं तुम्हें एक या दो चीज़ें बताऊंगा जिससे तुम्हारी सोच बदल जाएगी। ये एक चैलेंज है, इससे विरोध जगता है और आपको सुनने वाला आपकी शुरुआत करने से पहले ही आपसे झगड़े करने को तैयार हो जाता है। अच्छे माहौल में भी लोगों की सोच को बदलना मुश्किल होता है, तो ऐसे और मुश्किल क्यों बनाया जाए? अपने आप को और लाचार क्यों किया जाए? अगर आप कुछ सिद्ध करने जा रहे हैं तो किसी को पता न चलने दें। उसे इतने सूक्ष्म तरीके से, इतनी कुशलता से करें कि किसी को ये ना लगे कि आप क्या कर रहे हैं। इस बात को अलेक्जेंडर पोप ने काफी अच्छे ढंग से कहा था। इंसानों को ऐसे सिखाएं जैसे सिखाया न जा रहा हो, अनजान चीजें ऐसे बताएं जैसे उन्हें वह भूल गया हो।
लगभग 300 साल पहले गैलीलियो ने कहा था, आप किसी आदमी को कुछ सिखा नहीं सकते, आप बस उसे वह चीज़ खुद पाने में मदद कर सकते हैं। जैसे लॉर्ड चेस्टरफील्ड ने अपने बेटे से कहा था, दूसरे लोगों से ज़्यादा समझदार बनो अगर बन सको, पर उन्हें कभी बताओ मत। सोक्रेट्स ने एथेंस में अपने फॉलोअर से बार बार कहा था, मैं बस एक चीज़ जानता हूँ, वो ये कि मैं कुछ नहीं जानता। अच्छा, मैं खुद को सोक्रेट्स से ज़्यादा स्मार्ट नहीं मानता, इसलिए मैंने लोगों को ये बताना बंद कर दिया है कि वे गलत हैं और मैंने देखा कि इससे लाभ होता है। अगर कोई इंसान कोई ऐसी बात कहता है जो आपकी नज़रों में गलत है, हाँ ये जानते हुए कि वो गलत है, क्या कुछ इस तरह से कहना सही नहीं होगा? अच्छा, अब देखो, मैंने कुछ दूसरा सोचा था, पर शायद मैं गलत हो सकता हूँ। अक्सर मैं गलत होता हूँ और अगर मैं गलत हूँ तो मैं इसे सही करना चाहता हूँ। चलो फैक्ट्स की जांच कर लेते हैं। इस तरह की बातों में जादू है, जादू जैसा प्रभाव है। मैं गलत हो सकता हूँ, मैं अक्सर गलत होता हूँ। फैक्ट्स की जांच कर लेते हैं। न धरती पर और न स्वर्ग में कोई भी इंसान इस तरह की बात पर असहमति जाहिर करेगा। मैं गलत हो सकता हूँ, तथ्यों की जांच कर लेते हैं। मेरी एक क्लास में एक सदस्य था जो ग्राहकों से बात करते समय ये तरीका अपनाता था। वो मोंटाना के बिलिंग्स में एक डॉज डीलर था और उसका नाम था हेरोल्ड रेंके। उसने बताया कि ऑटोमोबाइल्स बिजनेस के दबाव के कारण वो कस्टमर्स की शिकायत सुनते समय अक्सर उबल पड़ता था। इससे उसे बदले में गुस्से का सामना, बिजनेस का लॉस और झगड़े का सामना करना पड़ता था। उसने अपनी क्लास से क्लास को बताया, ये समझने के बाद कि इस कारण से मैं तरक्की नहीं कर पा रहा था, मैंने एक नया तरीका अपनाया। मैं कुछ तरह से कहने लगा, हमारी डीलरशिप ने इतनी गलतियां की हैं कि मुझे शर्मिंदगी होती है। हमने आपके मामले में भी गलती की हो सकती है, इस बारे में बताइए। इस तरह से मामला हल्का हो जाता और जब तक कस्टमर अपना गुस्सा निकालता तब तक वो मामला सुलझने के लिए ज़्यादा झुकने को तैयार हो जाता। दरअसल कई कस्टमर्स ने मुझे ऐसा व्यवहार करने के लिए शुक्रिया अदा किया है। उनमें से दो लोग तो अपने फ्रेंड्स को भी कार्स खरीदने के लिए मेरे पास लेकर आए।
इस कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में हमें इस तरह के कस्टमर्स और ज़्यादा चाहिए और मुझे लगता है कि कस्टमर्स के नज़रिए के प्रति सम्मान दिखाने और उनसे समझदारी से बर्ताव करने से हम कंपटीशन में आगे रहेंगे। अगर आप अग्री करते हैं कि आपसे गलती हो सकती है तो आप कभी भी मुसीबत में नहीं पड़ेंगे। इससे सारी बहस रुक जाएगी और आपके विपक्षी को भी न्यायपूर्ण, खुले दिमाग वाला और सुलझे होने की प्रेरणा मिलेगी। इससे वो स्वीकार कर पाएगा कि वो भी गलत हो सकता है। अगर आप अच्छी तरह जानते हैं कि कोई इंसान गलत है और आप उसे मुंह पर यह बता देंगे तो क्या होता है? मुझे समझाने दे। एक युवा न्यूयॉर्क के अटॉर्नी मिस्टर एस ने एक बार यूनाइटेड स्टेट्स सुप्रीम कोर्ट में एक काफी काफी महत्वपूर्ण केस लड़ा था। बहस के दौरान सुप्रीम कोर्ट के एक न्यायाधीश ने कहा, नौसेना नियम में परिसीमा का अधिनियम छह साल है ना? मिस्टर एस रुके। उन्होंने न्यायाधीश को एक पल के लिए देखा और तपाक से बोले, योर ऑनर, नौसेना में परिसीमा का कोई अधिनियम नहीं है। पूरे कोर्ट में सन्नाटा छा गया। मिस्टर एस ने ये अनुभव बताते समय क्लास में कहा और कमरे का तापमान जीरो डिग्री पहुंच गया। मैं सही था, जज साहब गलत थे और मैंने उन्हें ये बता दिया, पर क्या इससे उनके मन में मेरे लिए मित्रता का भाव आया? नहीं। मुझे अभी भी लगता है कि कानून मेरी तरफ था और मैं जानता हूं कि मैं पहले से ज्यादा अच्छे तरीके से बोला, पर मैं उनको मना नहीं पाया। मैंने एक विद्वान और प्रसिद्ध इंसान को गलत बताने की बड़ी भूल कर दी थी। बहुत कम लोग तार्किक होते हैं। हम में से अधिकतर लोग पूर्वाग्रह और पक्षपात से भरे होते हैं। हम में से ज्यादा लोग पहले से बनाई सोच, ईर्ष्या, संदेह, डर, जलन और अहंकार से छलकते रहते हैं और अधिकतर नागरिक अपने धर्म, बालों का स्टाइल, कम्युनिज्म और फेवरेट मूवी स्टार के बारे में अपने विचार बदलना नहीं चाहते। इसलिए अगर आप में लोगों को गलत बताने की प्रवृत्ति है तो इस परिच्छेद को हर सुबह ब्रेकफास्ट से पहले पढ़ें। ये जेम्स हार्वे रॉबिन्सन की अर्धपूर्ण किताब the mind in the making से लिया गया है। हम कई बार बिना किसी प्रतिरोध या कड़वी भावना के अपनी सोच बदल लेते हैं, पर अगर हमें गलत बताया जाता है तो हमें ये बात पसंद नहीं आती और हम अड़ जाते हैं। हम अपने धारणा बनाते समय भले ही कितने असावधान रहे हों, पर अगर कोई हमें उनसे अलग करना चाहे तो हम उनके लिए अजीबोगरीब जोश से भर जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हमें उस आइडिया से बेहद प्यार है, हमें प्यार है आत्मसम्मान से जो खतरे में पड़ जाता है।
ह्यूमन रिलेशंस के मैटर्स में मेरा शब्द सबसे ज़रूरी होता है और इससे ठीक बर्ताव करना समझदारी की शुरुआत है। इसमें वही ताकत है, भले ही मेरे डिनर, मेरे कुत्ते, मेरे घर, मेरे पिता, मेरे देश या मेरे भगवान की बात हो रही। हम सिर्फ ये आरोप पसंद नहीं करते कि हमारी घड़ी गलत है, हमारी कार खराब है, पर हमें ये भी पसंद नहीं आता कि मार्स की नहरें के बारे में हमारी सोच, एपिक्टेटस का हमारा प्रोनाउंसिएशन, हमारे हिसाब से सैलिसिन का मेडिसिनल वैल्यू और सार्गन वन की तिथि की दोहराने के लायक है। जिस चीज़ को हमने सही माना है, हम उस पर विश्वास करते रहना चाहते हैं और इस पर किसी के शंका करने से हमें प्रतिरोध पैदा होता है, जिस कारण से हम उस पर टिके रहने का हर बहाना ढूंढते हैं। इसका परिणाम ये होता है कि हमारी तथाकथित तर्क क्षमता हमेशा तर्क खोजने में लगी रहती है, ताकि हम पुराने विश्वास पर कायम रहें। एक फेमस साइकोलॉजिस्ट कार्ल रॉजर्स ने अपनी किताब ऑन बिकमिंग अ पर्सन में लिखा है, मुझे इस बात से काफ़ी प्रॉफिट मिलता है जब मैं खुद को दूसरे इंसान को समझने की अनुमति देता हूँ। मैंने जिस तरह से बात लिखी है वो आपको अजीब लग सकती है। क्या खुद को दूसरों को समझने की अनुमति देना ज़रूरी है? मुझे लगता है ये है। दूसरों की बातें सुनकर हमारी पहली प्रतिक्रिया, हमारा पहला रिएक्शन होता है कि हम उसे समझने के बदले सही या गलत ठहराने लगते हैं। जब कोई अपनी फीलिंग्स, धारणा या बात व्यक्त करता है, हमारी प्रवृत्ति उसे तुरंत सही, मूर्खतापूर्ण, असामान्य, अतार्किक या गलत ठहराने लगती है। शायद ही हम कभी खुद को ये समझने की अनुमति देते हैं कि उस बात का उस इंसान के लिए क्या मतलब है। एक बार मैंने घर में पर्दे लगवाने के लिए एक इंटीरियर डेकोरेटर की सेवा ली। जब बिल आया तो मैं चकरा गया। कुछ दिनों बाद मेरे घर एक दोस्त आई और उसने पर्दे देखे। जब मैंने पर्दों की कीमत बताई तो उसने जीत से स्वर में कहा, क्या? बहुत बेकार, मुझे लगता है उसने तुम्हें ठग लिया। सही, हाँ, उसने सही कहा था, पर हम कम लोग वह सब सच बट बहुत कम लोग वो सच सुन सकते हैं, सुनना चाहते हैं, जो उनके निर्णयों पर सवाल उठाते हैं। इसलिए इंसान होने के नाते मैंने अपना बचाव किया। मैंने कहा कि सबसे अच्छा सामान ही अधिकतर सस्ता पड़ता है और मोल भाव के दाम पर कोई इंसान क्वालिटी और ऊंचा टेस्ट नहीं पा सकता।
अगले दिन एक दूसरा दोस्त आया। उसने पर्दों की तारीफ की और उत्साह से पूछा कि क्या वो ऐसे पर्दे अपने घर में लगा सकता है। मेरी प्रतिक्रिया बिल्कुल अलग थी। सच कहूं तो मैंने कहा, ये मेरी जेब भी, जेब से भी बाहर है। मैंने बहुत ज़्यादा पैसे दिए। मुझे दुख है कि मैंने उन्हें खरीदा। जब हम गलत हैं तो हम उन्हें खुद स्वीकार कर सकते हैं। अगर हमारे साथ प्यार से पेश आया जाए तो हम ये दूसरों के सामने भी स्वीकार कर सकते हैं और खुद के साहसी और खुले दिमाग के होने पर गर्व भी कर सकते हैं। पर हम ऐसा नहीं करते। अगर कोई हमारे गले से तथ्य घोटने की कोशिश कर रहा हो। हॉरेस ग्रीली सिविल वॉर के समय अमेरिका के सबसे प्रसिद्ध एडलर लिंकन की नीतियों से सहमति नहीं रखते थे। उन्हें लगा कि बहस, मजाक और निंदा की कैंपेन चलाकर वे लिंकन को अपनी सोच में ढाल सकते थे। वे महीनों और सालों तक अपनी कैंपेन चलाते रहे। दरअसल जिस रात लिंकन पर बूथ ने गोली चलाई, उसी रात उन्होंने लिंकन पर एक क्रूर, कड़वा, व्यंग से भरा और निजी हमला किया था। पर क्या इस कड़वेपन ने लिंकन को गोली से सहमति रखने की तरफ स-, सफलता दिलाई? बिल्कुल नहीं। मजाक उड़ाने और निंदा करने से ये कभी हासिल नहीं होता। अगर आप लोगों से बर्ताव करने, अपना प्रबंध करने और अपना व्यक्तित्व निखारने के लिए कुछ अच्छी सलाहें चाहते हैं तो बेंजामिन फ्रैंकलिन की आत्मकथा पढ़ें। ये अमेरिकी साहित्य का क्लासिक है और अब तक की एक सबसे अच्छी जीवन की कहानी है। बेन फ्रैंकलिन बताते हैं कि कैसे उन्होंने बहस करने की बेकार आदत से छुटकारा पाया और अपने आप को अमेरिका के हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा सक्षम, समझदार और कूटनीतिज्ञ आदमी बनाया। एक बार जब बेन फ्रैंकलिन युवा थे, एक पुराना क्वेकर दोस्त उन्हें अलग से ले गया और उनसे उन्हें कुछ कड़वे सच बोले, जो कुछ इस तरह थे। बेन, तुम नामुमकिन हो। जो भी इंसान तुमसे असहमत होता है उसके लिए तुम्हारे विचार थप्पड़ की तरह होते हैं। वे इतने आक्रामक हो गए हैं कि कोई इसकी परवाह नहीं करता। तुम्हारे दोस्त ज्यादा खुश होते हैं जब तुम आसपास नहीं होते हो। तुम इतना अधिक जानते हो कि कोई तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। सच में कोई इंसान कोशिश भी नहीं करेगा, क्योंकि इससे सिर्फ परेशानी और दिक्कत पैदा होगी। इसलिए तुम्हारे कुछ और सीखने की उम्मीद खत्म हो गई है।
बेन फ्रैंकलिन की एक सबसे अच्छी बात यह थी कि वे आलोचना, क्रिटिसिज्म को समझदारी से एक्सेप्ट, ग्रहण करते थे। वे इतने बड़े और समझदार थे कि इस क्रिटिसिज्म में सच देख सकते थे और फील कर सकते थे कि इससे वे अनसक्सेसफुल और सामाजिक रूप से असफल हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने निर्णय लिया, उन्होंने अपने तरीकों में बदलाव लाना शुरू कर दिया। मैंने इसे एक नियम बना लिया, फ्रैंकलिन ने कहा, कि मैं कभी भी दूसरों की भावनाओं के खिलाफ कुछ नहीं बोलूंगा और अपनी सोच दूसरों पर नहीं थोपूंगा। मैंने अपनी भाषा से हर उस शब्द को हटा दिया जो कठोर विचार का संकेत करते थे, जैसे निश्चित ही, बेशक आदि, और उनके बदले मैं मानता हूँ, मैं सोचता हूँ या मुझे लगता है या फिर फिलहाल मेरी ये सोच है जैसे शब्दों को मैंने अपना लिया। जब कोई और इंसान ऐसी बात बताता था जो मेरी नज़र में गलत थी, मैं उसको गलत कहने कहने का या उसके तर्क में कमी दिखाने का आनंद नहीं उठाता था और मेरा जवाब होता था कि कुछ मामलों में या सिचुएशंस में उसकी बात सही हो सकती है, पर इन मामलों में इस पर फिर से सोचने की ज़रूरत है। इसका फ़ायदा ये हुआ कि मेरी लोगों से बातचीत ज़्यादा आनंददायक हो गई। जिस विनम्रता से मैं अपनी बात रखता था उससे बहसें कम हो गई और असहमति और सहमति बढ़ गई। गलत सिद्ध होने पर मुझे कम बुरा लगता था और मैं दूसरों के गलत और अपने सही होने पर उन्हें ज़्यादा आसानी से अपनी तरफ ले आता था। इस तरह से अपनी बात रखते समय मेरा आक्रामक रूप कम हो गया और मेरा नया तरीका इतना स्वाभाविक हो गया कि पिछले पचास सालों में आज तक किसी ने मेरे मुंह से कोई भारी बात नहीं सुनी होगी। और इस आदत मेरे चरित्र की अखंडता के अलावा को श्रेय जाता है कि जब भी मैं नए संगठनों का प्रस्ताव रखता हूँ या पुरानों में बदलाव चाहता हूँ तो मेरी बात का मेरे अपने साथी नागरिकों पर इतना प्रभाव पड़ता है और एक अच्छा वक्ता न होने और अपनी भाषा पर अधिकार न होने के बावजूद मैं पब्लिक काउंसलिंग में अपनी बात रख पाता हूँ। बेन फ्रैंकलिन के तरीके बिजनेस में कैसे काम करते हैं, दो एग्जाम्पल्स लेते हैं। नॉर्थ कैरोलिना के किंग्स माउंटेन की कैथरीन ए अल्फ्रेड एक कपड़े प्रोसेस करने वाले प्लांट की इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग सुपरवाइजर है। उन्होंने हमारी क्लास में बताया कि यहाँ ट्रेनिंग लेने के बाद कैसे उन्होंने एक संवेदनशील सेंसिटिव समस्या को सुलझाया।
उन्होंने बताया, मेरी जिम्मेदारी का एक हिस्सा ये है कि मैं अपने ऑपरेटरों के लिए सिस्टम और स्टैंडर्ड का ख्याल रखती हूँ ताकि वे ज़्यादा कपड़े बनाकर उनके लिए ज़्यादा पैसे ला सके। जब हमारे पास सिर्फ दो या तीन तरह के कपड़े थे तब ये सिस्टम अच्छा काम कर रहा था, पर हाल में हमने बारह तरह के कपड़ों के लिए क्षमता विकसित कर ली थी। हमारा वर्तमान सिस्टम ऑपरेटर को अच्छे पैसे देने के लिए और ज़्यादा निर्माण के लिए भत्ता देने के लिए पर्याप्त नहीं था। मैंने एक नया सिस्टम बनाया जो हमें ऑपरेटर्स को उनके द्वारा बनाए गए कपड़ों की गुणवत्ता के हिसाब से पैसे देते हैं। इस सिस्टम के साथ मैं एक मीटिंग में पूरे विश्वास के साथ पहुंची कि मेरा तरीका सही है। मैंने उन्हें बताया कि वे कैसे गलत थे और वे कैसे न्यायपूर्ण नहीं हो रहे थे और कैसे मेरे पास सही जवाब है। मैं बुरी तरह से अनसक्सेसफुल रही। मैं अपने सिस्टम के बचाव में इतनी व्यस्त हो गई कि मैंने उनके पास अपनी गलती मानने के लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ा। वो मामला वहीं रह गया। इस कोर्स की कई क्लासेस करने के बाद मैंने फील किया कि मुझसे वहाँ गलतियाँ हुई हैं। मैंने दूसरी मीटिंग बुलाई और इस बार उनसे पूछा कि उन्हें क्या गलतियाँ फील होती हैं। हमने हर पॉइंट्स पर बात की और मैंने उनसे उनका नज़रिया मांगा कि आगे बढ़ने का सबसे अच्छा तरीका क्या है। मीटिंग के अंत में मैंने अपना सिस्टम प्रस्तुत किया जिसे उन्होंने उत्साह से मान लिया। मुझे पूरा विश्वास हो गया कि दूसरे इंसान को मुंह पर गलत बताने से कुछ भी अच्छा नहीं होता और काफ़ी नुकसान होता है। आप ऐसा करके सिर्फ उस इंसान के आत्मसम्मान को चोट पहुंचाते हैं और उस बातचीत में अनचाहा मेहमान बन जाते हैं। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। याद रखिए कि ये एग्जाम्पल्स मैं हजारों लोगों के एक्सपीरियंसेस से ला रहा हूँ। आरवी क्रॉली न्यूयॉर्क की एक लंबर कंपनी में सेल्समैन थे। क्रॉली ने स्वीकार किया कि वे सालों से लंबर इंस्पेक्टर्स को बताते आ रहे थे कि वे गलत हैं और उन्होंने बहस जीती भी थी, पर इससे कोई फायदा नहीं हुआ। मिस्टर क्रॉली ने कहा, वे लंबर इंस्पेक्टर बेसबॉल एम्पायर की तरह होते हैं। एक बार फैसला लेने के बाद वे उन्हें कभी नहीं बदलते। मिस्टर क्रॉली ने देखा कि उनकी जीती गई बहसों के कारण उनकी फर्म हजारों डॉलर का नुकसान उठा रही थी। इसलिए मेरा कोर्स करने के दौरान उन्होंने बहस न करने और अपने तरीके बदलने का फैसला लिया। क्या एक क्या रिजल्ट आए? यहाँ वो कहानी है जो उन्होंने क्लास के सदस्यों को बताई।
एक दिन मेरे ऑफिस से में फोन बजा। एक आदमी ने गुस्से में बताया कि हमने उसके प्लांट में लंबा भरी एक कार भेजी थी जो बिल्कुल बेकार है। उनकी, उसकी फर्म ने लंबर उतारना बंद कर दिया था और उनका निवेदन था कि उनके यार्ड के स्टॉक को तुरंत हटा लिया जाए। जब लगभग एक चौथाई लंबर उतर चुका था, उनके लंबर इंस्पेक्टर ने कहा कि लंबर ग्रेड में 55% कम था। इन सिचुएशंस में उन्होंने इसे लेने से इनकार कर दिया। मैं तुरंत इस प्लांट के लिए निकल पड़ा और मन में सोचने लगा कि इस सिचुएशन से सबसे अच्छे तरीके से कैसे निपटा जाए। साधारणतः ऐसी सिचुएशंस में लंबर इंस्पेक्टर के साथ अपने एक्सपीरियंसेस और इंफॉर्मेशन के अनुसार मुझे लंबर इंस्पेक्टर को ये समझाने के लिए कि लंबर ग्रेड के अनुसार था और वो इंस्पेक्शन के नियमों को पलट रहा था, मुझे ग्रेडिंग नियम बताने चाहिए थे। पर मैंने सोचा कि मैं ट्रेनिंग में सीखे नियमों का इस्तेमाल करूंगा। जब मैं प्लांट पर पहुंचा, मुझे परचेसिंग एजेंट और लंबर इंस्पेक्टर झगड़ा और बहस करने के अंदाज में मिले। हम उस कार के पास गए जिसमें सामान उतर रहा था और मैंने उनसे निवेदन किया कि वे सामान को वैसे ही उतारते दे, उतारने दे ताकि मैं स्थिति समझ सकूं। मैंने इंस्पेक्टर से कहा कि वो रिजेक्ट, रिजेक्ट वाले सामान को अलग हटाएं जैसे वह करता आ रहा था और अच्छे टुकड़ों को अलग जगह डाल दे। उसको थोड़ी देर देखने के बाद मैं समझा कि वो कुछ ज़्यादा ही कड़ाई से रूल्स का पालन कर रहा था और रूल्स को गलत ढंग से अपना रहा था। एक लंबर वाइनट पाइन था और मैं जानता था कि इंस्पेक्टर को हार्डवुड की जानकारी थी, पर वो वाइट पॉइंट के बारे में उतना सक्षम नहीं था। वाइट पॉइंट के बारे में मैं विशेषज्ञ, मैं विशेषज्ञ था, पर क्या मैंने उसके निर्णय लेने के तरीके पर सवाल उठाया? बिल्कुल भी नहीं। मैं देखता रहा और धीरे-धीरे पूछने लगा कि कुछ टुकड़े संतोषजनक क्यों नहीं थे। मैंने एक भी बार ऐसा इशारा नहीं किया कि इंस्पेक्टर गलत था। मैंने इस बात पर जोर दिया कि मैं सिर्फ इसलिए ये चीज़ें जानना चाह रहा था ताकि उसकी फर्म को वो सामान दे सकूं जो वो चाहता है। एक दोस्ताना तरीके से सवाल पूछने और उसे ये बताने से कि वो असंतोषजनक टुकड़ों को निकालकर अच्छा कर रहा था, उसका स्वभाव थोड़ा बदला और हम दोनों के बीच कड़वापन थोड़ा कम हो गया। सावधानी से कही गई मेरी एक बात ने उसके दिमाग में ये संभावना पैदा की कि उसको दिया जाने वाला लंबर अच्छी क्वालिटी का था और उसके द्वारा मांगी गई क्वालिटी ज़्यादा दामों पर ही मिल सकती थी। मैंने इस बात का ख्याल रखा कि उसे ये ना लगे कि मैं मामलों को बिगाड़ रहा हूँ।
धीरे धीरे उसका नजरिया बदल गया। उसने अंत में स्वीकार किया कि उसे वाइट वाइट पॉइंट में ज़्यादा अनुभव नहीं था और हर टुकड़ों के कार से निकलने पर मुझसे सवाल करने लगा और मैं बताने लगा कि कैसे हर टुकड़ा बताए गए ग्रेड के हिसाब से था। पर साथ ही मैंने ये कहा कि अगर उसे ये अयोग्य लगे तो उसे ये नहीं लेना चाहिए। अंत में उसने देखा कि गलती उससे हो रही है, क्योंकि उसने ज़रूरत के हिसाब से ग्रेड नहीं बताया था। अंतिम परिणाम ये रहा कि उसने पूरे कारलोड को फिर से परखा और मेरे जाने के बाद उसने पूरा सामान स्वीकार कर लिया और मुझे पूरा दाम दिया। सिर्फ उस एक घटना में थोड़ी समझदारी, थोड़ी सूझबूझ और दूसरे इंसान को गलत बताने की आदत से दूर रहने के कारण मैंने अपनी कंपनी के लिए ढेर सारे पैसे बचाए और उस इंसान की दोस्ती पाने की जो कीमत लगाई जाए वो कम है। मार्टिन लूथर किंग से पूछा गया कि शांतिप्रिय होने के बावजूद वे देश के सबसे बड़े black officer air force general Daniel Chappie James के प्रशंसक कैसे हो सकते हैं। उन्होंने जवाब दिया, मैं लोगों को उनके प्रिंसिपल से जज करता हूँ, अपने प्रिंसिपल से नहीं। ठीक इसी तरह से जनरल रॉबर्ट ई ली ने एक बार कॉन्फेडरेसी के प्रेसिडेंट जेफरसन डेविस ने अपने कमांड के एक ऑफिसर के बारे में बड़ी कर, कर्मजोशी से बात की। वहां उपस्थित दूसरा ऑफिसर चकित रह गया। उसने कहा, जनरल, क्या आप नहीं जानते कि जिस आदमी की आपने तारीफ की वो आपकी बहुत ज्यादा निंदा करता है? हाँ, जनरल ली ने कहा, हाँ, पर प्रेसिडेंट मेरा उसके बारे में नजरिया पूछ रहे थे, उसका मेरे बारे में नजरिया नहीं पूछ रहे थे। वैसे मैं इस चैप्टर में कुछ नया नहीं बता रहा हूँ। 2000 साल पहले जिसने जीसस ने कहा था, अपने विपक्षी से तुरंत सहमति बना लो। क्राइस्ट के जन्म के 2200 साल पहले इजिप्ट के किंग अखौटी ने अपने बेटे को एक समझदार सलाह दी, एक ऐसी सलाह जिसकी आज जरूरत है। व्यवहार कुशल बनो, किंग ने सलाह दी, इससे तुम्हें अपनी बात समझाने में मदद मिलेगी। दूसरे शब्दों में, अपने कस्टमर या वाइफ या कॉम्पिटिटर से बहस न करें। उन्हें ये न बताएं कि वे गलत हैं, उन्हें गुस्सा न दिलाएं, थोड़े व्यवहार कुशल बने। और इसके साथ हमारा चैप्टर टू एंड होता है। और इस चैप्टर टू में हमने प्रिंसिपल टू सीखा। प्रिंसिपल टू, दूसरे इंसान के नजरिए के प्रति सम्मान दिखाएं, कभी ना कहें आप गलत हैं।
चैप्टर थ्री, अगर आप गलत हैं तो स्वीकार कर लें। मेरे घर से सिर्फ एक मिनट की दूरी पर जंगल थे, जहां ब्लैकबेरी की झाड़ियां बसंत ऋतु में सफेद हो जाती थी। गौरैया घोंसला बनाती थी और अपने बच्चे पालती थी और हॉर्सविक घोड़ों से सिर जितने लंबे हो जाते थे। जंगल के इस सुंदर टुकड़े का नाम था फॉरेस्ट पार्क और ये जंगल ही था और इसका रूप कोलंबस के आने के बाद से बदला नहीं था। मैं इसे अपने बोस्टन बुलडॉग रेस के साथ टहलाने लाता था। वो एक दोस्ताना और निर्दोष कुत्ता था और चूंकि हम शायद ही कभी पार्क में किसी से मिलते थे, मैं रेक्स को वहां बिना उसका मुंह बांधे ले जाता था। एक दिन हमारा पाला एक पुलिस वाले से पड़ा, एक ऐसा पुलिस वाला जो अपनी ताकत दिखाने के मूड में था। बिना मुंह बांधे इस कुत्ते को पार्क में खुला छोड़ने के पीछे तुम्हारा क्या मतलब है? उसने मुझे डांटा। तुम्हें पता नहीं कि ये गैर कानूनी है? हाँ, मुझे पता है, मैंने नरमी से जवाब दिया, पर मुझे नहीं लगा कि वो किसी का नुकसान करेगा। तुम्हें नहीं लगा? तुम्हें नहीं लगा? कानून को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हें क्या लगता है। ये कुत्ता किसी गिलहरी को मार सकता है क्या बच्चों को काट सकता है। अभी तो मैं तुम्हें छोड़ रहा हूं, पर आगे से ये कुत्ता बिना मुंह बांधे दिखा तो तुम्हें जज को जवाब देना होगा। मैंने चुपचाप उसकी बात मानने का वादा किया। मैंने उसकी बात मानी कुछ समय तक, पर रेक्स को मुंह बांधना पसंद नहीं था तो मुझे भी नहीं और मुझे भी नहीं, इसलिए हमने मौके का फायदा उठाने का फैसला किया। सारी चीजें कुछ समय तक ठीक थी, पर फिर मुसीबत आ खड़ी हुई। रैक्स और मैं एक पहाड़ी पर दौड़ रहे थे, तभी मुझे कानून के रक्षक दिख गए। वे एक घोड़े पर सवार थे। रैक्स मेरे सामने था, ऑफिसर की तरफ दौड़ा जा रहा था। मैं फंस गया था, मैं जानता था, इसलिए मैंने पुलिस वाले के मुंह खोलने का इंतजार नहीं किया। मैं उससे पहले ही शुरू हो गया। मैंने कहा, ऑफिसर, आपने मुझे रंगे हाथ पकड़ लिया। मैं दोषी हूँ, मेरे पास कोई बहाना नहीं है, कोई बचाव नहीं है। आपने मुझे पहले ही चेतावनी दी थी कि अगर मैं कुत्तों को बिना मुंह बांधे लाया तो आप मुझ पर जुर्माना करेंगे। अच्छा, अब पुलिस वाले ने नरमी से बात की। मैं समझता हूँ कि जब कोई आसपास न हो तब इतने छोटे कुत्ते को खुला छोड़ने का दिल करता है। जरूर, दिल तो करता है, मैंने जवाब दिया, पर यह कानून के खिलाफ है। हाँ, लेकिन इतना छोटा कुत्ता किसी का नुकसान कहाँ पहुंचा सकता है? पुलिस वाले ने जवाब दिया। नहीं, पर यह गिलहरियां मार सकता है, मैंने कहा। अच्छा, अब मुझे लगता है तुम इसे कुछ ज्यादा ही गंभीरता से ले रहे हो, उसने मुझसे कहा। मैं बताता हूँ क्या करना चाहिए। तुम उसे पहाड़ी के पीछे उसे वहां दौड़ाने दौड़ने दो जहां मुझे ये नहीं दिख सकता। फिर हम इसके बारे में भूल जाएंगे।
इंसान होने के कारण पुलिस वाला थोड़ा महत्वपूर्ण महसूस करना चाहता था, इसलिए जब मैंने अपनी निंदा शुरू कर दी, वो मुझ पर दया दिखाकर अपने बड़प्पन का परिचय देकर अपना आत्मसम्मान बढ़ा सकता था। अगर मैंने अपना बचाव करने की कोशिश की होती, अच्छा, आपने कभी किसी पुलिस वाले से बहस की है? लेकिन उससे पंगा लेने के बजाय मैंने स्वीकार किया कि वो बिल्कुल सही था और मैं बिल्कुल गलत था। मैंने इसे तुरंत स्वीकार कर लिया, वो भी उत्साह के साथ। ये मामला बड़ी शालीनता से खत्म हुआ। उसने मेरा पक्ष लिया और मैंने उसका पक्ष लिया। खुद लॉर्ड वेचरनेस भी इस पुलिस वाले से ज्यादा शालीन नहीं हो सकते थे, जिसने मुझे सिर्फ एक हफ्ते पहले कानून की धमकी दी थी। अगर हमें पता है कि हमें डांट पड़ने वाली है, तो क्या ये बहस बेहतर नहीं है कि हम दूसरे इंसान से ज्यादा खुद ही वो मौका उनसे छीन कर अपना वो काम खुद ही कर लें? दूसरे के होठों से आलोचना सुनने से अच्छा नहीं है कि हम खुद ही अपनी आलोचना करके सुन लें? अपने बारे में वे सारी बातें, बुरी बातें कह दे जो आपको लगता है अगला इंसान सोचता है या कहना चाहता है या कहने ही वाला है, और उन्हें उस इंसान के कहने से पहले बोल डालें। इस बात से ज्यादा अवसर है, इस बात के ज्यादा अवसर है कि आपकी तरफ एक उदार और माफ करने वाला नजरिया दिखाया जाए और आपकी गलतियों को कम कर दिया जाए, जैसे उस पुलिस वाले ने मेरे और रैक्स के साथ किया। फर्डिनेंड ई वैरन नाम के कमर्शियल आर्टिस्ट ने ये तरीका आर्ट खरीदने वाले एक बदतम, बदमिजाज और झगड़ालू बदतमीज इंसान के साथ अपनाया ताकि उसकी दोस्ती पा सके। एडवर्टाइजिंग और पब्लिशिंग वालों के लिए चित्र बनाते समय बहुत ज़्यादा सटीक और स्पष्ट होना ज़रूरी है। मिस्टर वॉरेन ने यह कहानी बताते समय कहा, कुछ आर्ट एडिटर चाहते हैं कि उनका कमीशन उन्हें तुरंत मिल जाए और ऐसे मामलों में कुछ गलतियां हो जाती है। मैं एक आर्ट डीलर को जानता था जो हर छोटी चीज में गलतियां निकालने में माहिर था। मैंने अक्सर उसका ऑफिस गुस्से में छोड़ा है क्योंकि उसकी आलोचना नहीं, उसका हमला करने का तरीका ऐसा था। हाल में मैंने एडिटर को एक काम तुरंत करके दिया और उसने तुरंत मेरे ऑफिस फोन किया। उसने कहा कुछ गलत था। जब मैं पहुंचा तो मैंने वही पाया जिसका मुझे अंदेशा और डर था। वो गुस्से में था और आलोचना करने के मौके में था। अपनी आलोचना खुद करने का मेरा मौका सामने था जिसके बारे में मैं पढ़ रहा था। इसलिए मैंने कहा, मिस्टर उमक, अगर आप जो कह रहे हैं वो सही है तो मेरी गलती है और मेरे पास अपनी गलती छुपाने का कोई बहाना नहीं है। मैं आपके साथ काफी समय से काम कर रहा हूँ, इसलिए मुझे गलतियां मालूम होनी चाहिए थी। मुझे खुद पर शर्म आ रही है।
तुरंत उसने मेरा बचाव करना शुरू कर दिया। हाँ, तुम सही हो, पर ये उतनी भी बड़ी गलती नहीं है, ये तो सिर्फ। मैंने बीच में कहा, कोई भी गलती काफी नुकसान करा सकती है और वो परेशान करती है। उसने बीच में घुसने की कोशिश की, पर मैंने उसे मौका नहीं दिया। मुझे मजा आ रहा था। जिंदगी में पहली बार मैं अपनी आलोचना खुद कर रहा था और ऐसा करने में मुझे काफी मजा आ रहा था। मुझे ज्यादा सावधान रहना चाहिए था, मैं बोलता गया। आप मुझे इतना काम देते हैं और आपको बेस्ट मिलना चाहिए, इसलिए ये पूरा चित्र फिर से मैं बनाऊंगा। अरे नहीं नहीं, उसने कहा, मैं तुम्हें इतनी मुसीबत में नहीं डालूंगा। उसने मेरे काम की तारीफ की और वो बस एक छोटा सा बदलाव चाहता था और मेरी छोटी गलती से उसकी फर्म को पैसे का नुकसान नहीं होगा और वास्तव में ये बस एक हल्की सी बात थी, इस पर चिंता करने की जरूरत नहीं थी। अपनी आलोचना खुद करने की मेरी उत्सुकता ने उसके अंदर भी दुश्मनी निकाल दी। वो मुझे लंच पर ले गया और हमारे जाने से पहले उसने एक चेक और एक दूसरा कमीशन दिया। अपनी गलतियां स्वीकार करने के साहस में एक अलग तरह का संतोष होता है। ये न सिर्फ दोष और बचाव की भावना दूर करता है, बल्कि उस गलती से होने वाले प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर देता है। न्यू मैक्सिको अल्बुकर्क में ब्रूस हार्वे ने छुट्टियों पर छुट्टियों पर एक कर्मचारी को पूरी सैलरी देने की गलती से अनुमति दे दी थी। जब उन्होंने ये गलती देखी तो उन्होंने उसे उस कर्मचारी को दिखाया और कहा कि गलती सुधारने के लिए उसकी अगली सैलरी से ज्यादा दिए गए पैसे काटने होंगे। उस कर्मचारी ने कहा कि इससे उसे पैसों की दिक्कत हो जाएगी और उसने पूछा कि क्या वो पैसे थोड़े ज्यादा समय में लौटाने से बात बनेगी। हार्वे ने कहा कि उन्हें अपने सुपरवाइजर से अनुमति लेनी होगी और मैं जानता था, हार्वे ने रिपोर्ट किया कि इससे बॉस टाइप का विस्फोट होगा। स्थिति को कैसे संभाला जाए ये सोचते समय मैंने महसूस किया कि सारी गलती मेरी थी और मुझे ये बॉस के सामने स्वीकार करनी होगी। मैं उनके ऑफिस गया और उन्हें अपनी गलती के बारे में बताया और सारी जानकारी दी। उन्होंने विस्फोटक अंदाज में कहा कि ये पर्सनल डिपार्टमेंट की गलती है। मैंने दोहरान दोहरा कर कहा कि ये मेरी गलती है। वे फिर अकाउंट डिपार्टमेंट की असावधानी पर उबल पड़े। मैंने फिर अपनी गलती बताई। उन्होंने ऑफिस के दो और लोगों पर दोष मढ़ दिया, लेकिन हर बार मैंने कहा कि गलती मेरी है। अंत में उन्होंने मेरी ओर देखा और कहा, ओके, ये तुम्हारी गलती थी, अब इसे सुधारो। वो गलती सुधार ली गई और किसी को दिक्कत नहीं हुई। मुझे अच्छा लगा कि मैं एक तनावपूर्ण स्थिति को सुलझा पाया और मेरे बचाव करने का साहस दिखाया। मेरे बॉस में मेरे लिए तब से और भी ज्यादा सम्मान है।
कोई भी मूर्ख अपनी गलती का बचाव कर सकता है और अधिकतर बेवकूफ करते ही हैं, लेकिन अपनी गलती स्वीकारने से इंसान भीड़ में अलग दिखता है और शराफत का एहसास दिलाता है। एग्जाम्पल के तौर पर हिस्ट्री में सबसे खूबसूरत बातों में से एक ये वाक्य है जब रॉबर्ट ई ली ने गैटिसबर्ग में पिकेन के हमले की विफलता के लिए खुद को और सिर्फ खुद को दोषी ठहराया था। पिकेट का हमला बेशक पश्चिमी दुनिया में होने वाला सबसे अच्छा और सुंदर हमला था। जनरल जॉर्ज ई पिकेन खुद भी दिखने में बहुत बड़े रंगीन मिजाज थे। उनके बाल इतने लंबे थे कि वे कंधों को छूते थे और इटालियन हमलों में नेपोलियन की तरह वे युद्ध भूमि से जोश भरे प्रेम पत्र रोज लिखा करते थे। उनकी समर्पित सेना ने जोर से चीयर किया जब वे जुलाई के दोपहर में यूनियन लाइंस की ओर निकले और उनकी कैप बड़े अनोखे अंदाज में दाएं कान की ओर झुकी हुई थी। उन्होंने खुशी मनाई और उनका अनुकरण किया। इंसान इंसान को छू रहा था, रैंक रैंक के साथ था, बैनर उड़ रहे थे और बेनट सूर्य की रोशनी में चमक रहे थे। ये एक वीरतापूर्ण दृश्य था, साहसी, विशाल। यूनियन लाइंस में प्रशंसा की लहर दौड़ी जब उन्होंने देखा। पिकेट की सेना बड़ी आसानी से बगीचों और खेतों से होते हुए, चारागाह से गुजरते हुए और आगे बढ़ी। हर वक्त दुश्मन की तोपें उनकी रैंक में भारी नुकसान कर रही थी, पर वे आगे बढ़ते रहे बिना रुके। तभी सेमेट्री रीस के पत्थर की दीवार के पीछे से यूनियन एंस्ट्रॉफी उठी और उनके पिकेन की सेना पर गोलियों की बरसात कर दी। पहाड़ी की चोटी ज्यादा से भर गई, ज्वाला से भर उठी। वह कसाई खाना और ज्वालामुखी में तब्दील हो गई। कुछ ही मिनट्स में एक को छोड़कर पिकेट के सारे कमांडर ढेर हो गए और उनके पांच में से चार हजार लोग शहीद हो गए। जनरल लुइस ए आर्मस्टीड ने आखिरी हमले के आगे बढ़ते हुए पत्थर की दीवार पर धावा बोला और तलवार की नोक पर अपनी कैप लहराते हुए चिल्लाए, लड़कों, उन्हें स्टील दो। उन्होंने वैसा ही किया। वे दीवार के पार हुए और उन्होंने शत्रुओं पर बेनट के से हमला कर दिया। उनकी खोपड़ियां तोड़ डाली और सेमेट्री रीस पर साउथ के युद्ध में झंडे गाड़ दिए। वे बैनर वहां सिर्फ पल भर के लिए लहरा पाए, पर उस छोटे पल में कॉन्फेडरेट्स के हाई वाटर मार्क रिकॉर्ड किया। पिकेट का हमला श्रेष्ठ और बहादुर होने के बावजूद ज़्यादा टिक नहीं पाया। ली असफल हुए, वे नॉर्थ में घुस नहीं पाए और वे जानते थे। साउथ खत्म हो गया था। ली इतने दुखी और चकित हुए कि उन्होंने जेफरसन डेविस कॉन्फेडरेट्स के प्रेसिडेंट को अपना इस्तीफा भेजा ताकि एक जवान और काबिल आदमी तैनात किया जा सके। अगर ली पिकेट के हमले की असफलता की ज़िम्मेदारी किसी पर डालना चाहते तो उन्हें कोई लोग मिल जाते, उन्हें कई लोग मिल जाते। उनके कुछ डिवीज़न कमांडर्स ने नाकामी दिखाई थी। उनके इन्फेंट्री अटैक को सहारा देने कैवलरी नहीं आई थी। ये गलत हुआ और वे अनसक्सेसफुल हुए, पर ली में इतनी शराफत थी कि वे किसी को दोष नहीं दे पाए। जब पिकेट की बुरी तरह से पिटी और हारी हुई सेना वापस कॉन्फेडरेट लॉन्स के पास आई तो रॉबर्ट ई ली उनसे मिलने अकेले आए और अपनी आलोचना करके उनका अभिवादन किया। यह सारी मेरी गलती थी, उन्होंने स्वीकार किया। ये मैं और सिर्फ़ मैं हारा हूँ। हिस्ट्री में बहुत कम जनरल्स ने इतना साहस और चरित्र दिखाया था। माइकल चियुंग, जो हांगकांग में हमारा कोर्स सिखाते हैं, ने बताया कि चाइना की संस्कृति कैसे कुछ विशेष समस्याएँ पैदा करती है और कैसे कई बार ये ज़रूरी होता है कि पुरानी ट्रेडिशंस को बरकरार रखने से अच्छा है कि इस प्रिंसिपल का पालन करके लाभ उठाया जाए। उनके यहाँ एक अधेड़ उम्र का सदस्य था जो कई साल से अपने बेटे से दूर था। पिता को अफीम की लत थी, पर अब वे ठीक हो चुके थे। चाइना की परंपरा में एक बुज़ुर्ग इंसान कभी पहल नहीं करता, पर पिता को लगा कि ये उनके बेटे की ज़िम्मेदारी थी कि वे समझौते की पहल करें। एक सेशन में एक सेशन में उन्होंने बताया कि उन्होंने अपने पोतों को नहीं देखा था और वे कैसे अपने बेटे के बेटे से वापस मिलना चाहते थे। उनके चीन के सहपाठियों ने समझा कि इच्छा और पुरानी परंपरा के बीच ये कैसा संघर्ष था। पिता ने फील किया कि कम उम्र में लोगों को अपने बुज़ुर्गों के प्रति सम्मान होना चाहिए और वे अपनी इच्छा पूरी न करके अच्छा कर रहे थे और उन्हें अपने बेटे के आगे आने का इंतज़ार करना चाहिए। कोर्स के अंत में पिता ने कोर्स में फिर अपनी बात कही। मैंने इस समस्या पर सोचा है, उन्होंने कहा।
Dale Carnegie कहते हैं, अगर आपकी गलती है तो तुरंत स्वीकार कर लें। इसे तुरंत स्वीकार करने में तो देर हो चुकी है, पर इसे मैं अच्छी तरह से स्वीकार कर सकता हूँ। मैंने अपने बेटे के साथ गलत किया। मुझे नहीं देखने की इच्छा व्यक्त करने, करते समय और घर से निकालते समय उसका निर्णय सही था। मैं अपने से छोटे इंसान को माफी मांगते समय बुरा दिख सकता हूँ, पर गलती मेरी थी और इसे स्वीकार करने की जिम्मेदारी भी मेरी है। क्लास ने उनकी तारीफ की और उन्हें पूरा समर्थन दिया। अगली क्लास में उन्होंने बताया कि वे कैसे अपने बेटे के घर गए और उन्होंने माफी मांगी और उन्हें माफी मिली और अब वे अपने बेटे, बहू और पोतों के साथ रिश्ते की नई शुरुआत कर रहे हैं। एल्बर्ट हब्स उन सबसे मौलिक लेखकों में से थे जिन्होंने एक देश को जगाया और उनके तीखे शब्दों ने प्रतिरोध पैदा की, लेकिन हब्स की लोगों से कुशल वार्ताव की दक्षता ने उनके दुश्मनों को दोस्त में बदल दिया। एग्जाम्पल के तौर पर जब कोई गुस्सैल पाठक उन्हें ये लिखता था कि वह उसकी इस और इस बात से असहमत नहीं हैं और उसने हब्स को ये और वो कहा, तो एडवर्ड हब्स कुछ इस तरह जवाब देते थे। इस बारे में सोचिए, मैं खुद भी कई बार अपनी बातों से असहमत होता हूँ। कल जो मैंने लिखा, मुझे वह चीज़ आज सही नहीं लगती। मुझे जानकर अच्छा लगा कि आप उस विषय पर क्या सोचते हैं। अगर आप कभी हमारे पड़ोस में आए तो ज़रूर मिलिए और हम इस टॉपिक पर ज़रूर चर्चा करेंगे। मीलों दूर से मैं हाथ मिलाने को तैयार हूँ। आपका शुभ चिंतक। कोई इंसान इस तरह का, का बिहेवियर करे, उसे आप कैसे कैसे उसके लिए हेट्रेड रख सकते हैं? उसे आप क्या कहेंगे? जब हम सही होते हैं तब हम लोगों को समझदारी से अपनी सोच की ओर लाने की कोशिश करते हैं, और जब हम गलत होते हैं तब ये और भी आश्चर्यजनक होगा अगर हम खुद से ईमानदार हैं तो अपनी गलती तुरंत स्वीकार कर लें। इस तरकीब ने इस तरकीब से न सिर्फ अच्छे रिजल्ट्स आएंगे, बल्कि विश्वास करें या न करें, ये आपका बचाव करने से ज़्यादा खुशी देता है। ये पुरानी कहावत हमेशा याद रखिए, लड़कर आप कभी पर्याप्त नहीं पाते, लेकिन झुककर आप आशा से ज़्यादा पा सकते हैं। इसके साथ चैप्टर थ्री यहाँ पर ख़त्म होता है। इस चैप्टर थ्री में हमने प्रिंसिपल थ्री को कवर किया। प्रिंसिपल थ्री, अगर आप गलत हैं तो तुरंत और सहर्ष स्वीकार कर लीजिए।
चैप्टर फोर, शहद की एक बूंद। अगर आपको गुस्सा आ जाए और आपने एक दो बातें सुना दी तो आपको भड़ास निकालने का आनंद तो आएगा, पर दूसरे इंसान का क्या? क्या वो आपका आनंद बांटेगा? क्या आपका अपमानजनक टोन और दुश्मनी भरा रूप उसे आपसे सहमति रखने में सहयोग दिलाएगा? अगर आप मेरे पास मुक्का ताने आए, वुड्रो विल्सन ने कहा था, तो मैं वादा करता हूं कि मेरे मुक्के ज्यादा जोर से तने होंगे। पर अगर आप मेरे पास आकर कहते हैं, आइए बैठकर सलाह मशवरा करते हैं, और अगर आप और मैं एक दूसरे से असहमत हैं तो समझते हैं कि ये असहमति क्यों है और बहस का मुद्दा क्या है, तो हम पाएंगे कि हम दोनों की सोच उतनी भी अलग नहीं है और असहमति के मुद्दे कम हैं और सहमति के मुद्दे ज्यादा हैं। अगर सिर्फ धैर्य और सच्चापन और साथ बैठने की इच्छा दिखाएं तो हम साथ होंगे। किसी ने भी वुड्रो विल्सन की बात जॉन डी रॉकफेलर जूनियर से ज्यादा अच्छी तरीके से नहीं समझी। अमेरिकन इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा खून खराबे वाली एक हड़ताल देश को दो सालों से तंग कर रही थी। परेशान और आक्रामक खान मजदूर Colorado and fluid and iron company से ज्यादा वेतन की मांग कर रहे थे। रॉकफेलर उन कंपनी के मालिक थे। प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा था, सेना बुलाई गई थी, खून बहा था, हड़तालियों को गोलियां मारी गई थी, उनके शरीर खून से लथपथ थे। ऐसे समय में जब हवा में नफरत भरी थी, रॉकफेलर हड़तालियों को अपनी सोच की तरफ लाना चाहते थे और उन्होंने ऐसा किया भी। कैसे? ये कहानी ऐसी है। दोस्त बनाने में हफ्तों बिताने के बाद रॉकफेलर ने हड़तालियों का अभिवादन किया। ये भाषण अपने आप में एक उत्तम कृति है। इससे कमाल के परिणाम दिखाई दिए। इसके इसने नफरत की आंधियों को शांत किया जिन्होंने रॉकफेलर को घेर रखा था। इसने उनके कई प्रशंसक पैदा किए। इसने तथ्यों को इतने दोस्ताना अंदाज में पेश किया कि हड़ताली अपने काम पर वापस चले गए, वेतन बढ़ाने के बारे में बिना एक बात बोले हुए जिनके लिए उन्होंने इतनी लड़ाइयां की थी। इस भाषण का प्रारंभ कुछ इस तरह से है। ध्यान दीजिए कि ये कैसे दोस्ताना अंदाज से भरा है। याद रखिए, रॉकफेलर उन लोगों से बात कर रहे थे जो कुछ दिन पहले उनकी गर्दन को पेड़ से बांधकर लटका देना चाहते थे, लेकिन फिर भी वे उनसे उतना ही मित्रवान थे जैसे वे मेडिकल मिशनरी को संबोधित कर रहे हों। उनका भाषण, मुझे यहाँ आने पर गर्व है। मैं आपके घर गया, आपकी वाइफ्स एंड बच्चों से मिला। हम यहाँ अजनबियों की तरह नहीं, दोस्तों की तरह मिल रहे हैं। दोस्ती की भावना, हमारे समान हित हैं।
आप लोगों के कारण ही मैं यहाँ हूँ। इस तरीके की बातों से भरा हुआ था। ये मेरी जिंदगी के लाल अक्षरों वाला दिन है, रॉकफेलर ने शुरू किया। ये पहली बार हुआ है कि मुझे इस महान कंपनी के कर्मचारियों के प्रतिनिधियों, ऑफिसर्स, सुपरिटेंडेंट के साथ एक साथ मिलने का सौभाग्य मिला है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं अंतिम दिन तक इस सम्मेलन को याद रखूंगा। अगर ये मीटिंग दो हफ्ते पहले हुई होती तो मैं यहाँ अजनबी की तरह खड़ा होता और सिर्फ कुछ चेहरों को ही पहचान पाता। साउथ कोल फील्ड में सारे कैंप्स में जाने, सारे प्रतिनिधियों से निजी तौर पर मिलने, सिवा उनके जो बाहर गए हुए हैं, और आपके घरों में जाने और आप लोगों की वाइफ्स एंड बच्चों से मिलने के बाद हम यहाँ अजनबियों की तरह नहीं, दोस्तों की तरह मिल रहे हैं। और इस दोस्ती की भावना में मुझे ये अवसर मिला है कि मैं आप लोगों से समान हितों की बातें कर पा रहा हूँ। चूंकि ये कंपनी के ऑफिसर्स और प्रतिनिधियों की मीटिंग है, इसलिए सिर्फ आपकी विनम्रता के कारण मैं यहाँ हूँ और मुझे इन दोनों में से कोई भी होने का सौभाग्य नहीं है। तब भी मुझे लगता है कि मैं आप लोगों से काफ़ी जुड़ा हुआ हूँ, क्योंकि मैं स्टॉक होल्डर्स और डायरेक्टर्स दोनों का प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ। ये दोस्त बनाने का एक अच्छा तरीका है, है ना? मान लीजिए रॉकफेलर ने दूसरा रास्ता अपनाया होता। मान लीजिए उन्होंने खान मजदूरों से बहस की होती और उनके मुंह पर फैक्ट्स दे मारते। मान लीजिए अपने बात करने के ढंग से उन्होंने उन लोगों को बताया होता कि वे कितने गलत हैं। मान लीजिए तर्क के नियमों से उन्होंने उन लोगों को गलत साबित कर दिया होता, तब क्या हुआ होता? ज्यादा गुस्सा, ज्यादा नफरत, ज्यादा बगावत फैली होती। अगर एक इंसान का दिल आपकी ओर गुस्से और बुरी भावनाओं से भरा हो तो आप उससे पूरी ईसाइयत से, तर्कों से अपनी सोच की तरफ नहीं ला सकते। डांटने वाले माता-पिता, रौब दिखाने वाले बॉस और पति और उलाहने देने वाली पत्नियां को ये समझना चाहिए कि लोग अपना मन नहीं बदलना चाहते। उनको आपसे सहमति रखने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता, पर हाँ, उनको अपनी सोच की तरफ लाया जा सकता है अगर हम उदार और फ्रेंडली हों, बहुत उदार और बहुत फ्रेंडली। दरअसल सौ साल पहले लिंकन ने यही कहा था। ये रहे उनके शब्द।
ये एक पुरानी और सही कहावत है कि शहद की एक बूंद कटुता के गैलन से ज्यादा मक्खियां आकर्षित करती है। इसी तरह इंसानों से बर्ताव करते समय अगर आप उन्हें अपनी सोच की तरफ लाना चाहते हैं तो पहले उन्हें विश्वास दिलाएं कि आप उनके सच्चे दोस्त हैं। यही वो शहद की बूंद है जो मक्खियां आकर्षित करती हैं, जो भले ही आप जैसा कहें समझदारी का राजमार्ग है। कई बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स ने सीखा है कि हड़तालों से दोस्ताना होना लाभकारी होता है। उदाहरण के तौर पर जब वाइट मोटर कंपनी के प्लांट के 2500 कर्मचारियों ने ज्यादा वेतन और यूनियन शॉप के लिए हड़ताल की तो कंपनी के प्रेसिडेंट रॉबर्ट एफ ब्लैक ने आपा नहीं खोया और निंदा नहीं की और तानाशाही और कम्युनिज्म का इलाज नहीं किया। उन्होंने हड़तालियों की तारीफ की। उन्होंने क्वीनलैंड पेपर्स में एक इश्तेहार छपवाया जिसमें उनकी शांतिपूर्ण ढंग से औजार डालने की तारीफ की गई। हड़ताल के पैकेट्स को खाली पाकर उन्होंने दर्जन भर बेसबॉल बैट और दोस्ताने और दस्ताने खरीदे और उन्हें खाली जगहों पर खेलने के लिए आमंत्रित किया। जिन्हें बॉलिंग पसंद थी उनके लिए बॉलिंग एली किराए पर ले लिया। मिस्टर ब्लैक ने दोस्ताना व्यवहार मिस्टर ब्लैक के दोस्ताना व्यवहार ने वही किया जो दोस्ताना व्यवहार करता है। इतने दोस्ती इसने दोस्ती बढ़ाई। इसलिए हड़तालियों ने झाड़ू, फावड़े और कूड़े के ठेले उधार पर लिए और उन्होंने मैच बॉक्स, पेपर, सिगरेट के टुकड़े और सिगार के टुकड़े फैक्ट्री में से उठाने शुरू किए। कल्पना कीजिए, ज्यादा वेतन और यूनियन की पहचान के लिए लड़ने वाले हड़तालियों को फैक्ट्री की जमीन साफ करते हुए कल्पना कीजिए। अमेरिका के मजदूरों के युद्ध के लंबे और तूफान भरे हिस्ट्री में पहले कभी ऐसी घटना नहीं दिखाई दी गई थी। ये हड़ताल एक हफ्ते के अंदर एक समझौते के साथ खत्म हुई, बिना किसी दुश्मनी के भाव के। डैनियल वेस्टलर, जो देवता की तरह दिखते थे और जेहोवा की तरह बातें करते थे, सबसे सफल वकीलों में से थे जिन्होंने कभी केस लड़े, तब भी वे अपने सबसे ज्यादा मजबूत तर्कों को इन मित्रवान बातों के साथ कहते थे। जूरी ही इस बात पर सोचेंगी, ये शायद विचार करने लायक है।
यहाँ कुछ तथ्य हैं जिन पर मुझे विश्वास है कि आप ध्यान देंगे या आप इंसानी स्वभाव की जानकारी होने के कारण इन तथ्यों के महत्व को जरूर देखेंगे। कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई दबाव डालने वाले तरीके नहीं, अपने विचार थोपने की कोशिश नहीं। वेस्टर ने नरम, शांत, मित्रवान तरीका अपनाया और इसने उन्हें फेमस बना दिया। आपको कभी भी किसी हड़ताल को खत्म करवाने या जूरी को संबोधित करने न बुलाया जाए, पर आप अपना किराया कम करवाना जरूर चाहेंगे। तब क्या दोस्ताना तरीका आपकी मदद करेगा? देखते हैं। ओ एल स्ट्रॉब नाम का इंजीनियर अपना किराया कम कराना चाहता था और उसे पता था कि उसका मकान मालिक गुस्से वाला है। मैंने उससे लिखा, मिस्टर स्ट्रॉब ने क्लास ने में बताते हुए कहा। मैंने उसे लिखा और सूचना दी कि लीज खत्म होने ही वाले हैं और मैं घर खाली कर रहा हूँ। सच बात तो ये थी कि मैं घर छोड़ना नहीं चाहता था। अगर किराया कम हो जाता तो मैं रुक जाता, पर स्थिति आशाजनक नहीं है। दूसरे किराएदारों ने कोशिश की थी और असफल रहे थे। सबने बताया कि मकान मालिक से सही बर्ताव करना बहुत मुश्किल था, पर मैंने खुद से कहा, मैं लोगों से सही बर्ताव करने पर कोर्स कर रहा हूँ, इसलिए मैं उस पर एक कोशिश करूँगा और देखता हूँ क्या क्या, क्या ये काम करती है। मेरा पत्र पाते ही वो और उसके सेक्रेटरी मुझसे मिलने आए। मैं दरवाजे पर उनसे दोस्ती के अंदाज में मिला। मैं उत्साह और अच्छी नीयत से भरपूर था। मैंने इस बात से शुरुआत नहीं की कि किराया बहुत ज़्यादा था। मैंने बताया कि अपार्टमेंट कितना अच्छा था। विश्वास कीजिए, मैं प्रशंसा से भरपूर और तारीफ से सराबोर था। मैंने उसकी इस बात पर प्रशंसा की कि वो बिल्डिंग्स कितने अच्छे से चला रहे थे और मैं एक साल और रुकना चाहता था, पर मेरे पास पर्याप्त पैसे नहीं हैं। उसे कभी किसी किराएदार ने ऐसा स्वागत नहीं मिला था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। तब उसने अपनी परेशानियां बतानी शुरू कर दी। शिकायत करने वाले किराएदार, एक ने उसे चौदह पत्र लिखे थे, कुछ में अपमान भरा था। दूसरों ने उसे लीज तोड़ने की धमकी दी अगर उसने ऊपर से ऊपर के तल्ले में खर्राटे मारने वाले किराएदार की छुट्टी नहीं की। आपके जैसा संतुष्ट किराएदार मिलना, उसने कहा, कितनी खुशी की बात है। और तब बिना मेरे कहे उसने किराए को थोड़ा घटाने की बात की। मुझे थोड़ा और कम चाहिए था, इसलिए मैंने संख्या बताई और उसने तुरंत स्वीकार कर लिया। जब वो जा रहा था उसने मुड़कर कहा, मैं तुम्हारे लिए क्या सजावट कर सकता हूँ?
अगर मैंने दूसरे किराएदारों वाला तरीका अपनाया होता तो मुझे विश्वास है कि मुझे असफलता ही मिलती। मैं दोस्ताना, सहानुभूति और प्रशंसा से भरा था, इसलिए ही कामयाब हो पाया। पेंसिल्वेनिया के पिट्सबर्ग के Dale Woodcock local electrical company के एक विभाग के सुपरिटेंडेंट थे। उनके स्टाफ को एक पोल के किसी उपकरण को ठीक करने के लिए बुलाया गया। इस तरह का काम पहले किसी और विभाग द्वारा किया जाता था और उसे वुडकॉक के विभाग में भेजा गया था। हालांकि उसके लोग इस तरह का काम करने के लिए दक्ष थे, पर उन्हें पहली बार ऐसा काम करने के लिए बुलाया गया था। संगठन में हर इंसान देखना चाहता था कि वे कैसे इस काम को कर पाते हैं। मिस्टर वुडकॉक, उनके कई मैनेजर्स और अन्य विभागों के सदस्य इन ऑपरेशंस को देखने गए। कई कार्स और ट्रक्स वहां थे और कई लोग दो अकेले इंसानों को पोल पर चढ़कर काम करते हुए देख रहे थे। आसपास देखते हुए वुडकॉक ने एक आदमी को सड़क पर हाथ में कैमरा लिए हुए कार से निकलते देखा। उसने उस जगह की तस्वीरें लेनी शुरू कर दी। यूटिलिटी के लोग पब्लिक रिलेशन के मामले में काफ़ी सावधान होते हैं और तभी वुडवॉक को कैमरे वाले इंसान के कारण ये स्थिति बहुत ज़्यादा अजीब लगी। दो इंसानों के काम के लिए दर्जन भर लोग बुलाए गए थे। वे सड़क पर जाकर फोटोग्राफर से मिले। मुझे लगता है आपकी ऑपरेशन में काफ़ी रुचि है। हाँ, और मेरी माँ भी काफ़ी दिलचस्पी लेती है। उनके काफ़ी कंपनी के स्टॉक्स हैं। इससे उनकी आंखें खुल जाएंगी। उन्हें यह भी लग सकता है कि वह निवेश अच्छा नहीं है। मैं उन्हें सालों से बताता आ रहा हूं कि आपके जैसे कंपनीज में काफ़ी वेस्ट मोशन है। इससे यह सिद्ध होता है। अखबारों को भी ये तस्वीरें पसंद आएंगी। ये ऐसा लगता है ना? मैं आपकी जगह रहता तो यही सोचता, पर यह थोड़ा अनोखा मामला है। और तब डीन वुडवर्क ने उसे बताया कि उसके विभाग के लिए ये पहला काम था और एग्जीक्यूटिव तक सभी इस काम में दिलचस्पी ले रहे थे। उन्होंने बताया कि सामान्य परिस्थिति में सिर्फ दो आदमी ये काम कर रहे होते। फोटोग्राफर ने अपना कैमरा वापस रखा, वुडकॉक से हाथ मिलाया और उन्हें ये परिस्थिति समझने के लिए धन्यवाद दिया। डीन वुडकॉक के दोस्ताना व्यवहार ने उनकी कंपनी को परेशानी और बुरे प्रचार से बचा लिया।
हमारे क्लास के अन्य सदस्य लिटिल न्यू हैम्पशायर ने के गोराल्स एच विन ने बताया कि दोस्ताना व्यवहार करके उन्होंने नुकसान के दावे के मामले में कैसे संतोषजनक समझौता कराया। बसंत की शुरुआत में उन्होंने बताया, जाड़े में बर्फ जमने की जमने से जमीन के ढीले पड़ने से पहले एक अजीबोगरीब वर्षा भरा तूफान आया जो सामान्यतः नए गड्ढों और सड़क किनारे नालियों में चला जाता, पर उसने उस जगह की ओर दिशा ले ली जहां मैंने अपना नया घर बनाया था। निकाल न पाने के कारण पानी ने घर की नींव के चारों ओर दबाव बनाना शुरू किया। पानी ने कंक्रीट के बेसमेंट में फर्श के नीचे दबाव बनाया, इसे विस्फोट करने पर मजबूर किया और बेसमेंट पानी से भर गया। इसने भट्टी और गर्म पानी के हीटर को बर्बाद कर दिया। इसे मरम्मत कराने का खर्च दो हज़ार डॉलर से ज़्यादा आ रहा था। इस बर्बादी को कवर करने के लिए मेरे पास कोई इंश्योरेंस नहीं था, लेकिन मैंने ये तुरंत पाया कि सब डिवीजन के मालिक ने घर के पास स्टॉर्म ड्रेन नहीं डाला था, जिसके रहने से ये समस्या नहीं आती। मैं उससे मिलने गया। ऑफिस जाने के 25 मील के रास्ते के दौरान मैंने ध्यान से स्थिति को समझा और कोर्स में सिखाए गए प्रिंसिपल्स को याद करते हुए तय किया कि गुस्सा दिखाने से बात नहीं बनेगी। जब मैं पहुंचा तो मैं बहुत शांत था और उनकी वेस्ट इंडियन ट्रिप के बारे में बात करने लगा। जब मुझे लगा कि समय सही है, मैंने पानी की दिक्कत की छोटी समस्या के बारे में बात की। वो समस्या सुलझाने में अपने हिस्से के काम करने के लिए तुरंत मान गए। कुछ दिनों बाद उसने कहा कि वह नुकसान के पैसे भरेगा और उसने स्टॉर्म ड्रेन भी डाल दिया ताकि आगे ये समस्या पैदा न हो। हालांकि ये सब डिवीजन के मालिक की गलती थी। अगर मैंने दोस्ताना अंदाज में शुरू न किया होता तो उसे अपनी गलती मनवाने से बड़ी दिक्कत हो जाती। सालों पहले जब मैं लड़कपन में नॉर्थ वेस्ट मिसूरी के जंगलों से होकर एक कंट्री स्कूल जा रहा था, मैंने सूर्य और वायु के बारे में एक कहानी पढ़ी थी। वे झगड़ा कर रहे थे कि कौन ज़्यादा मजबूत है और हवा ने कहा, मैं सिद्ध करूंगी कि मैं ज़्यादा मजबूत हूँ। उस बूढ़े आदमी को कोट पहने देख रहे हो, मैं शर्त लगाता हूँ कि मैं उसका कोट तुमसे पहले उतार सकूंगा।
इसलिए सूर्य बादल के पीछे चला गया और वायु इतनी तेजी से बहने लगी कि तूफान सा आ गया। फिर जितनी तेजी से वह बहती, उतनी ही जोर से वह बूढ़ा आदमी अपने कोट को पकड़ लेता। अंत में वायु शांत हुआ और हार मान गया। तब सूर्य बादलों के पीछे से आया और उस बूढ़े इंसान पर मुस्कुराने लगा। उस आदमी ने अपनी भौहें से कोड़ी और कोट उतार दिया। सूर्य ने बताया कि सज्जनता और दोस्ताना हमेशा गुस्से और ताकत से ज्यादा मजबूत होते हैं। सज्जनता और दोस्ताना बर्ताव का इस्तेमाल हर रोज वे लोग दिखाते हैं जिन्होंने सीखा है कि शहद की एक बूंद गैलन भरे कटुता से ज्यादा मक्खियां आकर्षित करती है। लूथरविले, मैरीलैंड के एफ गेल कॉर्नर ने यह सिद्ध किया था जब उन्हें अपनी चार महीने पुरानी कार को कार डीलर के पास तीसरी बार सर्विस डिपार्टमेंट ले जाना पड़ा। उन्होंने हमारी क्लास को बताया, जब साफ था कि सर्विस मैनेजर से बात करना, उससे बहस करना या उस पर चिल्लाना मेरी प्रॉब्लम्स का सल्यूशन नहीं निकाल सकता था। मैं शोरूम गया और मैंने एजेंसी के मालिक मिस्टर वाइट से मिलने की इच्छा जाहिर की। थोड़े इंतजार के बाद मुझे मिस्टर वाइट के ऑफिस में ले जाया गया। मैंने अपना परिचय दिया और उन्हें बताया कि मैंने अपनी कार उनकी डीलरशिप से खरीदी थी क्योंकि मेरे कई फ्रेंड्स ने उनसे काम कराया था और वे खुश थे। मैंने बताया कि उनकी कीमतें काफ़ी सही है और सर्विस बहुत अच्छी है। मुझे सुनते वक्त वे संतुष्ट संतुष्ट से मुस्कुराते रहे। फिर मैंने समस्या बताई जो मुझे सर्विसिंग डिपार्टमेंट से हो रही थी। मुझे लगा आप शायद वैसी स्थिति के बारे में जानना चाहेंगे जो आपकी प्रतिष्ठा को खराब कर सकती है। मैंने कहा। उन्होंने मुझे इस बारे में बताने के लिए धन्यवाद दिया और विश्वास दिलाया कि मेरी प्रॉब्लम्स का सल्यूशंस बिल्कुल दिया जाएगा। उन्होंने निजी तौर पर इस मामले में सक्रियता दिखाने के साथ साथ मुझे अपनी कार भी दी ताकि मैं अपनी कार से के रिपेयरिंग होने तक अपना काम चला सकूं। एसप एक ग्रीक गुलाम था जो क्रोइसस के दरबार में रहता था और क्राइस्ट के 600 साल पहले अमर कथाएं सुनता था, बुनता था। उसके बावजूद उसने मानवीय स्वभाव के बारे में जो सत्य सिखाए वे बॉस्टन और बर्मिंघम में आज भी उतने ही सही है जितने एथेंस में 2600 साल पहले सही थे। सूर्य आपका कोट वायु से ज्यादा आसानी से उतार सकता है और उदारता, दोस्ताना व्यवहार और प्रशंसा लोगों में के दिमाग को हल्ला गुल्ला मचाने से ज्यादा तेजी से बदल सकता है। याद रहे लिंकन ने क्या कहा, शहद की एक बूंद गैलन भरे कटुता से ज्यादा मक्खियां आकर्षित करती है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर फोर यहाँ पर खत्म होता है, जिसके साथ हम प्रिंसिपल फोर पे पहुंच गए हैं। प्रिंसिपल फोर, दोस्ताना तरीके से शुरुआत कीजिए। चैप्टर फाइव, सोक्रेट्स का सीक्रेट। लोगों से बात करते समय उन चीज़ों से शुरुआत न करें जिनसे आप असहमत हैं। उन चीज़ों पर जोर डालें और जोर डालते रहें जिन पर आप दोनों सहमत हैं। अगर संभव हो तो इस बात पर जोर डालते रहें कि आप दोनों एक ही परिणाम खोज रहे हैं और फर्क सिर्फ आपके तरीकों का है, लक्ष्य का नहीं। शुरुआत में उस इंसान को हाँ हाँ कहलवाते रहें। अगर संभव हो तो अपने विपक्षी को नहीं कहने से रोक के रखें। नहीं वाली प्रतिक्रिया प्रोफेसर ओवरस्ट्रीट के अनुसार सबसे बड़ी बाधा बन जाती है। जब आपने एक बार नहीं कह दिया तो आपका सारा अभिमान आपको मजबूर करता है कि आप अपनी बात पर टिके रहें। आपको बाद में लग सकता है कि आपका नहीं एक गलत निर्णय था, पर आपका अभिमान ताक पर था। एक बार जो चीज आपने कह दी, आपको लगता है उस पर टिके रहना चाहिए। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इंसान स्वीकारात्मक दिशा में शुरुआत करे। बोलने में कुशलता रखने वाला शुरुआत से ही हाँ हाँ की प्रतिक्रिया पाने लगता है। इससे श्रोताओं के स्वीकारात्मक दिशा में जाने की मनोवैज्ञानिक प्रतिक्रिया शुरू हो जाती है। ये एक बिलियर्ड बॉल की तरह है। इसे एक दिशा में ढकेलिए और उसे दूसरे दिशा में ले जाएं, ले जाने के लिए बल लगाना पड़ता है। विपरीत दिशा में ले जाने के लिए तो बहुत ज़्यादा बल लगाना पड़ता है। साइकोलॉजिस्ट पैटर्न्स यहाँ बहुत स्पष्ट है। जब एक इंसान नहीं कहता है और मन से कहता है, तब वो एक छोटे शब्द को कहने से कहीं ज़्यादा कुछ कर रहा है। उसका पूरा शरीर, उसकी नसें, उसकी ग्रंथियां, उसकी मांसपेशियां उस चीज को अस्वीकार करने में जुट जाता है। एक मिनट या कभी थोड़े ज़्यादा समय में शरीर पीछे हटने लगता है या हटने की तैयारी में लग जाता है। उसका पूरा तांत्रिक तंत्र स्वीकृत के विरोध में चला जाता है। इसके विपरीत जब लोग इंसान हाँ कहता है तो ऐसी कोई घटना नहीं घटती। वो मनुष्य एक आगे जाने वाली स्वीकारात्मक और खुली दिशा में रहता है। इसलिए शुरुआत में आप जितने ज़्यादा हाँ सुनेंगे, आगे चलकर अपने लक्ष्य को पाने के लिए उस इंसान का ध्यान उतना ज़्यादा पा सकेंगे। ये बहुत सरल तरीका है हाँ की प्रतिक्रिया पाने वाला। इसके बावजूद इसे कितना अनदेखा किया जाता है। ऐसा लगता है कि लोगों को शुरुआत में दूसरों का विरोध करने में महत्वपूर्ण होने का एहसास मिलता है।
हाँ हाँ कहलवाने की टेक्निक्स ने जेम्स एबरसन, जो न्यूयॉर्क सिटी के ग्रीनविच सेविंग्स बैंक में ट्रेडर थे, को एक भावी कस्टमर को लाने में मदद की जो छूट सकती थी। ये इंसान अपना अकाउंट खुलवाने आया था, मिस्टर एबरसन ने कहा, और मैंने उसे एक फॉर्म भरने दिया। उसने कुछ सवाल के जवाब आसानी से दिए, पर कुछ सवालों के जवाब देने से मुकर गया। ह्यूमन रिलेशंस के बारे में पढ़ाई शुरू करने से पहले मैंने उस भावी ग्राहक को बताया होता कि अगर वह बैंक को ये सूचनाएँ नहीं देगा तो हम उसका अकाउंट खोलने से इनकार कर देंगे। मुझे शर्म आती है कि मैं इस चीज़ को पहले करने की भी गलती कर चुका हूँ। स्वभावतः इस तरह का अल्टीमेटम मुझे अच्छा महसूस कराता था। मैंने ये दिखा दिया था कि यहाँ बॉस कौन है और बैंक के नियमों को तोड़ा नहीं जा सकता। पर इस तरीके का बिहेवियर उस इंसान को स्वागत और इम्पोर्टेंट होने का एहसास नहीं देता जो यहाँ अपना प्रलक्ष्य देने आया था। लेकिन मैंने उस सुबह अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके करने का फैसला किया। मैंने प्रण किया कि इस बारे में बात करूंगा कि ग्राहक क्या चाहता है, न कि वह चीज जो बैंक चाहती है। सबसे जरूरी बात यह कि मन शुरुआत में ही उससे हाँ हाँ सुनता चाहता था, सुनना चाहता था, इसलिए मैंने उसकी बात को स्वीकार कर लिया। मैंने उसे बताया कि जो सूचना वह नहीं देना चाहता था वो देना जरूरी नहीं है। लेकिन मैंने कहा, मान लीजिए आपकी मृत्यु के समय आपके पैसे इस बैंक में हैं, क्या आप नहीं चाहेंगे कि बैंक नियम के अनुसार ये पैसे आपके निकट के रिश्तेदार को दे दें? हाँ बिल्कुल, उसने जवाब दिया। आपको नहीं लगता, मैंने कहना जारी रखा, कि अगर आप हमें उस रिश्तेदार का नाम दे दें तो हमें आपके देहांत के बाद बिना दिक्कत के उसे पैसे देने में आसानी होगी। उसने फिर कहा, हाँ। उस युवा आदमी का बर्ताव बदल गया जब उसने महसूस किया कि हम उसकी जानकारी बिना मतलब के नहीं मांग रहे थे। बैंक छोड़ने से पहले इस आदमी ने अपने बारे में पूरी जानकारी दी और साथ ही मेरी सलाह पर उसने एक ट्रस्ट अकाउंट भी खोला जिसकी लाभार्थी उसकी माँ होंगी, और उसने खुशी-खुशी अपनी माँ के बारे में भी सारी जानकारी दे दी। मैंने पाया कि शुरुआत से ही उसने हाँ हाँ कहलवाने के कारण वो बहस का मुद्दा भूल गया और मेरी सलाह के मुताबिक उसने सारी चीजें कर दी। जोसेफ एल्सन वेस्टिंग हाउस इलेक्ट्रिकल कंपनी के सेल्स रिप्रेजेंटेटिव ने यह कहानी बताई। मेरे क्षेत्र में एक इंसान था जिसे हमारी कंपनी ग्राहक बनाना चाहती थी। मेरे पुराने साथी ने उसे दस दिन तक लगातार कॉल किया था, पर अनसक्सेसफुल हुए। जब मैंने यह क्षेत्र लिया, मैं उसे तीन साल तक कॉल करता रहा, पर असफल रहा। अंत में तेरह साल से कॉल और सेल्स की बातों के बाद हमने उसे कुछ मोटरें बेच दी। अगर ये मोटर सही रहे तो कई सौ और मोटर्स का ऑर्डर आएगा, ऐसा मैंने सोचा था। सही, मुझे लगा था वे सारे सही होंगे, इसलिए जब मैंने तीन हफ्ते बाद कॉल किया, मैं उत्साह में था। चीफ इंजीनियर ने मुझे चकित करते हुए घोषणा की, एलिसन, मैं आपकी बाकी मोटर्स नहीं खरीदना खरीद सकता। क्यों? मैंने आश्चर्य से पूछा। क्यों? क्योंकि तुम्हारी मोटर्स बहुत गर्म हैं, मैं उन पर अपने हाथ नहीं रख सकता। मुझे पता था बहस करने का कोई लाभ नहीं है। मैंने ये चीज़ पहले कई बार करके देख ली थी, इसलिए मैंने उससे हाँ हाँ कहलवाना शुरू कर दिया। अच्छा मिस्टर स्मिथ, आप देखिए, मैंने कहा, मैं आपसे शत प्रतिशत सहमत हूँ। अगर ये मोटर्स वास्तव में गर्म हैं तो आपको उन्हें आगे से बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए। आपके पास ऐसी मोटर्स नहीं होनी चाहिए जो नेशनल इलेक्ट्रिकल मैग्नीट्यूड्स एसोसिएशन द्वारा बनाए गए मानकों से ज़्यादा गर्म होती हो। ऐसा ही है ना? उसने स्वीकार किया कि ऐसा ही है। मुझे अपना पहला हाँ मिल गया था। नेशनल इलेक्ट्रिकल एसोसिएशन के नियम कहते हैं कि एक अच्छी तरह से बनाए गए मोटर्स का टेम्परेचर कमरे के टेम्परेचर से सिर्फ 72 डिग्रीज फ़ारेनहाइट तक ऊपर जा सकता है। क्या ये सही है? हाँ, उसने स्वीकार किया, ये बिल्कुल सही है, पर तुम्हारे मोटर उससे ज़्यादा गर्म है। मैंने उससे बहस नहीं की, मैंने सिर्फ पूछा, मेल रूम कितना गर्म है? ओ, उसने कहा, 75 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास। अच्छा, मैंने जवाब दिया, अगर मील रूम का तापमान 75 डिग्रीज है और आप उसमें 72 जोड़ दें तो कुल मिलाकर 147 डिग्रीज हो जाते हैं। अगर आप अपना हाथ 147 डिग्री गर्म पानी में डालेंगे तो आपके हाथ जल नहीं जाएंगे। उसे फिर हाँ कहना पड़ा। अच्छा, मैंने सलाह दी, क्या ये समझदारी की बात नहीं होगी कि आप अपने हाथ ऐसे मोटर से दूर रखें? हाँ, सही कहते हो, उसने स्वीकार किया। हम कुछ देर और बात करते रहे। उसके बाद उसने अपने सेक्रेटरी को बुलाया और मुझे अगले महीने के लिए थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर का बिजनेस दे दिया।
कई साल और हजारों डॉलर्स के नुकसान के बाद मैंने ये सीखा कि बहस करने से कोई फायदा नहीं होता और दूसरे इंसान के नज़रिए से चीज़ों को देखने से और उनसे हाँ हाँ कहलवाने से ज़्यादा प्रॉफिट होता है। एडी स्नो, जो कैलिफोर्निया के ऑकलैंड में हमारे कोर्स स्पोकन करते थे, बताते हैं कि कैसे वे एक शॉप के अच्छे ग्राहक बन गए जब उनके मालिक ने उनसे हाँ हाँ कहलवाया। एडी धनुष से शिकार के दिलचस्पी रखने वाले इंसान थे और उन्होंने एक लोकल धनुष के स्टोर से शिकार के औजार खरीदने में काफ़ी पैसे खर्च किए थे। जब उनका भाई उनसे मिलने आया, वे इस स्टोर से एक धनुष उनके लिए किराए पर लेना चाहते थे। सेल्स क्लर्क ने उन्हें बताया कि वे धनुष किराए पर नहीं देते थे, इसलिए एडी ने दूसरे धनुष के स्टोर पर फोन किया। एडी ने बताया कि क्या हुआ। एक बहुत जिंदा दिल सज्जन ने फोन पर जवाब दिया। किराए के बारे में उनका जवाब दूसरे स्टोर से बिल्कुल अलग था। उन्होंने बताया कि उन्हें खेद है कि वे किराए पर धनुष नहीं देते क्योंकि वे इसका खर्च नहीं उठा सकते थे। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या मैंने पहले किराए पर लिया है। मैंने जवाब दिया, हाँ, कई साल पहले। उन्होंने याद दिलाया कि मैंने शायद 25 या 30 डॉलर किराए के लिए दिए होंगे। मैंने फिर हाँ कहा। उन्होंने तब पूछा कि क्या मैं वैसा इंसान हूँ जो पैसे बचाना चाहता है। मैंने कहा हाँ। उन्होंने बताया कि उनके पास ज़रूरी औजारों के साथ धनुष का सेट 34.95 डॉलर में उपलब्ध है। मैं किराए के पैसे में पैसे से सिर्फ 4.95 डॉलर ज़्यादा देकर पूरा सेट खरीद सकता था। उन्होंने बताया कि इसी कारण से उन्होंने किराए पर धनुष देना बंद कर दिया था। क्या मुझे लगता है कि उन्होंने सही किया? मैंने हाँ में जवाब दिया और हाँ के जवाब से सेट की खरीदारी हुई और उसके बाद मैंने कई और चीज़ें खरीदी और उनका नियमित ग्राहक बन गया। एथेंस के सोक्रेट्स दुनिया के सबसे अच्छे दार्शनिकों में से एक थे। उन्होंने वो किया जो काफी कम लोग कर पाए। उन्होंने मनुष्य की सोच की दिशा बदल दी और अब उनकी मृत्यु के 2400 साल बाद उन्हें दुनिया के सबसे ज्यादा प्रभावशाली प्रोत्साहकों में से एक माना जाता है जिन्होंने दुनिया को बदला। उनका तरीका, क्या उन्होंने लोगों को बताया कि वे गलत थे? बिल्कुल नहीं। सोक्रेट्स की कुशलता उन्हें ऐसा करने भी नहीं देती। उनका तरीका, जिसे अब सोक्रेट्स तरीका के नाम से जाना जाता है, हाँ हाँ की प्रतिक्रिया लाने पर आधारित है। वे ऐसे सवाल पूछते हैं जिन पर उनके ओपोनेंट्स सहमति रखते थे। वे एक के बाद एक सहमतियों वाले सारे सवाल पूछते थे जब तक उनके पास कई हाँ न हो जाएं। वे तब तक सवाल पूछते रहते थे जब तक उनके विरोधी बिना महसूस किए उस निष्कर्ष को स्वीकार कर लेते थे जिनका वे कुछ मिनट्स पहले विरोध कर रहे थे। अगली बार जब हम में से किसी को गलत बताने की इच्छा जागे तो सोक्रेट्स को याद करें और एक सामान्य सवाल पूछें, वे सवाल जो हाँ हाँ की प्रतिक्रिया लेकर आए। चाइना में एक कहावत है जिसमें पूर्व की समझदारी भरी हुई है, जो मुद्रू है वो दूर तक जाता है। उन्होंने ह्यूमन रिलेशंस को पांच हजार सालों तक पढ़ा है और उन संस्कृतियों और उन सुसंस्कृत चाइनी चीनियों ने काफी सूक्ष्म दृष्टि विकसित की है। जो मृदु है वो दूर तक जाता है। इसके साथ हमारा चैप्टर फाइव यहाँ कंप्लीट होता है, जिसके साथ हमें मिलता है हमारा प्रिंसिपल फाइव। प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान से तुरंत हाँ हाँ कहलवाएं। चैप्टर सिक्स, शिकायतों को संभालने का सेफ्टी वॉल्व। अधिकतर लोग दूसरों को अपनी सोच में ढालने के लिए खुद ही बहुत ज्यादा बातचीत करते हैं। दूसरे लोगों को दिल खोलकर बातें करने दें। वे अपने बिजनेस और प्रॉब्लम्स के बारे में आपसे ज्यादा जानते हैं, इसलिए सवाल पूछिए। उन्हें आपको कुछ चीजें बताने दें। अगर आप उनसे असहमत रहेंगे तो आप उनकी बात में बीच-बीच में दखल देंगे, पर ऐसा मत करें, ये खतरनाक है। जब उनके अपने विचार बाहर निकलने को आतुर हो तो आपकी नहीं सुनेंगे, इसलिए खुले दिमाग से उनकी बात ध्यान से सुनें। ऐसा सच्चाई से करें। उन्हें अपनी बात कहने के लिए प्रोत्साहित करें। क्या ये नीति बिजनेस में काम आती है? देखते हैं। यहाँ एक सेल्स प्रतिनिधि की कहानी है जिसे ये प्रयोग करने पर मजबूर किया गया। यूनाइटेड स्टेट्स का एक सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल निर्माता अपनी अपहोल्स्ट्री फैब्रिक की एक साल की जरूरत के लिए सौदा कर रहा था। तीन महत्वपूर्ण निर्माता ने फैब्रिक के नमूने तैयार किए थे। वे सारे के सारे मोटर कंपनी के एग्जीक्यूटिव द्वारा जांच किए जा चुके थे और हर निर्माता के पास नोटिस भेजी जा चुकी थी ताकि वे हर सप्लायर के प्रतिनिधि अपने कॉन्ट्रैक्ट के लिए फाइनल आवेदन एक निश्चित तारीख को कर सके।
जीबीआर एक निर्माता का प्रतिनिधि जब शहर में पहुंचा तो सीवियर लैरिंगिटिस से ग्रस्त था। जब कॉन्फ्रेंस से में एग्जीक्यूटिव से मिलने का मेरा मौका आया, मिस्टर आर ने क्लास में कहानी बताते समय कहा, मेरी आवाज़ जा चुकी थी, मैं फुसफुसा भी नहीं सकता था। मुझे एक कमरे में ले जाया गया जहां मेरे सामने textile engineer, purchasing agent, sales के डायरेक्टर और कंपनी के प्रेसिडेंट खड़े थे। मैं खड़ा हुआ और मैंने बोलने की पुरजोर कोशिश की, पर मैं नहीं बोल पाया। वे सभी एक टेबल के चारों ओर बैठे थे, इसलिए मैंने एक कागज पर लिखा, सज्जनों, मेरी आवाज खो गई है, मैं बोल नहीं सकता, मैं आपके बदले बात करूंगा, प्रेसिडेंट ने कहा। उन्होंने किया। उन्होंने मेरे नमूने दिखाए और उनकी अच्छी बातों की तारीफ की। मेरे सामान की गुणवत्ता पर अच्छी खासी बातचीत होने लगी और प्रेसिडेंट, चूंकि वे मेरी तरफ से बात कर रहे थे, ने वे पोजीशन ली जो मैंने बातचीत के दौरान ली होती। मेरा काम सिर्फ मुस्कुराना, हामी भरना और कुछ संकेत करना था। इस अनोखे कॉन्फ्रेंस के कारण मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, जिसका मूल्य तकरीबन 16 लाख डॉलर्स था और जिसमें आधे मिलियन यार्ड अपहोल्स्ट्री फैब्रिक भी डायमंड थी। वो मेरा अब तक का सबसे बड़ा ऑर्डर था। मुझे पता है कि अगर मैंने आवाज़ न खोई होती तो मैं कॉन्ट्रैक्ट खो चुका होता, क्योंकि मुझे इस मामले की गलती जान, जान, गलत जानकारी थी। मैंने संयोग से ये सीखा कि दूसरे इंसान को बात करने देने से कितना लाभ होता है। दूसरे इंसान को बहुत बात करने देने से बिजनेस के साथ फैमिली मैटर्स में भी लाभ होता है। बारबारा विल्सन का अपनी बेटी लॉरी से रिश्ता खराब होता जा रहा था। लॉरी, जो एक शांत और संतुष्ट बच्ची थी, अब एक विद्रोही और बदतमीज किशोरी बनती जा रही थी। मिसेस विल्सन उसे उपदेश देती थी, धमकाती थी और सजा देती थी, पर कोई बेनिफिट नहीं हुआ। एक दिन मिसेस विल्सन ने हमारी क्लास में बताया, मैंने हार मान ली। लॉरी ने मेरी बात नहीं मानी और अपना काम अधूरा छोड़कर वो घर से बाहर अपनी दोस्त से मिलने चली गई। जब वो लौटी तो मैं उस पर दस हजार बार चिल्लाने वाली थी, पर मुझ में शक्ति नहीं थी। मैंने उसकी ओर देखा और दुख से कहा, क्यों लोरी, क्यों? लोरी ने मेरी हालत देखी और शांति से कहा, आप सच में जानना चाहती हो? मैंने हामी भरी और लॉरी ने शुरू से धीरे धीरे बताया। फिर वो खुल गई। मैंने कभी उसे सुना नहीं था। मैं हमेशा उसे बता रही थी कि ये करो वो करो। जब वो अपनी बातें, फीलिंग्स और आइडियाज बताना चाहती थी तो मैं ऑर्डर्स देने लगती थी। मुझे महसूस होने लगा कि उसे मेरी ज़रूरत थी, एक दबंग माँ के रूप में नहीं बल्कि एक विश्वस्त के रूप में।
बड़ी होते समय पैदा होने वाली परेशानियों के श्रोता के रूप में, और अब तक मैं हमेशा बोलती ही आ रही थी। अब मुझे सुनना चाहिए था। मैंने आज तक उसे कभी नहीं सुना था। उस समय से मैंने उसे हर बार बातें करने दी जब वो बोलना चाहती थी। वो बताती है कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है और हमारे रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो गए। अब वो मददगार इंसान है। न्यूयॉर्क के एक अखबार के फाइनेंस के पेज पर एक बड़ा इश्तिहार निकला जिसमें एक अनोखी क्षमता और अनुभव के इंसान की ज़रूरत थी। चार्ल्स टी क्लूबेसिस ने इस इश्तिहार का जवाब दिया और एक बॉक्स नंबर को अपना पत्र भेजा। कुछ दिनों बाद उन्हें पत्र द्वारा एक इंटरव्यू में बुलाया गया। कॉल करने से पहले उसने वॉल स्ट्रीट वॉल स्ट्रीट में घंटों उस आदमी के बारे में जानकारी खोजने में बिताया जिससे ये बिजनेस शुरू किया था। इस इंटरव्यू के दौरान उसने कहा, मुझे आपके जैसा रिकॉर्ड पसंद है। आपने 28 साल पहले सिर्फ एक डेस्क रूम और स्टेनोग्राफर के साथ शुरुआत की थी, क्या ये सही है? लगभग हर सफल इंसान अपने शुरुआती संघर्षों को याद करना चाहता है। ये इंसान कोई अपवाद, एक्सेप्शन नहीं था। उसने लंबे समय तक बताया कि कैसे उसने सिर्फ 450 डॉलर और एक मौलिक आइडिया के साथ शुरुआत की थी। उसने बताया कि उसने कैसे दूसरों के हतोत्साहन और परिहास का सामना किया, रविवार और छुट्टियों में भी काम किया, रोज 12 से 16 घंटे काम किए और अब उसने सारे बाधाओं पर विजय पा ली है। जब वॉल स्ट्रीट के सबसे इम्पोर्टेंट एग्जीक्यूटिव उसके पास सूचना और मार्गदर्शन के लिए आ रहे हैं, उसे ऐसे रिकॉर्ड पर गर्व था। उसे ऐसा करने का अधिकार था और उसे इस बारे में बात करना अच्छा लगता था। एंड में उसने मिस्टर क्लूबैसिस से उनके अनुभव, एक्सपीरियंस के बारे में सवाल पूछे और कहा, मुझे लगता है कि हम ऐसा ही आदमी खोज रहे हैं। मिस्टर क्लूबैसिस ने अपने होने वाले बॉस की उपलब्धियां खोजने के लिए कोशिश की थी। वो दूसरे इंसान और उसकी समस्याओं में रुचि दिखाते थे। उन्होंने दूसरे इंसान को बात करने के लिए प्रोत्साहित किया और काफी अच्छा इफेक्ट आ रहा, आया, छोड़ा गया। कैलिफोर्निया के साइक्रामेंट्स के रॉज जी बैल्टी को दूसरी समस्या थी। एक सेल्स पोजीशन के भावी कर्मचारी के रूप में उन्होंने सुना और ब्रैडली के फर्म में उन्हें नौकरी मिल गई। रॉय ने बताया, एक छोटी ब्रोकरेज फर्म होने के कारण हमारे पास हॉस्पिटल, मेडिकल इंश्योरेंस और पेंशन जैसी सुविधाएं नहीं थी। हर प्रतिनिधि एक स्वतंत्र एजेंट होता है। हम अपने प्रोस्पेक्ट्स के बारे में लीड भी नहीं देते क्योंकि हम उनके बारे में विज्ञापन नहीं निकाल सकते तब तक हमारे बड़े प्रतियोगी निकाल रहे हों।
रिचर्ड फ्रायर के पास वे एक्सपीरियंस थे जो हम इस पोजीशन के लिए चाहते थे और उनका इंटरव्यू हमारे असिस्टेंट ने लिया, जिसने इस जॉब की सारी नेगेटिव चीज़ों के बारे में बताया। हमारे ऑफिस आते समय वे हतोत्साहित लग रहे थे। मैंने बताया कि हमारी फर्म से जुड़ने का एक फ़ायदा है कि आप स्वतंत्र कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, स्वतंत्र कॉन्ट्रैक्टर हो जाते हैं और आप एक तरह से स्वरोजगार में रहते हैं। जैसे जैसे उन्होंने इन फायदों के बारे में मुझसे बात की, वे खुद ही उन नेगेटिव चीज़ों को अपनी बातों से हटाते रहे जो इंटरव्यू में आते समय उनके दिमाग में थी। कई बार ऐसा लगा मानो वे खुद से बातें कर रहे हों। जब वे हर बात पर विचार कर रहे थे, कई बार मेरी इच्छा हुई कि मैं उनकी बातों में खुद से कुछ जोड़ूं, लेकिन जैसे इंटरव्यू खत्म होने को आया, उन्होंने खुद को ही अपनी ओर से मना लिया था और वे हमारे फर्म में काम करने को तैयार हो गए थे। चूंकि मैं एक अच्छा श्रोता था और मैंने उससे अपने बातें करने दी थी, वे अपने दिमाग में दोनों पक्षों का मूल्यांकन कर पा रहे थे और वे एक पॉजिटिव निष्कर्ष पर आ गए जो उनके लिए खुद की तैयार की हुई चुनौती थी। हमने उन्हें नौकरी दे दी और वे विलक्षण प्रतिनिधि साबित हुए। हमारे दोस्त भी चाहेंगे कि हम अपनी सफलताओं, अपनी सक्सेस स्टोरीज के बारे में उन्हें बताने के बजाय उनकी सक्सेस स्टोरीज के बारे में खुद सुने। लॉ रैंडी फ्रांस के दार्शनिक ने कहा था, अगर आप दुश्मन चाहते हैं तो अपने दोस्तों से अच्छा कीजिए, अगर आप दोस्त चाहते हैं तो अपने दोस्तों को अच्छा करने दीजिए। ये सही क्यों है? क्योंकि जब हमारे दोस्त अच्छा करते हैं तो वे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट फील करते हैं, लेकिन जब हम अच्छा करते हैं तो उनमें से कुछ लोग छोटा और ईर्ष्या महसूस करते हैं। न्यूयॉर्क सिटी के मिड टाउन पर्सनल एजेंसी में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली प्लेसमेंट काउंसलिंग हेर्निस्ट थी। ये हमेशा से ऐसा नहीं था। इस एजेंसी में काम शुरुआत करने के कुछ महीनों तक हेनरी का एक भी दोस्त नहीं था। क्यों? क्योंकि हर दिन वो खुद द्वारा किए गए प्लेसमेंट, खोले गए अकाउंट्स और उनकी उपलब्धियों के बारे में डींग हाका करती थी। मैं अपने आप में अच्छी थी और मुझे इस पर गर्व था, उसने हमारे क्लास में बताया। लेकिन मेरी उपलब्धियों पर खुश होने के बजाय मेरे साथी खिंच जाते थे। मैं उन लोगों द्वारा पसंद किया जाना चाहती थी। मैं उन्हें सच में अपना दोस्त बनाना चाहती थी। इस कोर्स में दी गई सलाहों को सुनने के बाद मैंने अपने बारे में बातें करना बंद कर दिया और अपने फ्रेंड्स को सुनना ज़्यादा शुरू किया। उनके पास भी गर्व से बात करने के लिए चीज़ें थी और वे मेरी डींगे सुनने के बजाय अपने अचीवमेंट्स के बारे में बातें करना ज़्यादा चाहती थी।
अब जब भी मेरे पास बात करने के लिए समय होता है, मैं उन्हें अपनी खुशियां बांटने को कहती हूँ और अपने अचीवमेंट्स के बारे में तभी बताती हूँ जब वे पूछते हैं। तो इसके साथ चैप्टर सिक्स यहाँ पर एंड होता है और हमें मिलता है हमारा प्रिंसिपल सिक्स। प्रिंसिपल सिक्स, दूसरे इंसान को अपने बारे में ज्यादा बातें करने दें। चैप्टर सेवन, सहयोग कैसे पाएं। क्या आपको नहीं लगता कि आपका उस आइडिया में ज्यादा विश्वास होता है जिसे आपने खुद खोजा हो, बशर्ते उस आइडिया के जो आपको चांदी की तस्करी में पेश किया गया हो? अगर ऐसा है तो क्या दूसरों के मुंह में अपने आइडियाज ठूसना गलत निर्णय नहीं है? क्या ये ज्यादा समझदारीपूर्ण नहीं है कि आप सलाह दें और दूसरे इंसान को निष्कर्ष निकालने दें? फिलाडेल्फिया के अल्फ्रेड सेटजल्स, जो एक ऑटोमोबाइल शोरूम में सेल्स मैनेजर हैं और मेरे कोर्स के छात्र हैं, ने अपने आप को एक ऐसी परिस्थिति में पाया जहां उन्हें ऑटोमोबाइल सेल्समैन के एक हतोत्साहित और बिखरे ग्रुप में उत्साह पैदा करना था। एक सेल्स मीटिंग बुलाकर उन्होंने लोगों से पूछा कि वे बताएं कि उनसे उन लोगों की क्या अपेक्षाएं हैं। वे लोग जैसे जैसे बात करते रहे, एडोल्फ उन पर उसके आइडियाज लिखते गए। एक बोर्ड पर उनके आइडियाज लिखते गए। तब उन्होंने उन लोगों से कहा, मैं आप सभी को वे सारे गुण दूंगा जिनकी आपको मुझसे अपेक्षा है। अब मैं आपसे सुनना चाहता हूं कि मुझे भी आपसे अपेक्षा रखने का अधिकार है। जवाब तुरंत और तेजी से आने लगा। वफादारी, ईमानदारी, नेतृत्व, आशावाद, टीम वर्क, दिन भर में आठ घंटे का जोशीला काम। वो मीटिंग एक नए साहस, एक नई प्रेरणा के साथ खत्म हुई। एक सेल्स पर्सन ने दिन में 14 आवर्स काम करने का प्रण लिया। मिस्टर सेटसल ने मुझे बताया कि सेल्स में जबरदस्त इंक्रीमेंट हुए। लोगों ने मेरे साथ एक नैतिक समझौता किया, मिस्टर शेटजल्स ने कहा, और जब मैं उनसे उनमें अपना हिस्सा निभा रहा था, वे अपना हिस्सा निभाने को तैयार थे। उनकी इच्छाओं और अरमानों के बारे में उनसे बातें करना एक सही खुराक थी। किसी को अच्छा नहीं लगता कि उसे कुछ बेचा जा रहा हो या उसे कुछ करने को कहा जा रहा हो। हम ये फील करना चाहते हैं कि हम अपनी मर्जी से खरीद रहे हैं या अपने आइडियाज पर खुद से काम कर रहे हैं। हमें अच्छा लगता है कि हमसे हमारी इच्छाओं, अरमानों और विचारों के बारे में बातें की जाए।
यूजिन वेसन का मामला लीजिए। इस सच को सीखने से पहले वे हजारों डॉलर का बिजनेस में नुकसान उठा चुके थे। मिस्टर वेसन एक स्टूडियो के लिए स्केच बनाते थे जो स्टाइलिश और टेक्सटाइल निर्माताओं के लिए डिजाइनर बनता था। मिस्टर वेसन ने न्यूयॉर्क के एक शीर्ष के स्टाइलिस्ट को तीन साल तक हर हफ्ते कॉल किया था। उसने मुझसे मिलने से कभी इनकार नहीं किया, मिस्टर वेसन ने कहा, पर उसने कभी नहीं खरीदा। उसने मेरे स्केचों को हमेशा ध्यान से देखा और कहा, नहीं वेसन, मुझे नहीं लगता हमारी सोच आज मिलती है। 150 असफलताओं के बाद वेसन ने महसूस किया कि वे पागल होने के कगार पर हैं। इसलिए उन्होंने एक शाम ह्यूमन रिलेशंस के बारे में एक हफ्ते तक पढ़ने का फैसला किया ताकि नए आइडियाज और नए उत्साह को पैदा किया जा सके। उन्होंने नए तरीके अपनाने का फैसला किया। आर्टिस्ट के आधे बने किए आधे बने की कई स्केच को अपनी बाह में दबाकर वे खरीदने वाले के ऑफिस पहुंच गए। मैं आपसे एक छोटी सी मदद चाहता हूं, अगर आप करना चाहें तो, उन्होंने कहा। यहाँ कुछ आधे बने स्केच हैं, क्या आप बता सकते हैं कि मैं उन्हें किस तरह से पूरा करूं कि आप इनका इस्तेमाल कर सकें? खरीदने वाले ने बिना कुछ बोले उन स्केच को काफी देर तक देखा। अंत में उन्होंने कहा, वेसन, आप इन्हें कुछ दिनों तक मेरे पास छोड़ दीजिए, उनके बाद आकर देखिए। वेसन तीन दिन बाद लौटे और उनकी सलाहें ली। स्केच को वापस स्टूडियो ले गए और उन्हें खरीदने वाले के आइडियाज के हिसाब से पूरा किया। रिजल्ट, वे सारे के सारे एक्सेप्ट कर लिए गए। उसके बाद उस खरीदने वाले ने वेसन को दर्जनों और स्केच के ऑर्डर्स दिए जो खरीदने वाले के आइडियाज पर आधारित थे। मुझे पता चला अब तक मैं क्यों असफल रहा था, मिस्टर वेसन ने कहा। मैंने उससे वो खरीदवाना चाहा था जो मेरे हिसाब से उनकी जरूरत थी। फिर मैंने उन अपना तरीका बदल लिया। मैंने उससे उनके आइडियाज देने को कहा। इससे उसे लगा कि वो आइडियाज बना रहे थे और वो ऐसा कर भी रहे थे। मुझे उसे कुछ बेचना नहीं पड़ा, उसने खुद ही खरीद लिया। दूसरे इंसान को ये फील कराना कि आइडिया उसका है सिर्फ बिजनेस और पॉलिटिक्स में कारगर सिद्ध नहीं होता, बल्कि फैमिली जीवन में भी कारगर होता है। ओकलहामा के तुलसा ने तुलसा के पॉल एम डेविस ने अपनी क्लास में बताया कि उन्होंने कैसे इस प्रिंसिपल को आजमाया।
मेरे परिवार और मैंने अब तक के सबसे अच्छे साइट सीइंग वेकेशन ट्रिप का आनंद लिया। मेरा काफ़ी समय से गेटिसबर्ग में सिविल वॉर की युद्ध भूमि, डेफोडिल्स में इंडिपेंडेंस हॉल और अपने देश के राजधानी जैसे हिस्टोरिकल प्लेसेस को देखने का सपना था। वैसे फॉर्ज, टिम्स टाउन और विलियम्सबर्ग के पुनर्स्थापित कॉलोनियल विलेज भी मेरे लिस्ट में काफ़ी ऊपर थे। मार्च में मेरी वाइफ ने कहा कि गर्मी की छुट्टियों में उसका प्लान वेस्टर्न राज्यों, न्यू मैक्सिको के दर्शनीय स्थल, एरिजोना, कैलिफोर्निया और नवादा घूमने का है। उसे इस यात्रा की इच्छा सालों से थी, पर हम दोनों यात्राएं नहीं कर पाए थे। मेरी बेटी एनी ने जूनियर हाई स्कूल में यूएस के इतिहास में एक कोर्स पूरा किया था और वो उन घटनाओं में काफ़ी दिलचस्पी रखने लगी थी जिन्होंने हमारे देश का विकास किया था। मैंने उससे पूछा कि क्या वो अगली छुट्टियों में उन जगहों में घूमना चाहेगी जिसके बारे में उसने सीखा था। उसने कहा कि वो ज़रूर घूमना चाहेगी। दो दिनों बाद हम डिनर टेबल के चारों ओर बैठे। नैन्सी ने घोषणा की कि अगर हम सभी राजी हो जाएं तो हम गर्मी की छुट्टी पूर्वी राज्यों में मनाएंगे और ये ट्रिप एनी को पसंद आएगी और हम सभी के लिए काफ़ी रोमांचक होगी। इसी मनोविज्ञान का इस्तेमाल कर एक्सरे निर्माता ने अपने उपकरण ब्रुकलिन में एक सबसे बड़ा अस्पताल को बेचने के लिए लगाया। ये अस्पताल अपना निर्माण बढ़ा रहा था और इसमें अमेरिका के सबसे अच्छे एक्सरे मशीन्स लगाना चाहता था। डॉक्टर एल, जो एक्सरे विभाग के इंचार्ज थे, के पास सेल्स प्रतिनिधियों की बाढ़ आ गई थी, जो अपनी कंपनीज के इक्विपमेंट्स की तारीफ के पुल बांध रहे थे। एक निर्माता थोड़ा ज्यादा समझदार था। वो मनुष्य के स्वरूप के बारे में बाकी लोगों से ज्यादा जानता था। उसने कुछ इस तरह का पत्र लिखा। हमारी फैक्ट्री ने हाल में एक्सरे इक्विपमेंट्स की एक नई लाइन पूरी की है। इन मशीन्स की पहली शिपमेंट हमारे ऑफिस अभी-अभी पहुंची है। वो संपूर्ण नहीं है, हम ये जानते हैं और हम उन्हें बेहतर बनाना चाहते हैं। इसलिए हमें बहुत खुशी होगी अगर आप उन्हें देख सके और हमें वे आइडियाज़ दे सके जिसमें हम उन्हें आपके काम के ज़्यादा लायक बना सके। ये जानते हुए कि आप कितने बिजी हैं, मुझे आपकी सुविधा के हिसाब से अपनी कार भेजने में खुशी होगी। मुझे यह पत्र पाकर खुशी हुई, डॉक्टर एल ने कहा, जब वे इस घटना के बारे में क्लास में बता रहे थे। मुझे आश्चर्य और खुशी दोनों हुई। इससे पहले किसी एक्सरे निर्माता ने मुझसे सलाह नहीं मांगी थी।
इससे मुझे इम्पोर्टेंस फील होने लगा। उसके बाद से, इसके बाद के हफ्ते में हर रात मैं व्यस्त था, पर मैंने अपना डिनर स्थगित किया ताकि उस उस इक्विपमेंट को देख सकूं। उस पर मैंने जितना स्टडी किया, मुझे वो उतना ही पसंद आया। किसी ने भी मुझे ये बेचने की कोशिश नहीं की थी। मुझे लगा कि इस उपकरण को खरीदने का आइडिया मेरा था। मैं इसकी बेहतरीन क्वालिटी पर फिदा हो गया और मैंने इसे ईस्टलॉन्ग करके करने का आदेश दे दिया। रॉल्फ वॉल्ड्रो इमर्सन ने अपने लेख आत्मविश्वास में कहा है, हर जीनियस काम में हम अपने ठुकराए आइडियाज देखते हैं। वे एक अलग की गई विशालता के साथ हम तक वापस आते हैं। कर्नल एडवर्ड एम हाउस राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मामलों में काफी प्रभाव रखते थे, जबकि वुड्रो विल्सन का अधिकार व्हाइट हाउस में था। विल्सन गुप्त सलाहों के लिए कर्नल हाउस पर अपने कैबिनेट के सदस्यों से भी ज्यादा निर्भर करते थे। प्रेसिडेंट पर प्रभाव डालने में कर्नल ने कौन सा तरीका इस्तेमाल किया? सौभाग्य से हम जानते हैं, क्योंकि आर्थर डी हेल्डेंस ने यह तरीका हाउस को खुद बताया था और स्मिथ ने द सैटरडे इवनिंग पोस्ट के एक लेख में हाउस का उल्लेख किया था। प्रेसिडेंट से परिचय होने के बाद हाउस ने कहा, मैंने सीखा कि उनसे किसी आइडिया को मनवाने का तरीका ये है कि उनके दिमाग में आइडियाज का बीज बो दिया जाए ताकि वे खुद इसमें रुचि लेने लगे और इसके बारे में खुद सोचने लगे। पहली बार जब इसने काम किया तो ये मात्र संयोग था। मैं उनसे मिलने व्हाइट हाउस गया था और उनके सामने एक नीति रखी थी जो उन्हें पसंद नहीं आ रही थी, लेकिन कई दिनों बाद डिनर टेबल पर मुझे उन्हें मेरे आइडियाज को अपना बनाकर सुनते हुए खुशी हुई। क्या हाउस ने हस्तक्षेप करके कहा, ये आइडिया आपका नहीं है, ये मेरा है? ओ नहीं, हाउस ने ऐसा नहीं किया। उसने जैसा कुशल आदमी सॉरी उसके जैसा कुशल आदमी ऐसा कर ही नहीं सकता था। उन्हें परिणाम चाहिए थे, इसलिए उन्होंने विल्सन को महसूस करने दिया कि ये आइडिया उन्हीं का है। हाउस उसके भी एक कदम आगे गए। उन्होंने उस आइडिया के लिए विल्सन को सार्वजनिक रूप से श्रेय दिया, क्रेडिट दिया। याद रखिए कि हम जिस भी इंसान के संपर्क में आते हैं वो वुड्रो विल्सन की तरह ही इंसान है, इसलिए कर्नल हाउस का तरीका अपनाते हैं।
न्यू ब्रूसविक के सुंदर कैनेडियन प्रोविंस में एक इंसान ने ये तरीका मुझ पर आजमाया और मेरा संरक्षण पा लिया। मैं उस समय न्यू ब्रूसिंग में मछली मारने और नौका विहार का प्लान कर रहा था, इसलिए मैंने टूरिस्ट ब्यूरो को सूचना के लिए लिखा। मेरा नाम और पता मेलिंग लिस्ट में डाल दिया गया और जल्द ही मुझ पर कैंप्स और गाइड्स से पत्रे, पत्रों और बुकलेट्स और प्रिंटेड टेस्टिमोनियल की बौछार हो गई। मैं घबरा सा गया। मुझे पता नहीं था किसे पसंद करूं। तब एक कैंप के मालिक ने एक बुद्धिमानी भरी चीज की। उसने मुझे न्यूयॉर्क के उन लोगों के नाम और टेलीफोन नंबर्स दिए जो उनके कैंप्स में रुके थे और उसने मुझे इनवाइट किया कि मैं उन्हें फ़ोन करूं और खुद जान लूं कि उनके कैंप्स में क्या सुविधाएं हैं। मुझे जानकर आश्चर्य हुआ कि उनमें से एक इंसान को मैं जानता था। मैंने उसे फ़ोन किया, उसके अनुभव एक्सपीरियंसेस के बारे में जानकारी ली और कैंप्स को अपने आने की तारीख भेज दी। बाकी सारे लोग मुझे अपनी सर्विस बेचने की कोशिश कर पर अड़े हुए थे, पर एक ने मुझे ये अपने आप को बेचने दिया। वो संगठन जीत गया। 2500 साल पहले चाइना के संत लाओ त्यो ने जो कहा वो आज के पाठकों के काम आ सकता है। नदियां और समुद्र हजारों पहाड़ों की जलधाराओं को आत्मसात करते हैं क्योंकि वे उनसे नीचे होते हैं, इसलिए वे सारी धाराओं पर राज कर पाते हैं। इसलिए एक संत दूसरे के ऊपर होने की इच्छा से अपने आप को उनके नीचे डाल लेता है। हालांकि उनका स्थान लोगों से ऊपर होता है, पर वे लोग उसका वजन महसूस नहीं कर पाते। हालांकि उसका स्थान उस उनसे पहले आता है, पर वे इसका बुरा नहीं मानते। तो इसके साथ चैप्टर सेवन यहाँ पर एंड होता है एंड हमें मिलता है प्रिंसिपल सेवन। प्रिंसिपल सेवन, दूसरे इंसान को महसूस करने दीजिए कि आइडिया उसी का है। चैप्टर एट, एक फॉर्मूला जो आपके लिए चमत्कार कर देगा। न्यूयॉर्क के हैम्पस्टेड में सैम डल्सन अपनी पत्नी को बताते थे कि वे अपने बगीचे में घास पात साफ करते, खाद डालते और हफ्ते में दो बार घास काटते हुए काफी समय लगाते थे, पर वो बगीचा चार साल पहले से ज्यादा अच्छा नहीं दिखता था जब वे दोनों उस घर में घुसे थे। जाहिर है वो इन टीका टिप्पणियों के से काफी नाराज हो जाती थी और उनकी शाम बर्बाद हो जाती थी।
हमारा कोर्स करने के बाद मिस्टर डक्सन ने महसूस किया कि वे इन सालों में कितनी बड़ी मूर्खता कर रहे थे। उन्हें कभी ये ख्याल नहीं आया कि उनकी वाइफ को अपने काम में मजा आता था और अपने समर्पण भाव पर तारीफ उसे काफी पसंद आएगी। डिनर के बाद एक शाम उनकी वाइफ ने कहा कि वो कुछ खार पतवार साफ करना चाहती हैं और उनसे उन्हें आमंत्रित किया। उन्होंने पहले इनकार कर दिया, पर उन्होंने इस पर फिर से सोचा और बाहर गए और अपनी वाइफ की मदद करने लगे। उसे यह देखकर अच्छा लगा और दोनों मिलकर एक घंटे तक मीठी बातें करते हुए काम करते रहे। उसके बाद उन्होंने अपनी वाइफ की बगीचे में काम करने में काफी मदद की और उसे बगीचे की सुंदरता का श्रेय दिया और बताया कि वो कंक्रीट जैसे दिखने वाले जमीन पर कितना बेहतरीन काम कर रही थी। रिजल्ट दोनों के लिए एक खुशहाल जीवन, क्योंकि उन्होंने अपनी वाइफ के नजरिए से चीजों को देखना सीख लिया था, भले ही टॉपिक कोई लाइट सा ही था। अपनी book getting through the people में डॉक्टर गेराल्ड एस ने लिखा, बातचीत में आपसी सहयोग मिलता है जब आप सोचते हैं कि दूसरे इंसान के आइडियाज और फीलिंग्स आपके जितने ही ज़रूरी हैं। अगर आप बातचीत की शुरुआत दूसरे इंसान को बातचीत का लक्ष्य और दिशा देकर करें, आपको क्या कहना चाहिए वो इस बात से तय करें कि श्रोता के रूप में आप क्या सुनना चाहते हैं और उसे अपनी बात कहने के लिए प्रोत्साहित करें, तो उसे आपके आइडियाज के लिए खुला दिमाग रखने में आसानी होगी। मैंने अपने घर के पास पार्क में टहलने और घुड़सवारी का अक्सर आनंद लिया है। प्राचीन गौल के ट्यूटू की तरह मैं ओक के पेड़ की पूजा करता हूँ, इसलिए मुझे यह देखकर काफी तकलीफ होती है कि आग के कारण छोटे पेड़ और झाड़ियां तबाह हो जाते थे। ये आग असा असावधान सिगरेट पीने वाले के कारण लग, लग जाती थी। ये आग उन युवाओं द्वारा लगती थी जो पार्क में जाकर पेड़ के नीचे अंडे पकाने की कोशिश करते थे। कई बार ये आग इतनी भयानक होती थी कि अग्निशमन विभाग को बुलाना पड़ता था, फायर ब्रिगेड को बुलाना पड़ता था। पार्क के किनारे एक साइन बोर्ड लगा था जिसमें लिखा था कि आग लगाने वालों को जुर्माना और जेल हो सकती है, पर वो बोर्ड एक दूर स्थान में लगा था जहां उसे अपराधी कम ही देख पाते थे।
एक पुलिस वाले पर पार्क को देखने की जिम्मेदारी थी, पर वो अपने काम को गंभीरता से नहीं लेता था और आग हर मौसम में लगती जाती थी। एक बार मैं एक पुलिस वाले के पास गया और मैंने उसे बताया कि पार्क में आग फैल रही है और उसे फायर ब्रिगेड को खबर कर देनी होगी, पर उसने बेकार सा जवाब दिया कि ये उसका काम नहीं है क्योंकि यह उसके क्षेत्र की बात नहीं है। मैं घबराया था और मैं घुड़सवारी करते हुए गया और उस जगह की रक्षा के लिए मैंने खुद को एक कमेटी के रूप में नियुक्त कर लिया। शुरुआत में मैंने दूसरे इंसान के नज़रिए से चीज़ों को देखने की कोशिश की, कोशिश नहीं की। जब मैं पेड़ के नीचे आग लगते देखता था, मैं इतना दुखी हो जाता था कि सही चीज़ करने के बजाय गलत कर बैठता था। मैं लड़कों के पास जाता था, उन्हें चेतावनी देता था कि आग लगाने के लिए उन्हें जेल हो सकती है। उसने आदेश दे उस उनसे आदेश देने के अंदाज में बात करता था और अगर वे इनकार करते थे, मैं उन्हें गिरफ्तार करवाने की धमकी देता था। मैं दूसरे का नजरिया देखे बिना अपनी भड़ास निकाल दिया करता था। रिजल्ट, वे बात मानते थे, वे खिंच के साथ बात मानते थे। जब मैं पहाड़ के पार चला जाता था, वे वापस आग लगाते थे और पूरे पार्क को जलाने की इच्छा रखते थे। जैसे साल बीतते गए, मैं ह्यूमन रिलेशंस के बारे में सीखता गया, थोड़ी कुशलता सीखी और दूसरे इंसान के नज़रिए से चीज़ों को देखने का ढंग सीखा। तब आदेश देने के बजाय मैं आग के पास जाता था और कुछ इस तरह अपनी बातें करता था। लड़कों, मज़ा आ रहा है, आज शाम क्या पकने वाला है? जब मैं छोटा था, मुझे भी आग लगाना अच्छा लगता था, मुझे अभी भी अच्छा लगता है, पर तुम जानते हो कि ये ये यहाँ बहुत खतरनाक है। मुझे पता है तुम किसी का नुकसान नहीं करना चाहते, पर दूसरे लड़के इतने सावधान नहीं हैं। जब वे आएंगे और देखेंगे कि तुम लोगों ने आग लगाई है, तो वे भी आग लगाएंगे और घर जाते समय उसे नहीं बुझाएंगे और ये आग सूखे पत्तों में फैलकर पेड़ जला देंगी। अगर हम सावधान नहीं रहे तो यहाँ पेड़ नहीं बचेंगे। इस आग लगाने के कारण तुम जेल भी जा सकते हो। मैं दबाव नहीं बनाना चाहता और तुम्हारा मज़ा किरकिरा नहीं करना चाहता। मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम मज़े उठाओ, पर क्या तुम लोग इन सूखे पत्तों को आग से दूर रख सकते हो प्लीज़, और जाते समय इसे मिट्टी में ढक दोगे? जब अगली बार आनंद उठाना हो तो उस पहाड़ी पर बालू के गड्ढे में आग लगा सकते हो, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। धन्यवाद लड़कों, आनंद उठाओ, मजे करो।
इस तरह की बात ने कितना बदलाव ला दिया। इससे लड़कों को सहयोग करने की इच्छा हुई। कोई खिज नहीं, कोई गुस्सा नहीं, कोई बहस नहीं। उन्हें बात मानने के लिए आदेश नहीं दिया गया था। उन्हें अपनी प्रतिष्ठा बचाने का मौका मिला था। उन्हें अच्छा महसूस हुआ था क्योंकि मैंने इस स्थिति को उनके नजरिए का ख्याल रखते हुए संभाला था। जब निजी समस्याएं खड़ी हो रही हो तो दूसरे के नजरिए से चीजों को देखने से तनाव कम हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स के एलिजाबेथ नोवाको अपनी कार की पेमेंट में छह महीने देर हो चुकी थी। एक शुक्रवार उन्होंने कहा, मुझे एक बदतमीज आदमी का फोन आया जो मेरा अकाउंट संभाल रहा था और उसने कहा कि अगर मैं मंडे सुबह तक 122 डॉलर नहीं लेकर आई तो कंपनी मेरे खिलाफ कदम उठाएगी। मेरे पास सप्ताह के एंड में पैसे लाने का कोई तरीका नहीं था, इसलिए जब मंडे की सुबह मेरे पास फोन आया तो मुझे सबसे बुरे की आशा थी। परेशान होने के बजाय मैंने उसके नज़रिए से चीज़ें देखने की कोशिश की। मैंने उसे असुविधा देने के लिए माफ़ी मांगी और मैं सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली ग्राहक नहीं रही होंगी क्योंकि मैं पहले भी पेमेंट में देर कर चुकी हूँ। तुरंत उसके बात करने का तरीका बदल गया और उसने विश्वास दिलाया कि मैं सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली ग्राहक नहीं थी। उसने मुझे ऐसे कई एग्जाम्पल्स बताए जब कस्टमर्स ने उससे बदतमीजी से बात की थी और उससे झूठ बोला था और उससे बात करने से इनकार कर दिया था। मैंने कुछ नहीं कहा। मैंने उसकी बात सुनी और उसे अपनी भड़ास निकालने दी। तब बिना मेरी सलाह के उसने कहा कि अगर मैं पूरे पैसे न दे पाऊं तो कोई बात नहीं है। ये काफ़ी होगा अगर मैंने उसे महीने के अंत तक 20 डॉलर दिए और बाकी पैसे अपनी सुविधा के हिसाब से दे पाऊं। कल किसी को आग बुझाने या आपका प्रोडक्ट खरीदने और आपके पसंदीदा चैरिटी में पैसे देने के लिए कहने से पहले क्यों ना आप थोड़ी देर के लिए रुक जाएं और पूरी चीज़ को उनके नज़रिए से देखें। खुद से पूछें, वो ऐसा क्यों करना चाहेगा? माना कि ये समय लेगा, पर इससे आपके दुश्मन नहीं बनेंगे और आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे और इससे कम झगड़े होंगे। मैं किसी इंसान से साक्षात्कार करने से पहले उसके ऑफिस के सामने दो घंटे टहलना ज़्यादा पसंद करूंगा। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के डीन डॉन हम ने कहा, तब उसके ऑफ, ऑफिस में प्रवेश करूंगा इस आइडिया के साथ कि मैं उसे क्या कहने जा रहा हूं और इसके बारे में मेरी जानकारी के हिसाब से उसका क्या उत्तर होगा। ये इतना ज़रूरी है कि मैं इस पर जोर डालने के लिए इसे इटैलिक्स में दोहराए दोहराने जा रहा हूं।
मैं किसी इंसान से साक्षात्कार करने से पहले उसके ऑफिस के सामने दो घंटे टहलना ज़्यादा पसंद करूँगा, तब उसके ऑफिस में प्रवेश करूँगा, इस आइडिया के साथ कि मैं उसे क्या कहने जा रहा हूँ और इसके बारे में मेरी जानकारी के हिसाब से उसका क्या आंसर होगा। अगर इस बुक को पढ़ने के बाद आप सिर्फ एक चीज़ सीख लें, वो ये कि दूसरे इंसान के नज़रिए से कैसे चीज़ें पर सोचा जाए और अपने साथ-साथ दूसरों की आंखों से कैसे चीज़ों को देखा जाए, अगर आप सिर्फ ये एक चीज़ सीखते हैं तो ये आपके करियर का मील का पत्थर साबित होगी। और इसके साथ चैप्टर एट यहाँ एंड होता है, जिसके, जिससे हमें हमारा प्रिंसिपल एट मिलता है। प्रिंसिपल एट, दूसरे इंसान के नज़रिए से चीज़ों को ईमानदारी से देखें। चैप्टर नाइन, जो हर इंसान चाहता है। क्या आप ऐसा जादुई शब्द चाहेंगे जो बहस रोक सके, आपसी वैमनस्य खत्म कर दे, आपसी मित्रता बढ़ाए और दूसरे इंसान को ध्यान से सुनने के लिए प्रेरित करे? हाँ बिल्कुल, वो ये है। आप जैसा महसूस कर रहे हैं उसके लिए मैं आपको दोषी नहीं मानता। अगर आपकी जगह मैं होता तो मैं भी ऐसा ही महसूस करता। इस तरह का जवाब हद से भी ज्यादा गुस्सैल इंसान को भी शांत कर देगा। और आप इस बात को पूरी सच्चाई से कह सकते हैं, क्योंकि अगर आप दूसरे इंसान की जगह होते तो वैसा ही फील करते। अल कपोल का उदाहरण लीजिए। मान लीजिए कि आपको भी अल कपोल जैसा शरीर और दिमाग मिला होता। मान लीजिए आपको भी उसके जैसा वातावरण और अनुभव मिले होते, तब आप भी वही और वहां होते जहां वो था, क्योंकि वे वही चीजें जी क्योंकि ये वही चीजें थी जिन्होंने उसे वैसा बनाया। आप एक सांप नहीं हैं, इसका कारण सिर्फ यही है कि आपके माँ-बाप सांप नहीं थे। आप जो भी हैं उसके लिए आपको काफी कम श्रेय मिलता है। और याद रखिए, जो गुस्सैल, कट्टर, बदतमीज लोग आपके पास आते हैं उन्हें भी अपने जैसा होने के लिए बहुत कम श्रेय मिलता है। उन बेचारों के लिए खेद महसूस कीजिए, उन पर दया कीजिए, उनके साथ सहानुभूति रखिए। अपने आप से कहिए, वहां मैं ईश्वर की दया के कारण जाता हूँ।
खुद से मिलने वाले तीन चौथाई लोग सहानुभूति के लिए तरस रहे हैं। उन्हें वो दीजिए और बदले में प्यार पाइए। मैंने एक बार लिटिल वुमेन की ऑथर लॉइसा मे एल्कॉट के बारे में एक ब्रॉडकास्ट दिया था। स्वभावतः मैं जानता था कि वो मैसाचुसेट्स कॉन्सर्ट में रही थी और वहाँ अपनी बुक्स लिखी थी, पर बिना सोचे कि मैं क्या कह रहा हूँ, मैंने उनके न्यू हैम्पशायर के कॉन्कर्ड के पुराने घर जाने की बात कह दी। अगर मैंने न्यू हैम्पशायर सिर्फ एक बार कहा होता तो मुझे माफ़ी मिल गई होती, पर अफसोस मैंने इसे दो बार कह दिया। मुझ पर निंदा और चुभने वाले संदेश पत्रों और टेलीग्राम्स की बौछार हो गई और मेरा निर्दोष सिर घूमने लगा। कोई कई लोग काफी नाराज थे। कुछ इंसल्टिंग बातें इस तरह है। मैसाचुसेट्स के कॉन्कर्ड की एक कॉलोनियल महिला जो उस समय फिलाडेल्फिया में रह रही थी, उन्होंने मुझ पर आग ही बरसा दिया। अगर मैंने मिस ऑलकॉट को न्यू गुएना का नरभक्षी बताया होता तो भी वे उतना नाराज नहीं होती। पत्र पढ़ते समय मैंने खुद से कहा, भगवान का शुक्र है मेरी इससे शादी नहीं हुई। मेरा दिल किया कि मैं उसे लिखूं कि भले ही मुझसे ज्योग्राफी में गलती हुई है, पर उसके इस मिसबिहेवियर, उसके शिष्टाचार में ज़्यादा भारी गलती हुई है। वो तो मेरा शुरुआती वाक्य था। तब मैं अपनी आस्तीन चढ़ाकर उसे ये बताने वाला था कि मैं क्या फील करता हूँ, पर मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने खुद पर नियंत्रण रखा। मैंने फील किया कि कोई भी बेवकूफ़ ऐसा कर सकता है और कई बेवकूफ़ ऐसा करते भी हैं। मैं मूर्खों से बेहतर होना चाहता था, इसलिए मैंने उसकी दुश्मनी को दोस्ती में बदलने का फैसला किया। ये एक तरह की चुनौती थी, एक खेल की तरह, और मैं ये खेल खेलना चाहता था। मैंने खुद से कहा, अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं भी उसके जैसा ही फील करता। इसलिए मैंने उसके दृष्टिकोण से सहानुभूति रखने का फैसला किया। अगली बार जब मैं फिलाडेल्फिया गया, मैंने उससे फ़ोन किया। हमारी बातचीत कुछ इस प्रकार है। मी, मिसेस अमुक, आपने मुझे कुछ हफ्ते पहले एक लेटर लिखा था, उसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। शी, सभ्य, कल्चर्ड एंड वेल मैनर्ड अंदाज में, किन के साथ बात करने का मेरा सौभाग्य है? मी, मैं आपके लिए अजनबी हूँ। मेरा नाम Dale Carnegie है। मैंने कुछ हफ्ते पहले लॉइसा मॉय एल्कॉट पर एक ब्रॉडकास्ट दिया था जो आपने सुना था। मैंने माफ़ी के अयोग्य एक गलती करते हुए कहा था कि वो न्यू हैम्पशायर के कॉन्कर्ड में रहती थी। ये एक बेवकूफ़ी भरी गलती थी और मैं उसके लिए क्षमा मांगता हूँ। आपने मुझे लिखने के लिए वक्त निकाला, उसके लिए मैं आपका बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। शी, मुझे खेद है मिस्टर कार्नेगी कि मैंने ऐसा लिखा। मैंने आपा खो दिया था, मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ। मी, नहीं नहीं, आपको माफ़ी नहीं मांगनी चाहिए, मुझे मांगनी चाहिए। स्कूल का बच्चा भी वो गलती नहीं करता जो मैंने की थी। मैंने अगले रविवार को रेडियो पर माफ़ी मांगी और अब मैं आपसे निजी तौर पर पर्सनली माफ़ी मांगना चाहती। शी, मैं मैसाचुसेट्स के कॉन्कर्ड में पैदा हुई थी। मेरा परिवार वहाँ 200 सालों तक प्रसिद्ध रहा है और मैं अपनी ज़मीन पर बहुत गर्व करती हूँ। मुझे काफ़ी बुरा लगा जब आपने कहा कि मिस एल्कॉट न्यू हैम्पशायर में रहती हैं, पर मुझे अपने पत्र पर बहुत शर्मिंदगी है। मी, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जितना आपको बुरा लगा उससे दस गुना ज़्यादा मुझे बुरा लगा। मेरी गलती से मैसाचुसेट्स को चोट नहीं पहुंची, मुझे पहुंची। ये कभी कभार होता है कि आपके जैसे रुतबे और संस्कृति वाले लोग रेडियो पर बात करने वाले लोगों को लिखते हैं और मैं आशा करता हूँ कि जब भी मैं दोबारा गलती करूँ आप मुझे फिर से लिखें। शी, आपको पता है मुझे बहुत अच्छा लगा जिस तरह आपने अपने क्रिटिसिज्म को एक्सेप्ट किया। आप एक काफ़ी अच्छे इंसान होंगे। मैं आपको और भी जानना चाहूँगी। इसलिए क्योंकि मैंने माफ़ी मांगी और उसके नज़रिए के प्रति सहानुभूति दिखाई, उसने भी माफ़ी मांगी और मेरे नज़रिए के प्रति सहानुभूति दिखाई। मुझे उसका गुस्सा नियंत्रण करने का संतोष मिला, उसके अपमान के बदले उदारता दिखाने का संतोष मिला। उसे किसी नाली में कूद जाने के लिए बोलने से ज़्यादा मुझे इस बात से खुशी मिली कि मैंने उसको मित्र बना लिया। जो भी इंसान व्हाइट हाउस जाता है उसे ह्यूमन रिलेशंस में रोज कांटों का सामना करना पड़ता है। प्रेसिडेंट टॉफ्ट भी इसके एक्सेप्शन नहीं थे और उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से तेजाब भरी दुश्मनी को शांत करने का केमिकल वैल्यू देखा। अपनी बुक एथिक्स इन सर्विस में टॉफ्ट बताते हैं कि कैसे उन्होंने एक हताशी और महत्वाकांक्षी मां का गुस्सा शांत किया। वॉशिंगटन में एक महिला, टॉफ्ट ने लिखा, जिनके पति का पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस था, मेरे पास आई और अपने बेटे को एक पोजीशन दिलाने के लिए उसने छह हफ्तों तक मेहनत की। उसने कई सेनेटर्स और कांग्रेस के लोगों का साथ लिया और उनके साथ आई ताकि वे प्रभाव के साथ बोल सके। उस जगह के लिए किसी टेक्निकल क्वालिफिकेशन वाले इंसान की ज़रूरत थी और मैंने ब्यूरो की सलाह पर किसी और को अपॉइंट कर दिया। मुझे उस महिला से एक पत्र मिला जिसमें उसने कहा कि मैं एक एहसान फरामोश इंसान हूँ जिसने उसे एक खुश महिला नहीं बनने दिया, जो मेरे बाएं हाथ का खेल था।
वो शिकायत करती गई कि उसने स्टेट डेलीगेशन के साथ मेहनत की थी और वो एक एडमिनिस्ट्रेशन बिल के सारे वोट लेकर आई थी जिसमें मैं काफ़ी रुचि रखता था और वो मेरा पुरस्कार देने का ढंग था। जब आपको इस तरह का लेटर मिलता है तो सबसे पहले आप क्या सोचते हैं कि इस बदतमीज इंसान को कैसे करारा जवाब दिया जाए? तब आप एक जवाब लिख सकते हैं। अगर आप समझदार हैं तो उस लेटर को एक ड्रॉर में डालकर उस पर ताला लगा सकते हैं। दो दिनों के बाद उसे निकाल सकते हैं। इस तरह का जवाब देने में दो दिन की देरी लगनी भी चाहिए और जब इस इंटरवल के बाद उसे निकालते हैं तो आप इसे नहीं भेजते। यही काम मैंने किया। उसके बाद मैं बैठा और मैंने उसे एक विनम्र, पोलाइट तरीके से एक लेटर लिखा, ये बताते हुए कि मैं उन सिचुएशंस में एक माँ की हताशा को समझ सकता हूँ, पर ये अपॉइंटमेंट मेरे पसंद के हिसाब से नहीं हो सकती थी और मुझे किसी टेक्निकल क्वालिफिकेशंस वाले इंसान को चुनना था, इसलिए मुझे ब्यूरो की सलाह माननी पड़ी। मैंने आशा व्यक्त की कि उसका बेटा जिस पोजीशन में है उसमें वो अपनी माँ की आशाओं से ज़्यादा सफलता पाएगा। इसने उसे थोड़ा नरम किया और उसने मुझे पत्र लिखा कि उसे अपने शब्दों के लिए खेद है। लेकिन जिस नियुक्ति का मैंने निर्णय लिया था वो तुरंत नहीं हो सकता था और कुछ समय बाद मुझे एक पत्र मिला जो उसके पति की ओर से आया था, पर इसकी हैंडराइटिंग बाकी लेटर्स जैसी थी। मुझे ये सलाह दी गई थी कि इस मामले में हताशा के कारण उसे बिस्तर पर जाना पड़ा था और उसे बहुत गंभीर किस्म का कैंसर हो गया था। क्या मैं पहली नियुक्ति को हटाकर उसके बेटे को डालकर उसे खुश नहीं करना चाहूंगा? मुझे दूसरा पत्र लिखना पड़ा, इस बार उसके पति को, ये कहते हुए कि मेडिकल जांच गलत सिद्ध होगी और मैंने उसकी पत्नी की गंभीर बीमारियों में उसके साथ सहानुभूति व्यक्त की, लेकिन मेरे लिए पहली नियुक्ति को खारिज करना असंभव होगा। जिस इंसान को मैंने नियुक्त अपॉइंट किया था वो अपॉइंटमेंट पक्की हो गई और उस पत्र के मिलने के दो दिनों के अंदर हमने व्हाइट हाउस में एक संगीत प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। जिन दो लोगों ने मिसेस टॉफ्ट का स्वागत किया वो यही पति पत्नी थे। हालांकि पत्नी कुछ दिनों पहले तक मरने के नज़दीक वाली अवस्था में थी। जे मैग्नम ओक्लाहोमा के टुल्सा के एक एलिवेटर एस्केलेटर मेंटेनेंस कंपनी के प्रतिनिधि थे, जिसका टुल्सा के बड़े होटल्स के एस्केलेटर्स के साथ मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट था। होटल मैनेजर एस्केलेटर को दो घंटे से ज़्यादा समय के लिए बंद नहीं करना चाहता था, क्योंकि वो होटल के मेहमानों के लिए परेशानी नहीं पैदा करना चाहता था।
मरम्मत में आठ घंटों से ज़्यादा समय लगने वाला था और उसकी कंपनी के पास होटल की सुविधा के लिए एक स्पेशलाइज्ड क्वालिफाइड मैकेनिक नहीं था। जब मिस्टर मैग्नम इस काम के लिए एक टॉप फ्लाइट मैकेनिक का इंतज़ाम कर पाए, उन्होंने होटल मैनेजर को फ़ोन किया और उससे ज़रूरी समय देने के लिए बहस करने के बजाय ये कहा, रिक, मुझे पता है कि आपका होटल काफ़ी बिजी है और आप एस्केलेटर से एस्केलेटर को कम से कम समय के लिए बंद रखना चाहोगे। मैं आपकी प्रॉब्लम समझता हूँ और हम आपकी सुविधा के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें करना चाहते हैं, लेकिन सिचुएशन को समझते हुए पता लगता है कि अगर हम अभी काम पूरा नहीं करेंगे तो ज़्यादा नुकसान होगा, जिससे लंबे समय तक उसे बंद करना पड़ेगा। मैं जानता हूँ कि आप अपने गेस्ट्स के लिए कई दिनों तक प्रॉब्लम्स नहीं पैदा करना चाहोगे। मैनेजर को मानना पड़ा कि आठ घंटों के लिए एस्केलेटर का बंद होना कई दिनों के लिए बंद होने से ज़्यादा अच्छा ऑप्शन था। अपने गेस्ट को खुश करने की मैनेजर की इच्छा से सहानुभूति रखकर मिस्टर मैग्नम ने काफ़ी आसानी से मैनेजर की सोच को अपने अनुसार बिना झगड़े ढाल लिया। जॉयस नॉरिस, जो मिसूरी के सेंट लुइस में एक पियानो टीचर हैं, ने हमें बताया कि उन्होंने एक ऐसी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जो पियानो टीचर को अक्सर यंग लड़कियों के साथ होती है। बॉबिट की उंगलियों के नाखून बहुत ज़्यादा लंबे थे, जिसे पियानो सीखना हो उसके लिए ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मिसेस नॉरिस ने बताया, मुझे पता था कि उसके नाखून उसकी पियानो अच्छी तरह से बजाने की इच्छा में बाधक होंगे। उसकी पढ़ाई शुरू होने के पहले होने वाली बातचीत में मैंने नाखूनों के बारे में कुछ नहीं कहा। मैं उसे सीखने से हतोत्साहित नहीं करना चाहती थी और मुझे ये भी लगता था कि वो इन चीज़ों को खोना नहीं चाहेंगी जिस पर उसे गर्व है और जिसे आकर्षक बनाने के लिए उसने मेडिक्योर करवाकर अपने नेल्स को बहुत ज़्यादा ब्यूटिफाई किया था और उस पर काफ़ी मेहनत की थी। उसके पहले पाठ के बाद जब मुझे लगा कि अभी समय सही है, मैंने कहा, बॉबेट, तुम्हारे हाथ और नेल्स काफ़ी अट्रैक्टिव हैं। अगर तुम अपनी क्षमता और इच्छाओं जितना अच्छा पियानो बजाना चाहती हो तो तुम्हें इन नेल्स को थोड़ा ट्रिम करने से कितनी आसानी होगी तुम सोच भी नहीं सकती। इसके बारे में सोचना ठीक है? उसने ऐसा फेस बनाया जो काफ़ी नेगेटिव था। मैंने उसकी मॉम से भी इस बारे में बात की और बताया कि उसके नेल्स कितने सुंदर हैं। फिर से नेगेटिव प्रतिक्रिया आई। ये क्लियर था कि बॉबिट के सुंदर नेल्स उसके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट थे।
अगले वीक बॉबिट अपने दूसरे पार्ट के लिए लौटी। मुझे देखकर शॉकिंग लगा कि उसकी नेल्स ट्रिम्ड थे। मैंने उसकी तारीफ की और इस सैक्रिफाइस के लिए उसकी पीठ थपथपाई, उसे काफ़ी अप्रिशिएट किया। मैंने उसकी माँ को भी बॉबिट के नेल्स कटवाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए thanks किया। क्या मिसेस नॉरिस ने बॉबिट को धमकाया? क्या उन्होंने कहा कि वो लंबे नेल्स वाली लड़की को नहीं पढ़ाएंगी? नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने बॉबिट को बताया कि उसके नेल्स सुंदर हैं और उन्हें ट्रिम, उन्हें काटना त्याग के, उन्हें ट्रिम करना सैक्रिफाइस की तरह होगा। उनका मतलब था, मैं तुम्हारे साथ सहानुभूति रखती हूँ। मुझे पता है ये आसान नहीं होगा, पर तुम्हारे म्यूजिक के डेवलपमेंट में इससे फायदा होगा। डॉक्टर आर्थर आई गेट्स ने अपनी शानदार बुक एजुकेशनल साइकोलॉजी में कहा है, पूरे वर्ल्ड में मनुष्य सहानुभूति खोजता है। बच्चा अपनी चोट दिखाना चाहता है और कभी खुद पर खरोंच लगा देता है ताकि सहानुभूति पा सके। इसी लक्ष्य के साथ अडल्ट्स भी अपनी चोट दिखाते हैं, अपनी एक्सीडेंट्स, बीमारियों, प्रॉब्लम्स के बारे में बताते हैं, खासकर अपने सर्जिकल ऑपरेशंस की जानकारी देते हैं। रियल या इमेजिनरी मिसफॉर्च्यून्स के लिए, दुर्घटनाओं के लिए खुद से हमदर्दी, सेल्फ पिटी पूरी दुनिया में होने वाली चीज़ है। इसलिए अगर आप दूसरों को अपनी सोच में ढालना चाहते हैं तो इस चीज़ का अभ्यास कीजिए। और इसके साथ चैप्टर नाइन यहाँ पर एंड होता है, जिसे हमें मिलता है प्रिंसिपल नाइन। दूसरे इंसान के आइडियाज और इच्छाओं के प्रति सहानुभूति रखिए। चैप्टर टेन, एक अपील जिसे सभी पसंद करते हैं। मेरा पालन पोषण मिसूरी के जेम्स काउंटी में हुआ था और मैं कियार्नी में जेम्स फार्म गया हुआ था, जहां जेम्स जेम्स के बेटे रहते थे। उनकी पत्नी ने मुझे कहानियां सुनाई कि कैसे जेम्स ट्रेन और बैंक लूटते थे और वे पैसे आसपास के किसानों को दे देते थे ताकि वे कर्ज चुका सकें। जेस जेम्स अपने आप को आदर्शवादी समझते थे, ठीक वैसे ही जैसे Dutch Schultz, True Gun Crowley, Al Capone और पीढ़ियों के बाद कई गुनाहों के गॉडफादर अपने आप को समझते थे। सच बात तो ये है कि आप जितने भी लोगों से मिलेंगे वे अपने बारे में अच्छा सोचते हैं और अपने आप को निस्वार्थी और अच्छा समझते हैं।
जे पी आर पॉन्ट मॉर्गन ने अपने एक विश्लेषण में देखा कि कोई भी इंसान दो कारणों को कोई चीज, दो कारणों से कोई चीज करता है, या तो वो अच्छा लगता है या फिर वास्तविक है। इस इंसान खुद ही, वो इंसान खुद ही वो वास्तविक वजह खोज लेगा। आपको उस पर जोर डालने की जरूरत नहीं है, पर हम सभी दिल से आदर्शवादी होने के कारण उन वजहों के बारे में सोचना चाहते हैं जो अच्छे लगते हैं। इसलिए लोगों को बदलने के लिए उनकी अच्छी वजहों को अपील करना चाहिए। क्या ये इतना आदर्शवादी है कि बिजनेस में काम नहीं कर सकता? देखते हैं। पेंसिल्वेनिया के ग्लेनॉर्डन के फरेर मिशोल कंपनी के हैमिल्टन जे फर्लेल का मामला लेते हैं। मिस्टर फर्लेल का एक गुस्सैल किराएदार था जो छोड़ने की धमकी दे रहा था। उस किराएदार की लीज चार महीने और बची थी, तब भी उसने नोटिस दे दी कि वो जल्दी ही छोड़ना चाहता है। ये लोग मेरे घर में पूरे <clears throat> पूरे जाड़े में रहते थे, साल के सबसे महंगे हिस्से में। मिस्टर फॉर्लेल ने क्लास में कहानी बताई और मुझे पता था कि पतझड़ के बाद उस अपार्टमेंट को किराए पर लगाना मुश्किल होगा। मुझे वो सारा किराया बर्बाद होता दिखा और मुझे बड़ा गुस्सा आया। अब सामान्यतः मैं उस किराएदार के पास जाता और उसे लीज दोबारा पढ़ने के लिए कहता। मैं इस बात पर ध्यान दिलाता कि अगर वो जाता है तो उसे बचा हुआ किराया देना पड़ेगा और मैं वो किराया ले सकता हूँ। लेकिन झगड़ा करने और ड्रामा करने के बजाय मैंने दूसरे तरीके आजमाने का फैसला किया। इसलिए मैंने इस तरह शुरुआत की। मिस्टर डॉ, मैंने कहा, मैंने आपकी कहानी सुनी है और मुझे अभी भी नहीं लगता कि आप जाना चाहते हैं। किराए के कारोबार में सालों गुजरने के बाद मनुष्य के स्वभाव के बारे मैंने कुछ सीखा और आपको देखते ही मुझे लगा था कि आप अपनी बात के पक्के हैं। सच तो ये है कि मैं इस पर शर्त लगाने के लिए भी तैयार हूँ। अब मेरी ये गुजारिश है कि अपने निर्णय को टेबल पर रखिए और कुछ दिन और सोचिए। अगर आप मेरे पास आज से महीने की पहली तारीख के बीच आते हैं, जब आपका किराया बचा हुआ है और मुझे बताते हैं कि आप छोड़ना चाहते हैं, तो मैं वचन देता हूँ कि मैं आपका निर्णय स्वीकार कर लूँगा, आपको जाने दूंगा और मान लूंगा कि मेरी आपके बारे में सोच गलत थी। पर मुझे अभी भी लगता है कि आप अपनी बात के पक्के हैं और आप अपने कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करेंगे, क्योंकि आखिरकार हम या तो इंसान हैं या बंदर, विकल्प हमारे बीच ही है।
फिर जब नया महीना आया तो वे सज्जन आए और उन्होंने अपना पूरा किराया दिया। उन्होंने अपनी वाइफ से इस बारे में बात की, ऐसा उन्होंने कहा और रुकने का फैसला किया। उनका निष्कर्ष था कि रुक जाना ही सम्मान की बात होगी। जब स्वर्गीय लॉर्ड नॉर्थ क्लीफ ने पाया कि एक अखबार उनकी एक फोटो इस्तेमाल कर रहा था जो उन्हें पसंद नहीं थी, उन्होंने एक पत्र लिखा, पर क्या उन्होंने कहा, कृपया मेरी वह फोटो प्रकाशित न करें, मुझे ये पसंद नहीं है? नहीं, उन्होंने उसकी नैतिक प्रेरणा को अपील किया। उन्होंने उसके उस सम्मान और प्रेम को अपोल, अपील किया जो हमें अपनी माओ के लिए होता है। उन्होंने लिखा, कृपया मेरी उस तस्वीर को दोबारा प्रकाशित न करें, मेरी माँ को ये पसंद नहीं है। जब जॉन डी जूनियर चाहते थे कि अखबारों की फोटोग्राफ्स उनके बच्चों की तस्वीरें नहीं खींचें, तब उन्होंने भी नैतिक प्रेरणा को अपील किया। उन्होंने ये नहीं कहा, मैं वे तस्वीरें प्रकाशित होने देना नहीं चाहता। नहीं, उन्होंने उन फोटोग्राफ्स की उस इच्छा को अपील किया जो हम सब में होती है और जो हमें बच्चों का नुकसान करने से रोकती है। उन्होंने कहा, भाइयों, आपको पता है इस बारे में आप में से कई लोगों के अपने बच्चे हैं और आप जानते हैं कि छोटे बच्चों के लिए इतनी पब्लिसिटी अच्छी नहीं होती। जब सॉयरस कार्टिस मायने का एक गरीब लड़का अपनी धूम मचाने वाला कैरियर शुरू कर रहा था, जो उसे द सैटर्स इवनिंग पोस्ट और लेडीज होम जर्नल के मालिक के रूप में कई मिलियन डॉलर की संपत्ति देने वाला था, तब उसके पास अपने कॉन्ट्रीब्यूशंस को देने के लिए वे पैसे नहीं थे जो अन्य पत्रिकाओं के पास थे। वो सिर्फ पैसे से अच्छे लेखों और आमंत्रित नहीं कर सकता था। उदाहरण के तौर पर उसने Louisa May Alcott Little Women की अमीर लेखिकाओं को लिखने के लिए मनाया, तब वे प्रसिद्ध के प्रसिद्धि के शिखर पर थीं और उन्होंने ये काम सौ डॉलर का चेक भेजकर किया, पर ये चेक उनके लिए नहीं था, उनके पसंदीदा चैरिटी के लिए था। कई संशयवादी लोग कहेंगे, ओ, इस तरह की चीजें नॉर्थक्लिफ या रॉकफेलर या एक भावुक लेखिका के लिए सही है, पर क्या आप ये तरीका उन कठोर लोगों के साथ आजमा सकते हैं जिनसे मुझे बिल लेना पड़ता है?
आप सही हो सकते हैं। कोई भी चीज़ हर मामले में काम नहीं कर सकती और कोई भी चीज़ सारे लोगों के साथ काम नहीं कर सकती। अगर आप अभी पाने वाले परिणामों से संतुष्ट हैं, तब बदलने की क्या ज़रूरत है? अगर आप संतुष्ट नहीं हैं, तब क्यों ना ट्राई करें? किसी भी हाल में आपको हमारे भूतपूर्व छात्र जेम्स एल थॉमस के द्वारा बताई गई ये कहानी ज़रूर पसंद आएगी। एक ऑटोमोबाइल कंपनी में छह कस्टमर्स ने सर्विस का बिल देने से मना कर दिया। किसी भी कस्टमर ने पूरे बिल को गलत नहीं कहा। उनका मानना था कि कोई एक चार्ज गलत था। हर मामले में कस्टमर्स ने किए गए काम के लिए हस्ताक्षर किया था, इसलिए कंपनी जानती थी कि ये सही था और उसने ऐसा कहा भी। ये उनकी पहली गलती थी। यहाँ वे कदम हैं जो क्रेडिट विभाग के लोग बचे हुए बिल की पेमेंट लेने के लिए उठाते हैं। आपको लगता है वे सफल होते हैं? नंबर वन, उन्होंने हर कस्टमर्स को कॉल किया और उसे मुंह पर बताया कि वे एक बचे हुए बिल को लेने आए हैं। नंबर टू, उन्होंने ये क्लियर बताया कि कंपनी पूरी तरह से सही है, इसलिए ग्राहक पूरी तरह गलत हैं। नंबर थ्री, उन्होंने ये बताया कि कंपनी ऑटोमोबाइल के बारे में उनसे ज़्यादा जानती है, तो बहस किस बात की थी। And lastly number four, number four, परिणाम, वे बहस करने लगे। क्या उनमें से किसी भी तरीके ने ग्राहक को मनाया और हिसाब बराबर किया? आप खुद ही इसका जवाब दे सकते हैं। इस मामले में क्रेडिट मैनेजर एक लीगल टैलेंट के साथ झगड़ा करने ही वाला था, जब सौभाग्य से मामला जनरल मैनेजर के पास आया। मैनेजर ने सभी बकाया राशि वाले क्लाइंट की खोजबीन की और पाया कि वे सभी पहले समय पर बिल देते आए हैं। इसका मतलब यहाँ कुछ गड़बड़ थी। पेमेंट्स लेने के मामले में कुछ बड़ी गड़बड़ थी, इसलिए उन्होंने जेम्स एल थॉमस को बुलाया और बिना पेमेंट वाले अकाउंट्स को जमा करने के लिए कहा। यहाँ उन्हीं के शब्दों में वे कदम हैं जो मिस्टर थॉमस ने उठाए। नंबर वन, मैं हर एक कस्टमर के पास लंबे समय से पड़े बिल की पेमेंट लेने गया था, एक ऐसा बिल जो हमारी जानकारी में बिल्कुल सही था। मैंने कहा कि मैं ये जानना चाहता हूँ कि कंपनी ने क्या सही किया और कौन सी गलती की। नंबर टू, मैं इस बारे में क्लियर था कि जब तक मैं कस्टमर की कहानी न सुन लूँ तब तक उनसे असहमति नहीं बनाऊंगा। मैंने बताया कि कंपनी ने ऐसा कोई दावा नहीं किया कि उनसे गलती नहीं हो सकती।
थर्ड, मैंने कहा मैं सिर्फ उनकी कार में रुचि रखता हूँ और ये कि वो अपनी कार के बारे में बाकियों से ज़्यादा जानता है और उसे इस विषय पर अधिकार है। फोर्थ, मैंने उससे बात करने दी। मैंने उसकी बात पूरी दिलचस्पी और सहानुभूति से सुनी जिसकी उसे आशा थी। मैंने उसकी नैतिक भावनाओं को अपील किया। फिफ्थ, अंत में जब क्लाइंट एक समझदारी वाले मूड में हो तब मैं सारी चीज़ें उनकी न्यायप्रियता के सामने रखता। मैं उसकी उदारता को अपील करता। पहली, मैंने कहा मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस मामले को ठीक से निपटाया नहीं गया है, आपको असुविधा हुई है और आपको हमारे प्रतिनिधियों ने परेशान और तंग किया है। ये कभी नहीं होना चाहिए था। मुझे खेद है और कंपनी के प्रतिनिधि होने के नाते मैं माफ़ी माँगता हूँ। मैं आपके पक्ष की बातें बैठकर सुन रहा था और मैं आपकी न्यायप्रियता और धैर्य से प्रभावित हुआ। अब चूंकि आप न्यायप्रिय और धीरजवान हैं, मैं आपसे अपने लिए कुछ चाहता हूँ। ये ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। यहाँ आपका बिल है। मैं जानता हूँ कि आपसे इससे संभालने के लिए कहना बिल्कुल सुरक्षित है, क्योंकि आप वैसा ही करेंगे मानो आप मेरी कंपनी के प्रेसिडेंट हैं। मैं सब कुछ छाप कर छोड़ रहा हूँ, मैं सब कुछ आप पर छोड़ रहा हूँ, आप जैसा कहेंगे वैसा होगा। क्या उसने बिल के पैसे दिए? उसने ऐसा किया और उसे इससे काफ़ी आनंद भी आया। बिल की मात्रा 150 से 400 डॉलर के बीच थी, पर क्या कस्टमर ने इसे पूरा जमा किया? हाँ, एक ने किया, लेकिन एक ने बिल का एक भी पैसा देने से इनकार कर दिया, लेकिन बाकी पांचों ने अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा पैसे दिए। अब इस पूरे मामले का सबसे अच्छा हिस्सा आता है। हमने उन छह कस्टमर्स को अगले दो सालों के अंदर नई कार्स दी। अनुभव ने मुझे सिखाया है, मिस्टर थॉमस कहते हैं, कि जब कस्टमर के बारे में कोई जानकारी न मिले तो ठोस आधार पर यह माना जा सकता है कि वो सच्चा, ईमानदार, सच बोलने वाला और बिल के पैसे देने के लिए इच्छुक है। अगर उसे ये समझाया जाए कि चार्ज सही है, इसे दूसरी तरह से और ज़्यादा स्पष्ट तरीके से बोले बोले तो लोग ईमानदार हैं और अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहते हैं। इस नियम के एक्सेप्शन काफ़ी कम हैं और मुझे विश्वास है कि जो लोग जिम्मेदारी से कतराते कतराना चाहते हैं वे भी अच्छी प्रतिक्रिया देंगे अगर आप उन्हें ये फील कराएं कि आप ईमानदार, सच्चे और न्यायप्रिय हैं। तो इसके साथ चैप्टर टेन यहाँ पर एंड होता है एंड हमें प्रिंसिपल टेन मिलता है। प्रिंसिपल टेन, लोगों की नैतिक भावनाओं को अपील करें।
चैप्टर 11। ये काम फिल्में करती हैं, टीवी करता है, इसे आप क्यों नहीं करते? कई साल पहले फिलाडेल्फिया इवनिंग बुलेटिन को एक खतरनाक विस्परिंग कैंपेन द्वारा बदनाम किया जा रहा था। एक घटिया अफवाह फैलाई जा रही थी। एडवर्टाइजर को बताया जा रहा था कि अखबार अब पाठकों में लोकप्रिय नहीं रहे क्योंकि इनमें समाचार कम और एडवर्टीजमेंट ज़्यादा होते हैं। तुरंत कदम लेना ज़रूरी था। इस गपबाजी को खत्म करना था। लेकिन कैसे? ये इस तरह किया गया। बुलेटिन ने अपने नियमित एडिशन से किसी एक औसत दिन की सारी पढ़ने वाली सामग्री ली, इसे क्लासिफाइड किया और इसे एक किताब के रूप में प्रकाशित कर दिया। ये किताब वन डे कहलाई। इसमें 307 पेज थे और ये एक हार्ड कवर वाली बुक थी, लेकिन तब भी बुलेटिन ने एक दिन के सारे समाचार और फीचर सामग्री ली और इसे बेच दिया, कई डॉलर में नहीं बल्कि कुछ सेंट्स में। इस बुक की छपाई ने इस बात को नाटकीय अंदाज में पेश किया कि बुलेटिन के प्रचुर मात्रा में दिलचस्प पाठन सामग्री आती है। इसने तथ्यों को आंकड़ों और बातों से ज़्यादा जीवंत तरीके से, ज़्यादा रुचिकर अंदाज में, ज़्यादा प्रभावशाली तरीके से पेश किया। ये नाटकीय तरीकों का ज़माना है। सिर्फ सच बताने से काम नहीं चलता। सच को जीवंत, दिलचस्प और नाटकीय बनाना पड़ता है। आपको शोमैन के गुण दिखाने होंगे। ये काम फिल्में करती हैं, टेलीविजन्स करता है और आपको भी करनी चाहिए अगर आप ध्यान अट्रैक्ट करना चाहते हो तो। विंडो डिस्प्ले के खिलाड़ी नाटकीयता की शक्ति जानते हैं। उदाहरण के तौर पर चूहों के जहर के निर्माताओं ने अपने डील डीलरों को डीलरों के लिए एक विंडो डिस्प्ले किया जिसमें दो जिंदा चूहे शामिल थे। जिस वीक चूहे दिखाए गए, सेल सामान्य से पाँच गुना ज़्यादा हुई। टेलीविज़न कमर्शियल्स में प्रोडक्ट को बेचने के लिए नाटकीय तरीकों से उदाहरण भरे रहते हैं। एक शाम अपने टीवी के सामने बैठ जाइए और ध्यान से देखिए कि एडवर्टाइजर अपने प्रेस प्रेजेंटेशन में क्या करते हैं। आप देखेंगे कि एक एंडाडिस दवा कैसे एक टेस्ट ट्यूब में एडिस का रंग बदलती है, जबकि उसका प्रतियोगी ऐसा नहीं करता है। कैसे साबुन या डिटर्जेंट का एक ब्रांड एक गंदे शर्ट को साफ कर डालता है, जबकि दूसरा ब्रांड इसे ग्रे छोड़ देता है।
आप एक कार को मोड़ों पर आप एक कार को मोड़ों पर सफाई से मुड़ती देखेंगे, जो सिर्फ बताए जाने के से कहीं अच्छा है। खुश चेहरे कई प्रोडक्ट से मिलने वाली संतुष्टि दिखाएंगे। ये सभी दर्शकों के भले के लिए बिकने वाली चीज़ के फायदों को नाटकीय बनाते हैं, इस कारण लोग उन्हें खरीदते हैं। आप बिजनेस या अपनी ज़िंदगी के किसी और हिस्से में अपने आइडियाज़ को नाटकीय बना सकते हैं। ये आसान है। जिम येमेंस, जो वर्जीनिया के रिचमंड में एनसीआर कंपनी के लिए सामान बेचते हैं, ने हमें बताया कि कैसे उन्होंने नाटकीय अंदाज दिखाकर सेल को सफल बनाया। पिछले वीक मैं पड़ोस के किराना स्टोर में गया और मैंने देखा कि check out counter sorry checkout counter पर इस्तेमाल होने वाले कैश रजिस्टर बहुत पुराने फैशन के थे। मैं मालिक के पास गया और मैंने कहा, जब भी कोई कस्टमर आपकी लाइन में होकर गुजरता है तो आप कैसे फेंक रहे हो तो आप पैसे फेंक रहे होते हैं। ये कहकर मैंने कुछ सिक्के फर्श पर फेंक दिए। वो तुरंत ध्यान देने लगा। मेरे शब्द उसके लिए दिलचस्प हो सकते थे, पर सिक्कों की आवाज़ ने उसे रोक दिया। फिर मैं उससे पुरानी सारी मशीन्स को बदलने का ऑर्डर ले पाया। ये घर में भी काम करता है। जब पुराने ज़माने में प्रेमी अपने प्रेम का इजहार करते थे, तब क्या वे सिर्फ प्रेम भरे शब्दों का इस्तेमाल करते थे? नहीं, वे घुटनों पर आ जाते थे। इससे पता चलता था कि वे अपने शब्दों के बारे में गंभीर हैं, सीरियस हैं। अब हम घुटनों पर नहीं आते, पर प्रेम का निवेदन करते समय मीन्स प्रपोज करते टाइम रोमांटिक एनवायरनमेंट ज़रूर बनाते हैं। नाटकीय अंदाज बच्चों के साथ भी काम करता है। अलाबामा के बर्मिंघम के जेबी फंट ने इस बात से परेशानी हो रही को इस बात से परेशानी हो रही थी कि कैसे अपने पाँच साल के बच्चे और तीन साल की बच्ची से खिलौने उठवाएं, इसलिए उन्होंने एक ट्रेन बनाई। जोई अपनी ट्राईसाइकिल पर इसका इंजीनियरिंग पर इसका इंजीनियर था कैप्टन कासे कोल्स। जैनेट का डिब्बा उससे जुड़ा था और शाम में उसने काबूस उसका डिब्बा पर सारा कोयला लाद दिया और तब कूद पड़ी जब उसका भाई पूरे कमरे में गाड़ी चला रहा हो। इस तरह सारा कमरा खाली हो गया बिना लेक्चर, बहस और धमकी के। इंडियाना के मिशावाका की मेरी कैथरीन मुल्क को काम में कुछ दिक्कतें आ रही थी और उसने तय किया कि बॉस से बात करेंगी।
मंडे मॉर्निंग को उसने एक अपॉइंटमेंट का निवेदन किया, पर उसे बताया गया कि वे बहुत बिजी हैं और उसे सेक्रेटरी से हफ्ते हफ्ते भर बाद में अपॉइंटमेंट लेना चाहिए। सेक्रेटरी ने कहा कि बॉस का स्केड्यूल बहुत बिजी है, फिर भी वो कोशिश करेगी। मिस वुल्फ ने बताया कि क्या हुआ। मुझे पूरे वीक कोई जवाब नहीं मिला। जब भी मैंने उससे पूछा, वो मुझे कारण बताती थी कि बॉस उनसे क्यों नहीं मिल सकते थे। फ्राइडे की सुबह आई और मुझे कोई जवाब नहीं मिला। मैं उनसे वाकई मिलना चाहती थी और अपनी प्रॉब्लम्स बताना चाहती थी, इसलिए मैंने पूछा कि मैं उनसे कैसे मिल सकती हूँ। एंड में मैंने जो किया वो इस तरह था। मैंने उन्हें एक औपचारिक पत्र लिखा, एक फॉर्मल लेटर लिखा। मैंने ये इशारा किया कि मैं समझती हूँ कि वे कितने बिजी हैं, पर यह ज़रूरी है कि मैं उनसे बात कर पाऊँ। मैंने एक फॉर्म लेटर डाला, साथ में अपने पते का एक लिफाफा डाला और उनसे कहा कि वो इसे भर दे और अपने सेक्रेटरी से कहें कि मुझे लौटा दे। फॉर्म लेटर कुछ इस तरह का था। मिस वुल्फ, मैं आपसे सुबह शाम सुबह डैश शाम मिल पाऊंगा। मैं तुम्हें इतने मिनट दूंगा। मैंने ये पत्र उनके एक इनबॉक्स में 11 बजे सुबह डाला। दो बजे दोपहर मैंने मेल बॉक्स चेक किया, वहां मेरा अपना पते वाला लिफाफा था। उन्होंने मेरा फॉर्म लेटर खुद भरा था और इशारा किया था कि वे दोपहर के बाद 10 मिनट के लिए मिल पाएंगे। मैं उनसे मिली, हमने घंटे पर बात की और मेरी प्रॉब्लम सुलझ गई। अगर मैंने इस तथ्य को नाटकीय न बनाया होता कि मैं उनसे मिलना चाहती हूँ, मैं उनसे मिलने का इंतजार करती ही रह जाती। जेम्स बी बॉयंटन को एक लंबा मार्केट रिपोर्ट पेश करना था। उनकी फर्म ने कोल्ड क्रीम के एक बड़े ब्रांड पर एक बड़ी स्टडी बनाई थी। मार्केट में कंपटीशन के बारे में डेटा की ज़रूरत थी। भावी ग्राहक एडवर्टाइजिंग बिजनेस का एक सबसे बड़ा ताकतवर और रसूख वाला आदमी था। उनका पहला तरीका शुरू होने से पहले ही असफल हो गया। पहली बार जब मैं अंदर गया, मिस्टर बॉयंटन ने बताया, मैंने पाया कि मुझे इनविटेशन में इस्तेमाल होने वाले तरीकों पर एक बेकार सा बहस में हटा दिया गया है। उसने बहस की, उसने बताया कि मैं गलत हूँ। मैंने सिद्ध करने की कोशिश की कि मैं सही हूँ। अंत में मैं अपना पॉइंट सिद्ध कर पाया अपने संतोष के हिसाब से, पर मेरा समय खत्म हो चुका था, मेरा इंटरव्यू हो चुका था और मैं रिजल्ट नहीं ला पाया था। दूसरी बार मैंने आंकड़ों और डेटास की फिक्र नहीं की। मैं इस आदमी से मिलने गया और मैंने फैक्ट्स को नाटकीय बनाया। जैसे ही मैं ऑफिस पहुंचा, वो फोन पर व्यस्त था। जब उसने बात खत्म की, मैंने अपना सूटकेस खोला और उनकी डेस्क पर कोल्ड क्रीम के बत्तीस जार डाल दिए। ये सभी वे प्रोडक्ट और ब्रांड थे जिनको वो जानते थे।
हर जार पर मैंने एक टैग लगा डाला जिसमें ट्रेड सॉरी जिस पे ट्रेड इन्वेस्टिगेशन के रिजल्ट्स लिखे थे और हर टैग अपनी कहानी खुद शॉर्ट में बताता था, बहुत नाटकीय ढंग से। फिर क्या हुआ? फिर कोई बहस नहीं हुई। यहाँ कुछ नया, कुछ अलग था। उसने पहला जार उठाया, फिर दूसरा उठाया और टैग पर लिखी जानकारी पढ़ी। एक फ्रेंडली बातचीत हुई। फिर उसने कुछ और सवाल पूछे। वो काफ़ी दिलचस्पी से वो काफ़ी दिलचस्पी ले रहा था। उसने शुरुआत में अपनी बात पेश करने के लिए मुझे सिर्फ दस मिनट दिए थे, लेकिन दस मिनट बीत गए, फिर बीस मिनट बीते, फिर चालीस मिनट और घंटे भर बाद भी वो बातें करता रहा। मैं उन्हीं तथ्यों और फैक्ट्स को पेश कर रहा था जिन्हें मैंने पहले पेश किया था, पर इस बार मैं नाटकीय और शोमैन के गुण दिखा रहा था और कितना फ़र्क पड़ गया। इसके साथ चैप्टर 11 यहाँ एंड होता है एंड हमें मिलता है प्रिंसिपल 11, अपने आइडियाज़ को नाटकीय बनाएं। चैप्टर 12, जब कुछ और काम न करे तो ये आजमाएं। चार्ल्स श्वाब का एक मिल मैनेजर था जिसके लोग अपने कोटा का काम नहीं कर रहे थे। ऐसा क्यों है? श्वाब ने उससे पूछा कि तुम्हारे जितना काबिल एक मैनेजर इस मिल से उतना काम नहीं निकाल पाता जितना निकालना चाहिए। मुझे नहीं पता, मैनेजर ने जवाब दिया। मैंने लोगों को मनाया, उन पर दबाव डाला, कई में कस्में खाई और गाली दी। मैंने उन्हें नौकरी से निकालने की धमकी दी, पर कुछ भी काम नहीं करता, वे काम ही नहीं करते। ये बात दिन के अंत में हुई जब नाइट शिफ्ट शुरू होने ही वाला था। श्वाब ने मैनेजर से चौक का टुकड़ा लाने को कहा, फिर उससे नज़दीक के आदमी की ओर मोड़कर कहा, अपनी शिफ्ट में तुलने तुमने कितने कितने हीट बनाए? आई रिपीट, श्वाब ने मैनेजर से चेक का टुकड़ा लाने को कहा, फिर सबसे नज़दीक के आदमी की ओर मुड़कर कहा, अपनी शिफ्ट में तुमने कितने घंटे काम किए और कितने हिट बनाए? छह। बिना अगला शब्द बोले श्वाब ने फर्श पर एक बड़ा अक्षर लिखा और चले गए। जब नाइट शिफ्ट आई, उन्होंने छह देखा और पूरे और पूछा कि इसका क्या मतलब है। बड़े बॉस आए थे, दिन वाले लोगों ने कहा। उन्होंने पूछा कि हमने आज कितने हीट बनाए और हमने बताया छह। उन्होंने फर्श पर लिखा और चले गए।
अगले दिन श्वाब मिल से फिर गुजरे। नाइट शिफ्ट ने छह मिटा दिया था और बगल में सात लिख दिया था। जब दिन की शिफ्ट वाले अगली सुबह आए तो उन्होंने फर्श पर एक बड़ा सात लिखा देखा। नाइट शिफ्ट वालों को लगा कि क्या वे दिन के शिफ्ट वालों से बेहतर नहीं हैं? अच्छा, वे नाइट शिफ्ट वालों को सबक सिखाएंगे। टीम पूरे जोश से लग गई और जब वो रात में गई तो उन्होंने फर्श पर बड़ा सा दस लिख छोड़ा था। चीजें आगे बढ़ रही थी। जल्द ही वो मिल जो दूसरों से पीछे थी, उसने बाकी मिल से ज्यादा निर्माण शुरू कर दिया था। प्रिंसिपल चार्ल्स श्वाब के शब्दों में सुने। काम कराने का तरीका है, श्वाब ने कहा, कि प्रतियोगिता को बढ़ावा दिया जाए। मैं पैसे कमाने वाले तरीके की नहीं, अच्छा काम करने के धुन के बारे में बात कर रहा हूँ। अच्छा काम करने की धुन, चुनौती, आगे बढ़ने के लिए उकसाना, लोगों की फीलिंग्स को जगाने का सटीक तरीका। बिना चुनौती के थियोडोर रूजवेल्ट कभी अमेरिका के प्रेसिडेंट नहीं बन पाते। क्यूबा से आते ही रफ राइडर को न्यूयॉर्क स्टेट का गवर्नर बनाया गया था। सवाल उठा कि वो स्टेट का लीगल रेसिडेंट नहीं था और रूजवेल्ट डर कर पीछे हटने वाले थे। तब न्यूयॉर्क के यूएस सीनेटर थॉमस कॉलियन प्लांस ने चुनौती दे डाली। थियोडोर रूजवेल्ट को चुनौती देते हुए वे शानदार आवाज में चिल्लाए, क्या सैनस्वान हिल का हीरो एक कायर है? रूजवेल्ट लड़ाई में बने रहे और फिर हिस्ट्री बन गया। इस चुनौती ने न सिर्फ उनकी जिंदगी बदली थी, बल्कि इसने देश के फ्यूचर पर भी काफी इफेक्ट डाला। प्राचीन ग्रीस के किंग के गार्ड का नारा था, सभी लोग डरते हैं, पर बहादुर लोग अपने डर को हटाते हैं और आगे बढ़ते हैं, कई बार मौत तक, लेकिन हर बार जीत तक। उस डर को जीतने के अवसर से बड़ी चुनौती कहां से मिल सकती है? जब एल स्मिथ न्यूयॉर्क के गवर्नर थे, वे इसके खिलाफ थे। सिंग सिंग डेविल्स आइलैंड के पश्चिम का सबसे कुख्यात सुधारगृह बिना वार्डन के था। उसकी दीवारों में घोटालों और बुरी अफवाहों का जोर पकड़ रहा था। स्मिथ को सिंग सिंग पर राज करने के लिए एक मजबूत इंसान की जरूरत थी, पर कौन? उन्होंने न्यू हैम्पटन के लुइस ई लावेस को बुलाया। लावेस चकरा गए। वे सिंग सिंग के खतरों को जानते थे। ये एक पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट थी। वे पॉलिटिकल जुनून पर निर्भर थी। वार्डन आते थे और जाते थे। एक तो सिर्फ तीन हफ्तों तक ही टिका था। उसे अपने कैरियर की चिंता थी। क्या वो ये खतरा उठाने के लायक था?
तब स्मिथ, जिन्होंने उनकी हिचक को देखा, अपनी कुर्सी पर पीछे झुके और मुस्कुराए। नवयुवक नवयुवक, उन्होंने कहा, मैं तुम्हें डरने के लिए दोषी नहीं ठहराता, ये मुश्किल काम है। मैं किसी बड़े आदमी को चुनकर वहां डाल दूंगा। स्मिथ एक चुनौती पेश कर रहे थे, है ना? लावेस को एक ऐसे काम करने का आइडिया पसंद आया जिसके लिए किसी बड़े आदमी की जरूरत थी, इसलिए वे गए और वे रुके। वे रुके और अपने समय के सबसे फेमस वार्डन बने। उनकी बुक 20,000 इयर्स इन सिंग सिंग ने लाखों कॉपीज बेची। उनके ब्रॉडकास्ट और जेल के जीवन पर लिखी कहानियों के कहानियों ने दर्जनों फिल्म्स को प्रेरणा दी। उनका अपराधियों को मानवीय बनाना प्रिजन रिफॉर्मेशन में मिरेकल से कम नहीं था। मैंने कभी नहीं पाया, Harvey S Firestone Firestone tyre और रबर कंपनी के संस्थापक ने कहा कि सिर्फ पैसों से अच्छे लोगों को साथ लाया जा सकता है। ये सिर्फ इस काम के आकर्षण से हो सकता है। फ्रेडरिक हर्कबर्ग एक महान बिहेवियरल साइंटिस्ट भी स्वीकार करते हैं। उन्होंने फैक्ट्री वर्कर्स से लेकर सीनियर एग्जीक्यूटिव तक हजारों लोगों का काम के प्रति नजरिए पर स्टडी किया। आपको क्या लगता है उनके हिसाब से सबसे ज्यादा प्रेरणा देने वाली चीज क्या है? काम का सबसे ज्यादा उत्तेजित हिस्सा क्या है? पैसा? काम की अच्छी परिस्थितियां? फायदे? नहीं, इनमें से कोई भी नहीं। काम को वो हिस्सा जो सबसे ज्यादा प्रेरणा देता है वो है खुद काम। अगर काम दिलचस्प और जोशीला हो तो काम करने वाला खुद इसे करने के लिए आगे आता है और अच्छा काम करने के लिए प्रेरित रहता है। यही बात हर सफल आदमी पसंद करता है। ये गेम, अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका, अपने वर्थ को, योग्यताओं को सिद्ध करने का मौका, एक्सेल करने का मौका। इसी कारण तरह तरह की दौड़ें और प्रतियोगिताएं ऑर्गेनाइज होती हैं। अच्छा करने की इच्छा, इम्पॉर्टेंट महसूस करने की इच्छा। और इसके साथ चैप्टर 12 यहाँ पर एंड होता है एंड हमें मिलता है प्रिंसिपल 12। प्रिंसिपल 12, चुनौती दे डाले। सो, इसके साथ हमारा पार्ट 3 यहाँ पर कंप्लीट होता है। इस थर्ड पार्ट में हमने टोटल 12 प्रिंसिपल्स को पढ़ा है। तो चलिए थोड़े शब्दों में लोगों को अपनी सोच में कैसे ढाले, इसके लिए 12 प्रिंसिपल्स को रिवाइज करते हैं। प्रिंसिपल 1, किसी बहस का सबसे अच्छा परिणाम तभी निकलता है जब इसे न किया जाए। प्रिंसिपल 2, दूसरे इंसान के नजरिए के प्रति सम्मान दिखाएं, कभी न कहें आप गलत हैं। प्रिंसिपल 3, अगर आप गलत हैं तो तुरंत और सहर्ष स्वीकार कर लीजिए।
प्रिंसिपल फोर, दोस्ताना तरीके से शुरुआत कीजिए। प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान से तुरंत हाँ हाँ कहलवाएं। प्रिंसिपल सिक्स, दूसरे इंसान को अपने बारे में ज्यादा बातें करने दें। प्रिंसिपल सेवन, दूसरे इंसान को महसूस करने दीजिए कि आइडिया उसी का है। प्रिंसिपल एट, दूसरे इंसान के नजरिए से चीजों को ईमानदारी से देखें। प्रिंसिपल नाइन, दूसरे इंसान के आइडिया और इच्छाओं के प्रति सहानुभूति रखिए। प्रिंसिपल टेन, लोगों की नैतिक भावना को अपील करें। प्रिंसिपल इलेवन, अपने आइडिया को नाटकीय बनाएं। एंड लास्टली प्रिंसिपल ट्वेल्व, चुनौती दे डालें। अब बढ़ते हैं लास्ट पार्ट की तरफ, that is part four. Leader बने, लोगों को बिना अपमानित किए या कटुता जगाए कैसे बदलें। Be a leader, how to change people without giving offence और arousing resentment. Chapter one, अगर आपको गलती निकालनी है तो ये है शुरू करने का तरीका। मेरा एक दोस्त कैल्विन कूलिज के समय एक वीकेंड में व्हाइट हाउस में मेहमान था। प्रेसिडेंट के प्राइवेट ऑफिस में जाते समय उसने कूलिज को एक प्राइवेट सेक्रेटरी को कहते हुए सुना, तुमने काफी सुंदर ड्रेस पहन रखी है और आज तुम काफी अट्रैक्टिव लग रही हो। ये शायद सबसे भावुक तारीफ होती जो शान कैल्विन ने किसी सेक्रेटरी को कभी भी कभी भी दी होगी। ये इतना अचानक था, आशा के इतने परे था कि सेक्रेटरी कंफ्यूजन में ब्लश करने लगी। तब कूलिज ने कहा, अब इसी में मत अटकी रहो, मैंने ये सिर्फ तुम्हें अच्छा फील कराने के लिए कहा। आगे से मैं चाहता हूँ कि तुम अपने प्रोनाउंसिएशन के बारे में, अपने उच्चारण के बारे में ज़्यादा सावधान रहो। उनका तरीका शायद बहुत ज़्यादा स्पष्ट था, पर इसके पीछे का साइकोलॉजी काफ़ी अच्छा था। अपने बारे में थोड़ी प्रशंसा सुनने के बाद अपने बारे में कड़वा सुनना आसान हो जाता है। एक हजाम दाढ़ी बनाने से पहले झाग लगाता है और ठीक यही काम मैक किनले ने 1896 में किया जब वे प्रेसिडेंट के लिए चुनाव लड़ रहे थे। उस समय के रिपब्लिकन्स में सबसे ज़्यादा फेमस एक इंसान ने कैंपेन के लिए एक भाषण लिखा था जो उनके हिसाब से सिसेरो, पैट्रिक हेनरी और डैनियल वेबस्टर को मिल, मिलाकर लिखने से सिर्फ थोड़ा बेहतर था। बहुत खुशी के साथ उस इंसान ने वो अमर भाषण मैक किनले के सामने पढ़ा। इस भाषण में कुछ अच्छे पॉइंट्स थे, पर यह काफी नहीं था। इससे क्रिटिसिज्म का तूफान उठ सकता था। मैक किनले उस इंसान की भावनाओं को चोट नहीं पहुंचाना चाहते थे। वे उस इंसान का जोश नहीं खत्म करना चाहते थे, लेकिन उन्हें न भी कहना था। देखिए कितनी एफिशिएंटली उन्होंने ऐसा किया।
मेरे दोस्त, ये एक श्रेष्ठ स्पीच है, उत्तम भाषण है, मैक किनले ने कहा। इससे अच्छा भाषण कोई नहीं लिख सकता था। कई ओकेजन्स पर यह स्पीच शायद सही सिद्ध होता, पर क्या ये इस ओकेजन, इस अवसर के लिए सही है? आपके हिसाब से ये अच्छा और प्रभावी है, पर मैं इसका प्रभाव पार्टी के नज़रिए से देखना चाहूँगा। अब आप घर जाइए और मेरे निर्देश के हिसाब से एक भाषण लिखिए और मुझे एक कॉपी भेज दीजिए। उसने ऐसा ही किया। मैकिनले ने ब्लू पेंसिल से निशान लगाए और उसे दोबारा भाषण लिखने में मदद की और वो कैंपेन का एक प्रभावशाली वक्ता बन गया। यहाँ दूसरा सबसे फेमस पत्र है जो इब्राहिम लिंकन ने लिखा था। उनका सबसे प्रसिद्ध भाषण मिसेस बिक्सबी को लिखा गया था, जिसमें उन्होंने उनके युद्ध में पांचों बेटों की शहादत पर लिखा था। लिंकन ने शायद ये पत्र पांच मिनट में लिखा होगा, पर ये एक पब्लिक ऑक्शन, एक पब्लिक नीलामी में 1926 में 2000 डॉलर में बिका और वो उस पैसे से ज़्यादा था जो लिंकन अपने 50 साल के काम में बचा पाए थे। ये पत्र 26 अप्रैल 1863 में सिविल वॉर के सबसे बुरे दिनों में जनरल जोसेफ हुकर को लिखा गया था। 18 महीनों तक लिंकन जनरल यूनियन आर्मी का एक के बाद दूसरी हार में नेतृत्व कर रहे थे। ये बेकार और बेवकूफ़ी भरा इंसानी हत्या से ज़्यादा कुछ नहीं था। पूरा देश स्तब्ध था। हजारों सैनिक आर्मी छोड़ चुके थे और सीनेट के रिपब्लिकन सदस्यों ने भी विद्रोह कर दिया था और वे लिंकन को व्हाइट हाउस से निकालना चाहते थे। हम विनाश के कगार पर पहुंच चुके थे, लिंकन ने कहा। मुझे ऐसा लगता है कि ईश्वर भी हमारे खिलाफ हैं। मुझे आशा की एक किरण तक नहीं दिखी। दुख और अराजकता के ऐसे भंवर में वे पत्र निकला था। मैं ये पत्र यहाँ छाप रहा हूँ क्योंकि ये दिखाता है कि लिंकन ने कैसे एक उत्पाती जनरल को बदलने की कोशिश की थी जिसके काम पर देश का भाग्य टिका हुआ था। ये शायद सबसे तीखा पत्र था जो लिंकन ने प्रेसिडेंट बनने के बाद लिखा था। तब भी आप देखेंगे कि उन्होंने जनरल हुकर की गलतियां बताने से पहले उनकी तारीफ की थी। हाँ, वे बड़ी गलतियां थी, पर लिंकन ने उन्हें वैसे नहीं कहा। लिंकन सुलझे हुए व्यक्ति थे, व्यवहार कुशल थे। लिंकन ने लिखा, कुछ चीजें हैं जिनके मामले में मैं तुमसे संतुष्ट नहीं हूं। ये थी समझदारी और व्यवहार कुशलता। यहाँ जनरल हुकर को लिखा गया पत्र है।
मैंने तुम्हें पोटोमैक की आर्मी का मुखिया बनाया है। जाहिर बात है, मैंने ऐसा पर्याप्त कारणों से किया है। फिर भी तुम्हारे हित में मैं बताना चाहूंगा कि मैं तुमसे पूरी तरह संतुष्ट नहीं हूं। मेरा विश्वास है कि तुम एक बहादुर और कुशल सैनिक हो, जो मैं पसंद करता हूं। मेरा ये भी विश्वास है कि तुम अपने पेशे में राजनीति का मिलाप नहीं करते, जो एक बहुत अच्छी बात है। तुम में अपने आप में विश्वास है, जो एक अच्छा गुण है, भले ही अनिवार्य न हो। तुम महत्वाकांक्षी हो, जो सीमित मात्रा में भला करता है, नुकसान नहीं। पर मुझे लगता है कि जनरल बर्नसाइन के आर्मी में कमांड के दौरान तुमने अपनी महत्वाकांक्षा को ज़्यादा महत्व दे दिया और उन्हें रोकने की पुरजोर कोशिश की, जो देश और एक अति प्रतिभाशाली और माननीय भाई जैसे ऑफिसर के साथ गलत व्यवहार है। मैंने विश्वास करने योग्य तरीके से सुना है कि तुम हाल में कह रहे थे कि आर्मी और गवर्नमेंट को एक तानाशाह की ज़रूरत है। जाहिर है इस कारण से नहीं, बल्कि इसके बावजूद मैंने तुम्हें कमांड दिया है। केवल वही जनरल तानाशाह बन पाते हैं जो सफल होते हैं। अगर तुम मुझे मिलिट्री सफलता देते हो तो मैं तानाशाही का खतरा उठाने के लिए तैयार हूँ। सरकार तुम्हें अपनी पूरी क्षमता में सपोर्ट करेगी, जो अब तक कर अपने कमांडो के लिए किए गए और किए जाने वाले काम से न ज़्यादा है न कम है। मुझे डर है कि तुमने आर्मी में अपने कमांडर की आलोचना करके उनके विश्वास को चोट पहुंचाकर जो भावना डाली है वो तुम्हारे खिलाफ जा सकती है। मैं इसे खत्म करने में तुम्हारी भरपूर मदद करूंगा। न तो तुम और न ही नेपोलियन, अगर वो जिंदा होता, ऐसी भावनाओं से भारी आर्मी से कोई लाभ उठा पाता। इसलिए अपने बर्ताव से सावधान रहो, अपने बर्ताव से सावधान रहो, लेकिन अपनी ऊर्जा और अथक बहादुरी से जीत हासिल। आप न तो कुलिस हैं, न मैककिनले हैं और न ही लिंकन हैं। आप जानना चाहते हैं कि ये फिलॉसफी आपके रोज के बिजनेस संपर्कों में काम देगी या नहीं, है ना? तो देखते हैं। फिलाडेल्फिया के वॉर कंपनी के डब्ल्यू पी गाव ने मामले में देखते हैं। वॉर कंपनी ने एक निश्चित तिथि तक फिलाडेल्फिया में एक बड़े ऑफिस को बनाने का कॉन्ट्रैक्ट लिया था। सब कुछ अच्छा चल रहा था। बिल्डिंग लगभग बन चुकी थी। तब अचानक बिल्डिंग के बाहर कांसे की शोभा वस्तु बनाने वाले सहायक कॉन्ट्रैक्टर ने कहा कि वो समय पर काम पूरा नहीं कर पाएगा। क्या एक पूरी बिल्डिंग रुक गई? इतना नुकसान, इतनी परेशानी सिर्फ एक आदमी के कारण।
लंबी दूरी की फोन कॉल, बहस, कर्माहट की बातें सब बेकार गई। तब मिस्टर गाव को न्यूयॉर्क भेजा गया ताकि वे कांसे के शेर को उसके घर में काबू कर सकें। क्या आपको पता है कि आपके नाम का ब्रुकलिन में एक भी आदमी है? मिस्टर गाव ने सहायक कॉन्ट्रैक्टर के प्रेसिडेंट से मुलाकात हेतु ही तुरंत कहा। प्रेसिडेंट चकित हो गया। नहीं, मुझे नहीं पता था। अच्छा, मिस्टर गाव ने कहा, जब मैं सुबह ट्रेन से उतरा मैंने टेलीफोन बुक में आपका पता खोजा और ब्रुकलिन की फोन बुक में आपके नाम से सिर्फ एक व्यक्ति है। मैं नहीं जानता था, सहायक कॉन्ट्रैक्टर ने कहा। उसने फोन बुक को दिलचस्पी से चेक किया। हाँ, ये थोड़ा अनोखा नाम है, उसने गर्व से कहा। मेरा परिवार हॉलैंड में आया और 200 साल पहले न्यूयॉर्क में बस गया। वो अपने परिवार और पूर्वजों के बारे में कई मिनटें तक बातें करता रहा। जब वो चुप हुआ तब मिस्टर गाव ने उसके बड़े प्लांट की तारीफ की और अन्य प्लांट से उनकी तुलना की। ये अब तक की सबसे साफ और अच्छी कांसे की फैक्ट्री है जो अब तक मैंने देखी है, गाव ने कहा। मैंने इस बिजनेस को बनाने में पूरा जीवन लगा दिया है, सहायक कॉन्ट्रैक्टर ने कहा, और मुझे इस पर प्राउड है। क्या आप मेरी फैक्ट्री देखना चाहेंगे? निरीक्षण के दौरान मिस्टर गॉफ ने फैब्रिकेशन के सिस्टम पर उनकी तारीफ की और बताया कि उसका सिस्टम उसके कॉम्पिटिटर्स से बेहतर क्यों है। गाव ने कई अनोखी मशीन्स की भी तारीफ की और सहायक कॉन्ट्रैक्टर ने बताया कि कई मशीनों का आविष्कार उसने खुद किया है। उसने गाव को लंबे समय तक दिखाया कि वे मशीनें कैसे काम करती है और वे कितना अच्छा काम करती है। फिर वो मेहमान को लंच पर ले जाने का निवेदन करने लगा। अब तक ध्यान दीजिए, गाव ने आने के मूल उद्देश्य पर एक भी शब्द नहीं कहा था। लंच के बाद सहायक कॉन्ट्रैक्टर ने कहा, अब काम की बात करते हैं। मुझे पता है कि आप क्या, आप यहाँ क्यों आए हैं। मैंने नहीं सोचा था कि हमारा मिलना इतना आनंदपूर्ण होगा। आप फिलाडेल्फिया जा सकते हैं और आपको मेरा वादा रहा कि आपका सामान बनकर आप तक पहुंच जाएगा, भले ही बाकी ऑर्डर्स का इंतजार करना पड़े। मिस्टर गाव को वो सब मिला जो वो चाहते थे, वो भी बिना मांगे। सामान समय पर पहुंचा और बिल्डिंग उस दिन तैयार हुई जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट में उसने तैयार होने की बात की थी। क्या ये पॉसिबल हो पाता अगर मिस्टर गाव ने अन्य अवसरों पर इस्तेमाल होने वाला हथौड़ा मार तरीका अपनाया होता? प्रशंसा से शुरू करना वैसा ही है जैसे डेंटिस्ट अपना काम नोवोकेन से करते हैं। मरीज को ड्रिल का सामना करना पड़ता, पर नोवोकेन दर्द कम कर देता है क्योंकि ये एक पेन किलर है। एक लीडर इस्तेमाल करेगा। इसके साथ चैप्टर वन यहाँ पर एंड होता है एंड प्रिंसिपल वन है तारीफ और सच्ची प्रशंसा से शुरू कीजिए।
चैप्टर टू, आलोचना कैसे करें ताकि लोग आपसे नफरत न करें। चार्ल्स श्वाब दोपहर में अपनी एक स्टील मिल से गुजर रहे थे जब उन्होंने कई कर्मचारियों को सिगरेट पीते देखा। उनके सिर के ठीक ऊपर नो स्मोकिंग, धूम्रपान निषेध का बोर्ड लगा था। क्या श्वाब ने उन बोर्ड को की ओर इशारा करके कहा, ये पढ़ नहीं सकते? न, श्वाब ने ऐसा नहीं किया। वे उन लोगों के पास गए, हर एक को एक सिगार दिया और बोले, लड़कों, मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम ये बाहर जाकर पियो। वे लोग जानते थे कि उन लोगों ने नियम तोड़ा है और उन लोगों ने उसकी एक बात की इज्जत भी की, क्योंकि उन्होंने उन लोगों को एक बार में कुछ नहीं कहा और उन्हें छोटा गिफ्ट दिया और उन्हें इम्पोर्टेंट महसूस कराया। क्या आप ऐसे इंसान से खुद को प्रेम करने से रोक सकते हैं? जॉन वानामेकर इसी तरीके का इस्तेमाल करते थे। वानामेकर फिलाडेल्फिया में अपने विशाल स्टोर में रोज घूमने जाते थे। एक बार उन्होंने एक कस्टमर को काउंटर पर इंतजार करते देखा। कोई उस पर ध्यान नहीं दे रहा था। सेल्स के लोग, ओह, वे दूर एक कोने में हंस रहे थे और एक दूसरे से बात करने में बिजी थे। वानामेकर ने एक शब्द नहीं कहा। चुपचाप वे काउंटर के पीछे गए, खुद ही उस महिला की खातिर की और खरीदारी का सामान सेल्स के लोगों को पैक करने के लिए देते गए। पब्लिक ऑफिसर्स पर अक्सर अपने क्षेत्र के लोगों के करीब नहीं होने का आरोप लगता है। वे व्यस्त होते हैं और कई बार दोष उनके सेक्रेटरी का होता है जो अपने बॉस पर काफी सारे लोग लोगों से मिलने के का दबाव नहीं डालना चाहते। कार्ल लंगफोर्ड, जो डिज्नी वर्ल्ड के घर फ्लोरिडा ऑर्लैंडो के मेयर थे, अक्सर अपने स्टाफ को बोला करते थे कि वे लोगों से उन्हें मिलने दें। उनका दावा था कि उनकी ओपन डोर पॉलिसी थी। फिर भी उनके सेक्रेटरी और एडमिनिस्ट्रेशन उनके समुदाय के नागरिकों को उनसे मिलने से रोक देते थे। अंत में मेयर को हल मिल गया। उन्होंने अपने ऑफिस के दरवाजे को ही हटा दिया। उनके सहायकों को संदेश मिल गया और तब से मेयर का वास्तव में ओपन एडमिनिस्ट्रेशन रहा, क्योंकि दरवाजे को संकेत के तौर पर हटा दिया गया था। कई बार तीन अक्षरों का एक शब्द बदलने से लोगों को बिना अपमानित किए और कटुता पैदा किए बदलने के मामले में सफलता और असफलता निर्धारित हो जाती है। कई लोग अपनी आलोचना को सच्ची प्रशंसा से शुरू करते हैं और बाद में लेकिन शब्द लगाकर आलोचना छोड़ देते हैं। उदाहरण के तौर पर बच्चे का पढ़ाई के प्रति नजरिया बदलने की कोशिश में हम कह सकते हैं, जॉनी, हमें तुम पर गर्व है क्योंकि तुम्हारे ग्रेड्स अच्छे आए हैं, लेकिन अगर तुमने अलजेब्रा पर ज़्यादा मेहनत की होती तो परिणाम और अच्छे होते।
इस मामले में जॉनी लेकिन शब्द सुनने पर प्रोत्साहित महसूस करता, लेकिन फिर वो प्रशंसा की सच्चाई पर सवाल खड़ा करता। उसके लिए प्रशंसा सिर्फ उसकी असफलता की आलोचना करने के लिए एक चालाकी भरी शुरुआत होती। विश्वसनीयता खत्म हो जाती और हम जॉनी का पढ़ाई से पढ़ाई के प्रति नजरिया बदलने के लक्ष्य में कामयाब नहीं हो पाते। ये दिक्कत लेकिन शब्द को और से बदल कर दूर की जा सकती है। जॉनी, हमें तुम पर बहुत गर्व है क्योंकि तुमने अपने ग्रेड बेहतर किए हैं और अगले टर्म की पढ़ाई में पढ़ाई के लिए मेहनत कर रहे हो और तुम्हारे एल्जेब्रा के ग्रेड्स भी इससे अच्छे हो जाएंगे। अब जॉनी इस प्रशंसा को ग्रहण करेगा क्योंकि उसके बाद उसकी असफलता का संकेत नहीं था। हमने उसके व्यवहार में बदलाव की ओर परोक्ष रूप से इशारा किया है और उम्मीद है कि वो हमारी अपेक्षाओं पर खरा उतरेगा। अगर इंसान इतना संवेदनशील हो, इतना सेंसिटिव हो कि उसे कटु क्रिटिसिज्म बिल्कुल पसंद ना हो, तो उसकी गलतियों पर परोक्ष रूप से, मतलब इनडायरेक्ट वे से इशारा करने से कमाल हो सकता है। वन सॉकेट रोड आइलैंड की मार्जी जैकब ने हमें क्लास में बताया कि उन्होंने कैसे कुछ ढीले कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को अपने घर में निर्माण करने के बाद सफाई करने के लिए मनाया। काम शुरू होने से कुछ दिन बाद जब मिसेस जैकब ऑफिस से लौटी तो उन्होंने देखा कि उनकी यार्ड लकड़ियों के टुकड़ों से भरी पड़ी है। वे बिल्डर्स से झगड़ा नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो काम काफ़ी अच्छा कर रहे थे। इसलिए उन सब के जाने के बाद उन्होंने अपने बच्चों के साथ लकड़ी के कूड़ों को एक कोने में डाल दिया। अगले दिन उन्होंने फोरमैन को बगल में बुलाया और कहा, मुझे काफ़ी अच्छा लगा जिस तरह आपने सामने के लॉन को छोड़ दिया था। ये अच्छा और साफ था और इससे पड़ोसियों को भी परेशानियां नहीं हुई। उस दिन के बाद से वर्कर्स ने सारा कूड़ा उठाकर एक तरफ डालना शुरू कर दिया और फोरमैन हर दिन ये पूछने आता था कि लॉन काम के बाद ठीक ढंग से छोड़ा गया था या नहीं। आर्मी रूज आर्मी रिजर्व के सदस्यों और रेगुलर आर्मी ट्रेनर्स के बीच झगड़े की मुख्य वजह होती है हेयर कट। रिजर्व वाले अपने आप को सिविलियन समझते हैं, जो वे ज़्यादा समय ऐसा होता भी है, और अपने बाल छोटे कराना पसंद नहीं करते।
542nd VSAR school के मास्टर सार्जेंट हार्ले कैसर को इस समस्या से सामना करना पड़ा जब वे रिजर्व नॉन कमीशन्ड ऑफिसर्स के एक ग्रुप के साथ काम कर रहे थे। पुराने जमाने के रेगुलर आर्मी सार्जेंट होने के कारण उनसे चीखने और ग्रुप को धमकाने की आशा की जा सकती थी, लेकिन उन्होंने अपनी बात इनडायरेक्ट वे से रखने की कोशिश की एंड कहा, सज्जनों, उन्होंने कहना शुरू किया, आप लीडर हैं, आप सबसे ज्यादा प्रभावशाली तब होंगे जब उदाहरण देकर नेतृत्व करेंगे। आपको पता है कि हेयर कट के बारे में आर्मी के नियम क्या कहते हैं। मैं आज अपने बाल कटवाने जा रहा हूँ, हालांकि ये आपके बालों से छोटे हैं। आप अपने आप को मिरर में देखें और अगर आपको लगता है कि हेयर कट से आप एक अच्छा उदाहरण पेश करेंगे तो हम हजाम के पास जाने के लिए व्यवस्था कर देंगे। परिणाम आशा के स्वरूप आया। कई कैंडिडेट्स ने खुद को मिरर में देखा और दोपहर के बाद वे हजाम के पास गए और रेगुलेशन हेयरकट कराया। कैसर ने अगले सुबह कमेंट किया कि वे स्क्वाड के काफ़ी सारे मेंबर्स में लीडरशिप क्वालिटी का डेवलपमेंट देख रहे हैं। 8 मार्च 1887 को बोलने में कुशल हेनरी वार्ड बीचर का निधन हो गया। अगले रविवार लाइमैन अबॉट को बीचर द्वारा छोड़ी गई जगह में बोलने के लिए आमंत्रित किया गया। अच्छा प्रदर्शन करने के लिए आतुर उन्होंने लिखा, फिर से लिखा और अपने भाषण को ढंग से तैयार किया। तब उन्होंने इसे अपने बीवी के सामने पढ़ा। ये बेकार था, जैसे कि अधिकतर भाषण होते हैं। वो ऐसा कह सकती थी अगर उसे कम समझ होती। लाइमैन, ये बेकार है, ये काम की, ये काम नहीं करेगी, तुम लोगों को सुला दोगे। ये इंसाइक्लोपीडिया की तरह लगता है। इतने साल उपदेश देने के बाद भी तुमने कुछ भी नहीं सीखा। भगवान के लिए तुम इंसान की तरह बात क्यों नहीं करते? तुम स्वाभाविक क्यों नहीं लगते? ऐसे पढ़ोगे तो अपनी इज्जत लुटवा लोगे। वे ये सब कह सकती थी और अगर कहा होता तो पता है क्या होता? उन्हें भी पता था, इसलिए उन्होंने कहा कि ये नॉर्थ अमेरिकन रिव्यू के लिए अच्छा निबंध बन सकता है। दूसरे शब्दों में उन्होंने इसकी तारीफ की और नरमी से बता भी दिया कि ये भाषण के लिए सही नहीं है। लाइमैन अबॉट ने इस बात को समझा, सावधानी से तैयार किए भाषण को फाड़ दिया और वे भी बिना नोट्स के बोले। दूसरों की गलती को सुधारने का अच्छा तरीका है। इसके साथ चैप्टर टू यहाँ खत्म होता है एंड हमें मिलता है प्रिंसिपल टू। प्रिंसिपल टू, लोगों की गलतियों पर परोक्ष रूप से इनडायरेक्टली ध्यान दिलाया जाए।
चैप्टर थ्री, अपनी गलतियों के बारे में पहले बात करें। मेरी भतीजी जोसेफिन कार्नेगी मेरी सेक्रेटरी बनने न्यूयॉर्क आई थी। वो 19 साल की थी। वो तीन साल पहले हाई स्कूल पास हुई थी और उसका बिजनेस का अनुभव शून्य से थोड़ा ज्यादा था। वो आकर आगे चलकर सुएज के पश्चिम में सबसे सक्षम सेक्रेटरी बन गई, लेकिन शुरुआत में उसे बहुत कुछ सीखने की जरूरत थी। एक दिन जब मैं उसकी आलोचना करने ही वाला था, मैंने खुद से कहा, एक मिनट रुक जाओ Dale Carnegie, एक मिनट रुक जाओ। तुम जोसेफिन के से उम्र में दो गुने हो। तुम्हारे पास दस हजार गुना ज्यादा बिजनेस का एक्सपीरियंस है। तुम उससे कैसे आशा कर सकते हो कि उसमें तुम्हारे जैसा नजरिया, समझ और निर्णय लेने की क्षमता हो, भले ही कितने साधारण हो। और एक मिनट Dale Carnegie, तुम उन्नीस साल की उम्र में क्या कर रहे थे? याद करो उन गलतियों को जो तुमने की। याद करो जब तुमने ये किया, वो किया। इस मामले पर ईमानदारी और निष्पक्षता से सोचने पर मैंने पाया कि जोसेफिन एक 19 साल की उम्र में बैटिंग एवरेज मुझसे बेहतर थी और ये मुझसे बता ये मुझे बताते अफसोस होता है, जोसेफिन की प्रशंसा नहीं। इसलिए उसके बाद जब मैं जोसेफिन का ध्यान उसकी गलतियों पर खींचना चाहता था, मैं इस तरह से शुरुआत करता था। जोसेफिन, तुमने एक गलती की, पर ईश्वर जानता है ये मेरी गलतियों से कितनी छोटी है। तुम निर्णय लेने की क्षमता के साथ पैदा नहीं हुई, ये एक्सपीरियंस से आती है और तुम इस उम्र में मुझसे बेहतर हो। मैंने खुद कई बेवकूफ़ी भरी गलतियां की हैं और मुझे तुम्हें या किसी की आलोचना करने का अधिकार नहीं है, पर तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें ये काम कुछ इस तरह करना चाहिए था? अपनी गलतियों के बारे में सुनना उतना बुरा नहीं लगता जब आलोचना करने वाला खुद अपनी गलतियां गिना रहा हो और बोल रहा हो कि वो भी गलतियां करता था। कनाडा के ईजी डिली स्टोन को अपने नए सेक्रेटरी से दिक्कतें आ रही थी। उनके द्वारा डिक्टेट की हुई चिट्ठियां हर पेज पर दो या तीन गलतियों के साथ आ रही थी। मिस्टर डिली स्टोन ने बताया कि उन्होंने इस स्थिति को कैसे संभाला। कई इंजीनियर्स की तरह मुझे अच्छी ENGLISH और स्पोकन के लिए नहीं जाना जाता था, इसलिए सालों तक मैंने उन शब्दों की स्पेलिंग्स की एक नोटबुक रखी है जिनकी स्पेलिंग्स में मुझे प्रॉब्लम्स होती है। जब मुझे ये लगा कि सिर्फ गलतियों पर इशारा करने से मेरी सेक्रेटरी अच्छी प्रूफ रीडिंग या डिक्टेशन की काम नहीं कर पाएंगी, तो मैंने दूसरा तरीका अपनाया।
अब जब भी अगली चिट्ठी आई जिसमें गलतियां थी तो मैं टाइपिस्ट के साथ बैठा और मैंने कहा, ये शब्द कुछ सही नहीं लगता। ये उन शब्दों में से एक है जिनमें मुझे हमेशा दिक्कत होती है, इसलिए मैंने स्पेलिंग्स की एक नोटबुक साथ रखनी शुरू की है। मैंने बुक का सही पेज खोला। हाँ, ये यहाँ है। मैं अपनी स्पेलिंग के बारे में काफ़ी सजग हूँ क्योंकि लोग हमारे पत्रों को पढ़कर हमारे बारे में निर्णय करते हैं और गलतियों से हम कम प्रोफेशनल लगते हैं। मुझे नहीं पता कि उसने मेरे सिस्टम को अपनाया या नहीं, लेकिन उस बातचीत के बाद उसकी गलतियां काफ़ी कम हो गई। अपनी गलती स्वीकार करने से अगर सामने वाले को सुधारा न भी गया हो तो भी आप किसी को अपना व्यवहार बदलने के लिए मना सकते हैं। ये हाल में टिमोनियम मैरीलैंड में दिखाया गया, जब उन्हें पता चला कि उनका पंद्रह साल का बच्चा सिगरेट के साथ प्रयोग कर रहा था। साफ है कि मैं नहीं चाहती थी कि डेविस सिगरेट पिए, मिस्टर चेसु हुसैन ने हमें बताया, लेकिन उसकी माँ और मैं साथ साथ सिगरेट पीते थे और हम उनके सामने एक गलत उदाहरण हमेशा पेश कर रहे थे। मैंने डेव को बताया कि कैसे मैंने उसकी उम्र में सिगरेट पीनी शुरू कर दी थी और कैसे निकोटिन ने मेरा नुकसान किया था और मेरे लिए अब इसे रोकना असंभव था। मैंने उसे बताया कि मेरी खांसी मुझे कितना परेशान करती है और क्यों मुझे सिगरेट सालों पहले ही छोड़ देनी चाहिए थी। मैंने सिगरेट छोड़ने के लिए उसे धमकी नहीं दी या उस पर दबाव, प्रेशर या उसे ब्लैकमेल नहीं किया या खतरों के बारे में चेतावनी नहीं दी। मैंने सिर्फ इतना किया कि मैंने उसे बताया कि मुझे सिगरेट की लत कैसे लगी और इससे मुझ पर क्या असर पड़ा। उसने इस बारे में कुछ देर सोचा और डिसाइड किया कि हाई स्कूल से ग्रेजुएट होने से पहले वो सिगरेट नहीं पिएगा। सालों बीतने के बाद भी डेव ने सिगरेट पीनी शुरू नहीं की और उसकी अभी भी ऐसी कोई इच्छा नहीं है। इस बातचीत का फल ये हुआ कि मैंने खुद भी सिगरेट छोड़ने का फैसला कर लिया और परिवार के सहयोग से मैं सफल हुई। एक अच्छा लीडर ये सिद्धांत अपनाता है। इसके साथ चैप्टर थ्री एंड होता है एंड प्रिंसिपल थ्री मिलता है। प्रिंसिपल थ्री, दूसरे इंसान की आलोचना करने से पहले अपनी गलतियों के बारे में बताएं। चैप्टर फोर, किसी को भी आदेश लेना पसंद नहीं होता।
मुझे एक बार मिस ईडा तारबेल, अमेरिका जीवनी लेखकों की डीन के साथ भोजन करने का सौभाग्य मिला। जब मैंने उन्हें बताया कि मैं ये किताब लिख रहा हूँ, तब हम लोग इस बात पर चर्चा करने लगे कि लोगों के साथ कैसे बर्ताव किया जाए। और उन्होंने मुझे बताया कि जब वे ओवन डी यंग की जीवनी लिख रही थी, तब उन्होंने एक ऐसे आदमी का इंटरव्यू लिया जो मिस्टर यंग के साथ तीन साल तक एक ही ऑफिस में बैठा था। उस आदमी ने बताया कि उसने आज तक कभी ओवन डी यंग को किसी को आदेश देते हुए नहीं सुना। वे हमेशा सलाह देते थे, आदेश नहीं। उदाहरण के तौर पर ओवन डी यंग ने कभी नहीं कहा, ये करो या वो करो, या ये मत करो या वो मत करो। वे कहते थे, आप ऐसा सोच सकते हैं या क्या आपको लगता है कि ये काम करेगा? अक्सर वे कहते, एक पत्र लिखवाने के बाद, इस बारे में आप क्या सोचते हैं? अपने एक सहयोगी की पत्र देखते समय वे कहते हैं, अगर हम इसे इस तरह लिखें तो बेहतर होगा। वे हमेशा लोगों को खुद बदलने का मौका देते हैं। वे कभी अपने सहयोगी को बदलने के लिए नहीं कहते। वे उन्हें खुद ये काम करने देते, खुद अपनी गलतियों से सीखने देते। इस तरह का तरीका इंसान के लिए गलतियां सुधारना आसान कर देता है। इस तरह का तरीका इंसान का अभिमान बचाता है और उसे इम्पोर्टेंट होने का एहसास देता है। ये विद्रोह के बदले सहयोग बढ़ाता है। किसी कड़े आदेश द्वारा पैदा हुई कड़वाहट लंबे समय तक रहती है, भले ही वह आदेश किसी बुरी स्थिति को सुधारने के लिए ही क्यों न दिया गया हो। डैन संतारेली पेंसिल्वेनिया के वाईओमिंग के एक वोकेशनल स्कूल के शिक्षक ने हमें क्लास में बताया कि कैसे एक छात्र ने स्कूल की दुकानों के रास्ते को अपनी कार पार्क करने से रोक दिया था। एक प्रशिक्षक क्लास में धमकाते हुए घुसा और उसने बदतमीजी से पूछा, किसकी कार ड्राइवर कार ड्राइवर वे को ब्लॉक कर रही है? किसकी कार ड्राइव वे को ब्लॉक कर रही है? जब कार वाले छात्र ने जवाब दिया तो प्रशिक्षक चिल्लाया, इस कार को हटाओ और अभी हटाओ या मैं इसके चारों ओर चेन लगवाकर इसे बाहर हटवा दूंगा। उस छात्र की गलती थी, वो कार वहां पार्क नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन उस दिन के बाद से न सिर्फ उस छात्र ने उस प्रशिक्षित की बार की बात पर गुस्सा बनाए रखा, बल्कि क्लास के सारे छात्रों ने भी उस प्रशिक्षक के तंग करने को शुरू कर दिया।
वो उस मामले को कैसे सुलझा सकता था? अगर उसने दोस्ताना अंदाज में पूछा होता किसकी कार ड्राइव में वे वहाँ हैं, और तब ये सलाह दी होती कि इस कार को हटाने से बाकी कारें आ और जा सकती हैं, तो उस छात्र ने खुशी से हटा दिया होता और उसके सहपाठियों में गुस्से की भावना नहीं आती। सवाल पूछने से आपका आदेश ज़्यादा अच्छा लगता है। ये उन लोगों की क्रिएटिविटी को भी जगाता है जिन्हें आदेश दिया गया है। लोग किसी आदेश को मानने में ज़्यादा उत्सुकता दिखाते हैं अगर उस निर्णय में उनकी भागीदारी हो जिससे आदेश निकला हो। साउथ अफ्रीका के जोहानिसबर्ग के इयान मैकडोनल्ड्स को मशीन के पुर्जे बनाने वाले एक छोटे प्लांट के जनरल मैनेजर थे, को एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला और उन्हें पक्का पता था कि वे डिलीवरी की तारीख तक काम नहीं कर पाएंगे। शॉप में पहले से ही बहुत काम था और ऑर्डर पूरा करने के लिए कम समय में उनके लिए ये असंभव था कि ऑर्डर लिया जा सके। लोगों को काम की रफ्तार बढ़ाने और ऑर्डर को पूरा करने के लिए उन पर दबाव डालने के बजाय उन्होंने सबको बुलाया, स्थिति को समझाया और बताया कि ये चीज़ कंपनी के लिए कितनी ज़रूरी है और पूछा कि क्या वे इस ऑर्डर को वक्त पर पूरा कर पाएंगे। फिर उन्होंने सवाल पूछने शुरू कर दिए, क्या हम इस ऑर्डर को पूरा करने के लिए कुछ कर सकते हैं? क्या कोई हमें ऐसा अलग तरीका बता सकता है जिससे शॉप में काम किया जा सके और उस ऑर्डर को लिया जा सके? क्या हम अपने काम के घंटे और निजी असाइनमेंट को इस तरह नियोजित कर सकें कि जिससे ज़्यादा सहायता मिले? कर्मचारी कई आइडियाज़ लेकर आए और उन्होंने जोर डाला कि ऑर्डर लिया जाए। उन्होंने इसे हम कर सकते हैं की भावना से लिया और ऑर्डर को लिया गया, काम लिया गया और सही समय पर डिलीवरी भी की गई। एक प्रभावशाली लीडर इस्तेमाल करते हैं ये प्रिंसिपल। यहाँ पे चैप्टर फोर एंड होता है एंड हमें मिलता है प्रिंसिपल फोर। प्रिंसिपल फोर, सीधे आदेश देने के बजाय सवाल पूछें। चैप्टर फाइव, दूसरे इंसान को इज्जत बचाने दें। कई साल पहले जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी को चार्ल्स स्टीनमैन्स को विभाग के अध्यक्ष के पद से हटाने का सेंसिटिव काम करना पड़ा। स्टीनमैन्स, जो इलेक्ट्रिसिटी के मामले में अव्वल दर्जे के जीनियस थे, आकलन विभाग में असफल साबित हुए। तब भी कंपनी ने उस इंसान को अपमानित नहीं किया। उनके बिना काम नहीं चल सकता था और वे बहुत सेंसिटिव थे, इसलिए उन्हें एक नया टाइटल दिया गया।
कंपनी ने उन्हें जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी का कंसल्टिंग इंजीनियर बना दिया। वे जो काम कर रहे थे, ये उसका नया टाइटल था। फिर किसी और को विभाग का अध्यक्ष बना दिया। स्टीनमैन्स खुश थे। जीई के ऑफिसर ऐसे थे। उन्होंने अपने सबसे ज्यादा सेंसिटिव इमोशनल स्टाफ को हटा दिया था और उन्होंने ये काम बिना हंगामा खड़ा किए किया था। उसे इज्जत बचाने का मौका दिया था। किसी को इज्जत बचाने का मौका देकर कितना जरूरी, कितना अधिक जरूरी है ये। और हम में से कितने लोग इस बारे में सोचते हैं? हम दूसरों की भावनाओं पर हमला करते हैं, अपना रास्ता निकालते हैं, गलतियां निकालते हैं, धमकी देते हैं, बच्चे या कर्मचारी की दूसरों के सामने क्रिटिसाइज करते हैं बिना ये सोचे हुए कि उस इंसान के स्वाभा-, स्वाभिमान को हम कितनी चोट पहुंचा रहे हैं। जबकि कुछ देर की सोच, एक दो समझदारी के शब्द, दूसरे इंसान के नजरिए की सच्ची समझ इस चोट को काफी हद तक दूर कर सकती है। इस बात को याद रखें, जब हमें किसी कर्मचारी को हटाने या डांटने की कड़वी जरूरत पड़े, लोगों को नौकरी से निकालने में खुशी नहीं होती। नौकरी से निकाले जाने पे तो और भी खुशी नहीं होती। मैं मार्शल ए ग्रैंगर, एक प्रमाणित पब्लिक अकाउंटेंट के लिखे पत्र से उद्देश्य कर रहा हूं। हमारा बिजनेस मौसमी होता है, इसलिए इनकम टैक्स का काम खत्म होने पर हमें कई लोगों को निकालना होता है। हमारे प्रोफेशन में ये कहावत है कि कोई भी कुल्हाड़ी पर करना पसंद नहीं करता, इसलिए ये ट्रेडिशन चल पड़ी है कि इस काम को जल्द से जल्द खत्म किया जाए और इस तरह किया जाए। मिस्टर स्मिथ, बैठ जाइए। मौसम खत्म हो चुका है और हमारे पास आपके लिए काम नहीं है। जाहिर है आप समझते हैं कि आपको सिर्फ व्यस्त दिनों के लिए ही अपॉइंट किया गया था, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इन लोगों पर ऐसा प्रभाव पड़ता है जैसे इन्हें निराश किया गया हो और इन्हें हताश किया गया हो। इनमें से अधिकतर जिंदगी भर के लिए अकाउंटिंग फील्ड में काम करते हैं और उनमें उस फर्म के लिए कोई लगाव नहीं होता जो उन्हें इतनी आसानी से हटा दी देती हैं। मैंने हाल में अपने मौसमी कर्मचारियों को थोड़ी व्यवहार कुशलता और संजीदगी से हटाया, इसलिए मैं हर एक को भी तभी बुलाता हूँ जब उसके जाड़े के मौसम में किए काम को ध्यान से देखता हूँ और मैंने उस तरह के उनकी बातों की शुरुआत की।
मिस्टर स्मिथ, आपने एक अच्छा काम किया है, अगर उसने किया है। जब हमने आपको न्यूयॉर्क भेजा तब आपका काम मुश्किल था, आप कठिन जगह पे थे, लेकिन आपने अपना काम बहुत अच्छे से किया और हम ये बताना चाहते हैं कि फर्म को आप पर प्राउड है। आप में काबिलियत है, आप काफी आगे जाएंगे, यहाँ भी आप काम कर रहे हैं। ये फर्म आप में विश्वास करती है और आपको पसंद करती है और हम चाहते हैं कि आप ये बात न भूलें। प्रभाव, लोग नौकरी से निकाले जाने के बाद काफी अच्छा महसूस करते हुए जाते हैं। उन्हें नहीं लगता कि उन्हें हताश किया गया है। उन्हें लगता है कि हमारे पास उनके लिए काम है, हम उन्हें आगे रखेंगे और अगर हमें उनके दोबारा ज़रूरत फील होती है तो वे दिल से काम करने आते हैं। हमारे कोर्स के एक सेशन में हमारे दो सदस्यों ने गलती निकालने के गलत प्रभाव और दूसरे इंसान को इज्जत बचाने का मौका देने के अच्छे प्रभाव के बीच बहस की। पेंसिल्वेनिया हारिसबर्ग के फ्रेड क्लार्क ने हमें कंपनी में होने वाली एक घटना के बारे में बताया। हमारी एक प्रोडक्शन मीटिंग में एक वाइस प्रेसिडेंट डायरेक्टर की प्रतिक्रिया के बारे में हमारे प्रोडक्शन सुपरवाइजर से काफी तीखे सवाल पूछ रहा था। उसके बात करने का ढंग आक्रामक था और उसका लक्ष्य सुपरवाइजर के काम में गलतियां दिखाना था। अपने सहकर्मियों के बीच अपमानित होने से बचने के लिए सुपरवाइजर अपना बचाव कर रहा था। इस कारण से वाइस प्रेसिडेंट ने अपना आपा खो दिया। उसने सुपरवाइजर को डांटा और उस पर झूठ बोलने का दोष लगाया। इस घटना के पहले जो भी आपसी रिश्ते थे वे कुछ पलों में ही खत्म हो गए। वह सुपरवाइजर जो अच्छा काम करता था उस समय से हमारी कंपनी के लिए नाकारा हो गया। कुछ महीनों बाद उसने हमारे फर्म छोड़ दी, हमारे प्रतियोगी के लिए काम करने लगा और वो वहां अच्छा काम कर रहा है। क्लास की दूसरी सदस्य अन्ना मंजोर ने बताया कि वैसे ही एक घटना उनके काम में हुई थी, लेकिन परिणाम कितने अलग थे। मिस मनोज फूड पैकर के लिए मार्केटिंग विशेषज्ञ को उनका पहला प्रोडक्ट टेस्ट मार्केट कराना करना था। उन्होंने क्लास को बताया, जब टेस्ट के रिजल्ट्स आए मैं घबरा गई। मैंने प्लानिंग में एक बड़ी गलती कर दी थी और पूरे टेस्ट को दोबारा करना पड़ सकता था।
स्थिति और भी खराब हो गई जब उस प्रोडक्ट प्रोजेक्ट की रिपोर्ट को जिस मीटिंग में पेश करना था, उसके पहले मैं अपने बॉस को बता ही नहीं पाई। जब मुझे रिपोर्ट देने के लिए बुलाया गया, मैं डर से कांप रही थी। अपने आप को धाराशायी होने से बचाने के लिए मैं हर कोशिश कर रही थी और मैंने तय किया था कि मैं नहीं रोऊँगी और उन मर्दों को ये टिप्पणी नहीं करने दूंगी कि औरतें भावुक होने के कारण मैनेजमेंट का काम नहीं कर सकती। मैंने अपनी रिपोर्ट संक्षेप में दी और बताया कि एक गलती के कारण मैं दूसरी मीटिंग से पहले फिर से स्टडी करूंगी। मैं बैठ गई ये सोचकर कि अब बॉस का गुस्सा उबलेगा, लेकिन उन्होंने मुझे धन्यवाद दिया और कहा कि नई प्रोजेक्ट के अक-, नई प्रोजेक्ट में अक्सर गलतियां हो जाती है और उनको विश्वास है कि सर्वे को फिर से करने पर वो सही होगा और कंपनी के लिए लाभकारी होगा। सारे लोगों के सामने उन्होंने मुझे विश्वास दिलाया कि वे मुझ पर विश्वास करते हैं और जानते हैं कि मैंने पूरी कोशिश की थी और मेरा असफलता की वजह मेरे अनुभव की कमी थी, न कि मेरी क्षमता की कमी। मैं मीटिंग से सर उठाकर निकली और ये निर्णय लिया कि अपने बॉस का सर कभी झुकने नहीं दूंगी। मैं मीटिंग से सर उठाकर निकली और अगर हम सही हैं और दूसरा इंसान गलत है, हम दूसरे इंसान की इज्जत खराब करके उसके अहंकार को चोट क्यों पहुंचाएं? फ्रांस के प्रसिद्ध उड़ान विशेषज्ञ और लेखक एंटोनियो डे सेंट एक्सुपेरी ने दिया, ने लिखा है, मुझे ऐसा कुछ भी कहने या करने का हक नहीं है जिससे कोई इंसान अपनी नजरों में गिर जाए। इससे फर्क नहीं पड़ता कि मैं उसके बारे में क्या सोचता हूँ, फर्क इससे पड़ता है कि वो अपने बारे में क्या सोचता है। किसी इंसान की गरीम को, गरिमा को चोट पहुंचाना एक अपराध है। एक अच्छा लीडर हमेशा इस बात को मानेगा। यहाँ हमें मिलता है हमारा प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान को इज्जत बचाने दे। चैप्टर सिक्स, लोगों को सफलता के लिए कैसे प्रोत्साहित करें। पीट बार्लो मेरा एक पुराना दोस्त था। उसका एक डिंग एंड पॉली एक्ट था और वो पूरी जिंदगी सर्कस और वॉडरशिल शो करने के लिए घूमता रहा। मुझे पीट को नए कुत्तों को ट्रेनिंग देते हुए देखने में बहुत अच्छा लगता था। मैंने ध्यान दिया कि जब भी कोई कुत्ता थोड़ी सी भी बेहतरी दिखा, दिखाता था, तब पीट उसकी तारीफ करता था और उसे खाने के लिए मीट का एक टुकड़ा देता था और उसे काफी महत्व देता था। ये नया नहीं था। जानवरों के ट्रेनर्स इस तरीके का इस्तेमाल शताब्दियों से करते आ रहे हैं। मैं सोचता हूँ कि हम कुत्तों को बदलने में इस्तेमाल होने वाला ये कॉमन सेंस लोगों को बदलने समय क्यों नहीं करते।
हम चाबुक की जगह मांस का टुकड़ा क्यों नहीं इस्तेमाल करते? हम क्रिटिसिज्म के बदले तारीफ क्यों नहीं करते? कोई थोड़ी सी बेहतरी दिखाए तो उसकी प्रशंसा करें। इससे उस इंसान को और भी बेहतर बनने की प्रेरणा मिलती है। अपनी book I ain't much baby but I am all I got में साइकोलॉजिस्ट चेस लायर कहते हैं, ह्यूमन बिहेवियर के लिए प्रशंसा सूरज की रोशनी की तरह होती है। हम इसे बिना फूल फल नहीं सकते और तब भी हम दूसरों पर आलोचना के तीर चलाने से बिल्कुल नहीं कतराते और दूसरों की तारीफ करने से हमेशा हिचकते हैं। मैं अपनी जिंदगी को देखता हूँ और पाता हूँ कि प्रशंसा के कुछ शब्द कैसे मेरा पूरा फ्यूचर बदल दिया। क्या आप अपनी जिंदगी के बारे में वही चीज नहीं कह सकते? हिस्ट्री ऐसे शानदार एग्जाम्पल से भरी पड़ी है। एग्जाम्पल के तौर पर कई साल पहले 10 साल का एक लड़का नेपल्स की फैक्ट्री में काम कर रहा था। वो सिंगर बनना चाहता था, पर उसके पहले टीचर ने उसे हतोत्साहित किया। तुम नहीं गा सकते, उसने कहा, तुम्हारे पास वो वॉइस ही नहीं है। ये हकलाने वाली हवा जैसा है। लेकिन उसकी माँ, एक गरीब किसान औरत ने उसे बाहों में समेटा और उसकी तारीफ की। माँ ने उसे बताया कि उसे पता था कि वो गा सकता है और वो प्रगति देख सकती है और वो नंगे पांव चलती थी ताकि उसकी संगीत की कक्षाओं के लिए पैसे बचा सके। किसान औरत की तारीफ और एप्रिसिएशन, प्रोत्साहन ने उस बच्चे की जिंदगी बदल दी। उसका नाम एनरिको कैसूरो था। वो अपने समय का सबसे बड़ा और फेमस ओपेरा गायक बना। नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में लंदन का एक युवा लेखक बनना चाहता था, लेकिन हर चीज उसके खिलाफ दिखती थी। उसने चार साल से ज्यादा समय तक स्कूल में नहीं बिताया था। उसके पिता कर्ज न चुका पाने के कारण जेल चले गए थे और वो युवा अक्सर भूख से तड़पता था। अंत में उसे चूहों से भरे एक वेयर हाउस में बॉटल्स पर लेबल चिपकाने का काम मिला और वो एक बेकार बाला खाने में दो और लड़कों के साथ रात में सोता था जो लंदन की झुग्गियों में आए हुए थे। उससे अपने लेखक की क्षमता, लिखने की क्षमता में इतना कम विश्वास था कि वो चुपचाप हो गया। उसकी कई कहानियां ठुकराती गई, बट वो महान दिन आया जब उसकी पहली कहानी स्वीकार कर ली गई। उसे इसके लिए पैसे नहीं मिले, पर संपादक ने उसकी तारीफ की थी। एक संपादक ने उसे पहचान दी। वो इतना खुश हुआ कि वो सड़कों पर आंसू भरी आंखों के साथ इधर उधर घूमता रहा। एक कहानी के छपने से उससे जो तारीफ और पहचान मिली, उससे उसकी जिंदगी बदल दी।
अगर ये प्रोत्साहन न मिला होता तो वह जिंदगी भर चूहों से भरे कारखानों में जिंदगी बिता देता। उसका नाम था चार्ल्स डिकेंस। हर इंसान को तारीफ पसंद है, लेकिन अगर वो तारीफ किसी विशेष चीज के लिए हो तो ये सच्ची लगती है, न कि सिर्फ उस इंसान को अच्छा महसूस कराने के लिए की गई हो। याद रखें, हम सही तारीफ और पहचान चाहते हैं और इसे पाने के लिए कुछ भी करेंगे, पर किसी को भी झूठ पसंद नहीं है, कोई चाटुकारी नहीं पसंद करता। मुझे दोहराने दे, इस किताब में सिखाए गए सिद्धांत काम तभी करेंगे जब वे दिल से निकले हों। मैं झूठी तरकीबें नहीं बता रहा हूँ, मैं जीने के एक नए तरीके के बारे में बता रहा हूँ। लोगों को बदलने के बारे में बात करते हैं। अगर आप और मैं अपने संपर्क में आए लोगों को उनके अंदाज छिपे खजाने के बारे में प्रेरित करते हैं तो हम उन्हें काफी बदल सकते हैं, हम उन्हें रूपांतरित कर सकते हैं। अतिशयोक्ति तो विलियम जेम्स की सुंदर बातें सुनिए, जो अमेरिका के सबसे बड़े मनोवैज्ञानिकों और दार्शनिकों में से एक है। जो हम हो सकते हैं उसकी तुलना में सिर्फ आधे जागे हुए हैं। हम अपने मानसिक और शारीरिक संसाधनों का सिर्फ एक छोटा हिस्सा इस्तेमाल कर रहे हैं। साधारण शब्दों में कहें तो इंसान अपनी सीमाओं से काफी कम में रहता है। उसके पास ऐसी कई शक्तियां हैं जिसका वो अक्सर इस्तेमाल नहीं कर पाता। हाँ, इन बातों को पढ़ने वाले आपके पास कई शक्तियां हैं जिनका आप अक्सर इस्तेमाल नहीं करते, और वैसी एक शक्ति जिसका आप पूरा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं वो है आपके लोगों की तारीफ कर, करके उनकी छुपी क्षमताओं को बाहर निकालने की जादुई शक्ति। आलोचना के कारण क्षमताएं कम हो जाती है, वे प्रोत्साहन में फलती फूलती है। लोगों का एक प्रभावशाली लीडर बनने के लिए इस प्रिंसिपल का पालन करें। प्रिंसिपल सिक्स, छोटी से छोटी प्रगति की प्रशंसा करें और हर बेहतरी की तारीफ करें। तारीफ में दिलदार और प्रशंसा में उदार बने। चैप्टर सेवन, अच्छे काम के लिए अच्छा नाम दें। आप क्या करेंगे जब अच्छा काम करने वाला एक इंसान खराब काम करने लगे? आप उसे नौकरी से निकाल सकते हैं, पर इससे कुछ हल नहीं होगा। आप उसे डांट सकते हैं, पर उससे कटुता पैदा, पैदा होगी। लॉयल इंडियाना के एक बड़े ट्रक डीलरशिप के सर्विस मैनेजर हेनरी हेनके के पास एक मैकेनिक था जिसका काम संतोषजनक नहीं रहा। उसे निकालने या डांटने के बजाय मिस्टर हेनके ने उसे ऑफिस बुलाया और उससे दिल खोलकर बात की।
बिल, उन्होंने कहा, तुम एक अच्छे मैकेनिक हो, तुम कई साल तक बेहतरीन काम करते आए हो, तुमने कस्टमर्स की गाड़ियां ठीक करके उन्हें खुश किया है। वास्तव में तुम्हारे काम के कारण कई बार तारीफ मिली है, लेकिन इधर हाल में तुम काम करने से ज्यादा वक्त लगा रहे हो और काम का स्तर भी पहले जैसा नहीं रहा। चूंकि तुम अब तक इतने बेहतरीन मैकेनिक रहे हो, मुझे लगता है कि मैं बता दूं कि मैं तुम्हारी स्थिति से खुश नहीं हूं और हम दोनों मिलकर इस सिचुएशन का समाधान निकाल सकते हैं। बिल ने जवाब दिया कि उसे पता नहीं था कि उसके काम में कमी आ रही है और उसने अपने बॉस को विश्वास दिलाया कि उससे मिलने वाला काम अपनी क्षमताओं के अनुरूप था और वो भविष्य में सुधार लेगा और उसे और भी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से करने की कोशिश करेगा। क्या उसने ऐसा किया? बिल्कुल, उसने ऐसा किया। वो फिर से तेज और सक्षम मैकेनिक बन गया। मिस्टर हेनके ने उसे जो प्रतिष्ठा दी उसके लिए वो ऐसा कुछ क्यों करेगा जो उसके अतीत के काम से कम हो। औसत इंसान सैमुअल वॉन्कले बाल्डविन मोकोवॉटिस वर्क्स के तत्कालीन प्रेसिडेंट ने कहा, औसत इंसान का आसानी से नेतृत्व किया जा सकता है अगर आप उसका सम्मान पा सकें और उसे दिखा सकें कि आपके मन में उसकी क्षमता के लिए सम्मान है। थोड़े शब्दों में, अगर आप किसी इंसान को किसी चीज में बेहतर बनाना चाहते हैं तो ऐसा बर्ताव करें मानो उनमें वे गुण पहले से ही हैं। शेक्सपियर ने कहा, अगर आप में कोई गुण नहीं है तो मान ले कि वो है, और अच्छा होगा अगर आप मानने के बाद उन लोगों को सामने बताएं कि उनमें वो गुण है जो आप विकास करना चाहते हैं। उन्हें वो प्रतिष्ठा दें जिनके अनुरूप उन्हें रचना है और वे आपका भ्रम तोड़ने के बजाय आपको सही साबित करने के लिए बहुत मेहनत करेंगे। डायटोना बीच, फ्लोरिडा की एक फूड कंपनी के सेल्स प्रतिनिधि बिल पार्कर अपनी कंपनी द्वारा लाए गए नए प्रोडक्ट्स को लेकर बहुत खुश थे और इस बात से नाराज भी थे कि एक बड़े स्वतंत्र फूड मार्केट के मैनेजर ने इसे अपने स्टोर में लाने के अवसर को ठुकरा दिया था। बिल इस पर दिन भर सोचते रहे और शाम में घर जाने से पहले वे स्टोर चले गए ताकि फिर से एक कोशिश कर सकें। जैक, उन्होंने कहा, जब मैं सुबह यहाँ से गया तो मुझे लगा कि मैंने आपको अपने नए प्रोडक्ट की पूरी तस्वीर नहीं दी थी और अगर आप मुझे मौका दें तो मैं कई छूटे हुए पॉइंट्स को बताना चाहूँगा। मैं आपका काफ़ी सम्मान करता हूँ। आप हमेशा सुनने के लिए तैयार रहते हैं और अगर फैक्ट्स में बदलाव हो तो अपना निर्णय बदल सकते हैं। क्या जैक दोबारा सुनने से इनकार कर सकते थे? उनकी जो प्रतिष्ठा थी उसके हिसाब से तो नहीं।
एक सुबह डॉक्टर मार्टिन फिट हुस्का डबनील के डेंटिस्ट चकित हो गए जब उनके एक मरीज ने बताया कि वे मुंह धोने के लिए जिस मेटल कप होल्डर का इस्तेमाल कर रही थी वो साफ नहीं था। सही है कि मरीज पेपर कप से पीते थे, होल्डर से नहीं, पर इस तरह का गंदा सामान इस्तेमाल करना प्रोफेशनल नहीं था। जब मरीज चला गया तो डॉक्टर ने अपने प्राइवेट ऑफिस में गए और ब्रिड ब्रेड गेट को पत्र लिखा, जो सप्ताह में दो बार उनका ऑफिस साफ करने आती थी। उन्होंने लिखा, मैं तुमसे बहुत कम मिलती हूँ, तो मैंने सोचा कि तुम्हारे बेहतरीन काम के लिए तुम्हें धन्यवाद दे दूं। साथ ही मैंने सोचा कि बता दूं कि चूंकि हफ्ते में दो बार दो घंटे के लिए काम करना तुम्हारे लिए बहुत सीमित समय है, इसलिए अगर ज़रूरत हो तो उन कभी-कभार किए जाने वाले कामों जैसे कप होल्डर्स को पॉलिश करना के लिए आधा घंटा अलग से निकाल लो। मैं तुम्हें इसके लिए अलग से पैसे दूंगी। अगले दिन जब मैं ऑफिस में घुसी, डॉक्टर ने कहा, मेरा डेस्क दर्पण की तरह चमक रहा था, साथ ही मेरी कुर्सी जिससे मैं लगभग फिसल गई। जब मैं ट्रीटमेंट रूम में गई तो मैंने चमकता हुआ साफ सुथरा क्रोम प्लेटेड कप होल्डर पाया। मैंने अपनी सफाई कर्मचारी को एक ऐसी प्रतिष्ठा दी थी जिसके अनुरूप वो रह सके और इस छोटे से कदम के कारण वो अपने पुराने कामों को बेहतर तरीके से करने लगी। इसके लिए उस, उसने कितना और समय लिया, सॉरी, इसके लिए उसने कितना और समय लिया? बिल्कुल भी नहीं। एक पुरानी कहावत है, किसी कुत्ते को एक बुरा नाम दो और वो उसे फांसी पर चढ़ाने के बराबर है, लेकिन उसे एक अच्छा नाम दो, फिर देखो क्या होता है। जब मिसेस रूथ हॉपकिंग न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन के चौथे क्लास के शिक्षक ने स्कूल के पहले दिन अपनी क्लास के बदमाश लड़के को देखा तो एक नया टर्म शुरू करने का उनका उत्साह खत्म हो गया। इस साल उनकी क्लास में टॉमी टी होगा, जो स्कूल का सबसे कुख्यात लड़का था। उसके तीसरी क्लास के टीचर ने उसके बारे में हर किसी से सिर्फ शिकायत की थी, चाहे वो प्रिंसिपल हो या कोई और। वो सिर्फ बदमाश नहीं था, बल्कि क्लास में अनुशासन की दिक्कतें पैदा करता था, बच्चों के साथ झगड़ा करता था, लड़कियों को छेड़ता था, टीचर को तंग करता था और उम्र बढ़ने के साथ बदमाश होता ही चला जा रहा था। उसकी एक ही अच्छी बात थी कि वो जल्दी सीखता था और स्कूल के काम को जल्दी कर लेता था।
मिसेस हॉपकिंस ने टॉमी प्रॉब्लम का सामना करने का फैसला कर लिया। जब उन्होंने नए छात्रों को संबोधित किया तो उन्होंने हर छात्र के बारे में छोटी-छोटी टिप्पणियां की। रोज तुमने एक सुंदर ड्रेस पहन रखी है। एलिशिया, मैंने सुना है तुम सुंदर चित्र बनाती हो। जब टॉमी का नंबर आया तो उन्होंने उसकी आंखों में आंखें डालकर देखा और कहा, टॉमी, मुझे लगता है तुम एक अच्छे लीडर हो। इस क्लास को स्कूल की बेस्ट क्लास बनाने में मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत होगी। उन्होंने टॉमी की हर बात की तारीफ करके और ये बता के कि वो कितना अच्छा लड़का है, इस बात पर काफी जोर दिया। ऐसी प्रतिष्ठा के अनुरूप रहने के लिए वो नौ साल का बच्चा उन्हें हताश नहीं कर सकता था और उसने किया भी नहीं। अगर आप दूसरों का नजरिया बदलने के काम वाले लीडरशिप के रोल में अच्छा करना चाहते हैं तो इस प्रिंसिपल का इस्तेमाल करें। यहाँ हमें मिलता है प्रिंसिपल सेवन, दूसरे इंसान को एक ऐसी प्रतिष्ठा दे जिसके अनुरूप वो रह सके। चैप्टर एट, ऐसा महसूस कराएं कि गलती आसानी से ठीक हो सकती है। मेरे एक बैचलर दोस्त की, जो चालीस साल का था, सगाई हो गई और उसकी मंगेतर ने उसे डांसिंग लेसन लेने के लिए कहा। ईश्वर जानता है कि मुझे डांसिंग लेसन की ज़रूरत थी, उसने कहानी बताते समय स्वीकार किया, क्योंकि मैंने ऐसे डांस किया जैसे मैंने बीस साल पहले पहली बार डांस किया था। पहली टीचर ने मुझे शायद सच्चाई बताई थी। उसने बताया कि मैं पूरी तरह गलत था, मुझे सब कुछ भूलकर फिर से शुरू करना होगा, पर इस बात ने मेरा दिल ही तोड़ दिया था। मुझ में आगे बढ़ने का उत्साह नहीं रहा, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया। अगली टीचर ने शायद गलत कहा होगा, पर मुझे वो पसंद थी। उन्होंने बड़े आराम से कहा कि मेरा डांस थोड़ा पुराने फैशन का था, लेकिन मेरा आधार सही था और उन्होंने विश्वास दिलाया कि मुझे कुछ नए स्टेप सीखने में दिक्कत नहीं होगी। पहले टीचर ने मेरी गलतियां बताकर मुझे हतोत्साहित किया था। नई टीचर ने ठीक उल्टा किया। वे मेरी सही चीजों की तारीफ करती रहीं और मेरी गलतियों को कम करती रहीं। तुम में रिदम की स्वाभाविक समझ है, उन्होंने विश्वास दिलाया। तुम एक सहज डांसर हो। अब मेरा कॉमन सेंस ये बताता है कि मैं हमेशा से ही एक चौथे दर्जे का डांसर रहा हूँ। फिर भी दिल की गहराई में मुझे अभी भी लगता है कि वे सही रही हूँ। निश्चित रूप से मैं उनको ये कहने के लिए पैसे दे रहा था, पर इस बात को क्यों उठाया जाए।
किसी भी आधार से मैं जानता हूँ कि आज मैं एक बेहतर डांसर हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे कहा कि मुझमें रिदम की स्वाभाविक समझ है। इसने मुझे प्रोत्साहित किया, इसने मुझे आशा दी, इसने मुझे आगे बढ़ने की इच्छा दी। अपने बच्चे, अपनी वाइफ या पति या फिर अपने कर्मचारी को बताएं कि वो किसी चीज में नकारा है, उनमें कोई प्रतिभा नहीं है और वो सब कुछ गलत कर रहा है और आपने उनमें आगे बढ़ने की सारी इच्छा खत्म कर दी, लेकिन उसका उल्टा तरीका अपनाएं। उसे प्रोत्साहित कीजिए, ऐसा फील कराइए कि चीज़ आसानी से हो सकती है। दूसरे इंसान को जानने दीजिए कि आपको उसकी क्षमता में विश्वास है और उनमें एक अविकसित प्रभृति प्रतिभा है और वह शाम ढलने तक अच्छा करने के लिए अभ्यास करेगा। लॉयड थॉमस मानवीय रिश्ते, ह्यूमन रिलेशनशिप में एक बेहतरीन कलाकार ने इस तरीके का इस्तेमाल किया। वो आपको विश्वास देता था, आपको साहस और श्रद्धा देता था। उदाहरण के तौर पर मैंने मिस्टर और मिसेस थॉमस के साथ एक वीक, एक सप्ताहांत बिताया, एक वीकेंड बिताया, जो मुझे आग के पास ताश की एक पार्टी में न्योता दिया गया। ताश? ओ नहीं, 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 मैं नहीं, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता था। ये खेल मेरे लिए हमेशा से एक रहस्य था। नहीं, असंभव, इम्पॉसिबल। क्यों डेल, इसमें कोई ट्रिक नहीं है, लॉयल ने जवाब दिया। ताश में स्मृति और निर्णय लेने के अलावा कुछ नहीं है। तुमने याददाश्त पर किताबें लिखी हैं। ताश तुम्हें आसान लगेगी, ये तुम्हारे लिए बाएं हाथ का खेल है। और कमाल हुआ, इससे पहले कि मैं सोच पाता कि क्या कर रहा हूं, मैं ताश के टेबल पर पहली बार बैठ चुका था, सिर्फ इसलिए कि मुझे बताया गया था कि मुझमें इसके लिए सहज प्रतिभा थी और मुझे गेम को आसान महसूस कराया गया। ताश ने मुझे एली कलबर्ट्स की याद आती है, जिनकी ताश पर किताबें एक दर्जन भाषाओं में अतनी दूत हो चुकी है और उनके एक मिलियन से ज़्यादा प्रतियां बिक चुकी हैं। उन्होंने मुझे बताया था कि इसके बावजूद कभी भी इस खेल को अपना पेशा न बना पाते अगर एक युवा महिला ने उन्हें नहीं बताया होता कि इनमें इसके लिए प्रतिभा है। जब वे ईयर 1922 में अमेरिका आए तो उन्होंने फिलॉसफी और सोशियोलॉजी पढ़ाने का काम खोजा, पर वे अनसक्सेसफुल रहे। तब उन्होंने कोयला बेचने की कोशिश की, फिर भी असफल रहे। उसके बाद उन्होंने कॉफ़ी बेचने की कोशिश की, पर वहां भी मार खा गए। उन्होंने थोड़ा बहुत ताश खेला था, पर उनके दिमाग में ये बात कभी नहीं आई कि वे एक दिन इसे सिखाएंगे। वे बुरा ताश खेलने के अलावा बहुत जिद्दी भी थी। वे बहुत सवाल पूछती थी और बहुत ज़्यादा पोस्टमार्टम करते थी। इस कारण कोई उनके साथ खेलना नहीं चाहता था। तब वे एक सुंदर ताश की टीचर जोसेफिन डिल्डोक से मिली।
प्यार में पड़ गई और उन्होंने शादी कर ली। उन्होंने देखा कि वे कितनी सावधानी से कार्ड का निरीक्षण करते हैं और उन्हें समझाया कि उनके अंदर एक जीनियस छुपा है। इस प्रोत्साहन के बल पर वो मुझे बता, उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने ताश को अपना पेशा चुन लिया। क्लॉरेंस एम जोन्स ओहियो के सिनसिनाटी में हमारे कोर्स हमारे कोर्स के प्रशिक्षण ने बताया कि प्रोत्साहन और गलती को आसानी से सुधारे जाने के एहसास से कैसे उनके बेटे की ज़िंदगी बदल गई। ईयर 1970 में मेरा 15 साल का बेटा डेविस मेरे साथ रहने सिनसिनाटी आया। उसकी ज़िंदगी मुश्किल रही थी। ईयर 1958 में उसका सिर एक कार दुर्घटना में कट गया था, जिसका बड़ा सा निशान उसके सर पर था। ईयर 1960 में मेरा और उसकी माँ का तलाक हो गया और वो अपनी माँ के साथ डलास, टेक्सास चला गया। पंद्रह साल की उम्र तक उसने अपना समय डलास स्कूल सिस्टम में धीमे सीखते, सीखने वालों के लिए स्पेशल क्लासेस में बताया। सिर पर निशान के कारण स्कूल के प्रबंधकों ने सोचा कि उसके दिमाग में चोट पहुँची है और वो सामान्य बर्ताव नहीं कर सकता। वो अपनी उम्र के लोगों से दो साल पीछे था और सिर्फ़ सेवेंथ क्लास में था। फिर भी वो पहाड़े नहीं, फिर भी वो पहाड़े नहीं जानता था। अपनी उंगलियों पर गिनता था और शायद ही पढ़ पाता था। जब उसमें एक पॉजिटिव चीज़ थी, पर उसमें एक पॉजिटिव चीज़ थी, उसे रेडियो और टीवी सेट पर काम करना अच्छा लगता था। वो टीवी टेक्स टेक्नीशियन बनना चाहता था। मैंने उसे प्रोत्साहित किया और उससे कहा कि उसे ट्रेनिंग में जाने के लिए गणित की ज़रूरत होगी। मैंने उसे इस विषय में दक्ष बनाने की ठान ली। हम फ्लैश कार्ड के चार सेट लेकर आए, multiplication, division, addition and subtraction. जब हमने कार्ड्स को देखा तो हमने सही उत्तर एक अलग जगह डाल दिया। जब डेविस ने, डेविस से गलती होती थी तो मैं सही आंसर देता था और उस कार्ड को वापस डाल देता था, जब तक कोई भी कार्ड बचा न रह जाए। जब भी कोई जवाब सही बताता था, मैं काफ़ी तारीफ़ करता था, खासकर अगर उसने पहले गलती की हो। हर रात हम कार्ड्स के साथ ये खेल खेलते थे जब तक सारे कार्ड्स खत्म न हो जाएँ। हर रात हमने एक स्टॉप वॉच के साथ प्रैक्टिस भी की। मैंने उससे वादा किया कि जब वो आठ मिनट्स में सारे कार्ड्स में के जवाब सही दे देगा तो हम उसे हर रात खेलना बंद कर देंगे।
ये डेविड को एक नामुमकिन लक्ष्य लगता था। पहली रात को इसमें 52 मिनट्स लगे, दूसरी रात 48, फिर 45, 44, 41 एंड उसके बाद 40 मिनट से भी कम। हमने हर प्रगति पर खुशी मनाई। मैं अपनी वाइफ को बोलता था, फिर हम दोनों उसको गले लगाकर डांस करते थे। महीने के अंत में वो आठ मिनट के भीतर सारे कार्ड सही जवाबों के साथ खेल रहा था। जब वो थोड़ा भी प्रगति दिखाता तो हम उसे दोबारा करने के लिए कहते। उसे ये पता चल गया था कि सीखना आसान और मज़ेदार है। एल्जेब्रा में उसके ग्रेड्स बेहतर हो गए। जब आप गुना करना सीख जाते हैं तो एल्जेब्रा आश्चर्यजनक रूप से आसान हो जाता है। इस, इसने गणित में बी ग्रेड लाकर खुद को भी चकित कर दिया। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। बाकी सारे चेंजेस अविश्वसनीय रफ्तार में आए। उसके पढ़ने की स्पीड बढ़ गई और उसने अपनी प्रतिभा का इस्तेमाल स्केचिंग में शुरू किया। स्कूल के साल में बाद, स्कूल के साल में बाद में इसने विज्ञान के टीचर ने उसे एक प्रदर्शनी बनाने का काम सौंपा। उसने लीवर्स का प्रभाव दिखाने के लिए मॉडल की एक बहुत जटिल सीरीज बनाई। इसे बनाने के लिए स्केच और मॉडल बनाने के साथ ही अल्पाइड मैथ्स की भी सॉरी अप्लाइड मैथ्स की भी जानकारी ज़रूरी थी। उसका मॉडल स्कूल के साइंस फेयर में पहला प्राइज ले गया। फिर वो शहर के कॉम्पिटिशन्स में गया और पूरे सिनसिनाटा शहर में थर्ड रैंक लेकर आया। ये ऐसे हुआ। यहाँ एक बच्चा था जो दो ग्रेड्स में फेल हो गया था, जिससे बताया गया था कि उसका दिमाग क्षतिग्रस्त है और उससे उसके सहपाठियों ने फ्रैंकस्टीन बताया था और कहा था कि उसका दिमाग सिर के कटे हिस्से से निकल गया होगा। तभी अचानक उसे पता चला कि वो सीख सकता है और जिंदगी में चीजें अचीव कर सकता है। रिजल्ट, एट्थ क्लास के अंतिम सेमेस्टर तक, एट्थ क्लास के अंतिम सेमेस्टर से लेकर पूरे हाई स्कूल के दौरान वो कभी भी ऑनर कॉल में अपना नाम बनाने से नहीं चूका। हाई स्कूल में उसे नेशनल ऑनर सोसाइटी में चुना गया। जब एक बार उसे पता चला कि सीखना आसान है, तब उसकी पूरी दुनिया ही बदल गई। अगर आप दूसरों की प्रगति करने में मदद करना चाहते हैं तो प्रिंसिपल एट का सहारा जरूर लें। प्रिंसिपल एट, प्रोत्साहन का सहारा लें। ऐसा महसूस कराएं कि गलती आसानी से सुधर सकती है। चैप्टर नाइन, लोगों से अपना काम कराते समय उन्हें खुशी महसूस कराएं।
ईयर 1915 में अमेरिका परेशान था। एक साल से भी ज़्यादा समय से यूरोप के देश एक दूसरे को जैसे रफ्तार से काट रहे थे, वैसा पहले कभी मानव इतिहास में नहीं हुआ था। क्या अब शांति लाई जा सकती थी? कोई नहीं जानता था। लेकिन वुड्रो विल्सन कोशिश करना चाहते थे। वे एक निजी प्रतिनिधि, एक शांति संदेशवाहक भेजने वाले थे जो यूरोप के युद्ध स्वामियों से बात कर सकते, बात कर सके। ब्रायन का राज सचिव विलियम जेनिंग्स ब्रायन एक शांति संदेशवाहक था जो जाना चाहता था। उसे एक महान सेवा और अपना नाम अमर बनाने का मौका दिया, लेकिन विल्सन ने एक दूसरे इंसान, अपने प्रिय मित्र और सलाहकार कर्नल एडवर्ड एम हाउस को नियुक्त किया और हाउस का ये मुश्किल काम था कि वह ब्रायन को बिना चोट पहुंचाए ये सूचना दे। ब्रायन को बुरा लगा जब उसे पता चला कि मुझे शांति संदेशवाहक के रूप में यूरोप भेजा जा रहा है। कर्नल हाउस अपनी डायरी में लिखते हैं, उस, उसने कहा कि उसने सोचा था कि वो खुद जाएगा। मैंने जवाब दिया कि प्रेसिडेंट ने सोचा कि किसी को आधिकारिक रूप से भेजना ना समझी होगी क्योंकि वो बेमतलब का ध्यान आकर्षक करेगा और लोग सोचेंगे कि वो वहां क्यों आया है। आपने इसका मतलब समझा? यहाँ ब्रायन को ये बताया गया कि वो इस काम से ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ब्रायन संतुष्ट हो गया। कर्नल हाउस, जो संसार के मामलों में काफी अनुभवी और दक्ष थे, यहाँ ह्यूमन रिलेशंस के एक इंपॉर्टेंट नियम का पालन कर रहे थे। हमेशा दूसरे इंसान को वो काम कराने में खुश महसूस कराएं जो आप उनसे कराना चाह रहे हैं। वुड्रो विल्सन ने इस नीति का पालन विलियम गिब्स मैकाडू को अपने कैबिनेट का सदस्य बनाते समय भी किया। ये सबसे बड़ा सम्मान था जो वे किसी को दे सकते थे। तब भी विलियम ने ये न्योता इस तरह से दिया कि मैकाडू दोगुना महत्वपूर्ण महसूस कर सके। यहाँ मैकाडू की कहानी उन्हीं के शब्दों में है। उन्होंने, विल्सन, कहा कि वे अपनी कैबिनेट बना रहे थे और वे काफी खुश होंगे अगर मैं ट्रेजरी के सेक्रेटरी का पद ग्रहण कर, करता हूँ। चीजों को बताने का उनका तरीका अनोखा था। उन्होंने ऐसा माहौल बनाया कि यह महान सम्मान ग्रहण करके मैं उन पर एहसान करूंगा। दुर्भाग्य से विल्सन हर बार ऐसी व्यवहार कुशलता नहीं दिखाते थे। अगर वे दिखाते तो इतिहास कुछ अलग होता। एग्जाम्पल के तौर पर विल्सन ने यूनाइटेड स्टेट्स को लीग ऑफ नेशंस में प्रवेश दिलाकर सीनेट और रिपब्लिकन पार्टी को नाखुश कर दिया।
विल्सन ने मशहूर रिपब्लिकन लीडर जैसे एलो रूटी या चार्ल्स एवॉन्स या हेनरी काबॉट के साथ शांति वार्तालाप करने से इनकार कर दिया। बदले में वे अपनी पार्टी के अनजाने लोगों को ले गए। उन्होंने रिपब्लिकन्स को धुतकारा। उन्हें ये विश्वास नहीं करने दिया कि लीग का आइडिया प्रेसिडेंट के साथ साथ उन लोगों का भी था। उन लोगों को हाथ बटाने से रोक दिया और ह्यूमन रिलेशंस को इतनी बुरी तरीके से हाथ लगाने के कारण अपना करियर खराब किया, अपनी जिंदगी छोटी कर ली, अमेरिकन लोगों को लीग से दूर हटाया और दुनिया का इतिहास बदल दिया। सिर्फ राजनीतिज्ञ और कूटनीतिज्ञ ही लोगों को अपना अपना काम कराने के लिए अच्छा महसूस कराओ नीति पर इस्तेमाल नहीं करते। इंडियाना के फॉरवायर ने डेन ओ फिरियाल ने बताया कि उन्होंने कैसे अपने छोटे बेटे को दिल से घर का काम करने के लिए तैयार किया। जेफ का एक काम ये था कि नाशपाती के पेड़ के नीचे गिरे नाशपातियों को उठा ले ताकि घास काटने वाले को उन्हें उठाने के लिए रुकना न पड़े। उसे ये काम पसंद नहीं था, इसलिए अक्सर ये काम होता ही नहीं था या इतने बेकार तरीके से होता था कि घास काटने वाले को नाशपाती उठाने के लिए रुकना ही पड़ जाता था। उससे इस बारे में आमने सामने की बहस करने के बजाय एक दिन मैंने उससे कहा, जेफ, मैं तुम्हारे साथ एक समझौता करूंगा। उठाए गए नाशपाती के हर बास्केट के बदले मैं तुम्हें एक डॉलर दूंगा, लेकिन काम खत्म होने के बाद अगर एक भी नाशपाती गिरी मिली तो तुम्हारा एक डॉलर वापस ले लूंगा। कैसा लग रहा है? जैसे आप आशा कर रहे होंगे, उसने न सिर्फ सारे नाशपाती उठाए बल्कि हमें यह भी ध्यान देना पड़ा कि कहीं बास्केट भरने के लिए वो नाशपाती पौधों से ही ना तोड़ने लगे। मैं एक ऐसे इंसान को जानता हूँ जिसे दोस्तों से और अन्य लोगों से मिलने वाले आमंत्रणों को अस्वीकार करना पड़ता था, पर वो ये काम इतनी कुशलता से करता था कि सामने वाले को अस्वीकृति से संतोष हो जाता था। वो ऐसा कैसे करता था? वो सिर्फ ये बातें नहीं करता था कि वो इस या उस काम में व्यस्त है। नहीं, आमंत्रण के लिए धन्यवाद देने के बाद और स्वीकार न कर पाने की क्षमता पर अफसोस करने के बाद वो विकल्प में किसी वक्ता का नाम बता देता था। दूसरे शब्दों में, वो दूसरे इंसान को अस्वीकृति के बारे में बुरा महसूस नहीं होने देता था। वो इस इंसान की सोच तुरंत दूसरे आदमी की ओर मोड़ देता था जो ये निमंत्रण स्वीकार कर सकता था।
गुंटर श्मिट्स, जिन्होंने पश्चिमी जर्मनी में हमारा कोर्स किया था, ने बताया कि उन्होंने फूड स्टोर के एक कर्मचारी को कैसे संभाला जो शेल्फ पर रखे जाने वाले सामानों पर सही प्राइस टैग नहीं लगाती थी। उससे दिक्कत और ग्राहकों की शिकायतें आ रही थी। याद दिलाने, डांटने, झगड़ने से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। अंत में मिस्टर श्मिट्सल ने उन्हें ऑफिस में बुलाया और उसे बताया कि वे पूरे स्टोर के supervisor of price tag posting के लिए पोस्टिंग के लिए चुन रहे हैं और ये उसकी जिम्मेदारी होगी कि वो सारे शेल्फ में सही टैग लगवाए। इस नई जिम्मेदारी और नए पोस्ट से उसका नजरिया पूरी तरह बदल गया और वो आगे चलकर अपना फर्ज ठीक से निभाने लगी। बचपन भरा शायद, पर यह बात नेपोलियन के बारे में भी कही जा सकती है, जिसने लीजन ऑफ ऑनर बनाया और 15,000 क्रॉस सैनिकों में बंटवाया और अपने 18 जनरलों को मार्शल ऑफ फ्रांस की उपाधि दी और अपनी सेना को ग्रैंड आर्मी कहा। नेपोलियन को युद्ध में शरीर शरीक योद्धाओं को खिलौने देने के लिए आलोचना का सामना करना पड़ा और नेपोलियन ने जवाब दिया, इंसानों पर खिलौने ही शासन करते हैं। टाइटल और अधिकार देने का तरीका नेपोलियन के लिए कारगर रहा और आपके लिए भी रहेगा। उदाहरण के लिए, मेरी एक दोस्त न्यूयॉर्क के स्कॉट डेल की मिसेस ग्रांट को उन लड़कों में उन लड़कों से दिक्कत थी जो उनके लॉन पर दौड़कर उसे बर्बाद कर डालते थे। उन्होंने आलोचना की, उन्होंने मनाया, कोई काम ना आया। तब उन्होंने सबसे बदमाश बच्चे को टाइटल और ताकत का एहसास दिलाया। उन्होंने उसे अपना डिटेक्टिव बना लिया और लॉन में घुसने वाले बच्चों को दूर रखने का काम दिया। इससे उनकी समस्या भी सुलझ गई। उनके डिटेक्टिव ने पिछवाड़े में आग लगाई, एक लोहे की छड़ को गर्म किया और धमकी दी कि जो भी बच्चा घुसेगा उसे इसका सामना करना पड़ेगा। किसी प्रभावशाली लीडर को ये सारे निर्देश ध्यान में रखने चाहिए अगर वह लोगों का नजरिया और व्यवहार बदलना चाहता है। नंबर वन, सच्चे बनिए। ऐसी चीज का वादा मत कीजिए जो आप पूरा ना कर सके। अपने फायदों को भूलकर सामने वाले के फायदों के बारे में सोचिए। सेकंड, सही पता लगाएं कि आपको क्या चाहिए और उसे क्या चाहिए। थर्ड, दूसरे की आंखों से देखिए, खुद से पूछिए कि दूसरा इंसान क्या चाहता है। फोर्थ, बात मानने से दूसरे इंसान को क्या लाभ होगा ये सोचिए।
आपकी बात मानने से दूसरे इंसान को क्या लाभ होगा ये सोचिए। फिफ्थ, उन फायदों को उस इंसान की इच्छाओं से मिलाइए। सिक्स्थ, अपना निवेदन रखते समय उसे ऐसा रूप दीजिए जिससे वो इंसान को लगे कि उसे इससे फायदा होगा। हम इस तरह का सीधा आदेश दे सकते हैं, जॉन, कल ग्राहक आने वाले हैं और मैं चाहता हूं कि स्टोर रूम साफ हो जाए, इसलिए इसे झाड़ू लगा दो, स्टॉक को शेल्फ पर अच्छी तरीके से रख दो और काउंटर को पॉलिश कर दो। या हम इसी आइडिया को इस तरह से भी बता सकते हैं जिससे जॉन को इस काम में होने वाले फायदे दिख जाएं। जॉन, हमारे पास एक काम है जो अभी पूरा हो जाना चाहिए। अगर ये अभी नहीं हो पाएगा तो हमें इसे बाद में नहीं करना होगा। मैं कल अपनी फैसिलिटी दिखाने कुछ ग्राहकों को ला रहा हूँ। मैं उन्हें स्टॉक रूम दिखाना चाहूंगा जो बुरी अवस्था में है। अगर तुम यहाँ झाड़ू लगा सको, स्टॉक को शेल्फ में अच्छी तरह रख दो और काउंटर को पॉलिश कर दो तो हम सक्षम दिखेंगे और कंपनी की अच्छी इमेज बनाने में तुम सहयोग कर पाओगे। क्या जॉन को वो करने में अच्छा लगेगा जो आप चाहते हैं? शायद बहुत अच्छा न भी लगे, लेकिन लाभ बताने पर थोड़ा अच्छा तो जरूर लगेगा। मान लीजिए कि आप जानते हैं कि जॉन को इस बात पर गर्व है कि स्टॉक रूम कैसा दिखता है और वो कंपनी की इमेज बनाने में दिलचस्पी रखता है, तो वो ज़्यादा सहयोगी हो जाएगा। उसे ये भी बताना होगा कि इस काम को कभी ना कभी करना ही है, इसलिए इसे अभी करने से वो इसके बाद से करने से ज़्यादा बच जाएंगे। अगर आप उम्मीद करते हैं कि इन तरीकों को अपनाने से आपको हमेशा अच्छी प्रतिक्रियाएं मिले तो आप गलत हैं, लेकिन अधिकतर लोगों के अनुभव बताते हैं कि आप इन प्रिंसिपल्स को अपनाकर लोगों का नज़रिया ज़्यादा आसानी से बदल सकते हैं और अगर आप अपनी सफलता 10% भी बढ़ा सकें तो एक लीडर के रूप में आप 10% ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे, जो कि आपका ही फ़ायदा है। आप लोगों से जो कराना चाहें उसे वे ज़्यादा पसंद से करेंगे अगर आप इस्तेमाल करें ये प्रिंसिपल 9। प्रिंसिपल 9, आप जो काम करना चाहते हैं उसके बारे में इंसान को अच्छा महसूस कराएं। इसके साथ हम पार्ट 4 के एंड पे आ चुके हैं। तो चलिए इस पार्ट 4 में टोटल 9 प्रिंसिपल्स जो हमने सुना उसे हम यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। थोड़े शब्दों में एक लीडर बने। एक लीडर का काम अक्सर लोगों का नजरिया और व्यवहार बदलना होता है।
इसे करने के लिए कुछ सलाहें। प्रिंसिपल वन, तारीफ और सच्ची प्रशंसा से शुरू कीजिए। प्रिंसिपल टू, लोगों की गलतियों पर परोक्ष रूप से इनडायरेक्टली ध्यान दिलाया जाए। प्रिंसिपल थ्री, दूसरे इंसान की आलोचना करने से पहले अपनी गलतियों के बारे में बताएं। प्रिंसिपल फोर, सीधे आदेश देने के बजाय सवाल पूछें। प्रिंसिपल फाइव, दूसरे इंसान को इज्जत बचाने दें। प्रिंसिपल सिक्स, छोटी से छोटी प्रगति की प्रशंसा करें और हर बेहतरी की तारीफ करें। तारीफ में दिलदार और प्रशंसा में उदार बने। प्रिंसिपल सेवन, दूसरे इंसान को एक ऐसी प्रतिष्ठा दें जिसके अनुरूप वो रह सके। प्रिंसिपल एट, प्रोत्साहन का सहारा लें। ऐसा महसूस कराएं कि गलती आसानी से सुधर सकती है। प्रिंसिपल नाइन, आप जो काम करना चाहते हैं उसके बारे में इंसान को अच्छा महसूस कराएं। इसके साथ हम ये बुक यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। आई होप कि आपको मेरे ये एफर्ट्स अच्छे लगे होंगे एंड ये बुक की रीडिंग या ये बुक का ऑडियो आपको पसंद आया होगा। इसी उम्मीद के साथ मैं प्रतीक्षा करूंगी कि आप अपने सारे कमेंट्स नीचे ज़रूर डालें एंड मुझे ज़रूर बताएं अगर आपको किसी इम्प्रूवमेंट की नीड लगती है तो, या फिर अगर आप किसी और बुक पे हमारा ऑडियो बुक सुनना चाहते हैं तो वो भी सजेस्ट ज़रूर करें। This audiobook was presented to you by Aesthetic Narrator. अपना अच्छे से ध्यान रखिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट ऑडियो बुक में। Till then, take care, signing off.